Hello students, welcome to NEET Kakaji. तो आज हम करने वाले हैं नीट नीट एग्जाम के अंदर आने लायक जो मोस्ट एक्सपेक्टेड आपकी लाइंस हैं एनसीईआरटी की, वो लाइंस जो इस साल आपको नीट एग्जाम के अंदर 360 आउट ऑफ 360 दिला कर जाएगी। सेशन जो है बहुत अच्छा रहने वाला है। सेशन के पहले ही मैं आपको बता देता हूँ, हर एक चैप्टर से वो पॉइंट्स एक्सट्रैक्ट किए गए हैं। लास्ट जो आपके 15 इयर्स के पेपर्स हैं, मतलब 15 जो पेपर्स हैं 10 इयर्स के पेपर्स के अंदर जो 15 पेपर्स हैं, उन पेपर के एनालिसिस से वन बाय वन आपकी एनसीईआरटी से एक एक पॉइंट जो है वो एक्सट्रैक्ट किया गया है। और बिल्कुल शांति से अपने सारे के सारे पॉइंट्स जो अच्छे से पढ़ेंगे जो इस साल आपके नीट एग्जाम में आने लायक है। होप सो आपने जो अभी ऑनगोइंग Gun Shot videos हैं वो आप देख रहे होंगे, चाहे वो biology का हो, चाहे वो केमिस्ट्री का हो, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक फिजिकल, तो वो सारे आपने अच्छे से देखे होंगे। Gun Shot वीडियो के अंदर तो पूरा complete NCERT line to line word to word आपके सामने था। अब वो पॉइंट्स अपने यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं जो आपको सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को <clears throat> मीन्स आपके जो नीट एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, वन बाय वन सारे के सारे टॉपिक्स जो हैं अपने कवर अप करने की कोशिश करेंगे जो इस साल आपके नीट एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले मैं आपको इन सभी से मिलवाना चाहूँगा जो टेन साइंटिस्ट आपकी एनसीईआरटी ने सबसे पहले हर एक यूनिट से पहले दिए हुए हैं। बहुत अच्छे से देख लें, अच्छे से समझ लें। छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं पूछे जाते हैं, छोटी छोटी लाइंस जो हैं यहाँ से पूछी जाती हैं, चाहे वो बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीशीज़ के बारे में हो या फिर ट्वेंटी सेंचुरी डार्विन के बारे में हो या फिर ट्रिपल क्राउन प्राइज के बारे में हो। मैं जो बोल रहा हूँ आप समझ रहे होंगे, मैं जो बोल रहा हूँ आप बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। छोटे छोटे पॉइंट्स जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारे पॉइंट्स इन सभी साइंटिस्ट के रिगार्डिंग आपको अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि पहले पहले यूनिट टेस्ट के पहले जो साइंटिस्ट दिए थे बहुत रेयर चांसेस होते थे क्वेश्चन आते थे। आजकल यहाँ से क्वेश्चन आने स्टार्ट हो गए हैं। आप last to last year papers analyse कर सकते हैं। उड़ीसा का जो सेकंड पेपर हुआ था उसके अंदर रामाचंद्रन प्लॉट पे क्वेश्चन आया था जो प्रोटीन के लिए स्पेसिफिकली दिया गया था। तो इस टाइप के नंबर ऑफ क्वेश्चंस, इस टाइप के नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं आपको देखने को मिलेंगे जो अपने आज डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ये सभी साइंटिस्ट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। Who is Ernst Mayr, Catherine Esau, जो जिन्होंने anatomy of flowering plants book लिखी थी, कर्ली टॉप वायरस यहाँ पे दिया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से इस साल के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। समझ में आ रही है बात। Next one G N Ramachandran, जिन्होंने रामाचंद्रन प्लॉट दिया था, कोलेजन की टर्शियरी स्ट्रक्चर के बारे में डिफाइन किया था। समझ में आती है बात। वो सारे पॉइंट्स Next one Melvin Calvin, जिन्होंने कैल्विन साइकिल जो है फर्दर डिस्कवर किया था, और एल्फेंसो कोर्टी, इन्होंने कार्डियोवैस्कुलर, बात तो किसके कर रहे थे ये, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की, रेप्टाइल्स की, बट इन्होंने दिया क्या, ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई। वो सारे पॉइंट्स वन बाय वन अपने डिस्कस करने वाले हैं आज के सेशन में, ठीक है। और लास्ट आपको ये फाइव जो साइंटिस्ट इधर देखने को मिल रहे हैं आपके ट्वेल्थ एनसीईआरटी की फाइव यूनिट से पहले आपको देखने को मिलेंगे। तो सेशन की स्टार्टिंग में ही मैं आपको बता देता हूँ, एनसीईआरटी आपके पास होनी चाहिए। One by one chapter wise chapter अपने प्रोसीड करेंगे। हर एक चैप्टर से आपके टेन टू ट्वेल्व फिफ्टीन इस टाइप से जो है पॉइंट्स एक्सट्रैक्ट किए गए हैं। मैं टू द पॉइंट आपसे बात करूंगा जो इस साल आपके नीट एग्जाम के अंदर आपको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं। और इस सेशन के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कुछ पॉइंट आप लोगों से ऐसे भी डिस्कस किए जाएंगे जिन पे आपको स्टार मार्क कर दिया जाएगा कि कोई किंतु परंतु है ही नहीं, वो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं है, ठीक है। तो वन बाय वन अपने स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने ये सारे वीडियोस अगर देख लिए हैं, मैं आपको बता देता हूँ सिंगल सेशन, आप, आप सोचें कि आ, मैं ये सिंगल सेशन लगाऊंगा और थ्री सिक्सटी आउट थ्री सिक्सटी आ जाए। पूरे साल जिस स्टूडेंट ने मेहनत की है, एनसीईआरटी एनसीईआरटी निचोड़, अच्छे से एनसीईआरटी निचोड़ को निचोड़ा है, और जो ये सेशन लगातार ले रहा है स्टूडेंट, हंड्रेड वन परसेंट थ्री sixty out of three sixty वो स्कोर करेगा इन biology, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपने first chapter the living world. Living world के अंदर आपको बता देता हूँ, आपके नीट एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, जनरल क्वेश्चन पूछा जाता है, सिंपल। और कई बार ऐसा होता है कि इससे इसको इंटर रिलेट करके किसी दूसरे चैप्टर से जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बट इस साल इस चैप्टर से जो क्वेश्चंस आने लायक है मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, या तो इस साल यहाँ पे पूरे कंप्लीट जो टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज दी हैं उनसे, या फिर लास्ट के अंदर टैक्सोनॉमिकल ऐड जो दिए हुए हैं वहां से। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके दो ही हैं। अब आ जाइए वन बाय वन उन लाइन्स को अपने अच्छे से एनालाइज करें। उन देखो कुछ लाइंस मैं सामने रिप्रेजेंट करूंगा और कुछ मैं आपको ओरली बताऊंगा, आपको एनसीईआरटी के अंदर जाकर के एनालाइज करना है, साथ के साथ एनालाइज कर लेना। आज के इस सेशन के बाद में कोई किंतु परंतु नहीं रहना चाहिए biology के पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप biology के लिए तैयार नहीं हैं। मुझे ये सुनने को नहीं मिलना चाहिए कि सर अब ये रह गया हमारा, ये रह गया, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो देखें फर्स्ट द लिविंग वर्ल्ड, इसके अंदर फर्स्ट पॉइंट जो डिफाइन किया हुआ है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है अभी तक आपके नीट एग्जाम के अंदर NCERT eleventh NCERT first chapter first page सबसे लास्ट टू लाइंस जब आप जाकर के देखेंगे तो आपको ये लिखा हुआ मिलेगा कि ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स ग्रो, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो करते हैं, नो डाउट सभी के अंदर आपको ग्रोथ देखने को मिलती है। Increase in mass and increase in number, ये आपके नीट एग्जाम के अंदर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। What is the twin, what is the twin characteristics of growth? First one, increase in mass, and second one, increase in number, and third one, both A and B, and fourth one, none of the above. So क्या होगा? Increase in mass and increase in number. Second point अच्छे से देखें, एनसीईआरटी के अंदर जब भी अपने डिफाइनिंग फीचर और कैरेक्टरिस्टिक फीचर की बात करते हैं तो मोस्ट ऑफ स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर फर्स्ट थ्री पेजेस के अंदर कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है, फर्स्ट थ्री पेजेस के अंदर कोई क्वेश्चन आपसे पुट किया जा सकता है नीट एग्जाम के अंदर, तो वो ये है कि what is defining feature, मतलब एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का डिफाइनिंग फीचर क्या हो सकता है या फिर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या हो सकता है। अगर मैं बात करता हूं ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन की, growth and reproduction, growth and reproduction both are the characteristic feature, not a defining feature of living organism. But एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए जो डिफाइनिंग फीचर की कैटेगरी के अंदर आते हैं that is metabolism, second one consciousness and third one cellular organization. Metabolism NCERT chapter number first page number जो थर्ड का फर्स्ट पैराग्राफ है वहां पे मेटाबॉलिज्म को बहुत अच्छे से डिफाइन किया हुआ है। एक लाइन बोल रहा हूं कि जो बाहर टेस्ट ट्यूब के अंदर रिएक्शंस होती हैं, आप सेम एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर करके, आप सेम रिएक्शन प्रोवाइड कर करके आप बायोलॉजिकल सिस्टम में होने वाली रिएक्शंस वहाँ पे आप करवा सकते हैं। तो उसके लिए एक लाइन लिखी हुई है कि इन टेस्ट ट्यूब जो आप प्रोसीड करते हो वो लिविंग रिएक्शन होती है, not a living thing. ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। Clear? Next one metabolism, second one consciousness and third one cellular organization. These are the defining feature of living organism. और यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है कि क्या क्या इनके अंदर आपको इनके कहाँ कहाँ ये आपको देखने को मिल सकते हैं। तो living organism, living organism no doubt ये लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर देखने को मिलेंगे। बट ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन की अपने बात करते हैं तो ये डिफाइनिंग फीचर इस वजह से नहीं है क्योंकि रिप्रोडक्शन के अंदर म्यूल का एग्जाम्पल आपने पढ़ा होगा, या फिर ग्रोथ की बात करते हैं तो जो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स हैं, नॉन लिविंग जो सर्फेसेज हैं उनके अंदर जो आपको ग्रोथ देखने को मिलती है, इसी वजह से उसको अपने अपने डिफाइनिंग फीचर के अंदर मान करके नहीं चलते हैं। क्लियर? सो सेकंड जो पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है, सेकंड क्वेश्चन जो पुट किया जा सकता है वो ये है। Third one, number of examples आपको रिप्रोडक्शन के अंदर दिए हुए हैं। फ्रेगमेंटेशन के example fungi, filamentous algae, protonema of mosses. Fungi में आपको स्पोर्स डिफाइन किया हुआ है सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में। बर्डिंग में hydra and yeast, planaria, regeneration and reproduction. Reproduction के अंदर mule, workers bee and infertile human couples. That's why reproduction is not a defining feature of living organism, it is a characteristic feature of living organism. Clear? तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। फर्स्ट यहां से स्ट्रेट फॉरवर्ड जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आफ्टर that ये टेबल, इस टेबल के अंदर अगर आप ढंग से देखें, आपकी एनसीईआरटी ने जो डिफाइन किया है कि एक ह्यूमन बींग्स मैमेलिया से, फर्दर इनवर्टिब्रेट हाउस फ्लाई, फिर प्लांट से एंजियोस्पर्मिक प्लांट और एक मोनोकोटिलिडॉन्स, जो डाइकोटिलिडॉन्स एंड मोनोकोटिलिडॉन्स यहाँ से लिए गए हैं। मैंगो डाइकोटिलिडॉन्स को रिप्रेजेंट करता है एंड वीट आपके मोनोकोटिलिडॉन्स को रिप्रेजेंट करता है। स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट यहाँ से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कभी भी आप इनके क्लास सॉरी कभी भी आप इनके जीनस और स्पीशीज इनके अंदर कभी भी आप जो है कंफ्यूज नहीं होते हैं। कंफ्यूज कहाँ होते हैं? इनकी फैमिली, इनके ऑर्डर के अंदर आप कंफ्यूज होते हैं। फैमिली अब अच्छे से देखें, आपको इनके अंदर सिर्फ यही एनालाइज करना है, याद रखना है नीट पॉइंट ऑफ व्यू से कि ह्यूमन बींग्स के अंदर फैमिली क्या होती है, होमोनिडी। हाउस फ्लाई की म्यूसिडी, और मैंगो की एनाकैरिडिएसी एंड वीट प्लांट की पोएसी। तो ये फैमिलीज आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। And after that Primata, Diptera, Spondylials, Spondyles and Poales, ये आपको इनके ऑर्डर, ऑर्डर एंड फैमिली पे अपना आपका मेन फोकस रहना चाहिए। 101% स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे क्वेश्चन आने के चांसेस हैं कि man, house fly, mango and wheat, इन सभी के अंदर इनका फैमिली क्या हो सकती है, इनकी ऑर्डर क्या हो सकती है। मैच the column बहुत अच्छा बनता है यहाँ से। क्लियर? नेक्स्ट, अब आ जाइए जो आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है कि एक मॉडर्न टैक्सोनॉमी जो है उनके बेसिस क्या है, किस बिहाफ पे आप मॉडर्न टैक्सोनॉमी को डिफाइन करते हो। ये लाइन आपकी एनसीईआरटी ने दी हुई है। आपकी एनसीईआरटी के अंदर जहां पर नॉमेनक्लेचर डिफाइन किया हुआ है, नॉमेनक्लेचर के, अ, सीक्वेंस डिफाइन किया, उसके जस्ट नीचे लास्ट लाइन के अंदर लिखा हुआ है, आप देखें, all living organisms can be classified into different taxa. This process of classification is taxonomy and based on external and internal structure. First point, most important line है, मैं फिर से बोल रहा हूं, external and internal structure along with the structure of cell, along with the structure of cell, developmental process, ecological information of organism are essential and form the basis of the modern taxonomical studies. ये सारे basis आपको अच्छे से पता होने चाहिए, external और internal structure along with the structure of cell, developmental process, ecological information, ये सारे पॉइंट्स आपको क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए regarding to the modern taxonomy. Clear? Next one, अच्छे से देखें। अब आ जाइए मेन पॉइंट जो आपको यहाँ पे समझना है और अच्छे से पता होना चाहिए कि जब किसी भी टैक्सोनॉमिकल हायरार्की की अपने बात करते हैं, टैक्सोनॉमिकल हायरार्की की अपने बात करते हैं, जैसे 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 अपने स्पीशीज से किंगडम की तरफ मूव करते हैं, असेंडिंग ऑर्डर आपको देखने मिलता है, number of common characters decreases, common character decrease होना स्टार्ट हो जाते हैं। आप मैमेलिया के अंदर नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर्स बता सकते हो आसपास के एनिमल्स मैमल्स को आपस में कंपेयर करने के लिए, बट अगर आप अपर लेवल पे जाते हैं कोडेटा या फिर आप नॉन कोडेटा बोलते हो, तो आप दो ही आपके पास फीचर हैं जिनके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है कॉर्डेट्स होंगे, जिनके अंदर नोटोकॉर्ड नहीं होती वो कैसे होंगे, नॉन कॉर्डेट्स होंगे। तो जैसे जैसे आप ऊपर जाते हैं तो कॉमन कैरेक्टर्स क्या होते जाते हैं, डिक्रीज होते जाते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन आपकी एनसीईआरटी के अंदर जहां टैक्सोनॉमिकल हायरार्की दी हुई है उसके जस्ट नीचे आपको डिफाइन किया हुआ है, अच्छे से देख लें, इंपॉर्टेंट है नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर? फर्स्ट चैप्टर के अंदर ये जो आपसे डिस्कस किया गया है। अब आ जाइए पूरे कंप्लीट टैक्सोनॉमिकल हायरार्की जो है उन सभी को आप कैसे एक सिंगल पॉइंट के अंदर समझ सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक मिनट लूंगा मैं आपका, अच्छे से देखें इसको। क्या है कि जितनी भी स्पीशीज हैं, स्पीशीज जो होती हैं वे आपस में इंटरब्रीड, इन, अ, आपस में इंटरब्रीड कर सकती हैं। ये सारी की सारी किस्में इनके पर्टिकुलर जीनस जो आपको देखने को मिलते हैं, चाहे मैं बात करता हूँ सोलेनम नाइग्रम की, Solanum tuberosum and Solanum melongena, these all are under Solanum genus. उसके बाद उसके आपके एनसीईआरटी ने पिटूनिया, दतूरा एंड मेंजीफेरा ये दिए हुए। प्लांट्स के रिगार्डिंग जो जीनस दिए हुए वो ये दिए हुए और इनकी स्पीशीज आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। अब आप बोलते, बोल सकते हो कि what is genus? Genus is a group of related species. What is family? Family is a group of related genus. What is order? Order is a Order, order is a group of related family. What is class? Class is a group of related orders. तो इस बिहाफ पे सारे पॉइंट्स जो हैं फर्दर डिफाइन किए जा सकते हैं। तो वन बाय वन आप इनको अच्छे से देखें। क्या है कि पिटूनिया, दतूरा, मैंजीफेरा, इन, इन एनिमल्स की अगर बात करें तो एनिमल्स के अंदर दो पॉइंट आपको डिफाइन किए हुए हैं। First one Panthera and second one Felis and Canis भी आपको दिया हुआ है। जीनस की अगर मैं बात करता हूं तो पैंथेरा के अंदर Panthera leo, Panthera pardus and Panthera tigris, and Felis के अंदर कैट और कैनिस के अंदर डॉग। ये पूरे कंप्लीट डिफाइन किए हुए हैं। मैंने यहाँ in bracket taxa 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 word लिखा हुआ है, अच्छे से देख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जाता है। एक बात बोलूं मैं आपको कि जब यहां से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो ये पूछा जाएगा कि इनसे जो ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीशीज जो होती है वो किसको डिफाइन करती है, ग्रुप ऑफ रिलेटेड जीनस किसको डिफाइन करता है। ये Solanum, Petunia and Datura all are coming under the Solanaceae family. तो आपके दो ही फैमिली इसमें डिफाइन की हुई है प्लांट्स के रिगार्डिंग, जो स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधी दी हुई है, उसके अलावा टेबल में दी हुई है एनाकैरिडिएसी जो अपने डिस्कस कर चुकी है। क्लियर? तो ये जो पॉइंट आपको यहाँ पे बताया है कि ये सारे पॉइंट्स आपस में एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। पोलीमोनियल्स एक ऑर्डर डिफाइन किया हुआ है और एक स्पेंडियल्स ऑर्डर डिफाइन किया हुआ है। क्लियर? पोलीमोनियल्स जो है और स्पेंडियल्स ये दोनों किसके अंदर आते हैं? डाइकॉटिलिडॉन्स के अन-, अन-, जो है अंडर आते हैं। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन, जो डिवीजन एंड, uh, फाइलम डिफाइन किए हुए हैं, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm and angiosperm, ये सभी डिवीजन को डिफाइन करते हैं। एंड यहाँ पर नॉन कोडेड एंड कोडेड ये फाइला को, uh, डिफाइन करता है, पर्टिकुलर किंगडम को डिफाइन करता है। अगर मैं एनिमेलिया किंगडम की बात करता हूँ, इनके अंदर दो phyla, chordates and non chordates. तो वन बाय वन ये सारी चीज़ें आप अच्छे से क्लियर कर लें। <clears throat> ये जो पॉइंट्स मैं बोल रहा हूँ वो पूरे कंप्लीट हिंदी में ही बोल रहा हूँ बेटा, आप अच्छे से समझने की कोशिश करें। एनसीईआरटी आपके सामने होनी चाहिए। इस पूरी टेबल से आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो सीधा पूछा जाएगा कि अगर मैं बात करता हूं प्राइमेटा, प्राइमेटा अगर ह्यूमन बींग्स का अगर कोई आपको कोई पूछ ले कि ऑर्डर किस में आता है, प्राइमेटा आप वर्ड यूज करेंगे। कार्निवोरा आपसे कोई पूछे फेलिडी और कैनिडी किसके अंदर आती है, किस ऑर्डर के अंदर आती है, तो आप क्या बोलेंगे, Carnivora. Primata and Carnivora both are, both are under Mammalia. Class क्या है इनकी, मैमेलिया। तो ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स जो आपको अच्छे से पता होने चाहिए जो स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे जाएंगे। Next one, last and final जो इस चैप्टर से आपसे पूछे जा सकते हैं, टैक्सोनॉमिकल एड। और यहाँ से इस साल क्वेश्चन आने के चांसेस हैं कि टैक्सोनॉमिकल एड से लास्ट ईयर जो है कोई क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिल रहा है, अच्छे से देखें। हर्बेरियम, हर्बेरियम शीट क्या होती है और हर्बेरियम शीट पे क्या-क्या लिखा जाता है, जो, अ, इसका डेट ऑफ कलेक्शन, कलेक्टर का नेम, वो पूरे सारे पॉइंट्स जो हैं right hand side, lower, uh, right hand side जो है आपको लिखे हुए, अ, मिलेंगे। और एक ये बोल सकते हो क्विक जो है रेफरल सिस्टम होता है जिसके थ्रू यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है, ये, ये बोल सकते हो यूनिवर्सली, अ, एक्सेप्टेड सिस्टम है जिसके थ्रू आप क्या करते हो, अ, एक किसी भी न्यू जो स्पीशीज या फिर न्यू कोई प्लांट्स अगर, अ, फर्दर, अ, डिस्कवर हुआ है तो उसको आप इजीली आइडेंटिफाई करते हैं। Clear? Next one, second one, museum. Museum के अंदर generally setup of school and educational institute, main point यहाँ पे आपका फोकस होना चाहिए प्लांट्स और एनिमल्स दोनों के स्पेसिमेन इसके अंदर रखे जाते हैं। अगर मान लीजिए छोटे एनिमल्स हैं तो उनको फॉर्मेलिन के अंदर रखे जा सकते हैं, और लार्ज साइज के जो एनिमल्स होते हैं उनको स्टफ कर करके फिर फर्दर, अ, म्यूजियम के अंदर रखा जाता है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए। प्रॉब्लम बस ये आती है कि चेंजेस प्लांट एंड एनिमल्स के अंदर किए जाते हैं। ठीक है।
नेक्स्ट वन, जोलॉजिकल पार्क की अगर बात की जाए तो जोलॉजिकल पार्क के अंदर नेचुरल एनवायरनमेंट के अंदर उन एनिमल्स को ला करके रखना, सॉरी नेचुरल एनवायरनमेंट के अंदर ही उनको फिक्स करना, वो जोलॉजिकल पार्क को डिफाइन करता है। But in case of botanical garden, botanical garden के अंदर have collection of the living plants for reference. आप similar kind of environment provide कर करके नंबर ऑफ प्लांट्स को जो है आप एक जगह पे आप फिक्स करते हो, तो जो एक्सिटू कंजर्वेशन के अंदर जनरली आपको देखने को मिलता है। क्लियर? सो तो ये फाइव पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो जानी चाहिए टैक्सोनॉमिकल एड के रिगार्डिंग। और largest botanical garden Kew in England, Indian botanical garden in Howrah and national botanical research institute Lucknow. ये तीनों पॉइंट जनरल पूछे जा सकते हैं, ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर, क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। Next one, next one last and final इस चैप्टर के अंदर कीज। कीज अगर दो कैरेक्टर सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटीज के बिहाफ पे आप आइडेंटिफाई करते हो, अगर दो कैरेक्टर्स दिए हो तो उसको कपलेट बोलते हैं, और अगर सिंगल कैरेक्टर उसके लिए वर्ड क्या किया जाता है, लीड, लीड वर्ड जो है यूज किया जाता है। ये दोनों पॉइंट पता होना चाहिए। अगर टू कैरेक्टर्स है तो कपलेट है, सिंगल के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे आप, लीड वर्ड यूज किया जाता है। फ्लोरा एक गिवन एरिया के अंदर पूरा कंप्लीट कितने आपको स्पीशीज नॉन स्पीशीज देखने को मिल रही हैं वो होता है पूरा complete flora. And after that monograph, अब पूरे कंप्लीट एरिया के अंदर एक सिंगल जो स्पीशीज अगर आप आइडेंटिफाई कर रहे हो उसका पूरा कंप्लीट डिस्क्रिप्शन क्या है, वो स्पीशीज किससे इंटररिलेट करती है, क्या क्या उसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तीनों टेक्सोनॉमिकल आप जो है उसके अंदर चाहे वो साइटोलॉजिकल हो, न्यूमेरिकल हो, वो सारे तीनों, या फिर कीमो टेक्सोनॉमी, तीनों टेक्सोनॉमी के बिहाफ पे जो भी कैरेक्टर्स हैं वो सारे के सारे आप उसके अंदर पुट करते हैं। And after that, after that manual. Manual क्या होता है कि जो आपको दिया हुआ है उसका एक मेन्यू जिसमें सारी स्पीशीज को रैंडमली अगर वही अल्फाबेटिकली अरेंज हो जाएगा तो वो कैटलॉग हो जाएगा, अदरवाइज आप मैनुअल जिसके अंदर सिंपल देखें आप कि are useful for in providing information for the identification of the names of the species found in an area. एक एरिया, आप किसी होटल के अंदर जाते हैं तो उसके अंदर जितनी भी डिश होती है वो सिंगल एक मेन्यू के अंदर आपको दी जाती है। वही मैनुअल जो होता है अगर एक गिवन एरिया के अंदर जितनी भी नॉन स्पीशीज है वो उनका पूरा कंप्लीट ब्यौरा। ठीक है, तो यहां से आपके चैप्टर नंबर फर्स्ट के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे मैंने आपसे वन बाय वन डिस्कस कर लिए हैं, अच्छे से देख लें, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चैप्टर नंबर टू अच्छे से एनालाइज करें क्या है चैप्टर नंबर टू। देखें बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ये टेबल, टेबल नंबर 2.1, जिसके अंदर सारे पॉइंट्स कि on the basis of character, cell type के बिहाफ पे आप इन फाइव किंगडम्स को कैसे क्लासीफाई करते हैं, on the basis of cell wall जिसके अंदर non cellulosic polysaccharide and amino acid present in some protista की अगर बात करें कुछ प्रोटिस्टन्स के अंदर आपको देखने को मिलती है। After that present in chitin, chitin present होता है, सेलुलोज प्रेजेंट होता है और सेल वॉल एनिमेलिया में एब्सेंट होती है। Clear? And nuclear membrane, body organisation, last one mode of nutrition most important, and reproduction भी इसके अंदर एक बेस है जो एड ऑन हो चुका है, but still autotrophic mode of nutrition जिसमें कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया, फोटोसिंथेटिक आ जाएंगे, और हेटेरोट्रॉफिक के अंदर सेप्रोफिटिक और पैरासिटिक दोनों।
इसी वजह से बोला जाता है, इसके अंदर आप देखें मोड ऑफ न्यूट्रिशन सबसे ज़्यादा आपको डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। यही पॉइंट इस साल के लिए आपके इंपॉर्टेंट है, 101% क्वेश्चन आने के चांसेस है इस पॉइंट से। नेक्स्ट वन, प्रोटिस्टा के अंदर autotrophic mode of nutrition and heterotrophic mode of nutrition. Heterotrophic mode of nutrition pure saprophytic and parasitic condition in case of fungi, and after that in Plantae autotrophic and animals में holozoic and saprophytic type of nutrition देखने को मिलता है। क्लियर? इसी बेसिस पे फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जो दिया गया था इन कैरेक्टर्स के बिहाफ पे आप देखें, ये फाइव पॉइंट्स मैं आपको डिफाइन कर रहा हूं क्या है। First one, the main criteria for the classification used by the include cell structure, body organisation, mode of nutrition, reproduction and phylogenetic relationship. Most important point पूछ लेगा इनमें से कितने कितने बेसिस हैं जिसके बिहाफ पर विटेकर ने पूरे कंप्लीट जितने भी इस नेचर के अंदर प्रेजेंट ऑर्गेनिज्म उनको फाइव किंगडम के अंदर क्लासीफाई किया था, Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. So next important point, NCERT की स्ट्रेट फॉरवर्ड लाइंस में उठा रहा हूं। NCERT chapter number two biological classification, ये जो आपको देखने को मिल रहा है biological classification page number four, one two three and four, page number four, page number four पे जैसे ही आप मूव करेंगे आपको फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर one two one two three four five and six, six number page पे जैसे ही आप मूव करेंगे फर्स्ट पैराग्राफ जो आपको देखने को मिलेगा, अच्छे से आप जाकर के एनालाइज करें। देखें NCERT chapter number two, first one, second one, third one, fourth one, fourth one page, fourth और सिक्स, दो पेजेस मैंने आपको बताए हैं। फोर्थ पे आपको मोनेरा, आपको आर्की बैक्टीरिया, you bacteria और सिक्स नंबर पे आपको प्रोटिस्टन्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, प्रोटिस्टन्स के अंदर डायनोफ्लैजिलेट, यूग्लिनोइड एंड स्लाइम मोल्ड्स। इनको पढ़ने का तरीका बता रहा हूं, एक लाइन के अंदर सारी चीजें समझ में आ जाएगी। फोर्थ नंबर पेज पे जो आपको दिया हुआ है इसके अंदर सेकंड थर्ड लाइन के अंदर मेन पॉइंट क्या है कि मोस्ट एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी, ये पॉइंट जो मैं यहाँ पे रिमार्क कर रहा हूं देख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार लगा रहा हूं मैं इसको। जो मोनेरन्स होते हैं उनके अंदर मोस्ट एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। Some of the bacteria are autotrophic, they are synthesize their own food by inorganic substrate, they may be photosynthetic, autotrophic and chemosynthetic autotrophic. या तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक हो सकते हैं या फिर कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक हो सकते हैं। ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। Next one, the vast majority of bacteria are heterotrophic, majority of bacteria are heterotrophic. इससे जो ट्रिकी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, majority of bacteria are bacterias are heterotroph, फिर they dependent on the other organism और the dead organism for food, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट वन, इसके अंदर अच्छे से देखें, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आर्की बैक्टीरिया। ऐसा कोई पेपर नहीं है, लास्ट ईयर नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा कोई पेपर नहीं है जिसमें नीट एग्जाम के अंदर इस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं आया हो। अच्छे से देखें क्या है, आर्की बैक्टीरिया के अंदर तीन पॉइंट आपको पता होने चाहिए कि आर्की बैक्टीरिया जो है वो प्रिमिटिव टाइप ऑफ बैक्टीरिया है, जिसके अंदर हेलोफाइल्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए जो मार्शी एरिया के अंदर मिलते हैं, थर्मोएसिडोफाइल्स आपको पता होने चाहिए जो हॉट स्प्रिंग्स के अंदर मिलते हैं, एंड लास्ट वन मेथेनोजेंस जो आपको मार्शी एरिया के अंदर, सॉल्टी एरिया के अंदर आपको हेलोफाइल्स मिलेंगे, मार्शी एरिया के अंदर जहां मेथेन प्रेजेंट होती है मेथेनोजेंस मिलेंगे। रूमिनेंट एनिमल्स की जो रूडिमेंट्री जो एनिमल्स होते हैं उनके अंदर archaebacteria differ from the other bacteria in having different cell wall. Important point, क्योंकि इनके अंदर ब्रांच्ड आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, cell wall structure, and this feature is responsible for their survival in extreme condition. Reason पूछ सकता है तो आपको पता होना चाहिए कि सेल वॉल थोड़ी सी मॉडिफाइड होती है, और तीनों point halophiles, thermoacidophiles and last one, last one yes please methanogens, तीनों पता होने चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहां से आपके सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और इसमें एक जो पॉइंट डिफाइन किया वो जो मैं रिमार्क कर रहा हूं आप देखें क्या है वो पॉइंट इधर कि मेथेनोजेंस, मेथेनोजेंस जो आपको देखने को मिल रहे हैं, मेथेनोजेंस जो आपको देखने को मिल, methanogens are the present in the gut of the several rudimentary animals such as cow, buffaloes, and they are the responsible for the production of methane biogas. Clear? तो ये छोटा सा पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जिससे क्वेश्चन इस साल आ सकता है। इसी के जस्ट बाद में आपको दिया हुआ है you bacteria. You bacteria में दो पॉइंट है, एक होते हैं ऑटोट्रॉफिक, एक होते हैं हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक के फर्स्ट पैराग्राफ में दो पार्टीशन, एक फोटोसिंथेटिक, एक कीमोसिंथेटिक। तो फोटोसिंथेटिक से नोस्टोक, एनाबीना, जनरली वहां से already question, number of question आ चुके हैं, वाटर ब्लूम पे क्वेश्चन आ चुके हैं। बट इस साल के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन्हीं फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर NCERT chapter number two page number four second last paragraph के लास्ट फोर लाइंस आपके सामने अच्छे से देखें क्या है ये लाइंस, देखें इधर। Chemosynthetic autotrophic bacteria oxidize various inorganic substances, और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस आपसे स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे जा सकते हैं। What is it? Nitrate, nitrite, ammonia, use and the release energy for ATP production. Nitrate, nitrite and ammonia. Star mark कर रहा हूं मैं इस पे, अच्छे से देख लेना। Next one, they play a great role in recycling nutrient. Recycling nutrient, ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। क्या है ये? Chemo chemo synthetic autotrophic bacteria and deuteromycetes. Deuteromycetes भी मिनरल रिसाइकलिंग के अंदर हेल्प करती है। And after that phosphorus, nitrogen, phosphorus, iron and sulphur. Clear? Important point है, फिर से आप देखें अच्छे से, एनालाइज करें। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट प्रोटिस्टन्स। आप कहेंगे सर प्रोटिस्टा में आपने सब कुछ कट कर दिया, डायटम भी है, डायनोफ्लैजिलेट भी है, यूग्लिनॉइड भी है, स्लाइम मोल्ड्स भी हैं और प्रोटोजोन्स भी हैं। दो इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं। डायटम से क्वेश्चन आ चुके हैं, भरपूर क्वेश्चन आ चुके हैं, जिनकी बाउंड्री फिक्स है वो प्रोटिस्टेंट्स हैं। डायटम्स के चीफ प्रोड्यूसर की तरह वर्क करते हैं, जिनके अंदर सिलिका डिपोजिशन देखने को मिलता है, डेस्मिड्स होते हैं, गोल्डन जिनको आप एल्गिज की तरह कंसीडर करते हैं। तो वो सारे पॉइंट्स, गोनियोलेक्स आपका डायनोफ्लैजिलेट से पूछा जा चुका है, बायोल्यूमिनेस ल्यूमिनेसेंस प्रोड्यूस करना, वो जनरल पॉइंट आपको डिफाइन किए हुए हैं। पेलिकल प्रेजेंट होती है यूग्लिनॉइड्स के अंदर, हायर प्लांट जैसे आपको पिगमेंट्स देखने को मिलते हैं। But most important point for your NEET point of view, slime moulds, important point, अच्छे से देखें। स्लाइम मोल्ड्स के अंदर जो ये लास्ट लाइन है, ये मुझे बार बार एक पॉइंट याद दिलाती है कि spore are disperse by air current. यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट जहां से क्वेश्चन बन सकता है, एक ये। सेकंड वन, इनके अंदर जो फ्रूटिंग बॉडीज होती है कि under suitable condition they form an aggregation called plasmodium. Suitable condition के अंदर plasmodium which may grow and spread over several feet, and during unfavourable condition the plasmodium differentiate and forms fruiting bodies. अब फ्रूटिंग बॉडीज की फॉर्मेशन अन जो आपकी फेवरेबल कंडीशन होती है उसके अंदर होती है। अच्छे से ध्यान रखना एक एक point. And bearing spores, the spore having true walls and they are extremely resistant and survive many years under adverse condition. आपको बता देता हूं, ये जो पॉइंट्स हैं, ये जो पॉइंट है, अगर नीट एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आएगा तो 101% ये फोर लाइन स्लाइम मोल्ड की true and false statement wise आपको 101% देखने को मिलेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये नीट पीवाईक्यूज का पूरा कंप्लीट एनालिसिस बोल रहा है, ये मेरा वो एक्सपीरियंस बोल रहा है जो लास्ट 15 ईयर्स से कंटिन्यूशन के अंदर मैं नीट के टच में हूँ, नीट एस्पिरेंट्स के टच में हूँ, चाहे मैं खुद जब स्टडी करता था तब, और जब मैं चाहे जब मैं अब आप लोगों को करवा रहा हूँ। तो अच्छे से देखें। <clears throat> नेक्स्ट वन, प्रोटोजोन्स। अपने इस पॉइंट्स को नहीं स्किप कर सकते क्योंकि प्रोटोजोन्स के अंदर जो एग्जांपल्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट वन, प्रीडेटर्स की, अगर प्रोटोजोन्स के प्रीडेटर्स एंड पैरासाइट होते हैं, ये हेटेरोट्रॉफ्स हैं, primitive relatives of animals. Amoeboidal protozoans के अंदर amoeba and Entamoeba histolytica, flagellated के अंदर ट्रेपेनोसोमा, सीलिएटेड प्रोटोजोन्स के अंदर पैरामीशियम एंड स्पोरोजोन्स के अंदर प्लाज्मोडियम मलेरियल पैरासाइट। और एक छोटी सी line, they all are classified on the basis of locomotory structures. यहां पर pseudopodia, flagella, cilia, no any kind of locomotory structures are seen in sporozoans. Clear? Straight forward आपको अच्छे से पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट वन अच्छे से देखें, इसी चैप्टर के अंदर जो सीधा फंजाई पे आ गया हुआ है, topic number 2.3, NCERT chapter number 2, topic number 2.3, page number 23 open करें, जा करके देखें, वहां पर आपको ये पूरी स्टेजेस देखने को मिलेगी। यहां पर दो पॉइंट, अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन आने लायक है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दो पॉइंट इन दोनों पैराग्राफ के अंदर डिफाइन किए हुए हैं। फर्स्ट वन डाइकैरियन स्टेज के बारे में बताया हुआ है, डाइकैरियोफेज जो होती है, जो आपको किसमें मिलती है, ascomycetes, and second one Basidiomycetes in which जब टू माइसीलियम के जो जो दो दो माइसीलियम आपस में अटैच होते हैं, एक सेप्टा डिसोल्व होता है, दोनों न्यूक्लियस जो होते हैं कुछ टाइम के लिए स्टिल परसिस्ट रहते हैं, आपस में अटैच नहीं होते हैं, वो N plus N stage dikaryon stage आती है और ये डाइकैरियन जो स्टेज आपको देखने को मिलती है ये एस्कोमाइसिस और बेसिडियोमाइसिस के अंदर देखने को मिलती है। पहला point, most important point. And second point, जिसके चांसेस इस टॉपिक से ज्यादा हैं वो देखो आप क्या है कि the morphological morphology of mycelium, mode of formation, mode of spore formation and fruiting bodies forms the basis for the division of kingdom in various classes. Most important point, अच्छे से देख लें, जो मैंने रिमार्क किया है वो आपको पता होना चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें, what is it. Phycomycetes के अंदर फर्स्ट टू थ्री लाइंस छोड़ करके नेक्स्ट लाइन के अंदर जा रहा हूं सीधा। इसके अंदर सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जो होता है वो पता होना चाहिए, एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पता होना चाहिए। Asexual mode of reproduction, zoospore motile and aplanospore जो नॉन मोटाइल होते हैं, and these spores are endogenously, कैसे प्रोड्यूस होते हैं? एंडोजीनसली। एंड जाइगोस्पोर जो होते हैं by fusion of two gamete, these gametes are similar in morphology, isogamous और डिसिमिलर होंगे तो ऊगैमस वर्ड यूज किया जाता है, एनाइसोगैमस वर्ड यूज किया जाता है। मेरा मेन फोकस यहाँ पे जाइगोस्पोर और जूस्पोर, इसमें कंफ्यूज होंगे। जूस्पोर एसेक्सुअल है, जाइगोस्पोर सेक्सुअल स्पोर है, पूछा जाता है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ड्यूटेरोमाइसीट्स से यहाँ पे पूछा जा सकता है वो है मिनरल रिसाइकलिंग का। क्या है? Some of the member are saprophytes और parasites while a large number of them are decomposer of litter, decomposer of litter and help in the mineral cycling. Examples आपके सामने हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? अल्टरनेरिया, कोलियोट्राइकम एंड ट्राइकोडर्मा, ये तीनों पता होना चाहिए। मेन फोकस आपका रहना चाहिए मिनरल रिसाइकलिंग, वहां पे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग है। अगर आप you bacteria के अंदर देखें वहां पे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग लिखा हुआ है जिसमें कीमोसिंथेटिक हेटेरोट्रॉफ्स लिखा हुआ है, कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ्स लिखा हुआ है। यहां पर मिनरल रिसाइकलिंग की स्ट्रेट फॉरवर्ड बात की हुई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लें। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इस चैप्टर के अंदर जो लास्ट के अंदर आपको अभी लास्ट आपके पॉइंट आपको अच्छे से जो पता होने चाहिए। फर्स्ट वन कि bladderwort and Venus fly trap, insectivorous plant, Plantae के अंदर ये पार्शियली हेटेरोट्रॉफ्स की तरह वर्क करते हैं। कशकुटा अमरबेल जिसको बोला जाता है, virus given by Pasteur and DJ Ivanovsky and viroids T O Diener in 1971, low molecular weight का आरएनए मॉलिक्यूल होता है। Potato spindle tumour disease, prion abnormally folded जो प्रोटीन है, बीएससी एंड सीजेडी, ये दोनों डिजीज आपको पता होनी चाहिए। Bovine serum encephalopathy and tobacco mosaic virus, TMV, bacteriophage. General यहाँ से आपको बताया गया है। यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट लास्ट में लाइकेन और दिया हुआ है जिसके अंदर माइकोबायोंट एंड फाइकोबायोंट पार्ट रहता है, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। क्लियर? यहां से जो क्वेश्चन आने के चांसेस हैं वो इनके कुछ पॉइंट बोल रहा हूं, 1898, 1892, 1892, 1898, 1935 एंड 19 71। ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से पता होने। चार पॉइंट बोले मैंने, स्टैनले मिलर वाला पॉइंट मैंने बोला, कंटेजियम वाइजम वाइवम फ्लूइडम वाला पॉइंट मैंने बोला। ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर टिप्स पे होने चाहिए, तभी जाकर के बहुत अच्छे से आप इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। जो मैंने डिस्कस किए हैं most probable topics and most probable lines है एनसीईआरटी की जो आपको नीट एग्जाम के अंदर देखने को मिल सकती है। Clear? Next one, plant kingdom, most important chapter जिससे मिनिमम थ्री टू फोर क्वेश्चन हर साल आपके नीट एग्जाम के अंदर देखने को मिलते हैं, प्लांट किंगडम। इसके लिए तो मैं आपको एक सिंपल सी ट्रिक सबसे पहले ही बता देता हूं जिससे आप परेशान ना हो। क्या है वो simple trick? T B P G A, T B P G A, most important point, कहीं नहीं मिलेगी ये ट्रिक आपको। और जिस स्टूडेंट ने पूरे साल अच्छे से पढ़ा है ये टी बी पी जी ए उसको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा एक ही लाइन में। Straight forward, N type, N type, N N two N, main plant body two N, two N and two N. Clear? यहां पर, यहां पर ये, ये इसके अंदर क्या देखने को मिलता है? अगर मैं फर्स्ट वन की बात करता हूं, सेकंड टू की बात करता हूं एंड थर्ड टू की बात करता हूं, तो यहां पे आप डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल बताते हो। यहां पे हैप्लोडिप्लोन्टिक एंड डिप्लो हैप्लोन्टिक, और यहां पर आप बताते हो हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल। क्लियर? यहां पर, यहां पर zygotic meiosis, zygotic meiosis initial stage में हो रहा है। यहां पर स्पोरिक मियोसिस, स्पोरिक मियोसिस, और यहां लास्ट वन आपको गैमेटिक मियोसिस देखने को मिलता है। क्या मिलता है? Gametic meiosis. For the formation of gamete meiosis take place, for the formation of spore, for the formation of spore meiosis take place, and for the formation, uh, for the, uh, in zygote meiosis takes place just, uh, after the formation of the zygote. यहां पे किसी तरीके से आफ्टर जाइगोट सीधा मियोसिस हो जाएगा तो यहां पर एम्ब्रियो फॉर्मेशन नहीं होगा। These are embryophytes. Most important point है, अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। इसके भी यहाँ पे आप सारे क्वेश्चन कर जाओगे। देखो gametophyte, gametophyte, sporophyte and gametophyte, sporophyte, sporophyte. जैसे जैसे आप आगे की तरफ प्रोसीड कर रहे हो स्पोरोफाइट डेवलप होता जा रहा है और गैमेटोफाइट रिड्यूस होता जा रहा है, गैमेटोफाइट रिड्यूस होता जा रहा है। बट अगर मैं गैमेटोफाइट, अकेले गैमेटोफाइट की बात करता हूं तो सबसे ज्यादा डेवलप गैमेटोफाइट ब्रायोफाइट के मॉसेस के अंदर देखने को मिलता है। यहां तक गैमेटोफाइट का ग्राफ तो बढ़ेगा और उसके बाद गैमेटोफाइट का ग्राफ डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं अच्छे से, आपको सर नहीं समझ में आया, नहीं समझ में आया तो स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा ये लाइन आप अच्छे से देख लें, तीनों पॉइंट। फर्स्ट वन, फर्स्ट वन देखें जाइगोट के अंदर डायरेक्ट मियोसिस हो गया। Second one two N stage और एन स्टेज एक दूसरे के अल्टरनेट में है, intermediate meiosis for the formation of spore. NCERT है आपके पास?
प्लांट किंगडम के अंदर ब्रायोफाइट के अंदर bryophyte second page second paragraph, bryophyte second page second paragraph last three lines जाकर के देखें, लिखा हुआ है zygote does not go under immediate meiosis. Zygote after mitosis, mitosis firstly forms sporophyte and after that a spore mother cell which is going under the meiosis for the formation of spore. Same line in liverworts आपको लिखने को मिलेगी। लिवर बर्ड्स के अंदर नेक्स्ट पेज पे आ जाइए, मोसिस के जस्ट ऊपर का पैराग्राफ कि in capsule spore is formed by the meiosis in the spore mother cell. Next same line आपको मोसिस के अंदर देखने को मिलेगी नेक्स्ट पैराग्राफ के अंदर, जहाँ पे प्रोटोनीमा और लीफी स्टेज दिया हुआ है। तो सारे पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, जो पॉइंट बोल रहा हूँ समझ में आने चाहिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड। एनसीईआरटी है तो सब कुछ आपको समझ में आएगा, जो क्वेश्चंस आपके इस चैप्टर से आने लायक है। अब आ जाइए, इस चैप्टर को मैं बिल्कुल सीक्वेंस से ले रहा हूँ और स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा तीनों पॉइंट आपको बताऊंगा। फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन जो सबसे लास्ट में दिया गया था वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। And after that numerical taxonomy, cytotaxonomy and chemotaxonomy, इन तीनों के बेसिस आपको अच्छे से पता होना चाहिए। न्यूमेरिकल के अंदर आप क्या क्या चीजें यूज करते हैं जो ऑन the basis of अगर बात की जाती है which is now easily carried out by using the computer based on own observable characteristics. Number and codes are assigned for the all characters and data then process. समझ में आती है बात? इसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, हर एक को एक नंबर प्रोवाइड होता है। अगर साइटोटैक्सोनॉमी की बात करें तो इसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट जो chromosomal behaviour, cytological information like chromosomal number, structure and behaviour, ये तीनों पॉइंट आपको पता होने चाहिए। और कीमोटैक्सोनॉमी की बात करें तो chemical constituent of the plant resolve the confusion confusion are also used by the taxonomist by these days. Most important क्या है, कीमोटैक्सोनॉमी, जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है उसके बिहाफ पे आप बता सकते हो। क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है मैं वो सारे डिस्कस कर रहा हूं आपसे वन बाय वन, समझ में आ रही है आप लोगों को बात? ये देखें, इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट वन, जो यहां से इंपॉर्टेंट था तीनों पॉइंट बता दिए। इससे पहले आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन, नेचुरल क्लासिफिकेशन जो बताया हुआ है और वो बेसिस जो डिफाइन किए वो सारे आपको अच्छे से पढ़ने, बट ये तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट थे। नेक्स्ट, एल्गी की, एल्गी की जो इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस है उसके अंदर एक ही ट्रिक बताऊंगा, A B C R. Algin from brown algae, carrageen from red algae. Most important line and most important question ये दिया हुआ आपको यहाँ पे हाइड्रोकोलाइड्स, एल्जिन एंड कैराजिन के बारे में। क्लियर? और after that agar agar gelidium and gracilaria से मिलता है कमर्शियली। आफ्टर that अगर मैं बात करता हूँ लास्ट एंड फाइनल इसके अंदर जो आपको देखना है कि यूनिसेलुलर जो alga which is rich in protein for food supplement वो क्या है आपका क्लोरेला। और travellers the alga is divided into the three main category, main जो आपकी फैमिलीज हैं कौन सी, क्लोरोफाइसी ये बोल सकते हो classes, main Chlorophyceae, Phaeophyceae and Rhodophyceae. Clear? अच्छे से देखें एक पॉइंट, ये टेबल, इस टेबल से आप सारे क्वेश्चन कर जाएंगे। ग्रीन एल्गी के अंदर पिगमेंट क्या है, on the basis of pigment इनको आप इजीली तीन अलग अलग कैटेगरी के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। ए Chlorophyll, chlorophyll A B C D E, A B in Chlorophyceae, A C in Phaeophyceae, A D in Rhodophyceae, A E in Xanthophyceae. Clear? और इनमें stored food starch, mannitol and laminarin starch पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, floridean starch in Rhodophyceae, red alga, ठीक है। और सेल वॉल सेलुलोजिक होती है, सेलुलोजिक एंड एल्जिन प्रेजेंट होगा, cellulose, pectin and polysulphate ester, important point, अभी तक नीट एग्जाम में नहीं पूछा गया यहाँ से क्वेश्चन, समझ में आ रही है बात। नेक्स्ट वन, और यहाँ पर इनके फ्लैजिला किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं, रोडोफाइसी के अंदर नॉन मोटाइल ही इसके गैमेट होते हैं और नॉन मोटाइल ही स्पोर होते हैं। रोडोफाइसी के बारे में खास बात ध्यान रख लेना, क्लियर। नेक्स्ट वन, अच्छे से देखें इस पॉइंट को, ब्रायोफाइट की कुछ लाइंस जो मैंने अभी आपको बताई, इधर देखें bryophyte second page second paragraph last five lines के अंदर जाकर के देखें कि इनके अंदर एंथ्रीडियम और एंथीरोजोइड होता है, no doubt. Zygote do not undergo reduction division immediately, they produces multicellular called multicellular body called sporophyte. The sporophyte is not free living but attached to the photosynthetic gametophyte. That's why in case of bryophyte, sporophyte is dependent upon the gametophyte. तो अच्छे से छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं आपके। देखें आप क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट, देखें derives nourishment from it. Some cells of the sporophyte undergoes reduction division meiosis to form haploid spore. Same condition आपको कहाँ स्पोरिक मियोसिस हो गया, सेम कंडीशन टेरिडोफाइट के अंदर दो से तीन बार ये लाइंस रिपीट की हुई हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इंपॉर्टेंट लाइन थी वो मैंने आपको डिफाइन कर दी। लीवर वर्ड के अंदर आपको गैमा कप पता होने चाहिए। लीवर वर्ड के अंदर गैमा कप, देखो आप गैमा कप को ऐसे लिखें, गैमा, ये क्या है, गैमा कप ही तो लिखा मैंने, गैमा, गैमा वर्ड जो है उसको आप ऐसे लिखें, क्या है ये, ये होता है आपका ग्रीन, कैसा होता है मल्टी सेलुलर, कैसा होता है asexual bud, green multicellular asexual bud, gamma. ऐसे याद रखें, आपको हमेशा याद रहेगा, क्वेश्चन भी आपका गलत नहीं होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, develop the small receptacle and gemma cup located in the thalli. Marchantia के अंदर गैमा कप मिलते हैं जो एसेक्सुअल बड है एक्चुअल में, जो फ्रेगमेंट होकर के अलग हो जाती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है मार्केंशिया के अंदर गैमा कप का मिलना लीवर बड्स में। नेक्स्ट पॉइंट, मॉसेस के अंदर जो पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि इसके अंदर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। फर्स्ट प्रोटोनीमा स्टेज देखने को मिलती है एंड सेकंड इसके अंदर लीफी स्टेज देखने को मिलती है। अब जो प्रोटोनीमा होती है उसको, उसको आप ऐसे लिखेंगे, ग्रीन ग्रीन ब्रफी। प्रोटोनीमा के बारे में ये पॉइंट पता होना चाहिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन 101% आएगा, आने के चांसेस हैं। देखें आप, सी का मतलब creeping, green, branched and filamentous, ये सारे पॉइंट किसके रिगार्डिंग हैं, प्रोटोनीमा, जो आपको एक लेटरल बड देखने को मिलती है। प्रोटोनीमा जो स्टार्टिंग फेज के अंदर, फिर फर्दर उसके बाद लीफी स्टेज आ जाती है। क्लियर? दोनों पॉइंट अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। I think आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देखें। नेक्स्ट वन, which develops from the secondary protonema and at a lateral bud. These consist upright slender axis bearing the spirally arranged leaf. They are attached to the soil through the multicellular and branched rhizoids. Multicellular and branched rhizoids. जो मैं यहाँ पे रिमार्क कर रहा हूँ पता होना चाहिए आपको। Clear? Next one, most important pteridophytes. Pteridophytes की ये फाइव सेवन लाइंस, टेरिडोफाइट्स के अंदर लास्ट में जब आप जाएंगे तो फाइव सेवन लाइंस ही हैं, और इनसे हर साल एक क्वेश्चन फिक्स है। कभी पूछ लेता है heterosporous condition, Salvinia and Selaginella. Heterosporous condition किसमें मिलती है? साल्विनिया एंड सेलेजिनेला के अंदर। कभी पूछता है कि इसके अंदर मिलने वाला जो फीमेल गैमेटोफाइट है वो वेरिएबल पीरियड के लिए, आप देखें the gametophyte, the female gametophyte in these plant retain on the present sporophyte for a variable period. Variable period के लिए उस पर फर्दर रिटेन रहता है। इस पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सीड हैबिट, सीड हैबिट इनके अंदर देखने को मिलती है, जो इंपॉर्टेंट स्टेप है इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उस पर आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे कवर कर लिए हैं। Majority, no doubt, no doubt majority of pteridophytes are homosporous. इस साल का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लें आप यहाँ पे, in majority of pteridophytes all spores are similar kind, such plants are called homosporous. जो इसकी फर्स्ट फर्स्ट लाइन आपको देखने को मिल रही है, ये इस साल का आपका नीट का क्वेश्चन हो सकती है, अच्छे से पता होना चाहिए। मेजोरिटी, हाँ नो डाउट कुछ एक इसके अंदर हेटेरोस्पोरस है, तभी तो सीड हैबिट आया। क्लियर? नेक्स्ट वन, टेरिडोफाइट्स के बाद जिम्नोस्पर्म, और जिम्नोस्पर्म के अंदर दो पॉइंट आपको मैं डिस्कस करना चाहूंगा। जिम्नोस्पर्म के अंदर सबसे पहले लास्ट में जो पैराग्राफ दिया हुआ है, मतलब जिम्नोस्पर्म के लास्ट में जो पॉइंट दिए हुए हैं, जिसमें लीफ जो होती है वो मॉडिफाइड हो जाती है। लीफ मॉडिफाइड होकर के क्या करती है, इधर देखें, the leaves of the gymnosperm are well adapted to withstand of extreme temperature, humidity, wind and conifers. Needle like leaves इनके अंदर देखने को मिलती है। Reduce surface area, their thick cuticle and sunken stomata are also help to reduce water loss. ये नीट एग्जाम के अंदर ऑलरेडी इस टाइप के क्वेश्चन जो पूछे जा चुके हैं और स्ट्रेट फॉरवर्ड आपसे पूछे जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वन बाय वन अच्छे से देख लें। जिम्नोस्पर्म की जो लाइन आपके इस साल आने लायक है ये रही, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन जिम्नोस्पर्म का लास्ट पैराग्राफ लाइन क्या लिखी हुई है देखें, unlike bryophyte and pteridophyte in gymnosperm the male and female gametophytes do not have independent free living existence. Pteridophyte और जो आपका ब्रायोफाइट्स होता है ना, गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट होता है, ग्रीन होता है, मल्टीसेलुलर होता है, but in case of gymnosperm and angiosperm ये इंडिपेंडेंट नहीं होता। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, अच्छे से देख लें। और यहाँ पर पॉलिनेशन स्टार्ट हो जाता है, एयर करंट के थ्रू आपको यहाँ पर पॉलिनेशन देखने को मिलता है। They remain within the sporangia retained on the sporophyte. Most important line, gymnosperm, second page, last paragraph, first three lines.
Quick next NCERT, pure NCERT base अपने चलेंगे। एंजियोस्पर्म के अंदर वो क्या क्या देखने को मिलेगा अच्छे से देखें। वोल्फिया जो माइक्रोस्कोपिक है, यूकेलिप्टस टॉल ट्री एक दिया हुआ है, pattern of life cycle, haplontic example most of alga, Volvox, Spirogyra, Chlamydomonas, haplontic life cycle, diplontic life cycle, Fucus and gymnosperm and angiosperm, haplodiplontic, Ectocarpus, Polysiphonia, bryophyte and pteridophytes and kelps, these are haplodiplontic. जब भी ग्रो करती हैं हैप्लोडिप्लोंटिक पैटर्न के अंदर ग्रो करती है, इनका लाइफ साइकिल हैप्लोडिप्लोंटिक टाइप का होता है। एक छोटा सा बात बताता हूं आपको, सुनो, इंपॉर्टेंट पॉइंट। एयर ब्लैडर, फ्यूकस के अंदर क्या मिलता है? Air bladder. फ्यूफाइसी के अंदर मिलने वाली फ्यूकस एल्गा का डायग्राम आपकी एनसीईआरटी ने दी, उसमें लिखा हुआ है air bladder, hold fast air bladder, stipe frond वो लिखा हुआ है, उसमें एयर ब्लैडर वर्ड लिखा हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, अच्छे से जाकर के देख लेना एनसीईआरटी के अंदर। क्लियर। और एक बात देखें आप, यहां पर जो डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल है उसमें एक लाइन लिखी हुई है, एक लाइन लिखी हुई है कि the gametophyte of plants which having diplontic life cycle, ऐसे प्लांट जिनके अंदर डिप्लोन्टिक द्विगुणितक जो पैटर्न मिलता है उन सभी के अंदर गैमेटोफाइट सिंगल सेल और कुछ सेल से रिप्रेजेंट होता है, जैसे आप बोलते हो एम्ब्रियो सैक, भ्रूण कोश। समझ में आती है बात? पता होना चाहिए आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है। देखिए, और लास्ट एंड फाइनल ये पॉइंट मैंने आपको बताया, इनके अंदर देखो first one main plant body यहाँ पे क्या होती है? गैमेटोफाइट। क्या होती है? गैमेटोफाइट। क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए, main plant body gametophyte. And gametophyte आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। ये कैसे प्लांट होते हैं? नॉन एम्ब्रियोफाइट। क्यों? क्योंकि साथ के साथ इनके अंदर क्या हो गया? जाइगोट में मियोसिस हो गया भाई, समझ में आ रही है बात? और ये सारे के सारे आपको एल्गीज के अंदर देखने को मिलता है। क्लियर? डिप्लोन्टिक, हैप्लोन्टिक और दोनों इक्वल आपको स्टेज, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में हैप्लोडिप्लोन्टिक, डिप्लो हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है। और डिप्लोन्टिक की बात करें तो ये आपको मिलता है किसके अंदर? जिम्नो के अंदर, एनजीओ के अंदर, पता होना चाहिए। और एक बात बताऊं मैं आपको, आपकी एनसीईआरटी ने जो वन टू थ्री पॉइंट यहाँ पे लिखे हुए हैं ना, उसके बाद तीन पैराग्राफ दिए हुए हैं। एक पैराग्राफ सबसे last three paragraph of plant kingdom के सबसे लास्ट में एग्जांपल, उससे पहले टेरिडोफाइट का पैराग्राफ, उससे पहले ब्रायोफाइट का पैराग्राफ दिया हुआ है। सबसे लास्ट में चैप्टर के बोल रहा हूं जो आपका अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन वाला टॉपिक है, अच्छे से पता होना चाहिए। सो नेक्स्ट अच्छे से एनालाइज करें। फर्स्ट जो आपका यूनिट है उसका लास्ट चैप्टर आपका एनिमल किंगडम, और एनिमल किंगडम बहुत वास्ट चैप्टर। आपको सर एनिमल किंगडम के अंदर उससे क्या आएगा, एनिमल किंगडम से क्या आएगा? एनिमल किंगडम से पिछले साल आपके चार क्वेश्चन थे, आपको पता हो तो मैच द कॉलम थे, और एग्जाम्पल आपको टिप्स पे होने चाहिए तोते की तरह, कैरेक्टर्स पता होने चाहिए बट एग्जाम्पल टिप्स पे होने चाहिए तोते की तरह, तब जाकर के आपके सारे पॉइंट्स अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होंगे। अच्छे से देखें इसको, क्या है ये सारे के सारे body plan, level of body organisation आपको अच्छे से पता होना चाहिए, किस किस के अंदर किस टाइप का आपको लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। अब देखो, मैं ये पॉइंट यहाँ पे डिस्कस नहीं करूंगा आपसे कि लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, पता होना चाहिए। प्रोटोप्लाज्मिक प्रोटोजोन्स में cellular Porifera, tissue level Coelenterata and Ctenophora. After that, uh, जो ऑर्गन लेवल है वो आपको, uh, प्लेटीहेलमिन्थीज एंड ऑर्गन सिस्टम जो है एस्केहेलमिन्थीज से पूरा कंप्लीट लास्ट तक देखने को मिलता है। ये सारे जनरल पॉइंट आपको पता होना चाहिए। मैं डिस्कस जो करूंगा इसके अंदर वो देखें आप, यहां पर आपको पता होना चाहिए कि what is the symmetry, what is the symmetry. General जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा सिमेट्री के बिहाफ पर, ये तीनों पॉइंट कौन कौन से तीन पॉइंट हैं अच्छे से देखें। First one, first one asymmetrical, radial and bilateral. Bilateral का जो एक पॉइंट हमेशा पूछा जाता है, कौन सा पॉइंट पूछा जाता है वो देखें कि बायलेटरल सिमेट्री के अंदर इकाइनोडर्मेट्स, इकाइनोडर्मेट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इकाइनोडर्मेट का लार्वा जो होता है बायलेटरल सिमेट्रिकल होता है और एडल्ट जो होता है वो रेडियली सिमेट्रिकल होता है। ये पता होना चाहिए आप लोगों को, क्लियर। और इधर रेडियली सिमेट्रिकल की अगर बात करें तो सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और एडल्ट इकाइनोडर्मेट, और एसिमेट्रिकल आपका पोरीफेरेंस हैं, स्नेल हैं, स्पॉन्जेस और पोरीफेरेंस स्नेल जो इसके अंदर आते हैं वो कैसे होते हैं, वो एसिमेट्रिकल होते हैं। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स क्रिस्टल क्लियर होते हुए आपके। अब आ जाइए जो क्वेश्चन इस साल आने लायक है सेगमेंटेशन पे। कैसे हो सकता है मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी इनके अंदर देखने को मिलती है। अगर मेटामेरिक सेगमेंटेड है और स्यूडोमेरिक है, स्यूडोमेरिक, स्यूडोमेरिक के अंदर जब भी एड ऑन होगा वो फ्रंट से होगा। मेटामेरिक सेगमेंटेशन आपको देखने को मिलता है आर्थ्रोपोडा कोडेटा, आर्थ्रोपोडा और कोडेटा, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा कोडेटा के अंदर मेटामेरिक सेगमेंटेशन होगा। अब प्रॉब्लम क्या आती है कि इन दोनों के अंदर आप डिफरेंशिएट ही नहीं कर पाते हो। जहां सेगमेंट पीछे से जुड़ रहे हैं ना, पीछे से, वो मेटामेरिक वाले हैं, और जहां सेगमेंट आगे इसके गले से दिख रहा है आपको, प्रोग्लोटिड्स जिसको बोलते हैं, जहां से उनको बोलते हैं स्यूडोमेरिक। ये दोनों आपको पता होना चाहिए, pseudo segmentation and metameric segmentation. Clear. Next one अच्छे से देखें, एक पॉइंट नोटोकोड जो इस साल आपको आपके नीट एग्जाम के अंदर 101% एक क्वेश्चन दिला करके जाएगा। क्या है नोटोकोड के अंदर? नोटोकोड कैसी होती है? मीजोडर्मली डिराइव्ड। कैसी होती है? Mesodermally derived. NCERT के अंदर 4.1 जो टेबल दिया हुआ है उसके जस्ट ऊपर लास्ट जो राइट कॉर्नर है वहां पे एक डायग्राम दिया हुआ है, इसमें notochord, nerve cord, post anal tail, gill slits, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कॉर्डेट्स के वो डिफाइन किए हुए हैं। वो पॉइंट जाकर के आप एक बार अच्छे से देख लेना, most important points and most important lines है, अच्छे से आपको समझ में आनी चाहिए। क्लियर। और अब आ जाइए, इसके बाद आपको पता होना चाहिए जो छोटे छोटे पॉइंट्स मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ कि किस टाइप का सर्कुलेशन थ्रू आउट आपको देखने को मिलता है। सर्कुलेशन के अंदर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं डिस्कस करने वाला हूँ, दो ही पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। एक तो आपको पता होना चाहिए वो unique transport system in poriferans, poriferans के अंदर वाटर कैनाल सिस्टम देखने को मिलता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। फर्दर सेकंड अगर मैं बात करता हूँ, इकाइनोडर्मेट के अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम टोटली एब्सेंट होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है। समझ में आती है बात? और एक ऐसा मेंबर, सारे मोलस्क जितने भी होते हैं उनमें कैसा होता है, open type of circulatory system होता है, बट इसका जो ऑक्टोपस होता है सिफेलोपोडा, इसके अंदर आपको कैसा देखने को मिलता है, close circulatory system. Important point है जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं, सारे पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। चार पॉइंट बताए, चारों पॉइंट सर्कुलेटरी सिस्टम के रिगार्डिंग। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन में एक ट्रिक चैनल पे ही पहले से ही अपलोडेड है, जिससे आपको पूरे वन टू का four, one two three, one two का four, one two four and three, one and four, two and three, इस तरीके की जो ये ट्रिक आपको बताई हुई है। आपको एक गाना जो हमेशा याद होगा, वन टू का फोर और ये क्या है थ्री, ऐसे इनके अंदर इंटरनल और इनके अंदर external. Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata and Hemichordata. इन सभी के अंदर अगर आप देखें इंटरनल फर्टिलाइजेशन, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, इस सीक्वेंस में अगर आप करेंगे आपको कोई क्वेश्चन गलत होने वाला नहीं है। नेक्स्ट वन, तो अब आ जाइए, उसके बाद अपने डिस्कस करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो सिलेंट्रेटा के अंदर आपको देखने को मिलता है, पॉलिप एंड मेड्यूसा, ये दोनों आपस में इंटरचेंज होती है। NCERT chapter number four, NCERT chapter number four page number one two three four and five, five number page, NCERT chapter number four page number five, Coelenterata के अंदर पॉलिप एंड मेड्यूसा के आपस में इंटरचेंज दिखाए हुए हैं। जो पॉलिप होता है वो मेड्यूसा के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से एंड मेड्यूसा पॉलिप के अंदर सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन से जाता है। ओबेलिया इसका बेस्ट एग्जांपल है। मेटाजेनेसिस जिसके अंदर देखने को मिलता है, आपको पता होना चाहिए, मेटाजेनेसिस जिसके अंदर देखने को मिलता है, मेटाजेनेसिस बोलते हैं। और याद रखने का तरीका P A M S, PAMS, polyp asexual reproduction के थ्रू मेड्यूसा में and medusa sexual mode of reproduction के थ्रू पॉलिप के अंदर। ये क्लियर कट आपको पता होना चाहिए। P A M S, PAMS, Pammi से याद रख सकते हो आप इसको। ओरेलिया जेलीफिश एग्जांपल है इसकी मेड्यूसा स्टेज का, और एडमसिया एग्जांपल है इसका पॉलिप स्टेज का। तो दोनों स्टेज आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर पता होनी चाहिए, एग्जांपल्स अच्छे से याद होने चाहिए। सिलेंट्रेटा के अंदर आपको नीडोब्लास्ट सेल्स देखने को मिलती है, जिसको दंश नीडोब्लास्ट टेंटिकल्स के यहाँ पर टेंटिकल्स पे आपको नीडोब्लास्ट सेल्स आपको देखने को मिलेगी। नाइडेरिया इसको बोला जाता है। वो नीडोब्लास्ट सेल्स जो होती है, तीन उसके वर्क आपको डिफाइन किए हुए हैं। फूड को कैप्चर करने के अंदर, किसको फूड को कैप्चर करने में, एनकरेज में, टेंटिकल्स के वर्क के अंदर फूड कैप्चर में और एनकरेज के लिए वो जो डिफाइन करते हैं, और डिफेंस के लिए तीन पॉइंट आपको बताए हुए हैं जो नीडोब्लास्ट सेल्स टेंटिकल्स पे मिलती है। तीनों के तीनों आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए, पता होने चाहिए। तीन पॉइंट इसके, तीन पॉइंट वाटर वेस्कुलर सिस्टम के और तीन ही पॉइंट वाटर कैनाल सिस्टम के दिए हुए हैं। ठीक, नेक्स्ट अब ये जो आपको तीन क्लासेस मैंने यहाँ पे डिफाइन, जनरली मैं क्लासेस बताता नहीं हूँ कि क्लासेस लेवल तक आपको जाना नहीं है, बट ये तीनों आपको पता होनी चाहिए क्योंकि नीट प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी पूछा गया है। ट्रीमेटोडा के बारे में, ट्रीमेटोडा का ही मेंबर होता है आपका लिवर फ्लूक फेसियोला हिपेटिका, और सिस्टोडा का मेंबर होता है आपका टैपवर्म टीनिया सोलियम। ये दोनों आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर, इसी वजह से सिर्फ ये आपको शो किया गया है और कोई इसका रीजन नहीं है। पहले पूछे जाते थे primary host and secondary host, अब नहीं पूछे जाते हैं। नेक्स्ट वन, एनसीईआरटी पे आ जाइए, एनसीईआरटी पे आ जाइए, आपको एक छोटा सा पॉइंट बता देता हूं। ये ग्राफ जो आपको बहुत कुछ बता के जाता है कि किनके अंदर आपको notochord, notochord urochordata, cephalochordata and after that cyclostomata, यहां से नोटोकॉर्ड अच्छी खासी डेवलप होती है, फिर नोटोकॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट होती होती आपको रिड्यूस होती हुई दिखाई देती है, reduce in the sense vertebral column में कन्वर्ट हो जाती है। तो यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और साइक्लोस्टोमेटा में बेस्ट। आफ्टर that notochord धीरे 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 क्या हो रही है, कन्वर्ट हो रही है वर्टिब्रल कॉलम के अंदर टिल मैमेलिया तक। Clear? Next one, next one, अब आ जाइए, ये आपको कॉन्ड्रिकथीज एंड ओस्टिकथीज इन दोनों के अंदर डिफरेंसेस पता होने चाहिए। Chondrichthyes and osteichthyes, chondrichthyes and osteichthyes के अंदर जो डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेंगे, उन डिफरेंसेस के अंदर जनरल पॉइंट्स आपको कहेंगे सॉरी इतना सारा सब कुछ तो लिखा हुआ है इसके अंदर, क्या है? फर्स्ट वन वही कि मेराइन यहाँ पे आपको स्ट्रीमलाइन बॉडी देखने को मिलती है। देखो मैं बता रहा हूँ, ओरली रिवाइज करवा रहा हूँ। कॉन्ड्रिकथीज एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है, कॉन्टिन्यूसली एयर ब्लैडर एब्सेंट होता है, कॉन्टिन्यूसली स्विम करती रहती है ताकि ये सिंक ना हो जाए। कॉन्ड्रिकथीज गिल स्लिट्स जो होते हैं ओपरकुलम से कवर्ड नहीं होते, कार्टिलेजिनस होती है, पूरी कंप्लीट आपको मेराइन वाटर के अंदर देखने को मिलती है। यहाँ से क्लेस्पर प्रेजेंट होता है, याद है जो आपको पेल्विक फिन पे आपको क्लेस्पर देखने को मिलता है। इसके अलावा टॉर्पीडो, ट्राइगोन दोनों एग्जाम्पल अच्छे से याद होने चाहिए आपको। क्लियर? ये तो है आपके कॉन्ड्रिकथीज। अब स्केल की बात करते हैं, अगर यहाँ पे स्केल्स की बात करें, इनके अंदर आप देखेंगे तो प्लेकोइड स्केल होते हैं, इनके अंदर साइक्लोइड एंड टीनोइड स्केल होते हैं। ठीक है, इधर एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है, माउथ जो होता है वो टर्मिनल साइड पे होता है, बोनी फिशेज होती हैं, एयर ब्लैडर प्रेजेंट होने की वजह से कंटिन्यूसली इनको स्विम करने की जरूरत नहीं है। समझ में आती है बात? इनके अंदर इंटरनल आपको जो है फर्टिलाइजेशन वीवी पैरिटी देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको प्योरली एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। ओ ओ ओ ओ ओ ओ या फिर ozone, Osteichthyes, operculum, oviparous, Osteichthyes, operculum, oviparous, trick है, इससे आप याद रख लें, ऑस्टिकथीज, ऑपरकुलम, ओवीपेरस। ठीक है, नेक्स्ट वन अच्छे से देखें, टेट्रापोडा। अब आपको ये जो क्लासेस फिशेस के बाद में आपको पता होनी चाहिए वो है आपकी टेट्रापोडा के अंदर आप अच्छे से देखें classes Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia, इन सभी के कैरेक्टर्स बताने नहीं बैठा हूं मैं, ये इस वजह से रिप्रेजेंट किया है कि इन सभी क्लासेस के अंदर एम्फीबिया में एक आपके लाइन लिखी हुई है कि इनके अंदर टिम्पेनम एब्सेंट होता, ईयर एक्सटर्नल पिन्ना एब्सेंट होता है, टिम्पेनम के थ्रू रिप्रेजेंट होता है। सारे एग्जाम्पल पता होने चाहिए, टिप्स पे होने चाहिए, चाहे वो टोड हो, ब्यूफो हो, या फिर आपका सैलामेंडर हो, टेल वाला हो, या फिर इक्थियोफिस हो जो लिम्बलेस है।
रेप्टाइल्स में आ जाइए, जनरल कैरेक्टर्स आपको पता होने चाहिए। फिर फर्दर इसमें एक, अ, दिए हुए हैं आपके लास्ट में स्नैक दिए हुए हैं, चाहे वो नाजा नाजा हो, चाहे वो आपका, अ, वाइपर, वाइपर हो, वाइपेरा, या फिर बेंगेरस क्रैथ हो। तो ये सारे क्रिस्टल क्लियर टॉप टिप्स पे आपके होने चाहिए ताकि आप इजीली सारे पॉइंट्स जो है समझ पाएँ। यहाँ से स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन इनके एग्जाम्पल बेस्ड आता है, ठीक है। और क्वेश्चन जब, जब पूछा जाता है तो टेट्रापोडा क्लास के अंदर जो एग्जाम्पल्स हैं वो एग्जाम्पल सारे मैं यहाँ पे आपको रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ये सारे एग्जाम्पल टेट्रापोडा क्लास के हैं टो, टोटल। समझ में आ रही है बात? ये एग्जाम्पल आपको टिप्स पे होने चाहिए। एक बार लास्ट टाइम आपको बता रहा हूँ, लास्ट टाइम पे इन एग्जाम्पल्स को थोरोली आप अच्छे से देख लें जो आपके एग्जाम में, क्योंकि नियोफ्रॉन यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा गया है वो सीधा इस नियोफ्रॉन पे जो ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है। वल्चर जानते हो, इस पे क्वेश्चन आ चुका है। लिखेगा यहाँ पर इनके, जो जोलॉजिकल नेम है वो लिखेगा, साइंटिफिक नेम लिखेगा, फिर फर्दर आपसे पूछ लेगा कैरेक्टर। पोइकिलोथर्म और होम्योथर्म पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लास्ट एंड फाइनल, अब इस चैप्टर के अंदर जो टेबल इंपॉर्टेंट है वो बताने जा रहा हूं मैं। इन दोनों के अंदर डिफरेंसेस आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए। पूछ लेगा इनमें से कौन सी statement chordates and non chordates के रिगार्डिंग सही नहीं है। अच्छे से देखें, फर्स्ट वन नोटोकॉर्ड फर्स्ट के अंदर प्रेजेंट होती है, यहां पर कॉर्डेट्स में notochord present, central nervous system dorsal hollow, dorsal है, होलो है और सिंगल है। यहां पर वेंट्रल होता है, सॉलिड होता है और डबल होता है। क्लियर। यहां पर फेरिंग्स परफोरेटेड गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं, गिल स्लिट्स एब्सेंट है। हार्ट यहाँ पे वेंट्रल साइड में, यहाँ किस साइड में होता है, डोर्सल साइड में, और पोस्ट एनल टेल प्रेजेंट होती है, पोस्ट एनल टेल एब्सेंट। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। क्लियर। नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें। नेक्स्ट जो आपका चैप्टर है चैप्टर नंबर फाइव, सेकंड यूनिट के अंदर अपने प्रोसीड करेंगे। अब सेकंड यूनिट जो आपकी है morphology in second unit, morpholo second unit का जो आपका चैप्टर है मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स। अब इस चैप्टर के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके मॉर्फोलॉजी के अंदर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, सारे के सारे जितने भी एग्जाम्पल्स हैं इस चैप्टर से एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन बहुत आते हैं। वन बाय वन सभी को एनालाइज करेंगे। देखें आप क्या है, रूट के जितने भी एग्जाम्पल है मैंने यहाँ पे उठा लिए हैं, जितने भी रूट के अंदर आपको एग्जाम्पल्स देखने को मिलते हैं ये सारे के सारे example tap root system mustard and mustard plant में, fibrous root system monocot wheat में, adventitious root system grass, monstera, banyan tree, इनके अंदर एडवेंटिशियस रूट आपको देखने को मिलती हैं। And modification swollen root for food storage, tap root का carrot and turnip, adventitious root का स्वीट पोटैटो, ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, स्टोरेज के लिए हैं। पूछेगा क्या कि स्वीट पोटैटो मॉडिफाइड होता है, बट वो किसका एग्जांपल है, एडवेंटिशियस रूट का एग्जांपल है। फैसिकुलेटेड रूट एस्पेरेगस के अंदर, प्रोप रूट बनियन में जो हेल्प सहारा प्रदान करती है, Stilt root maize and sugar cane के अंदर जो लोअर इंटरनोड से फर्दर बाहर की तरफ अराइज होती है, एंड न्यूमेटोफोर्स रेस्पिरेटरी रूट्स जिसके अंदर बोला जाता है, वो आपको पता होना चाहिए, न्यूमेटोफोर्स राइजोफोरा जो आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर? अब आ जाइए इस चैप्टर से, देखो रूट के एग्जांपल मैंने आपको बता दिए। स्टेम मॉडिफिकेशन से हर साल एक क्वेश्चन, जो स्लाइड आपको यहाँ पे सामने को देखने को मिल रही है आपके नीट एग्जाम के अंदर, इस स्लाइड से 101% एक क्वेश्चन आपको वहां पे मिलेगा। ये स्लाइड अच्छे से देख लें, जो इस पे लिखा हुआ अच्छे से पहचान लें। 101% आपके नीट एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन फिक्स है आपका इस स्लाइड से। देखें फर्स्ट वन, फूड स्टोरेज के लिए जो मॉडिफिकेशन होते हैं अंडरग्राउंड स्टेम के अंदर, potato, ginger, turmeric, jimikand, colocasia act as an organ of perennation, commercially जो है इनको यूज किया जाता है। Stem tendril, axillary bud, most important word है ये। एक्सिलरी बड का मॉडिफिकेशन किस किस में होता है, वो फर्दर थोन के अंदर हो सकता है, वो अगर थोन में हो सकता है। अगर मैं वो टेंड्रिल की बात करता हूँ, स्टेम टेंड्रिल्स जिनके अंदर आपके cucumber, pumpkins, watermelon, grapevine आते हैं। थोन के अंदर सिट्रस एंड बोगेनविलिया आता है। Phylloclade flattened in Opuntia, cylindrical in Euphorbia. Number of times आपके नीट एग्जाम के अंदर पूछा गया है। After that sub aerial modification के अंदर runner, stolon, offset and sucker, इनके एग्जाम्पल्स। रनर के अंदर ग्रास एंड स्ट्रॉबेरी, स्टोलन के अंदर पेपरमिंट एंड जैस्मिन, ऑफसेट में पिस्टिया एंड आइकोर्निया, सकर के अंदर banana, pineapple, chrysanthemum and mint. Hybrid है पेपरमिंट और मिंट किस में आता है, सकर के अंदर आता है। समझ में आ रही है बात? Next one most important point है जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं, एक एक पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर, क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। स्टेम मॉडिफिकेशन आपसे डिस्कस किए हैं, अब आ जाइए लीफ पे। लीफ की जब भी बात की जाती है तो लीफ के अंदर लीफ वेनेशन इंपॉर्टेंट होता है, लीफ के अंदर उनकी फिलोटैक्सी इंपॉर्टेंट होती है। इस पे बेस्ड जो क्वेश्चन आते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड क्या पूछा जाता है, देखिए leaf, leaf base expand form a sheath in monocotyledons. In monocot के अंदर लीफ बेस एक्सपेंड होकर के एक शीथ की फॉर्मेशन कर लेता है। सेकंड वन, लेग्यूम प्लांट्स के अंदर लीफ बेस स्वोलन होकर के पल्विनस। दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो यहां से बनते हैं वो ये हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड। वेनिशन की अगर बात करें, रेटिकुलेट इन डाइकोट और parallel in monocot. Types of leaf में पिन्नेटली कंपाउंड नीम के अंदर, पामेटली कंपाउंड लीफ, अगर पिन्नेटली कंपाउंड की बात करें नीम की बात करते हैं, और सिल्क कॉटन के अंदर आपको पामेटली कंपाउंड देखने को मिलती है। फिलोटैक्सी की अगर बात करें तो फिलोटैक्सी के अंदर alternate China rose, mustard and sunflower, opposite Calotropis guava and whorled Alstonia. Important for your NEET exam, star mark कर रहा हूं मैं यहां पर। मॉडिफिकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ये स्लाइड अच्छे से देख लें अच्छे से। मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ, टेंड्रिल्स पीस के अंदर, spine cacti, fleshy leaves onion and garlic, phyllode पहले फिल्लोक्लैड था, ऑस्ट्रेलियन अकेशिया जिसके अंदर पीटीओल जो होता है वो एक्सपेंड होकर के ग्रीन हो जाता है, लीफ रिड्यूस हो जाती है, ये ऑस्ट्रेलियन अकेशिया के अंदर देखने को मिलता है। Insectivorous plant, pitcher plant, Nepenthes and Venus flytrap Dionaea. Important point है, ये सारे पॉइंट्स आपके टिप्स पे होने चाहिए तोते की तरह। Next one, next one flower. Flower की अगर अपने बात करते हैं तो फ्लावर के अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इनफ्लोरेसेंस। आपको एक बात बता देता हूं, एनसीईआरटी के अंदर जो प्रैक्टिकल बुक है उस प्रैक्टिकल बुक के अंदर कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, आपको अच्छे से देखने हैं इनफ्लोरेसेंस के रिगार्डिंग। इधर देखें, रेसिमोस एक्रोपिटल मैनर के अंदर, साइमोस बेसिपिटल मैनर के अंदर प्रेजेंट होता है। रेसिमोस के अंदर टिप पे फ्लावर नहीं होता, साइमोस के अंदर टिप पे फ्लावर होता है। एक्टिनोमॉर्फिक एंड जाइगोमॉर्फिक, एक्टिनोमॉर्फिक किसी भी एक्सिस से कट कर दो, मस्टर्ड हो गया है, चाइना रोज हो गया है, सॉरी मस्टर्ड हो गया है, धतूरा हो गया है, चिली हो गया है, चाइना रोज हो गया है। आफ्टर that zygomorphic bilateral एक ही एक्सिस से कट कर सकते हो, टू इक्वल हाफ में। Pea, gulmohar, bean and cassia, direct question पूछे जाते हैं। एसिमेट्रिकल कैना, कैना ओपेंशिया के अंदर एसिमेट्रिकल देखने को मिलता है। अब देखिए हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस एंड एपिगाइनस, जो पोजीशन ऑफ ओवरी के बिहाफ पे हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस और epigynous. Hypogynous mustard, China rose, brinjal, perigynous plum, rose and peach, guava, cucumber and ray floret of sunflower in epigynous. Represent करने का तरीका हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस और एपिगाइनस। एपिगाइनस में अपर साइड के अंदर आपको देखने को मिलेगा हाइपो, पेरी और एपिगाइनस। ये तीनों कंडीशन आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए regarding to the position of ovary. ठीक है, नेक्स्ट वन अच्छे से देखें। पार्ट्स ऑफ फ्लावर के अंदर यहां से हर साल एक क्वेश्चन फिक्स, आपको पता है लास्ट ईयर जो क्वेश्चन था बता सकते हैं आप। देखो ये टर्म्स इंपॉर्टेंट है। कोरोला के अंदर aestivation, valvate, twisted, imbricate and vexillary. किन किन के अंदर? कैलोट्रोपिस, जितने भी मालवेसी फैमिली के मेंबर है ट्विस्टेड, इम्ब्रिकेट के अंदर cassia and gulmohar and papilionus, pea and bean के अंदर आपको ये चीज देखने को मिलती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ, डिस्कस कर रहा हूँ, ये सारे देख लेना। Androecium, androecium stamen, epipetalous condition, petal के अंदर इसका कोरोला एंथर से अटैच, एंथर कोरोला से अटैच होते हैं, एपिपेटलस इन ब्रिंजल और एपिफिलस इन लिली। एक साल इससे पूछ लेते हैं, एक साल इससे पूछ लेते हैं। मोनोएडल्फस चाइना रोज, डाइएडल्फस पूछा जा चुका है पी के अंदर, और पॉलीएडल्फस कंडीशन सिट्रस। और इस साल जो क्वेश्चन आएगा ना, variation in length mustard and salvia, यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट। और मैं स्टार लगा रहा हूं इन सभी पॉइंट में, एक पॉइंट जिसमें मैं स्टार लगा रहा हूं वो अच्छे से देख लें, जिसपे मैं स्टार लगा रहा हूं ये पॉइंट आपको अच्छे से याद होना चाहिए। नेक्स्ट वन गाइनोशियम में आ जाइए, यहाँ से एपोकार्पस, लोटस एंड रोज और syncarpous, mustard and tomato. Apo और सिन ये दोनों पॉइंट आपको sexual reproduction in flowering plants के अंदर माइचीलिया, पेपा सोमनीफेरम वहां पे आपको दिया हुआ है, तो पोपी जो दिया हुआ है उनके अंदर भी आपको देखने को मिलता है, तो वो पॉइंट भी आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है। तो ये सारे points. Next one placentation. Placentation में मार्जिनल प्लेसेंटेशन पी के अंदर, axile, China rose, tomato and lemon, parietal, mustard and argemone के अंदर, basil, sunflower and marigold and free central dianthus and primrose. एक छोटी सी बात बताऊं, फॉल्स सेप्टा, पैराइटल वाले में जो फॉल्स सेप्टा है ना उस पर बेस्ट क्वेश्चन आता है, अच्छे से याद रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखो छोटे छोटे पॉइंट जो मैं आपके यहाँ से क्रिस्टल क्लियर कर रहा हूँ, जो एग्जांपल्स आपको बता रहा हूँ, पैराइटल के अंदर जो आपको पूछा जाता है उसमें फॉल्स सेप्टा पे बेस्ट क्वेश्चन आता है, तो मैंने आपसे डिस्कस कर लिया। और ये सारे क्वेश्चन आपके अच्छे से देखो, मोस्ट एक्सपेक्टेड लाइन जो है ऐसे ही नहीं बनती है। NEET KAKA JEE की टीम, NEET KAKA JEE की टीम कितने दिनों से ये पूरा कंप्लीट मैटर आप लोगों के लिए बनाने के लिए लगी हुई है। मैं लगा हूँ, ओझा सर लगे हैं, पूरी टीम लगी है, एक एक पॉइंट जो है पूरी एनसीईआरटी से निकाल करके कि आपके आप लोगों के सामने कि आप लोग जो भी इस साल नीट एस्पिरेंट्स मुझे नीट एग्जाम के अंदर देखने को मिल रहे हैं, जो पेपर के अंदर बैठे हैं, वो 101% एग्जाम क्रैक करके ही निकले। आपको बता देता हूँ, एग्जाम क्रैक हो ना हो, बट biology के अंदर तो 360 मैं आपके सिक्योर कर दूंगा अगर आपने इन सभी सेशंस को बिल्कुल line to line, word to word पूरी शिद्दत से फॉलो किया है, ठीक है। हमें बस आपका समर्पण चाहिए। अगर आपका समर्पण है और आप संकल्पित हैं अपने गोल के लिए, तो NEET KAKA JEE का सानिध्य आपके साथ हमेशा रहेगा। समझ में आ रही बात? और इसी चीज़ को लेकर के हम बहुत जल्द ही एक बैच लॉन्च करने वाले हैं, MSP batch, MSP batch, MSP batch. आपने देखा ही होगा, सर ने आप लोगों से डिस्कस किया था कि मेरा सिलेक्शन पक्का, नंबर ऑफ स्टूडेंट होंगे और बहुत अच्छा कंपटीशन होगा इस बैच के अंदर। अगर आप समर्पण अपना पूरा कंप्लीट शो करते हैं, संकल्पित हैं अपने गोल के लिए, तो आप 101% अब कम जो अपकमिंग आपका नीट एग्जाम है उसके अंदर अच्छा स्कोर कर पाएंगे और अपनी सीट सिक्योर कर पाएंगे। और NEET KAKA JEE के सानिध्य में इसी तरीके से टिल आपके नीट एग्जाम तक ये सेशन चलते रहेंगे। क्लियर? नेक्स्ट, अब आ जाइए, अच्छे से एनालाइज करें क्या है नेक्स्ट। फ्रूट, फ्रूट के अंदर जो बात की जाती है उसमें दो पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए, endospermic seed and non endospermic seed से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फ्रूट के अंदर देखो दो ही फ्रूट दिए हुए हैं, एक मैंगो दिया हुआ है, एक कोकोनट। मैंगो और कोकोनट दोनों ड्रूप की कैटेगरी के अंदर आते हैं, दोनों के अंदर सुपीरियर ओवरी होती है, दोनों के अंदर मोनोकार्पलरी। तीन पॉइंट बोले, ड्रूप फ्रूट, Type of fruit, drupe fruit, गुठली होती है ना, जितने भी गुठली वाले, सोचना ही नहीं है, गुठली वाले बेर ड्रूप में आएगा, समझ में आती है बात। वॉलनट ड्रूप में आएगा, जिनके अंदर गुठलियां निकलती है ना वो सारे के सारे किस में आएंगे, ड्रूप के अंदर आते हैं। समझ में आती है बात। सुनो अब, मोनोकार्पलरी सुपीरियर ओवरी यहां पे मेंशन किया हुआ, अच्छे से पता होना चाहिए। मीजोकार्प, एंडोकार्प और जो आपकी लास्ट पूरी कंप्लीट, अगर पेरिकार्प की बात करता हूं, मीजोकार्प, एंडोकार्प और एपिकार्प, ये सारे आपको पता होने चाहिए किस किस में किस टाइप के होते हैं, ठीक है। इधर देखें, drupe fruit, mango and coconut, दो फ्रूट आपको दिए हुए हैं। सीड की अगर बात करें तो मोनोकोटिलिडोन के अंदर वीट एंड मेज, इन दोनों को अच्छे से डिफाइन किया जाता है। डाइकोटिलिडोन्स के अंदर बीन, ग्राम एंड पी, इनके सीड लेकर के एग्जांपल अपने जनरली बात करते हैं। मोनो सीड के अंदर ये एग्जांपल मोनोकोटिलिडोन्स एंड डाइकोटिलिडोन्स के हैं। एंडोस्पर्मिक सीड, देखो दो वर्ड होते हैं, नॉन एंडोस्पर्मस दो वर्ड है मतलब डाइकोट, एंडोस्पर्मस एक वर्ड है मतलब मोनोकोट। सिंपल सी बात है, endospermic seed are found in monocot, एक सिंगल वर्ड है, नॉन एंडोस्पर्म दो वर्ड है, डाइकोट। तो याद रखें बस सीधा, बस एग्जाम्पल के अंदर जो एक्सेप्शन है, यहां पर कैस्टर एक्सेप्शन है, नो डाउट ये डाइकोट है, बट इसमें क्या होते हैं, एंडोस्पर्मिक सीड होते हैं। ये कैसा है, मोनोकोट है, बट इसके अंदर नॉन एंडोस्पर्मिक सीड होते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा रहा हूं मैं ऑर्किड पे, अच्छे से देख लें for your NEET point of view. Clear? Next, अब आ जाइए, ये ये फ्लोरल डायग्राम किसका दिया हुआ है? ये फ्लोरल डायग्राम दिया हुआ ब्रेसिकेसी फैमिली, क्रूसीफेरी फैमिली का दिया हुआ है, जिसके अंदर फ्लोरल फॉर्मूला, एनसीईआरटी के अंदर तीन फैमिली नहीं है, एनसीईआरटी के अंदर चार फैमिलीज हैं, जिसके अंदर ये पूरा कंप्लीट फ्लोरल फॉर्मूला यहाँ लिखा हुआ है और फ्लोरल डायग्राम आपको दिया हुआ है, अच्छे से पता होना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर। समझ में आ रही है बात? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लें। इसके अंदर आपको जाइगोमॉर्फिक कंडीशन देखने को मिलती है, मेल एंड फीमेल एक के अंदर, देखो एंथर भी है और गाइनोशियम मेल फीमेल एक में ही होगा, बाइसेक्सुअल फ्लावर है। कैलिक्स टू एंड टू के, कोरोला फोर, एक सिंगल वेलवेट। अब एंथर देखें टू प्लस फोर, आपको पता है मस्टर्ड, अभी variation in the length of anther दिया हुआ था वहां पर, तो टू एंड फोर, दो बाहर की तरफ आउटर वर्ल्ड में और फोर इनर वर्ल्ड के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, और गाइनोशियम टू आपस में अटैच होती हैं, बाई जो लोकुलर इसमें ओवरी देखने को मिलती है। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए लास्ट एंड फाइनल तीनों फैमिली। फैबेसी के अंदर फ्लोरल फॉर्मूला पता होना चाहिए, फैबेसी के अंदर जो पॉइंट आपको पता होना चाहिए वो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं। एग्जाम्पल सभी के याद रखने हैं। देखो एग्जाम्पल के अंदर मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ, बस एग्जाम्पल आप रिवाइज कर लें एनसीईआरटी से, एक बार एग्जाम्पल आपने रिवाइज कर लिए कोई क्वेश्चन इसका गलत नहीं होगा आपका, ये ध्यान रख लेना। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें क्या है, inflorescence, racemose flower, bisexual and zygomorphic, ये दोनों पॉइंट आपको क्लियर हो गए। क्वेश्चन कहां से आएगा? क्वेश्चन आएगा कि पेटल फाइव होते हैं, एक कंसिस्ट ऑफ पोस्टीरियर साइड के अंदर इसका स्टैंडर्ड मिलता है, लेटरल साइड में विंग्स होते हैं और एंटीरियर साइड के अंदर कील मिलता है, जिसको क्या बोलते हैं, करीना, करीना नहीं कैरीना, समझ में आ रही है बात, अच्छे से ध्यान रखें। आफ्टर that, uh, androecium 10 adelphous, इसमें क्या होता है आपको 9+1 अरेंजमेंट देखने को मिलता है, डाई एडल्फस कंडीशन। फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूँ, ये फ्लोरल फॉर्मूला आपको अच्छे से पता होना चाहिए। फ्लोरल फॉर्मूला के बिहाफ पे आप इसका डायग्राम माइंड में चलाएं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में जाएं, पल्सेस का पूछा हो, समझ में आती बात, क्या बोल रहा हूं मैं, पल्सेस का पूछा हो, मुलेठी का पूछा हो, मेडिसिनल प्लांट, इसमें categories wise match the column बहुत अच्छा बनता है। डाइज पूछी हो, इंडिगोफेरा, फोडर पूछा हो आपसे, समझ में आते हैं, ट्राइफोलियम, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं वो आपको अच्छे से कंसीडर करके चलने हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए सोलेनेसी। अब सोलेनेसी फैमिली के अंदर जो मेन फोकस आपका रहता है, इस साल जो क्वेश्चन आने लायक है, स्टार लगा रहा हूं, देखना ये क्वेश्चन कि इसके अंदर कहां गया सोलेनम, ये रहा cymose as an Solanum, umbellate cluster Liliaceae family से क्वेश्चन आ चुका है इन्फ्लोरेसेंस से, ठीक है। यहां से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। जो साइमोज देखें, सोलेनेसी फैमिली पोटैटो फैमिली बोलते हैं इसको, पोटैटो, टोमेटो, ब्रिंजल, सारे इनमें नंबर ऑफ सीड, ब्रिंजल में देखो कितने सारे सीड होते हैं। आप देखें चिली, चिली के अंदर कितने सारे सीड होते हैं, जिनके अंदर खूब सारे सीड होते हैं वो बेरी फ्रूट की कैटेगरी के अंदर आते हैं। कौन सी फ्रूट की कैटेगरी के अंदर? बेरी फ्रूट की कैटेगरी के अंदर। बेरी और कैप्सूल वर्ड यूज किया गया, कैप्सूल जिसके अंदर पूरा कंप्लीट कवर अप हो जाता है, और बेरी फ्रूट। और इसके अंदर अगर मैं फॉर्मूला की बात करता हूं तो इसको के फाइव कैलिक्स एंड कोरोला, फिर एंड्रोशियम एंड इसका कोरोला आपस में अटैच होते हैं, एपी पेटलस कंडीशन देखने को मिलती है। ब्रिंजल जो बैंगन होता है उसमें ऊपर ही लगे होते हैं ना, समझ में आती है बात, तो पता होना चाहिए। तो छोटे छोटे पॉइंट सारे कंसीडर करके चलेंगे अपने। ये पॉइंट मैंने जो रिमार्क किए हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। Liliaceae family, perianth, Liliaceae family से देखो क्वेश्चन कहां कहां से पूछा गया है, पहले वो रिमार्क करता हूं जहां से क्वेश्चन आ चुका है। एपीपेटलस पूछा जा चुका है, अम्बलेट क्लस्टर पूछा जा चुका है, समझ में आ रही है बात, एक्साइल प्लेसेंटेशन पूछा जा चुका है, ये सारे पॉइंट पूछे जा चुके हैं। अब आपसे फ्लोरल फॉर्मूला डायरेक्ट पूछा जा सकता है। इवन लास्ट टाइम यही आपको मैं बता दूं, इन सभी में से एक single one and only monocot family जो आपके एनसीईआरटी में दी हुई है वो यही है, monocot family Liliaceae. Liliaceae family का फ्लोरल डायग्राम एनसीईआरटी है आपके पास, सबसे लास्ट पेज फ्लोरल डायग्राम में थ्री आउटर साइड में थ्री इनर साइड के अंदर सेपल पेटल है जो डिफरेंशिएट नहीं कर सकते, इसी वजह से उनको पेरियंथ बोलते हैं, टेपल बोलते हैं, जिनसे एंथर अटैच है। अच्छे से देखें वो डायग्राम, अच्छे से एनालाइज कर लें, जो मैं बोल रहा हूं आप देखें उसके अंदर एनालाइज करें। Example asparagus, aloe, colchicine, gloriosa, tulip, पढ़ते हो, ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से पता होने चाहिए। अनियन, ये सारे लिलिएसी फैमिली के एग्जाम्पल है, सारे एग्जाम्पल क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए तोते की तरह आपको, ठीक है। नेक्स्ट वन आपको बता देता हूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और एक छोटा सा पॉइंट जो मेरी तरफ से मेरे को लगता है कि इस साल तो ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। देखो आपको बता देता हूं छोटा सा पॉइंट, एफएसएल जानते हो, forensic science laboratory, Fabaceae, Solanaceae, Liliaceae.
इधर गाइनोशियम, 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 1 2 3, ये तो कभी नहीं भूलोगे। यहां पर भी प्लेसेंटेशन, यहां पर भी एक्साइल प्लेसेंटेशन, सेप्टा ऐसा होता है, ऑब्लिक सेप्टा होता है, और यहां पर एक्साइल प्लेसेंटेशन इस तरीके से ट्राइलोक्यूलर ओवरी, कैसा? ट्राइलोक्यूलर ओवरी, और यहां पे तो सिंगल ही देखने को मिलता है, basal, basal, axile, axile, important point, तीनों पॉइंट पता होना चाहिए। ये था आपका chapter number 5। Next chapter number 6, most important chapter, और सबसे ज्यादा स्टूडेंट परेशान रहता है इस चैप्टर के अंदर। <laughs> समझ में आ रही है बात? देखो इस चैप्टर से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन आते हैं चैप्टर नंबर 6 से। क्या है वो क्वेश्चंस, अच्छे से देखें वन बाय वन। जो भी मैं डिस्कस करने वाला हूं इस चैप्टर के अंदर, स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको आपके नीट एग्जाम के अंदर मोस्ट प्रोबेबल देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्या है देखिए, <clears throat> फर्स्ट वन, इधर सबसे पहले आपको मेरिस्टेम्स के बारे में पता होना चाहिए कि अगर पूरे कंप्लीट ओवरऑल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की बात करते हैं तो उनको दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड करते हैं। कौन कौन सी कैटेगरी है, कौन कौन सी कैटेगरी? एक होता है प्राइमरी मेरिस्टेम, एक आपका होता है primary meristem, first one primary meristem and second one secondary meristem. Primary और सेकेंडरी, प्राइमरी के अंदर आपका एपिकल, इंटरकैलरी और एपिकल आता है और इंटरकैलरी आता है, और सेकेंडरी की अगर बात करें तो लेटरल आता है। तो इन दोनों के अंदर जो कंपैरिजन है वो मैं आपको डिफाइन कर रहा हूं, वो आप अच्छे से देखें। अगर प्राइमरी और सेकेंडरी की बात की जाए तो प्राइमरी के अंदर it forms earlier, it forms later. NCERT की लाइन सही है, इसमें आपका एपिकल और इंटरकैलरी आएगा और इसमें लेटरल आएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इन दोनों में? इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर मैं बात करता हूं जो आपके एपिकल वाले हैं, एपिकल और इंटरकैलरी, आपको पता है कि कुछ सेल जो पीछे की तरफ छोड़ जाती है जब एपिकल साइड की फॉर्मेशन होती है तो इंटरकैलरी मेरिस्टेम की फॉर्मेशन करती है ग्रासेस फैमिली के अंदर। एक एग्जांपल आपकी एनसीईआरटी ने दिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो ग्रासेस अपने ब्राउजिंग एनिमल्स जो होते हैं वो खा जाते हैं तो उसके अंदर दोबारा जो डेवलप होती है वो किस वजह से होती है? इंटरकैलरी मेरिस्टेम। पता होना चाहिए आप लोगों को। NCERT chapter number 6 page number 2, chapter number 6 page number 2 का जो पैराग्राफ दिया हुआ है मोस्ट इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, जहां पे प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेरिस्टेम को डिफाइन किया हुआ है। सेकेंडरी मेरिस्टेम लेटरल मेरिस्टेम होता है। लेटरल मेरिस्टेम में भी सेकेंडरी लेटरल मेरिस्टेम की बात करूंगा, जिसमें इंटरफेसिकुलर कैम्बियम या फिर मोनो जो आपके डाइकोट रूट की बात करते हैं जिसमें कंप्लीटली सेकेंडरी होती है कैम्बियम। एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 6 की एक लाइन बोल रहा हूं, अच्छे से याद रख लेना, लास्ट लास्ट पैराग्राफ के अंदर दी हुई है, फर्स्ट टू लाइंस है। इन रूट जब सेकेंडरी ग्रोथ देखी जाती है तो vascular cambium completely secondary develop होती है, कंप्लीटली सेकेंडरी लेटरल मेरिस्टेम से। But in case of shoot, dicot shoot के अंदर इंटरफेसिकुलर जो होती है वो बाद में बनती है, इंट्राफेसिकुलर प्रीवियसली पहले से ही प्रेजेंट होती है, जो प्राइमरी लेटरल मेरिस्टेम का पार्ट है। जो पॉइंट बोला आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपको, और परमानेंट टिश्यू के अंदर सिंपल टिश्यू आते हैं और कॉम्प्लेक्स। सिंपल के अंदर पैरेन्काइमा, कोलनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, और कॉम्प्लेक्स के अंदर जाइलम एंड फ्लोएम, जिसमें देखो पैरेन्काइमा ग्रीन सेल्स होती हैं, फूड स्टोरेज के लिए होती हैं, नंबर ऑफ टाइप की इनके अंदर शेप आपको देखने को मिलेगी। कोलनकाइमा जिसके कॉर्नर पे डिपोजिशन मिलेगा आपको, समझ में आती है बात। तो इन तीनों के अंदर डिफरेंसेस आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाए। Parenchyma, collenchyma and sclerenchyma, क्या क्या है तीनों के अंदर मेजर डिफरेंसेस। मेजर डिफरेंसेस की बात करूंगा स्ट्रेट फॉरवर्ड, अच्छे से देखें। फंक्शन बिहाफ पे ये स्टोरेज के लिए फंक्शन क्या होता है इनका, photosynthesis and storage. Mechanical strength provide करती हैं, और ये भी मैकेनिकल स्ट्रेंथ। एग्जाम्पल यहां से आपका क्वेश्चन जो है नीट एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, जो मैं यहाँ पे रिमार्क कर रहा हूं। देखें क्या है important point. Pulp of guava, pear and sapota, pulp of guava, pear, sapota, fruit of nut, fruit wall of nuts, leaves of tea, seed coat of legumes. Most important point है ये सारे पॉइंट जो मैंने यहाँ पे डिस्कस किए आपसे, आपको बता देता हूं। स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यहां से आपके इस पॉइंट से। क्लियर। नेक्स्ट वन अच्छे से देखें, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. Sclerenchyma जो होते हैं ये डेड सेल्स होती हैं। क्या होती है? डेड होती है। लिग्निन डिपोजिशन इसके अंदर देखने को मिल सकता है, दिख रहा है आपको लिग्निन डिपोजिशन। यहां पे deposition cellulose, hemicellulose, pectin, cell wall of more thicken at corner. एक बात बताऊं मैं आपको, कोलनकाइमा जो होता है ना, अगर कोई भी जो हाइपोडर्मिस अगर बात की जाती है, मोनोकोट जो प्लांट्स होते हैं और डाइकोट जो प्लांट्स होते हैं उनके अंदर जो हाइपोडर्मिस होती है वो किस किस की बनी होती है? Sclerenchyma and collenchyma. Dicot में स्क्लेरन पढ़ोगे, मोनोकोट के अंदर आप जो कोलनकाइमा पढ़ोगे। क्यों पढ़ेंगे, क्यों ऐसा होता है कि जब भी आंधी तूफान आता है तो प्लांट ऐसे ही झुकता है, वापस सीधा खड़ा हो जाता है। तो ये पॉइंट जो आपको देखने हैं ये किसमें, कोलनकाइमा की वजह से होता है। ये बचाता है growing part of plants, young stem and petiole usually photosynthetic होता है। क्लियर। और यहां पर सेलुलोज और सेल वॉल कैसी होती है इसकी, थिन होती है। क्लियर। अच्छे से देखें। नेक्स्ट पॉइंट इस चैप्टर के अंदर जो आपको अच्छे से देखना है वो क्या है, डिफरेंसेस मैं आपको बता देता हूं। रूट के अंदर जो डिफरेंसेस आपसे पूछे जा सकते हैं, ये तीनों टिश्यू सिस्टम एनसीईआरटी इस चैप्टर के अंदर टिश्यू सिस्टम के अंदर एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम जो दिया है, जिसमें स्टोमेटा के बारे में बताया हुआ है, एपिडर्मिस, <coughs> स्टोमेटा और ट्राइकोम, इन दोनों के बारे में बताया। स्टोमेटा की ओपनिंग क्लोजिंग कैसे होती है, ट्राइकोम क्या होता है, समझ में आती है बात। तो दोनों चीजें आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ट्रांसपीरेशन के लिए stomata opening closing epidermal tissue से डिराइव होते हैं। एक लाइन लिखी हुई है ग्राउंड टिश्यू के अंदर, लाइन बोल रहा हूं कि आप इसकी एपिडर्मिस को छोड़ दीजिए और एंडोडर्मिस के इनर साइड में वेस्कुलर बंडल को छोड़ दीजिए। उसके अलावा जो भी पार्ट आपको देखने को मिल रहा है वो ग्राउंड टिश्यू का पार्ट है, चाहे वो कोर्टेक्स हो, चाहे वो आपका पेरिसाइकल हो, चाहे वो पिथ हो, कुछ भी पार्ट आपको अगर देखने को मिल रहा है वेस्कुलर बंडल और आप इसकी एपिडर्मिस को छोड़ दीजिए, उसके अलावा सारा पार्ट भरण उत्तक ग्राउंड टिश्यू का होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इस चैप्टर के रिगार्डिंग। क्लियर।
अच्छे अच्छे पॉइंट्स जो आपको अच्छे से पता होने चाहिए, छोटे छोटे पॉइंट्स, ठीक। नेक्स्ट वन, अब इसमें एपिडर्मल टिश्यू का मैंने बताया, ग्राउंड टिश्यू का मैंने बताया, epidermal tissue, ground tissue. Epidermal tissue के अंदर सबसे पहला पॉइंट आपको गार्ड सेल के बारे में पता होना चाहिए, सब्सिडरी सेल। गार्ड सेल जो होती है वो स्वेलअप हो जाती है। स्वेलअप किस वजह से? क्लोरोप्लास्ट के अंदर फूड बनता है, वाटर इंटेक होगा आसपास के सेल से, फूल जाएंगे, फूलते ही स्टोमेटा ओपन। समझ में आती है बात? अब यहां से दो क्वेश्चन बनते हैं। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट चैप्टर के अंदर ट्रांसपीरेशन टॉपिक का फर्स्ट पैराग्राफ जो है कि माइक्रोफाइब्रिल्स जो रेडिली, जो ऐसे अरेंज होते हैं वो रेडिली अरेंज हो जाते हैं, इसी वजह से स्टोमेटा ओपन होता है, ठीक है। Turgor pressure is responsible for the opening of stomata, ये दो पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए, चैप्टर नंबर 11 में दिए हुए हैं ये, और स्टोमेटा यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है बेटा। ये दोनों पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो जाएं अच्छे से। चैप्टर नंबर 11 ट्रांसपीरेशन जो आपका टॉपिक है ना, उस टॉपिक के अंदर एक पैराग्राफ है जिसमें दो हर साल क्वेश्चन आता है वहां से। टर्गर प्रेशर, फूल जाती है सेल, उस वजह से स्टोमेटा ओपन होता है। माइक्रोफाइब्रिल्स जो लॉन्गिट्यूडनली अरेंज है वो रेडिली अरेंज हो जाएंगे तो ओपन हो जाएगा। ये दोनों पॉइंट जो यहां पर आपको क्लियर कट डिफाइन किए जाते हैं, ठीक है। Next one, vascular bundle and in tissues की जब बात की जाती है तो वैस्कुलर बंडल पता होना चाहिए। रेडियली आपको रूट के अंदर देखने को मिलते हैं अरेंज, और अगर मैं बात, बात करूँ कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन है या क्लोज है वो आपको शूट के अंदर। अगर क्लोज की बात करेंगे, close for secondary growth in monocot and shoot, monocot shoot, monocot dicot shoot की बात करते हैं तो conjoint collateral and open type, open for secondary growth आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इस चैप्टर का, सेकेंडरी ग्रोथ। आप कहेंगे सर आपने स्टेम को स्किप किया, और सबसे पहले मैं सेकेंडरी ग्रोथ आपको डिफाइन कर रहा हूं जो इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। सेकेंडरी ग्रोथ वैस्कुलर कैम्बियम, आधे से ज्यादा जनता इस चीज में फंसती है, इसी वजह से मैंने ये स्लाइड यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया है। क्लास नोट्स हैं बेटा ये, जो स्टूडेंट इस समय देख रहा है, मैं आपको बता देता हूं जितने स्टूडेंट देख रहे हैं, नो डाउट मैं चाहता हूं और NEET KAKA JEE की पूरी टीम दिल से चाहती है कि आपका सिलेक्शन हो, आप हमें किसी ना किसी मेडिकल कॉलेज के अंदर, चाहे वो ऑल ओवर इंडिया किसी भी मेडिकल कॉलेज, किसी भी स्टेट के अंदर प्रेजेंट हो मेडिकल कॉलेज हो, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर दिखें, और फिर भी कहीं किसी तरीके की अगर कमी रहती है तो हम इंतजार कर रहे हैं आप लोगों का। आज नहीं तो कल हम आपको मेडिकल कॉलेज में पहुंचा के रहेंगे रहेंगे क्योंकि क्यों काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो जस्ट अभी एक दस दिन पहले ही सोचे हैं कि दस दिन के अंदर हम तैयारी करके फोड़ डालेंगे। दस दिन में कुछ नहीं होता है बेटा। जो स्टूडेंट पूरे साल लगातार लगा हुआ है, पूरे साल लगा हुआ है और लास्ट में इस तरीके से फर्निश हो रहा है, फाइनल टच दे रहा है अपनी तैयारी को, वही स्टूडेंट हंड्रेड वन परसेंट सिलेक्ट होगा, बशर्ते आप ये सारे सेशन अगर पूरी शिद्दत से फॉलो कर रहे हैं तो जिन स्टूडेंट के 200 से 400 की रेंज में मार्क्स आ रहे हैं वो स्टूडेंट इजीली 550 क्रॉस करेंगे इन सेशंस के थ्रू ओनली। सिलेक्शन होगा नहीं होगा वो बाद की बात है। और जो स्टूडेंट ऑलरेडी 550 प्लस हैं, 500 प्लस आ रहे हैं, वो स्टूडेंट 101% सिलेक्ट होंगे, 630 प्लस उनके आपको देखने को मिलेंगे इन सेशन को अगर पूरी शिद्दत से एक एक लाइन अगर वो फॉलो करता है, चाहे वो केमिस्ट्री का हो, चाहे वो फिजिक्स का हो, चाहे वो biology का हो।
क्लियर? नेक्स्ट, अब देखें सेकेंडरी ग्रोथ के अंदर यहां पे आपको ये जो ग्रोथ देखने को मिल रही है, ये एंडोडर्मिस की इनर साइड के अंदर आपको पहले से प्रेजेंट इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, ये इंटरफेसिकुलर, ये पूरा वैस्कुलर कैम्बियम बन जाता है और बाहर की तरफ फ्लोएम और इनर साइड की तरफ xylem, secondary phloem and secondary xylem just touch के अंदर बनते हैं। वैस्कुलर कैम्बियम की बात कर रहा हूं मैं, ये कोर कैम्बियम की बात नहीं कर रहा हूं। वैस्कुलर कैम्बियम से बाहर और इनर साइड के अंदर, इनर साइड में सेकेंडरी जाइलम, बाहर सेकेंडरी फ्लोएम की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। बहुत अच्छे से पता होना चाहिए आप लोगों को, क्रिस्टल क्लियर। और आपको बता देता हूं <clears throat> ये पॉइंट दिख रहा है आपको, ये जो वर्किंग थी, ये तो पूरी वर्किंग किसको डिफाइन कर रही थी, ये वर्किंग डिफाइन कर रही थी आपके, ये वर्किंग डिफाइन कर रही थी पूरी complete internal side vascular cambium को। यहां पर जो वर्किंग है वो किसको डिफाइन करता है, वो डिफाइन करता है आपके कोर कैम्बियम को। ये जो कोर्टेक्स वाले रीजन में बन रहा है, कोर्टेक्स वाले रीजन के अंदर बनता है, ये कोर कैम्बियम को डिफाइन करता है कोर्टेक्स वाले रीजन वाला। दिख रहा है आपको, पता होना चाहिए अच्छे से सारे पॉइंट्स क्रिस्टल क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए जहां से इस साल क्वेश्चन आएगा आपका, रूट एंड स्टेम। रूट के अंदर डिफरेंसेस, रूट में दो मेजर डिफरेंसेस जो मैं आपको बताना चाहूंगा, रूट के अंदर जो टू मेजर डिफरेंसेस आपको बताना चाहूंगा, और जो स्टेम के अंदर जो मेजर डिफरेंसेस हैं वो मैं आपको बताना चाहूंगा। पहले स्टेम में पढ़ेंगे, पहले किसमें पढ़ेंगे, स्टेम में। स्टेम के अंदर hypodermis collenchymatous in dicot and hypodermis sclerenchymatous in monocot. ये आप अच्छे से ध्यान रख लेना, hypodermis sclerenchymatous in monocot and dicot के अंदर कैसी होती है, कोलनकाइमेटस, ठीक है। और अगर बात करते हैं कोर्टेक्स की तो पैरेन्काइमेटस, पैरेन्काइमेटस कोई दिक्कत ही नहीं है। मेन पॉइंट डाइकोट के अंदर आपको क्या देखना है, इसके अंदर स्टार्च शीथ प्रेजेंट होती है, एंडोडर्मिस में स्टार्च शीथ होती है। क्या होती है, स्टार्च शीथ एंड एंडोडर्मिस, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। और मोनोकोट स्टेम की बात करें तो मोनोकोट स्टेम के अंदर फ्लोएम पैरेन्काइमा टोटली एब्सेंट होता है, ये पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट वन अच्छे से देखें, ये दोनों पॉइंट जो मेन मैंने आपको बता दिए हैं जो इंपॉर्टेंट है और आपके नीट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। रूट के अंदर आ जाइए, रूट में आपको पता होना चाहिए कि जो भी जो भी आपको स्टील आपसे कोई पूछे what is steel, endodermis की इनर साइड में जो पेरिसाइकल होता है, पेरिसाइकल आपको देखने में वो जो जितना भी पार्ट आपको वहां पे देखने को मिल रहा है जिसमें जाइलम, फ्लोएम, पेरिसाइकल, पिथ, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, स्टील को रिप्रेजेंट करते हैं। <clears throat> समझ में आती है बात? तो इस पूरे complete dicot root and monocot root के अंदर दो चीजें आपको अच्छे से इनके डिफरेंसेस पता होने चाहिए कि डाइकोट रूट और मोनोकोट रूट के अंदर डिफरेंसेस क्या है। मोनोकोट रूट और डाइकोट रूट की अगर बात की जाए तो इनके अंदर आपको बैरल शेप सेल देखने को मिलती है। आप कहेंगे बैरल शेप सेल है क्या, डिपोजिशन है, डिपोजिशन है सुबेरिन का। अब सुबेरिन डिपोजिट हुआ, सुबेरिन डिपोजिट हुआ तो वाटर एंट्री नहीं है, इसी वजह से कैस्पेरियन स्ट्रिप्स देखने को मिलती है रूट के अंदर। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए leaf, monocot leaf and dicot leaf. Monocot leaf and dicot leaf के अंदर दो पॉइंट आपको अच्छे से देखने हैं जो पता होने चाहिए। डाइकोट लीफ के अंदर तो अपर सरफेस पे कम स्टोमेटा होते हैं, लोअर पे ज्यादा होते हैं, बट मोनोकोट में ऐसा नहीं होता, दोनों तरफ ही आपको सेम देखने को मिलेंगे। डाइकोट में अपर सरफेस पे हो भी सकते हैं और नहीं भी, बट नीचे तो होंगे। मोनोकोट में दोनों जगह सेम। एक होती है डोर्सी वेंट्रल लीफ, एक होती है आइसोबाइलेटरल लीफ, समझ में आती है बात। और जो डाइकोट होते हैं उनमें रेटिकुलेट वेनेशन मिलता है, मोनोकोट के अंदर पैरेलल वेनेशन मिलता है। क्लियर? ये अच्छे से पता होना चाहिए आपको regarding to the dicot and monocot leaf, general बात की है मैंने, ठीक है। एक मेन पॉइंट इसके अंदर आप देखें कि डाइकोट जो लीफ होता है उसके अंदर अगर गार्ड सेल की शेप देखें वो कैसी होती है, kidney shape, bean shape, but monocot के अंदर डंबल शेप आपको देखने को मिलती है। Clear? Next one, last and final, wood, early wood and late wood, spring wood and autumn wood. ये पता होना चाहिए कि ऑटम वुड एंड जो स्प्रिंग वुड होती है, और यहाँ पर एनुअल रिंग बनते हैं, डेंड्रोक्रोनोलॉजी जो अपने बात करते हैं, जिसके थ्रू एनुअल रिंग के थ्रू आप एज बता सकते हो उस प्लांट की, तो वो पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो। अब देखें स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड के अंदर जो मेन पॉइंट आपको अच्छे से देखना है कि यहाँ पर जो it contains larger and wider elements, और ये क्या होते हैं, नैरोअर एंड स्मॉलर एलिमेंट्स इनके अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ वुड के अंदर, वुड कैसी होती है, लाइटर वुड होती है, और ये वुड जो कैसी होती है वो होती है डार्कर वुड होती है। इनके अंदर ट्रैकरी एलिमेंट जो होते हैं कंपैरेटिवली लेस थिकन होते हैं, और इनके अंदर जो ट्रैकरी एलिमेंट होते हैं वो कंपैरेटिवली मोर थिकन आपको देखने को मिलते हैं। Clear? Next one, last and final इस चैप्टर से आपको जो देखना है वो है सैप वुड और हार्ट वुड, इन दोनों के अंदर डिफरेंसेस। सैप वुड क्या होता है? सैप वुड सेकेंडरी जाइलम है। हार्ट वुड क्या है? वो भी जाइलम है। हार्ट वुड बिल्कुल मिड में प्रेजेंट होता है, जिसमें डिपोजिशन की वजह से टाइलोसिस बन जाते हैं और पैक हो जाता है, और सैप वुड के अंदर कंडक्शन आपको देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए, छोटे छोटे पॉइंट्स जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए, सोए नहीं आप सभी। स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स, आधे से ज्यादा जनता इस चैप्टर के अंदर परेशान रहती है। क्या है देखें, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स के अंदर फर्स्ट जो दो लाइन में आपको आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूं, एनिमल टिश्यू के अंदर सबसे पहले आपकी एनसीईआरटी ने first number page, NCERT first number page, NCERT first number page पे लास्ट जो पैराग्राफ तीन लाइनें दी हुई हैं वो देखें। The structure of the cells vary according to their function, therefore the tissues are different and the broadly classified into four types. क्या होते हैं? एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर। आपको सॉरी ये कोई बड़ी बात थोड़ी है, एक लाइन लिखी है इसने कि the structure of the cell Structure of the cell vary according to their function. Function के साथ सेल की स्ट्रक्चर चेंज होती है। डिफ्यूजन करवाना है स्क्वैमस ले आओ, एब्जॉर्प्शन करवाना है क्यूबॉइडल ले आओ, एब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन करवाना है, एब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन करवाना है cuboidal and columnar, absorption and secretion cuboidal and columnar. ठीक है, तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। एनसीईआरटी के अंदर ये जो लाइन लिखी है, the structure of the cells vary according to their function, इस लाइन को स्टेटमेंट के अंदर यूज किया जा सकता है। The function of the cell vary according to their structure. समझ में आती बात? ये नहीं, अगर फंक्शन आपको पता है, फंक्शन के बिहाफ पे स्ट्रक्चर चेंज होती है, स्ट्रक्चर के बिहाफ पे फंक्शन चेंज नहीं होते हैं। फंक्शन क्या है उस बिहाफ पे फर्दर ये चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे throughout of body. Next one, ये तीनों डायग्राम आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। ये डायग्राम किसके रिगार्डिंग है? ये आपको सीलिएटेड कॉलमनर एपिथेलिया देखने को मिल रहा है, जिसके फ्री एंड पे आपको सीलिया, फ्री एंड पे सीलिया, ये किसको डिफाइन करता है? स्क्वैमस। ये किसको डिफाइन करता है? क्यूब। ये किसको डिफाइन करता है? कॉलमनर। ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। ठीक है, next one example, epithelial tissue के एग्जाम्पल के अंदर ये सारे एग्जाम्पल एनसीईआरटी के एग्जाम्पल हैं और एनसीईआरटी के एग्जाम्पल याद रखने हैं आपको, उससे बाहर एग्जाम्पल नहीं पढ़ने इस चैप्टर के अंदर। स्क्वैमस एपिथेलिया ब्लड वेसल्स के अंदर एयर सैक, डिफ्यूजन फिनोमिना दिख रहा है आपको, cuboidal epithelia, duct of glands, secretion, PCT, absorption, columnar epithelia, stomach, secretion and absorption, intestine, secretion and absorption, ciliated epithelia, bronchiole, dust particle को बाहर निकालना और फैलोपियन ट्यूब ओवम को मूव करवाना। Glandular epithelia unicellular goblet cell होती है और multicellular salivary glands. Exocrine gland और एंडोक्राइन ग्लैंड क्या है? जो डक्टलेस होती है वो एंडोक्राइनल होती है, जो डक्ट जिनके अंदर प्रेजेंट होती है वो एक्सोक्राइनल होती है। After that compound epithelia, skin, buccal cavity, pharynx, inner lining of ducts, salivary glands and pancreatic duct आपको देखने को मिलती है। क्लियर? ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए जो यहाँ पे डिस्कस किए हैं। एग्जाम्पल इन्हीं से आपके बेटा एग्जाम के अंदर पूछे जाएंगे। नेक्स्ट वन, ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए, बहुत बड़ा चैप्टर है ये आपका जंक्शन। ये जंक्शन आपके सारे ऐसे क्लियर हो जाने चाहिए कि टाइट जंक्शन, टाइट जंक्शन किसी को भी आने जाने नहीं देगा, टाइट जंक्शन किसी को भी आने जाने नहीं देगा। एनसीईआरटी की सारी लाइंस, टाइट जंक्शन से कोई लीकेज नहीं होता, adhering junction cell to cell को आपस में अटैच रखती है। फिर फर्दर गैप जंक्शन से गैप देखने को मिलता है, which facilitate the communication with each other by connecting the cytoplasm of adjoining cell for the rapid transfer of ion, small molecule and sometimes big molecules. Most important lines and most important points आपकी एनसीईआरटी के डिस्कस किए जा रहे हैं। क्लियर?
देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आप सब कुछ एक सिंगल शॉट के अंदर रिवाइज करना चाहते हैं तो जगह रहें, बने रहें, ठीक है। ये पॉइंट देखें, ये पॉइंट जिसके अंदर कार्टिलेज के एग्जांपल्स आपको पता होने चाहिए, एनसीईआरटी के सारे एग्जांपल कार्टिलेज के मैंने आपको यहाँ पे डिफाइन कर दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इस चैप्टर के अंदर आपको जो पढ़ना है कनेक्टिव टिश्यू। कनेक्टिव टिश्यू की एक स्लाइड रिप्रेजेंट कर रहा हूं सिर्फ यहां पर, इससे आपको प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू के बारे में पता चल जाएगा। प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू के अंदर जो लूज वाले हैं, लूज वाले हैं जिनके अंदर एरियोलर और एडिपोज आता है, और जो डेंस वाले हैं जिनके अंदर इररेगुलर और रेगुलर, रेगुलर में व्हाइट वाले टेंडन और येलो वाले लिगामेंट, और इररेगुलर के अंदर स्किन आपकी आती है। व्हाइट एंड येलो अगर देखते हैं तो जो कवरिंग है वो और स्किन आती है येलो के अंदर, ठीक है। ये सारे पता होने चाहिए आपको। कनेक्टिव टिश्यू के रिगार्डिंग एग्जांपल्स आपकी एनसीईआरटी जो देती है वो क्रिस्टल क्लियर हो जानी चाहिए आपको। ओके, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए कॉकरोच। कॉकरोच जिसके अंदर हिंदी मीडियम एनसीईआरटी के अंदर कॉक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टीबिया और टार्सस ये आपको दिया हुआ है। आपकी Hindi medium NCERT, English medium NCERT में नहीं दिया है। मैं फिर से बोल देता हूं बेटा, हिंदी मीडियम एनसीईआरटी के अंदर ये फाइव के फाइव डिफाइन किए हुए हैं, तो आपको हिंदी मीडियम एनसीईआरटी से ये बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। समझ में आ रही है बात? इंग्लिश मीडियम में नहीं दी हुई, जिसपे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसकी जो लेग होती है उसमें फाइव कौन कौन से आपको जॉइंट देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन, फिर फर्दर इसके बाद आपको पता होना चाहिए इनके अंदर विंग्स के बारे में, जो fore wings and hind wings कहाँ से निकलते हैं, जो आपके मीजोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स, समझ में आती है बात। जो फोर विंग इसके अंदर देखने को मिलता है वो पूरा इसकी बॉडी को कवर करता है। इस ब्याह पे आप सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म डिफाइन करते हो। अपर साइड के काइटिनस जो प्लेट्स होती हैं वो टर्जाइट्स होती हैं, लोअर साइड की स्टर्नाइट्स होती हैं। इन दोनों को आपस में अटैच करने वाली आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन होती है, ये पता होना चाहिए आपको। Clear? Next one, next one, इनके अंदर फोरगट, मिडगट एंड हाइंडगट, मैं आपका ध्यान लेके जाऊंगा यहाँ पे हिपेटिक सिकी पे और मेल्पीजियन ट्यूब्यूल। हिपेटिक सिकी जो गैस्ट्रिक जूस को बनाते हैं और मेल्पीजियन ट्यूब्यूल एक्सक्रीटरी के एक्सक्रीशन के लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें ग्लैंडुलर और सीलिएटेड सेल्स प्रेजेंट होती है, ठीक है। नेक्स्ट वन, और इसके अंदर जो आपको देखना है अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म से ऑलरेडी लास्ट ईयर क्वेश्चन आ चुका है। जो स्टूडेंट बोलते हैं ना कि अर्थवॉर्म से क्वेश्चन नहीं आता है, ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है। अर्थवॉर्म के अंदर सारे पॉइंट, क्लाइटेलम, क्लाइटेलर रीजन क्या है, इसकी डोर्सल और वेंट्रल को कैसे डिनोट करेंगे। डोर्सल के अंदर मिड डोर्सल पे आपको ब्लड वेसल मिलेगी, वेंट्रल पे आपको गोनोपोर्स मिलेंगे, ठीक है। प्रोस्टोमियम, पेरिस्टोमियम, ये अच्छे से पता होना चाहिए। 14, 15, 16 में क्लाइटेलम है, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9 पे आपको स्पर्मेथीका देखने को मिलते हैं। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सारे पॉइंट अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं, अच्छे से देख लें जो जो पॉइंट्स आपको यहाँ पे डिफाइन किए हुए हैं, ठीक है। जो मैंने बोले हैं वो इस साल के लिए इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, नेक्स्ट वन। अब आ जाइए इसके अंदर फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के अंदर जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, ऐसा नहीं है कि इंटरनल ही होगा, एक्सटर्नल होता है। कोकून जो बनता है इसके अंदर चारों तरफ एक जेल लाइक सब्सटेंस रिलीज होगा, ये ऊपर की तरफ मूव करेगा, ये ऊपर की तरफ मूव करता है और यहाँ से स्पर्मेथिका से इसमें मेल गैमेट्स पोर कर दिए जाते हैं। 14 नंबर सेगमेंट में प्रेजेंट फीमेल गोनोपोर से ओवम आता है, ऊथीकी आते हैं, फिर फर्दर स्पर्मेथिकी यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, आपस में अटैच होकर के क्रॉस फर्टिलाइजेशन के थ्रू यहाँ पर छोटे छोटे ऊथीकी, फर्टिलाइज ऊथीकी की फॉर्मेशन होती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझ में आती है बात। एमएसपी, एमएसपी जो बैच है, मेरा सिलेक्शन पक्का, आपको बता देता हूं, इंडिया का NEET concerning top most batch जो हम बहुत जल्द ही स्टार्ट करने वाले हैं और number of students already all over India से उसके अंदर एनरोल हो चुके हैं जो अपने neet 2023 कंसर्निंग है और आपस में फाइट कर रहे हैं। वो एक छोटे-छोटे एग्जाम्स के थ्रू ऑल ओवर इंडिया से हम वो स्टूडेंट्स ले रहे हैं। आपको बता देता हूँ, एमएसपी बैच मेरा सिलेक्शन पक्का, सर ने पहले ही आप लोगों से डिस्कस किया था, मेरा साहस पक्का, मेरा संघर्ष पक्का, और अगर आपकी शिद्दत पक्की है तो 101% आपका सिलेक्शन होगा। मैंने पहले भी बोला था और अब फिर से आप, मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर, अगर आप लोगों का समर्पण पक्का है, अगर आप लोगों का समर्पण पक्का है, अगर आप अपने गोल के लिए संकल्पित हैं, तो NEET KAKA JEE का सानिध्य आपके साथ हमेशा रहेगा, आपका जो सिलेक्शन है वो पक्का होगा। ध्यान रखना, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए ये बैच जो हम वो जल्द ही स्टार्ट करने वाले हैं। MSP batch, most revolutionary batch of India. समझ में आ रही है बात? तो जिन स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि नहीं नहीं अब लास्ट टेन डेज के अंदर कुछ नहीं होगा, मैंने पूरे साल नहीं पढ़ा है और मुझे करना ही है, तो NEET KAKA JEE की टीम आपका इंतजार कर रही है। अच्छे से देखें। नेक्स्ट वन, इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ फ्रॉग। फ्रॉग के अंदर दो पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इसके जो फोर लिम्स होते हैं उसके अंदर नेपचुअल पैड प्रेजेंट होता है और हाइंड लिम्ब के अंदर वेब पैड प्रेजेंट होता है। ये दोनों पॉइंट आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाए। एक्सटर्नल पिन्ना इनके अंदर देखने को नहीं मिलता, एक्सटर्नल पिन्ना इसके अंदर देखने को नहीं मिलता है। होता क्या है कि जो <clears throat> tympanum, अगर मैं बात करता हूं, एक्सटर्नल पिन्ना इनके अंदर नहीं है, टिम्पेनम के थ्रू इनके अंदर ईयर रिप्रेजेंट होता है। कलोइका इनके अंदर देखने को मिलता है जिसमें एलिमेंट्री कैनाल, यूरेटर और जेनिटल ट्रैक्ट तीनों होते हैं। इनकी आरबीसी जो होती है वो न्यूक्लिएटेड होती है। इनके अंदर जो क्वेश्चन आएगा हार्ट के अंदर डोर्सल साइड और वेंट्रल साइड, अगर मैं बात करता हूं साइनस वेनोसस और डक्टस आर्टेरियोसस, दो बैग होते हैं, एओर्टा बाहर निकलती है तो बैग के अंदर निकलेगी। अगर राइट एट्रिया के अंदर ब्लड एंट्री ले रहा है, मतलब एट्रियम के अंदर ब्लड एंट्री ले रहा है, तो साइनस वेनोसस के थ्रू एंट्री लेगा। तो ये बैग आपको अच्छे से पता होने चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, जो एनसीईआरटी के अंदर मेंशन किए हुए हैं। लास्ट एंड फाइनल फ्रॉग के अंदर जो आपको पता होना चाहिए पॉइंट, और यहां से इस साल क्वेश्चन देखने को मिलेगा। वोकल सैक मेल में होती है, फीमेल में नहीं होती। क्रेनियल नर्व 10 होती है। वेब पैड जो
हाइंड लिम्स होते हैं। हाइबरनेशन एंड एस्टिवेशन स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन होता है, कैमोफ्लेज देखने को मिलता है, नेपचुअल पैड फोर लिम्स में, आरबीसी न्यूक्लिएटेड, कोलोइका के अंदर तीन opening, salivary gland absent, polyphyodont जब भी टूटेंगे दोबारा आ जाएंगे, बीडर्स कैनाल प्रेजेंट होती है, sinus venosus and ductus arteriosus, ये दोनों पॉइंट मैंने आपको बताए जो हार्ट के अंदर देखने को मिलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए most important chapter for NEET point of view, cell the unit of life, unit 3। Ramachandran ji आपको अच्छे से पढ़ने हैं, उनके अंदर जो कोलेजन फाइबर की टर्शियरी स्ट्रक्चर का डिफाइन किया हुआ है वो आपको अच्छे से पढ़ना है। अच्छे से देखें, अच्छे से जो छोटे छोटे पॉइंट्स मैं आपको डिफाइन कर रहा हूँ इस चैप्टर में, जो जो पॉइंट मैं डिस्कस करूंगा मोस्ट प्रोबेबल आपको नीट एग्जाम के अंदर वही देखने को मिलेंगे। देखिए क्विक, सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनेगा, मैच द कॉलम बनेगा शेप का। Red blood cells round and biconcave, white blood cells amoeboidal shape, columnar epithelia long and narrow, nerve cell branch and long, tracheids कैसी होती है इलोंगेटेड, एंड मेसोफिल सेल कैसी होती है राउंड एंड ओवल। 101% क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। चैप्टर नंबर 8 पेज नंबर 1 2 3, ये डायग्राम आप अच्छे से देख लें, आपकी एनसीईआरटी के अंदर गिवन है ये, किसमें आपकी एनसीईआरटी के अंदर ये डायग्राम जो दिख रहा है इससे नीचे शेप लिखी हुई है, शेप पे सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड मैच the column आपका आने के चांसेस हैं। ठीक है, अच्छे से देखें। नेक्स्ट वन, सेल, सेल की स्ट्रक्चर पूरी कंप्लीट आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि सेल के अंदर क्या क्या स्ट्रक्चर कहां कहां प्रेजेंट होती है। आफ्टर that, after that जो आपको प्रोकैरियोटिक सेल में डिफाइन किया हुआ है, एक बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर, चाहे उसके अंदर देखो ये जो डायग्राम है उसको आप अच्छे से एनालाइज करते रहें, चाहे इसके अंदर मीजोसोम पूछा हो, मीजोसोम के रिगार्डिंग पता होना चाहिए। एक्सटेंशंस होते हैं, अगर आप देखें इनकी मेम्ब्रेन के एक्सटेंशन से मीजोसोम बनता है और क्रोमेटोफोर बनते हैं। ठीक है, क्रोमेटोफोर्स के अंदर क्या होते हैं, फोटोपिगमेंट्स। मीजोसोम के वर्क अलग अलग हैं, वो, अ, डीएनए रेप्लिकेशन में भी हेल्प करता है, रेस्पिरेशन में भी हेल्प करता है, डिस्ट्रीब्यूशन इन डॉटर सेल्स अगर देखते हैं उसमें हेल्प करता है। तो मीजोसोम जो होता है एनालोगस टू माइटोकॉन्ड्रिया कंसीडर करके चलते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, देखें मीजोसोम की ये लाइन्स जो मैं डिस्कस करने वाला हूं अच्छे से देख लें। सेल एनवलप आपका टॉपिक है, chapter number 8 page number 1 2 3 4, 4 number page सबसे लास्ट पैराग्राफ, टॉपिक मैंने यहां लिखा है, लास्ट पैराग्राफ में लिखा, क्या लिखा है, a special membranous structure mesosome is formed by the extension of plasma membrane, the extension is there from vesicles, tubular और लैमेली। क्या क्या हेल्प करती है, cell wall formation first work, important point, DNA replication, distribution of daughter cells, and they also helps in the respiration, secretion processes and increase the surface area of plasma membrane and enzymatic content. Important point है, जितने भी सारे पॉइंट डिस्कस किए ना सारे आपके टिप्स पे होने चाहिए। ये सारे वर्क मीजोसोम के रिगार्डिंग सारे वर्क आपके टिप्स पे होने चाहिए, चाहे वो सेल वॉल फॉर्मेशन हो, डीएनए रेप्लिकेशन हो, सिक्रीशन कंसर्निंग हो, distribution in daughter cells of DNA, respiration concerning हो, सारे पॉइंट्स। ठीक है, नेक्स्ट वन अच्छे से देखें क्या है।
Ribosome, ribosome and inclusion body जो प्रोकैरियोटिक सेल में होता है, हर साल क्वेश्चन पूछा जा, जाता है। पॉइंट यहाँ पे साइज राइबोसोम का 15 से 20 नैनोमीटर पता होना चाहिए। After that what is polyribosome and polysome. Polyribosome एक सिंगल एमआरएनए पे नंबर ऑफ राइबोसोम जब प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर लगते हैं तो उसको पॉलीराइबोसोम की कैटेगरी के अंदर अपने कंसीडर करके चलते हैं, पॉलीराइबोसोम, ठीक है। ये छोटा सा पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो। इंक्लूजन बॉडी, इंक्लूजन बॉडी में reverse material for prokaryotic cell, reserve material prokaryotic cell cytoplasm में प्रेजेंट होती है, इन पे कोई मेम्ब्रेन नहीं होती है। नीट एग्जाम के अंदर आपको बता देता हूं, मेरी एक स्टूडेंट जो ये क्वेश्चन गलत करके आई थी, अदरवाइज उस स्टूडेंट के 360 आउट ऑफ 360 होते। एक सिंगल क्वेश्चन जो गलत हुआ था, last to last year inclusion body का क्वेश्चन आया था, अगर आपको पता हो तो, आपने अच्छे से पेपर देखा हो, वो स्टूडेंट अभी राजस्थान के अंदर एसएमएस मेडिकल कॉलेज के अंदर पढ़ रही है, मुस्कान गुप्ता। आपको बता देता हूँ उस स्टूडेंट का ये क्वेश्चन गलत हुआ था, मुझे अभी तक याद है जिस दिन वो पेपर देकर के आई थी, पेपर के जस्ट बाद मैंने पूरा पेपर उससे डिस्कस किया। आफ्टर that सिर्फ एक सिंगल क्वेश्चन जो इसका गलत था, नो डाउट उसके बाद 360 और 360 नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के देखने को मिले थे। और आज वो स्टूडेंट, चाहे वो एमएएमसी दिल्ली हो शिवानी सैनी, चाहे वो एम्स जोधपुर हो, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं all over India different different medical colleges के अंदर एडमिशन ले चुके हैं। 360 आउट ऑफ 360 इन biology और 180 आउट ऑफ 180 इन केमिस्ट्री, ऐसे ऐसे स्कोर इंडिविजुअल मैं स्कोर डिफाइन कर रहा हूँ सारे के सारे। ये समझ में आ रही है बात? तो छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं मैं आपको बता देता हूं। अगर, अगर आपने पूरी शिद्दत से फॉलो किया, 101% आप 360 आउट ऑफ 360 इन biology स्कोर करेंगे। जितने भी फिजिक्स और केमिस्ट्री के आपके Gun शॉट्स आ रहे हैं उनको अच्छे से शिद्दत से फॉलो करेंगे तो 180 आउट ऑफ 180 कहीं पर नहीं गई आपके। बस आप धैर्य रखें, शांत रहें और शांति से पढ़ें। नेक्स्ट, यहां से इंक्लूजन बॉडी से क्वेश्चन जो आया था, और मुझे भी देखो जब किसी स्टूडेंट का क्वेश्चन गलत होता है ना, उसको और बेटर मिल सकता था, और बेटर मिल सकता था। ऐसे जनरल क्वेश्चन जो पूरे साल वो सही करती आई है, वो क्वेश्चन गलती से गलत हुआ। इसी वजह से मैं बोलता हूं कि लास्ट टाइम तक क्वेश्चंस करें, छोरी जो उसको रिवाइज करें, यहां पर, यहां पर रिवाइज करें, बोलने से करने से कुछ आंखें बंद करें और यहां उसको आप रिवाइज करें, बस पता होना चाहिए। इसी वजह से ये सेशन नो डाउट आपको भी पता है कि एक सिंगल स्लाइड पे एक सिंगल मिनट लगाता हूँ, 380 मिनट्स होते हैं टोटल। समझ में आती है? दस दस पॉइंट डिस्कस करता हूँ तो 6 आवर सिंपल हो गए हैं। तो धैर्य रखें, अगर आप धैर्य रखेंगे तो मैं एक एक चीज़, एक एक वर्ड जो आपके साथ इस नीट एग्जाम के अंदर आने वाला जो नीट एग्जाम आपका, उसमें आपको देखने को मिलेंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको इस सेशन से उसमें देखने को मिलेंगे। देखें आप, <clears throat> नेक्स्ट वन, यहां पर जो आपको इंक्लूजन बॉडी के बारे में बताया है उसमें these are not bound by the any membrane system and free in cytoplasm and phosphate granules, cyanophycean granules and glycogen granules, gas vacuoles इसके अंदर कौन कौन सी प्रेजेंट होती हैं? देखो इनमें जो वोल्यूटिन ग्रेन्यूल्स की बात की जाती है, किन की बात की जाती है? वोल्यूटिन ग्रेन्यूल्स, फॉस्फेट जो वाले होते हैं वोल्यूटिन ग्रेन्यूल्स होते हैं। गैस वैक्यूल्स प्रेजेंट होती हैं blue green, purple and green photosynthetic bacterias के अंदर। Clear? Next one, most important point, cell membrane से डिफाइन करूंगा। सेल मेम्ब्रेन वैसे तो पूरा वास्ट है, उसमें से मैंने दो ही पैराग्राफ उठाए हैं जो इस साल के लिए इंपॉर्टेंट है। देखो, depending upon the age of extraction, किस बिहाफ पे membrane proteins can be classified into integral and peripheral protein. Peripheral protein lies on the surface of the membrane while the integral protein are partially and totally buried in membrane. एक लाइन बोल रहा हूं मैं, all transmembrane proteins are integral, integral proteins, all transmembrane proteins are integral proteins, but all integral proteins are not transmembrane protein. अच्छे से पता होना चाहिए, समझ में आ रही है बात? इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां से partially and totally embedded, why? क्योंकि काफी सारी ऐसी होती हैं जो हाफ एम्डेड होती है, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज, समझ में आती है बात? कॉम्प्लेक्स सेकंड हाफ एम्डेड होता है। Next one, the fluidic nature of the membrane, किस नेचर की वजह से, also important for the point of view the function of like cell growth, किस किस cell growth, formation of intercellular junction, secretion, endocytosis and cell division, ये सारे वर्क क्रिस्टल क्लियर टिप्स पे होने चाहिए तोते की तरह, NCERT. Clear? Next one, cell wall. Cell wall से जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सेल वॉल के अंदर लास्ट की जो लाइंस हैं, मतलब फर्स्ट जो पैराग्राफ है वो इंपॉर्टेंट है। इस साल सेल वॉल से जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो क्या है? नॉन लिविंग रिजिड होती है। सेल वॉल जो होती है not only gives to the shape of the cell, protect cell from the mechanical damage and infection. Mechanical damage से बचाती है, इन्फेक्शन से बचाती है, सेल टू सेल इंटरेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है and provide barrier for undesirable macromolecule. Algae cell wall के अंदर क्या क्या मिलेगा? Cellulose, galactans, mannans, minerals like calcium carbonate, while in plant consist of cellulose, hemicellulose, pectin. ये आपको पता होना चाहिए कि इनके अंदर cellulose, hemicellulose and pectin proteins देखने को मिलते हैं। The cell wall of the young plant cell and the primary wall is capable of growth. आपको पता होना चाहिए primary cell wall and secondary cell wall के बारे में बहुत <clears throat> अच्छे से सारे पॉइंट्स क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। नेक्स्ट वन अच्छे से देखें। आफ्टर that आपने जब डिस्कस, इसमें जो छोटे छोटे पॉइंट डिस्कस करने हैं, ये रहा एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के अंदर पूरा कंप्लीट पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। चार सेल ऑर्गेनेल आते हैं। फर्स्ट वन आपका endoplasmic reticulum, second Golgi body, फिर फर्दर अगर अपने बात करते हैं इससे निकलने वाले ये आपके lysosome, endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome and vacuole. Vacuole जो होती है वो टोनोप्लास्ट की कवरिंग होती है। इनके इस सेल के साइटोप्लाज्म में आपको देखने को मिलेगी प्लांट सेल में अगेंस्ट टू कंसंट्रेशन ग्रेडियंट इनके अंदर जो है आयंस का एक्सचेंज हो सकता है, अच्छे से पता होना चाहिए छोटे छोटे पॉइंट्स। फिर फर्दर लाइसोसोम एसिडिक नेचर पे ये वर्क करते हैं, एसिडिक एनवायरनमेंट में इसमें प्रेजेंट एंजाइम वर्क करते हैं, हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं। समझ में आती है बात। इधर Golgi body packaging, glycoprotein and glycolipid की फॉर्मेशन, पैकेजिंग वर्क होता है, सिक्रीटरी वर्क होता है, हर साल क्वेश्चन आता है। प्रोटीन बनाता है, लिपिड बनाता है, दोनों पैक होते हैं गोल्जी बॉडी। ये सिस फेज है, ये इसकी ट्रांस फेज है, फॉर्मिंग फेज है, मैच्योरेशन फेज है। एक लाइन बोल रहा हूं, membrane bound small vesicle, membrane bound small vesicles lysosome के लिए लिखा हुआ है, अच्छे से देख लेना, समझ में आती बात। Tiny tubular structure, tiny tubular structure बहुत अच्छे से देखना, समझ में आ रही है बात। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे। और मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर इस शिद्दत से पूरा कंटेंट आप अच्छे से देखते हैं तो आपको बता देता हूं, ये बैच जो ऑलरेडी ऑनगोइंग इस साल पेपर देगा वो, और आने वाले जितने भी बैचेस हैं, मेरा सिलेक्शन पक्का। आपको पता है इस बैच की जो मैं बात कर रहा हूं, उस बैच के अंदर वो ट्यूटर्स इन सभी को टीच करने वाले हैं जो all over India NEET magicians के नाम से जाने जाते हैं। समझ में आती है बात? एक एक पॉइंट कैसे आपको पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कितनी बार रिवाइज करना है, आपका मेंटल स्टेमिना क्या होना चाहिए, आपका फिजिकल स्टेमिना क्या होना चाहिए, हर एक बात पे जो है वो आपको गाइड करते हैं। आपके मेंटर्स, आपके चाहे पर्सनल, चाहे आपके स्टडी रिलेटेड किसी भी तरीके के कोई भी पॉइंट हो, इस बैच के अंदर हर एक स्टूडेंट को उनको पर्सनल मेंटर जो है हम अलॉट करने वाले हैं, जो उनके पर्सनल हैंडलिंग के अंदर रहेगा। ऑफलाइन मोड के अंदर ये प्रॉपर रहेगा। हम लोग आपका इंतजार कर रहे हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, मेरा सिलेक्शन पक्का। ये तभी सार्थक है जब आप पूरी शिद्दत से सब कुछ छोड़ करके एक साल के लिए सारे तीज त्योहार सब कुछ छोड़ करके, हर साल आएंगे, दिवाली हर साल आएगी, होली हर साल आएगी, पता है ना आपको। आने वाले पचास साल की होली और दिवाली में आप ये रिग्रेट करें कि सर ने हमें बोला था, या फिर आने वाले पचास साल की होली और दिवाली पे आप ये सोचें कि हमने उस समय सही स्टेप लिया था, एक साल की होली और दिवाली को छोड़ करके, एक साल का वो फंक्शन छोड़ करके।
तो सारे पॉइंट आपके अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे, जमे रहें। देखें माइटोकॉन्ड्रिया के रिगार्डिंग क्या क्या क्वेश्चन पूछा है। फ्यूजन से ये डिवाइड होता है माइटोकॉन्ड्रिया। दो इसके अंदर पॉइंट आपको देखने, देखने को मिलते हैं। इसके अंदर क्रिस्टी, इनर साइड में matrix. Mitochondria semi autonomous cell organelle की तरह कंसीडर होता है, power house of the cell है। इसके अंदर फिजिकल एक्टिविटी के अकॉर्डिंग माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर गिवन सेल में ज्यादा और कम हो सकता है। फ्यूजन याद रखना है आपको, एंडोसिम्बायोटिक ओरिजिन जो होता है वो इसी के थ्रू जो है डिफाइन किया जाता है। छोटे छोटे पॉइंट जितने भी डिस्कस कर रहा हूं ना, ये सारे आपके टिप्स पे होने चाहिए तोते की तरह। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब देखें इसके बाद जो अपने को डिस्कस करना है <clears throat> mitochondria. आपको सर माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर तो कुछ खास डिफाइन किया ही नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया में इतना ही पढ़ना है। Power house of the cell होता है, क्रिस्टी होती है, मैट्रिक्स होती है, फ्यूजन के थ्रू ये डिवाइड होता है। जिन सेल्स के अंदर एक्टिवली आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी के अंदर इनका नंबर चेंज होता है। समझ में आ रही है बात? ये ध्यान रखना, छोटे छोटे पॉइंट्स। नेक्स्ट वन, इसके अलावा लास्ट एंड फाइनल, इस क्रोमोसोम के बिहाफ पे मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। आपको पता होना चाहिए कि आपके नीट एग्जाम के अंदर फ्रिक्वेंट दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक होता है पॉलीटीन क्रोमोसोम, एक होता है लैम्ब्रश क्रोमोसोम। ये वो क्वेश्चन है जो एनसीईआरटी से बाहर है, एनसीईआरटी में गिवन नहीं है, पर फ्रिक्वेंट टू टू थ्री ईयर लगातार पूछे गए थे। Lampbrush chromosome and polytene chromosome. Polytene chromosome जिनके अंदर, जिनके अंदर आपको पफ देखने को मिलते हैं, बाल्बिनी रिंग देखने को मिलती है, ये सेलेवरी ग्लैंड, इंसेक्ट की सेलेवरी ग्लैंड में प्रेजेंट होता है। तो लैम्ब्रुश क्रोमोसोम जिनके अंदर ऐसे लूप, ये लूप देखने को मिल रहे हैं, दिख रहा है आपको, ये एम्फीबियंस की ऊ साइट में होते हैं। ये दो क्वेश्चन नीट एग्जाम के अंदर बाहर से पूछे जाते हैं, फ्रिक्वेंट पूछे जाते हैं। और ये क्रोमोसोम है ही है जिसमें प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन और ये सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन को डिफाइन करता है, जहां पर न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजर रीजन होता है। क्लियर? ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए रिगार्डिंग टू अ क्रोमोसोम। ये स्ट्रक्चर में जो डिफाइन कर रहा हूं ना, जिसके अंदर सिंगल पॉइंट, ये प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन जिसपे आपको सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर के ऊपर एक डिस्क, प्रोटीन डिस्क, काइनेटोकोर, जहां से स्पिंडल फाइबर अटैच होंगे, इसके बीच में जो आपको ये देखने को मिलता है क्रोमोनीमा, क्रोमोनीमेटा, समझ में आती है बात? और लूप, ये लाइन आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। एम्फीबियंस जो होते हैं उन एम्फीबियंस के ऊ साइट में, एम्फीबियन के ऊ साइट के अंदर आपको ये देखने को मिलता है। और एक होता है पॉलीटीन क्रोमोसोम, दूसरा यहां लिख रहा हूं मैं पॉलीटीन क्रोमोसोम, जिसके अंदर, इसको बाल्बिनी रिंग भी इसके अंदर बनती है, इसको बोलते हैं। ये कहां पर मिलता है? Salivary gland of insect. NEET 2017, NEET 2018 लगातार फ्रिक्वेंट यहां से क्वेश्चन पूछे गए थे, ध्यान रखना इस चीज का। नेक्स्ट वन, अच्छे से देखें क्या पॉइंट है इस चैप्टर के रिगार्डिंग। इतने पॉइंट आपको अच्छे से देखने हैं। कुछ पॉइंट्स मैं ओरली आपको बता रहा हूं, वो पॉइंट आप अच्छे से देखें। सेंट्रियोल, सेंट्रियोल एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस चैप्टर का। अगर मैं बात करता हूं, इस चैप्टर से आपसे पूछा क्या जाता है सेंट्रियोल के बारे में। सेंट्रियोल की जब अपने बात करते हैं तो सेंट्रियोल के अंदर ट्रिपलेट कंडीशन होती है, कॉर्नर्स पे मिड में जीरो, नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट होती है, कार्टव्हील लाइक स्ट्रक्चर होती है। सेंट्रियोल कैसा होता है? सेंट्रोसोम के दो पार्ट दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर 90 डिग्री के एंगल पे प्रेजेंट होते हैं, और सेंट्रियोल जो होता है इसके चारों तरफ आरएनए की मैट्रिक्स रहती है, ये भी एक सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल की तरह कंसीडर हो सकता था। थोड़ा बहुत इसके अंदर आपको सेल्फ डुप्लीकेशन देखने को मिलता है at the time of S phase, कहां पर? साइटोप्लाज्म के अंदर। स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन करता है, किसकी फॉर्मेशन करता है? Spindle fibre at the time of cell division. तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर रहे regarding to the centriole. Clear? Next one, most important chapter आपका बायोमोलिक्यूल। और आपको बता देता हूं इस चैप्टर की हर एक टेबल, इस चैप्टर की हर एक टेबल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। हर साल क्वेश्चन आता है यहां से, हर साल। इवन लास्ट ईयर दो क्वेश्चन थे, table number 9.3, table number 9.5, table number 9.4, जिससे इस साल आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्या है देखो आप, टेबल नंबर 9.4 की बात है, उससे पहले आपको बता देता हूं ऐश के अंदर आपको इनऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट क्या मिलता है और ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट क्या देखने को मिलता है। इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स क्या होंगे? Calcium, magnesium, sodium and potassium. और inorganic component sulphate ion, phosphate ion, sodium chloride, calcium carbonate. NCERT chapter number 9 page number 2 पे ये मेंशन है। दो पार्ट होते हैं, फिल्ट्रेट एंड रिटेंटेट। फिल्ट्रेट जो इसके अंदर माइक्रोमोलिक्यूल्स आते हैं, रिटेंटेट में मैक्रोमोलिक्यूल्स आते हैं। ठीक है, आपको पता होना चाहिए ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड के अंदर एक थिक स्लरी जो बना करके अपने इनको सेपरेट आउट करते हैं। ठीक, अब रिटेंटेड पार्ट के अंदर proteins, lipids, lipid no doubt macromolecular weight उनका अगर देखें तो कम होता है, बट आपको रिटेंटेड पार्ट में मिलते हैं due to the formation of microvesicle. Important point है, मैंने आपको डिफाइन कर दिया। ठीक, उसके अलावा आपको कार्बोहाइड्रेट्स हैं, न्यूक्लिक एसिड हैं, ये सारे किसमें आपको रिटेंटेड पार्ट में देखने को मिलेंगे। ठीक है, छोटे छोटे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, इसमें मैं सीधा बात करूंगा सबसे पहले इसमें मिलने वाली टेबल्स पे। टेबल नंबर 9.1, टेबल नंबर 9.1 से जो क्वेश्चन आता है, इनके अंदर सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए कि ह्यूमन बॉडी और अर्थ क्रस्ट के अंदर जो एलिमेंटल है, hydrogen, carbon, oxygen, nitrogen, sulphur, sodium, calcium, magnesium and silicon, इनका जो ऑर्डर है, अगर अर्थ क्रस्ट की बात करें और ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी के अंदर सबसे ज्यादा आपको क्या देखने को मिलेगी? ऑक्सीजन। सेकंड नंबर पे आपको क्या देखने को मिलेगा? कार्बन। थर्ड नंबर पे आपको इनमें से क्या देखने को मिलेगा? नाइट्रोजन। समझ में आती है बात? तो इस तरीके से आप पूरे, अब फिर फर्दर आपको क्या देखने को मिलेगा? कैल्शियम। तो इस तरीके से सीक्वेंस ये आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, क्योंकि इसमें सीक्वेंस बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है और आएगा 101%। क्लियर। इसके बाद ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर लिविंग टिश्यू में क्या क्या आपको देखने को मिलता है? सोडियम, पोटेशियम। एक लिविंग टिश्यू के अंदर इनऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट क्या क्या रहता है वो डिफाइन किया हुआ है। Sodium, potassium, calcium, magnesium, water. Salt में Sodium chloride, calcium carbonate, phosphate ion and sulphate ion. Clear? अब आ जाइए जिस पे आपको 101% क्वेश्चन मिलने के चांसेस हैं। एक बात बताऊं मैं आपको, पिछले 5 सालों के पेपर अगर आप उठा के देखेंगे ना, 5 इयर्स के, 5 इयर्स, ये वो टेबल है जिससे हर साल क्वेश्चन आए। लास्ट ईयर भी 2 क्वेश्चन थे। अगर आप देखें पिगमेंट बेस्ड अगर मैं बात करता हूं, पिगमेंट की बात की जाए तो pigment carotenoid, anthocyanin, anthocyanin water soluble होता है, ध्यान रखना वाटर सोलेबल होता है। कैरोटिनॉइड क्या होते हैं? फैट सोलेबल पिगमेंट है। क्या है? फैट सोलेबल पिगमेंट है। Carotenoid is derived from your beta carotene, terpene derived होता है, अच्छे से पता होना चाहिए। और ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स की जो टेबल है, एल्केलॉइड्स, मॉर्फिन कहाँ देखने को मिलता है? मॉर्फिन, मॉर्फिन जानते हो, Papaver somniferum, codeine, morphine and codeine एक एसिटाइलेटेड जो प्रोडक्ट होता है और एक मिथाइलेटेड प्रोडक्ट होता है। समझ में आ रही बात? पता होना चाहिए। मिथाइलेटेड और एसिटाइलेटेड एनसीईआरटी के अंदर गिवन है, ये मेंशन है, मॉर्फिन भी मेंशन है और कोडीन भी मेंशन है। बहुत अच्छे से डिफाइन किया हुआ है कोडीन के बारे में और मॉर्फिन के बारे में। आपको कहीं पर कहाँ किया हुआ है सर, हमें तो पता ही नहीं है। Chemistry in everyday life, twelfth NCERT second book last chapter chemistry in everyday life के अंदर जब आप जाएंगे वहां पे आपको लास्ट के अंदर डिफाइन किया हुआ है मॉर्फिन के बारे में, कोडीन के बारे में। पुराने जमाने में पेन किलर की तरह दिए जाते थे ये, समझ में आती बात, आफ्टर जो सर्जरी। ध्यान रखें। Terpenoids, terpenoids, monoterpenes and diterpenes, essential oil, lemon grass and oil, lemon grass oil, toxin के अंदर एब्रिन और रिसिन, रिसिन कैस्टर के अंदर देखने को मिलता है, जो ट्रांसलेशन को क्या करता है, जाकर के ट्रांसलेशन मशीनरी को ब्लॉक करता है। समझ में आ रही बात? ये as an, as an toxin जो रिसिन आपको कैस्टर अरंडी के अंदर देखने को मिलता है, कैस्टर के अंदर, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखें लेक्टिन्स, लेक्टिन्स की जब बात की जाती है, कॉन्कलावेलिन नीट एग्जाम में ऑलरेडी पूछा गया है, टॉक्सिन नीट एग्जाम के अंदर ऑलरेडी पूछा जा चुका है, एल्केलॉइड ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ड्रग के अंदर विनब्लास्टिन और करकुमिन, करकुमिन करकुमा लोंगा से देखने को मिलता है, और पॉलीमेरिक सब्सटेंसेस के अंदर rubber, gums and cellulose. These all are secondary metabolites, these all are secondary metabolites. अच्छे से पता होना चाहिए आप लोगों को, क्रिस्टल क्लियर हो जानी चाहिए, एक एक पॉइंट, एक एक वर्ड आप लोगों का क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट वन, जो पॉइंट्स मैं रिवाइज करवा रहा हूं इस सेशन के थ्रू आपके टिप्स पे होने चाहिए। अब आ जाइए टेबल नंबर 9.4, स्टार लगा रहा हूं और मिलते हैं आफ्टर your NEET exam. मैं क्या बोल रहा हूं उसको आप ढंग से सुन लें। स्टार लगा रहा हूं और मिलते हैं आपके नीट एग्जाम के बाद में। 101% इस टेबल से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। अगर, अगर सुनो, मैं बायोमोलिक्यूल से कोई क्वेश्चन देता हूं तो सबसे पहला क्वेश्चन मेरा क्या होगा, 9.4 टेबल से होगा, जो आप देखें सीक्वेंस पता होना चाहिए। सबसे हायर अमाउंट में क्या होता है, वाटर, उससे कम आपको क्या देखने को मिलेंगे, प्रोटीन, उससे कम आपको क्या देखने को मिलेंगे, न्यूक्लिक एसिड, उससे कम आपको क्या देखने को मिलेगा, आपके कार्बोहाइड्रेट, फिर उससे कम आपको क्या देखने को मिलेगा, लिपिड, और उससे कम आपको क्या देखने को मिलेगा, आयंस। पूरा कंप्लीट सीक्वेंस विद परसेंटेज अगर आपको याद है, परसेंटेज बेस इससे मैच द कॉलम पूछा जा सकता है। ये पूरा कंप्लीट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। 9 पॉइंट जो आपकी 4 टेबल है, 9.5 लास्ट टेबल इस चैप्टर से अगर आप देखें, इससे <clears throat> क्या है इस टेबल के अंदर, 9 इस टेबल में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके नीट एग्जाम के अंदर, ये वो टेबल है जिससे कोलेजन पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आपके ग्लूट 4 लेटेस्ट क्वेश्चन पूछा गया था। प्रोटीन जो होते हैं वो as an structural component collagen की तरह बिहेव कर सकते हैं, इंट्रासेलुलर ग्राउंड सब्सटेंस की तरह। ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन एंजाइम की तरह बिहेव करता है, पेंक्रियाटिक एंजाइम है। इंसुलिन हार्मोन की तरह जो है बिहेव कर सकते हैं protein. Antibody fight against agents, receptor की तरह, sensory reception, smell, taste, hormone, ये सभी के रिसेप्टर की तरह वर्क करते हैं। और लास्ट एंड फाइनल ग्लूट 4, अभी latest last to last year GLUT 4 पे क्वेश्चन था। GLUT 1, GLUT 2, GLUT 3, GLUT 4, number of transporters present होते हैं, अच्छे से आप ध्यान रखना। आपको छोटे छोटे पॉइंट सारे डिस्कस कर रहा हूं मैं। Collagen most abundant protein in animal world, in animal world आपको पता होना चाहिए, कोलेजन मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन होता है। Trypsin, protein can behave as an intercellular ground substance, protein can behave as an enzyme, as an hormone, as an infectious agent, as an sensory reception and glucose transporter की तरह बिहेव करते हैं। यहां से क्वेश्चन आएगा इन तीन टेबल के अंदर, 9.3, 9.4, 9.5, लिख लो आप, लिख लो आप अच्छे से। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इस चैप्टर के अंदर जो आपको और अच्छे से दिमाग के अंदर फिक्स रखना है उन चीज़ों को मैं डिस्कस कर लेता हूं। अमीनो एसिड में कौन कौन से अमीनो एसिड एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं, ये जनरल पूछे जाते हैं। एसेंशियल नॉन एसेंशियल कौन से कौन से हैं ये आपसे पूछे जाते हैं। आपको मैंने ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ है गावली एफ एम डब्ल्यू पी वाला point, L glycine alanine serine amino acid, normal amino neutral amino acid है। एसिडिक अमीनो एसिड में glutamic and aspartic, basic amino acid के अंदर लाइसिन, आर्जिनिन एंड हिस्टिडिन, और न्यूट्रल में first one Gavli, glycine, alanine, valine, leucine, isoleucine, phenylalanine, methionine, tryptophan and proline, ये सारे के सारे आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर?
Next one, aromatic amino acid, tyrosine, phenylalanine and tryptophan, and after that essential amino acid, ये सारे के सारे एसेंशियल की कैटेगरी के अंदर मैंने आपको बताया था, ट्रिक बताई थी इसकी याद रखने की। इसकी ट्रिक देख लो, जीवन भर काम में आने वाली है। जिस दिन सिलेक्शन हो जाएगा उस दिन भी याद रखोगे कि NEET KAKA JEE वालों ने हमें कुछ करवाया गया, करवाया था। ध्यान रख लेना, जिस दिन सिलेक्शन होगा फर्स्ट ईयर के अंदर जाओगे, जाते ही बायोकेमिस्ट्री पढ़ोगे और उसमें आपको ये ट्रिक वहां पर भी काम में आएगी। आपको सर 20 के 20 अमीनो एसिड याद होने चाहिए, यस, आपकी एनसीईआरटी में दिए हैं केमिस्ट्री में। और इसमें अब मैं रिमार्क कर रहा हूं, non polar, polar uncharged, polar charge, ये सारे के सारे एसेंशियल अमीनो एसिड है। ग्लाइसिन, एलानिन, ल्यूसिन, ग्लाइसिन गावली होता है, वी एल आई, तो glycine, alanine, valine, leucine, isoleucine, F M W essential की कैटेगरी के अंदर, यहां से थ्रियोनिन और यहां से आपका H R K, H R K, histidine, arginine and lysine. आपको सर इतना एफर्ट क्यों लगा रहे हो इस पे? अरे भाई, last to last year chemistry, which one of the essential amino acid, please remark the essential amino acid. चार आपको, आपको दिए हुए थे और उसको आपको एसेंशियल अमीनो एसिड लगाना था, उसके अंदर कौन सा है। समझ में आ रही है बात? शांति से बने रहें, अच्छे से पढ़ते रहें। क्या है ये एसेंशियल अमीनो एसिड की कैटेगरी के अंदर ही आपको सारे देखने को मिलते हैं। और <clears throat> glycine, alanine, valine, leucine, isoleucine, phenylalanine, methionine, tryptophan, proline, cysteine, serine, threonine, tyrosine, asparagine, glutamine, aspartic acid, glutamic acid, histidine, arginine and lysine. अच्छे से पता होना चाहिए। ये सा-, ये दोनों कैसे हैं? एसिडिक हैं। ये तीनों कैसे हैं? Basic, positively charge, negatively charge, पता होने चाहिए। एस्पेराजिन एंड ग्लूटामिन ये वो हैं जो नाइट्रोजन ट्रांसपोर्ट के लिए प्लांट फॉर्म यूज करते हैं। 12 chapter mineral nutrition, last paragraph, second line. Next <clears throat> lipid. Lipid जो होते हैं इसके अंदर आपकी एनसीईआरटी 16 कार्बन, 19 का, 20 कार्बन, 16 कार्बन का पाल्मिटिक एसिड दिया है, 20 कार्बन का एराकिडोनिक एसिड दिया हुआ है। ये कैसा है? अनसैचुरेटेड। कैसा है? अनसैचुरेटेड। ये भी कैसा, पाल्मिटिक एसिड कैसा है? सैचुरेटेड। देखो सीधी सी बात है, ला माई पास्ता, ला lauric acid, my myristic acid, pasta PA palmitic acid, S T stearic acid और ए एराकिडिक एसिड। ये सारे के सारे जो होते हैं सैचुरेटेड फैटी एसिड की कैटेगरी के अंदर आते हैं। अनसैचुरेशन मतलब डबल बॉन्ड का आना वो डिपेंड करता है। देखो ये एराकिडोनिक एसिड जो होता है ना, इसमें फाइव नंबर, फिर फर्दर एट नंबर, फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूँ इलेवन नंबर और फोर्टीन नंबर पे आपको अनसैचुरेशन देखने को मिलता है। ओमेगा सिक्स फैटी एसिड की कैटेगरी के अंदर आता है। पाल्मिटिक एसिड की अगर अपने बात करते हैं तो ये सिक्सटीन कार्बन है और ये ट्वेंटी कार्बन आपको फैटी एसिड देखने को मिलता है। सैचुरेटेड के अंदर अगर मैं बात करता हूं ये सिक्सटीन कार्बन और स्टीरिक एसिड एटीन कार्बन का आपको देखने को मिल रहा है। अनसैचुरेटेड के अंदर ओलिक एसिड, एराकिडोनिक एसिड दिख रहा है आपको। कंपाउंड लिपिड्स के अंदर फॉस्फोलिपिड्स होते हैं कॉम्प्लेक्स के अंदर, और आपको लेसिथिन देखने को मिलेगा, और डिराइव्ड लिपिड्स के अंदर कोलेस्टेरॉल, टर्पिन, कैरेटिनोइड्स, जितने भी फैट सोलेबल विटामिन्स होते हैं ना, fat fat soluble vitamins all are derived from derived lipid. Terpene से ही आपका विटामिन ए बनता है, टर्पिन से ही के बनता है, टर्पिन से ही ई बनता है। आप बोलते हो vitamin A D E K are fat soluble, why? Because of these all are fat soluble and derived from the lipid. Lipid में भी डिराइव्ड लिपिड्स के यहाँ पर आपको टर्पिन, कैरेटिनोइड उनसे सारे के सारे बनते हैं, चाहे वो प्लास्टोक्विनोन हो चाहे वो यूबिक्विनोन हो, अच्छे से ध्यान रख लेना। <clears throat> नेक्स्ट वन, अब आ जाइए, इसके बाद आपको जो पढ़ना है एक छोटा सा पॉइंट कि पॉलीसैकेराइड्स के अंदर जो आपको अमीनो अमीनो शुगर्स देखने को मिलते हैं, दो पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है एनसीईआरटी में। पॉलीसैकेराइड जो बाद में डिफाइन किया वहां से क्वेश्चन लास्ट पैराग्राफ में दिया हुआ है। अमीनो शुगर कौन कौन से हैं? ग्लूकोज अमीन और N acetyl galactose amine, N acetyl galactose amine और ग्लूकोज अमीन। अब galactose and glucose amine structure आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। और homopolymer of N homopolymer of N acetyl glucosamine chitin जो एक्सोस्केलेटन देखने को मिलता है। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इस चैप्टर के अंदर जो आपको लास्ट एंड फाइनल एंजाइम्स देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं? एंजाइम्स। एंजाइम के अंदर दो तीन पॉइंट मैं आपसे डिस्कस करूंगा। एक तो वो जिसके अंदर इनिबिटर पूछा जा सकता है, मेलोनेट का इनिबिटर, मेलोनेट सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज, दिख रहा है आपको? सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज का इनिबिटर की तरह वर्क करता है। सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज के अंदर जो सक्सीनेट एसिड के जैसा है आपको सिमिलरिटी देखने को मिलती है। जनरल आपसे डिस्कस कर रहा हूं मैं। एंजाइम्स, एंजाइम्स के अंदर सुनो, सुनते रहो। एंजाइम के अंदर सबसे पहले डिफाइन क्या हुआ कि आरएनए बेस्ड भी होता है। फिर डिफाइन क्या हुआ है इसकी factor affecting to the enzyme activity, concentration of the substrate, substrate concentration कैसा है डिफाइन कर सकते हो आप। फिर further temperature, pH, pH and temperature से सेंसिटिव होते हैं, एंजाइम एक्टिविटी ड्रॉप हो जाती है, एक फिक्स पे मैक्सिमम रहती है, कम और ज्यादा करोगे तो कम हो जाएगा, ठीक है। एक आपको ग्राफ दिया हुआ आपकी एनसीईआरटी ने, ये ग्राफ, ये ग्राफ आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। माइकलिस मेंटन इक्वेशन का जो ये ग्राफ है जिसके अंदर मैक्सिमम वेलोसिटी वीएम, ये क्या होता है वी जीरो, मैक्सिमम वेलोसिटी की हाफ वेलोसिटी पर वी एम बाई टू पे जो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन होती है वो के एम के इक्विवेलेंट होती है। यहाँ पे सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन अपने डिफाइन करते हैं, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये वी मैक्सिमम।
ये कर्व अच्छे से याद रखना, substrate concentration at the time of V M by two K M के इक्विवेलेंट होती है। यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और आपको दो ग्राफ ऐसे एंजाइम एक्टिविटी के टेम्परेचर और पीएच के बिहाफ पे भी दिए होंगे, ऐसे कि एक फिक्स टेम्परेचर पर मैक्सिमम होगा, फिक्स पीएच पे मैक्सिमम हो गई एंजाइम एक्टिविटी, ये एंजाइम एक्टिविटी एक्टिविटी समझ में आती है बात। और टेम्परेचर अगर आप इंक्रीज करो डिक्रीज करो, पीएच इंक्रीज एंड डिक्रीज करो, तो इस टाइप से आपको इंक्रीज एंड डिक्रीज देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लेना। फिर लास्ट एंड फाइनल इस चैप्टर के अंदर कोफैक्टर्स। कोफैक्टर्स के अंदर तीन पॉइंट, प्रोस्थेटिक ग्रुप होते हैं, इसके example haem in peroxidase and catalase, coenzymes NAD positive, NADP and contains niacin. Vitamins के अंदर आपको ये देखने को मिलता है। और metal ion zinc as a cofactor for carboxy peptidase. Metal ions होगा तो वर्क होगा, नहीं होगा तो वर्क नहीं होगा। इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है कि धीरे धीरे वर्क होगा या फिर ऐसा। आपको का एक क्वेश्चन जो यहाँ से पूछा जाता है, holo enzyme, holo enzyme is equal to apo enzyme plus cofactor, ठीक है, ये पता होना चाहिए आपको। <clears throat> क्लियर क्लियर कट सारे पॉइंट्स अच्छे से I think आपको समझ में आए होंगे। कोफैक्टर्स की जो मैंने बात की है, प्रोस्थेटिक ग्रुप और हीम पेरोक्सीडेज, सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यह है आपका चैप्टर नंबर नाइन। यहाँ से जो क्वेश्चन आने के चांसेस है, मैक्सिमम क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। चैप्टर नंबर टेन पे प्रोसीड करते हैं और चैप्टर नंबर टेन के अंदर mitosis and meiosis, most of question इसके स्पर्मेटोजेनेसिस ऊजेनेसिस से पूछ लिए जाते हैं, बट माइटोसिस मियोसिस को अपने पढ़ करके छोटा सा एक ब्रेक लेंगे और फिर फर्दर उसके बाद अपनी स्टडी कंटिन्यू रखेंगे। आप देखें टू आवर्स के अंदर अराउंड अपने टेन चैप्टर्स कर चुके हैं, टू आवर्स भी। अगर इस तरीके से आप पढ़ना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर कंटिन्यूशन के अंदर लिखें। एक एक चैप्टर आज अपने कंप्लीट करने वाले हैं in ten to ten and fifteen minutes के अंदर, सिंगल सिंगल चैप्टर। आप ड्यूरेशन देखें, टू आवर्स के अंदर नाइन चैप्टर्स, फिफ्टीन मिनट्स के अंदर आपका एक चैप्टर जो है कंप्लीट हो रहा है। इसी तरीके से ये सेशन कंटिन्यूशन के अंदर रहेगा। यस प्लीज, तो आप अच्छे से देखें। Next one, cell cycle and cell division. Next one आप अच्छे से देखें, cell cycle and cell division को अपने आप अगर अच्छे से एनालाइज करते हैं, cell cycle and cell division के अंदर क्या क्या दिया हुआ है आपकी एनसीईआरटी ने, क्या क्वेश्चन आपके नीट एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, वो आप अच्छे से एनालाइज करें। What is it, देखें सबसे पहली बात ये आपको पता होना चाहिए कि स्टार्टिंग के अंदर जी वन एस जी टू के अंदर क्या क्या चेंजेस होते हैं। देखो एक लाइन बोलूंगा मैं, एक लाइन बोलूंगा, कहीं पर जाने से पहले आप अपने जाने की तैयारी करते हैं, तैयारी करते हैं, वो तैयारी आपको हर एक फेज में, एस में जाओगे तो जी वन में मिलेगी, एस टू जी टू जी में जी टू में जाओगे तो एस में मिलेगी। समझ में आती है बात? जिस फेज में आगे की तरफ मूव करोगे वहां पे आपको तैयारी देखने को मिलेगी, ठीक है। माइटोसिस एंड मियोसिस दो होते हैं, माइटोसिस नॉर्मल सेल में, मियोसिस जर्म सेल में।
माइटोसिस के अंदर जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं वो सेम रहते हैं, मियोसिस के अंदर नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं। ये जनरल आपको पता है, जनरल बातें बता रहा हूं आपको। बट जो क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन जो आता है वो देखें आप, क्या पूछा जाता है कि जी वन फेज के अंदर जो ये बैरियर है, जी वन एस बैरियर अगर एक बार क्रॉस हो गया तो पूरा कंप्लीट साइकिल होगा, क्योंकि यहां पर मोस्ट ऑफ प्रोटीन जो डीएनए रेप्लिकेशन के लिए होती है वो पूरी कंप्लीट सिंथेसाइज हो जाती है। ठीक है, ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। आफ्टर that, after that अगर बात की जाए, एस फेज के अंदर रेप्लिकेशन होता है, प्रोटीन सिंथेसिस भी होता है, बट हिस्टोन प्रोटीन के सिंथेसिस का इनिशिएशन एस फेज में हो जाता है। ट्यूबुलिन प्रोटीन और हिस्टोन प्रोटीन प्रॉपरली जी टू के अंदर बनते हैं पूरे कंप्लीट। समझ में आती बात? एस फेज के अंदर साइटोप्लाज्म के अंदर सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन होता है, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। एंड उसके बाद मेजर सेल ऑर्गेनेल्स जो होते हैं वो जी टू के अंदर सिंथेसाइज होते हैं। सेल ऑर्गेनेल यहाँ पर भी डुप्लीकेट होते हैं, यहाँ पर भी होते हैं। सेवेंटी टू एटी परसेंट डुप्लीकेशन यहाँ हो जाता है, बट मेजर जो रह जाते हैं वो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट वो यहाँ पर डुप्लीकेट होते हैं। क्लियर? इन सभी प्रोसेसेस के अंदर, चाहे जी वन हो, एस हो, जी टू हो, सभी के अंदर प्रोटीन सिंथेसिस होता ही होता है। यहाँ पे पॉलीमरेजेस होते हैं प्रोटीन, पॉलीमरेज प्रोटीन जो डीएनए रेप्लिकेशन में काम में आएंगे। यहाँ पर हिस्टोन प्रोटीन इनिशिएट हो जाता है, यहाँ पे ट्यूबुलिन प्रोटीन जो स्पिंडल फाइबर में नेक्स्ट स्टेज में काम में आने वाला है। क्लियर? इसके बाद यहीं पर इस टाइप के क्वेश्चन के अंदर आप सबसे ज्यादा फंसते हैं, इसी वजह से मैंने ये सामने आपके लेकर के आया हूं। जी वन फेज के अंदर अगर डीएनए की अमाउंट, डीएनए की अमाउंट 20 ग्राम एंड 2 सी से रिप्रेजेंट होती है, क्रोमोसोम नंबर 10 है, तो जी वन हो, एस हो, जी टू हो, क्रोमोसोम का नंबर 10 ही रहेगा। कंटेंट एस के अंदर डबल हो जाता है, जी टू में वो डबल हुआ कंटेंट डबल ही रहता है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ जाए जो बताया है। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए, ये आपके सारे फेजेस को डिफाइन करता है। जो prophase first, pro, early prophase, early prophase, देखो prophase, metaphase, anaphase, telophase. Prophase के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है डिसअपियर होना स्टार्ट हो जाती है, डीएनए जेनेटिक मटेरियल कंडेंस होना स्टार्ट होता है, वो सारी कहानियां एनसीईआरटी के अंदर स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखी हुई है। मेरा जो मेन पॉइंट है सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस, जिससे इस साल क्वेश्चन आने वाला है, आप अच्छे से देखें। और एक लाइन जो आपकी एनसीईआरटी बार बार बोलती है क्या, कि जो एनाफेज स्टेज के अंदर, लेट एनाफेज स्टेज के अंदर जो आपको यहाँ पर लेट एनाफेज स्टेज के अंदर जो यहाँ पे आपको क्रोमेटिड्स देखने को मिलते हैं जो ऊपर की तरफ जा रहे हैं, वो फ्यूचर के अंदर क्रोमोसोम की तरह कंसीडर होते हैं। ये पॉइंट। और एक main important point, significance of mitosis, ये पैराग्राफ आपकी एनसीईआरटी का वो पैराग्राफ है जिससे इस साल क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और क्वेश्चन क्या आएगा वो देखें। First one, repairing mechanism, the very significant contribution of mitosis क्या है? सेल रिपेयर। क्या है? Cell repair. The cells of the upper layer of the epidermis, cells of the lining of the gut जो कंटिन्यूशन के अंदर, and blood cells are being constantly replaced. Mitotic division in their meristematic tissue, the apical and the lateral cambium result in the continuous growth of the plant throughout of their life. ऐसे कौन से दो टिश्यू हैं जो throughout of life plant की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं? That is lateral cambium and apical, apical and lateral जो आपको टिश्यू देखने को मिलते हैं। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। <clears throat> नेक्स्ट वन आप देखें, फिर फर्दर मियोसिस की जब बात की जाती है तो मियोसिस के अंदर माइटोसिस मियोसिस इन दोनों को मैं कंपेयर कर रहा हूं ताकि आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएं। माइटोसिस के अंदर, माइटोसिस के अंदर इधर देखें, अगर मैं टू क्रोमोसोम लेकर के चल रहा हूं, ये टू क्रोमोसोम आपको देखने को मिल रहे हैं, मेटाफेज प्लेट पे इस तरीके से अलाइन होते हैं एक ही सीक्वेंस में। यहाँ पे मेटाफेज प्लेट पे टू इक्वेटोरियल प्लेट बनती है। मियोसिस सेकंड जस्ट माइटोसिस के जैसा ही है, ये दोनों का कंपैरिजन। यहाँ पर सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से सेपरेट आउट होते हैं, मियोसिस फर्स्ट के अंदर होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट आउट होते हैं और यहाँ पर सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से सेपरेट आउट होते हैं। फिर फर्दर इधर देखें, इधर अगर बात की जाए माइटोसिस के अंदर, तो माइटोसिस के अंदर जो डॉटर सेल होंगे उसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या होंगे, सेम रहेंगे। यहाँ पे number of chromosome meiosis first के बाद में हाफ हो जाएंगे। After meiosis first, meiosis second के अंदर number of chromosome just equal to the meiosis first result same आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इसके बाद आपका लास्ट एंड फाइनल इसके अंदर आता है सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस। और मियोसिस एक ऐसा प्रोसेस है जो गैमेट फॉर्मेशन के टाइप में हैप्लोइड नेचर आती है उसको वापस से रीस्टोर करता है। समझ में आ रही है बात? वापस से रीस्टोर करता है। तो पता होना चाहिए, पर से पैराडॉक्सिकली बोल देते हैं ऐसा कि result in the reduction of the chromosome number by half आपको जो देखने को मिलते हैं, किस वजह से? अब देखें कि meiosis is the mechanism by which conservation of the specific chromosome number of each species is achieved across the generation of sexually reproducing organism। और वापस से उनको क्या किया जाता है, रीस्टोर किया जाता है वाया मियोसिस। समझ में आई बात? तो अब तक आपके ये टेन चैप्टर्स पूरे कंप्लीट रिवाइज कर चुके हैं, तीन यूनिट अपने रिवाइज कर चुके हैं। नेक्स्ट जो अपने रिवाइज करेंगे वो आपका प्लांट फिजियोलॉजी होगी, जिससे मिनिमम एट टू टेन क्वेश्चंस आपके नीट एग्जाम के अंदर देखने को मिलते हैं। प्लांट फिजियोलॉजी मिनिमम क्वेश्चन बोल रहा हूं, पांच chapter max to max fifty minutes, ten ten points हर एक चैप्टर के अपने कंसीडर करके चलेंगे। अभी मैं आपको ब्रेक दे रहा हूं। फर्स्ट जो आपका ब्रेक है वो फिफ्टीन मिनट्स का, ट्वेंटी ट्वेंटी टू हुए हैं अपने ट्वेंटी थर्टी सेवन पे वापस स्टार्ट करेंगे सेशन को। क्लियर? कैसा रहा ये सेशन जल्दी से बताएं। और एनसीईआरटी अपने पास में रख लें, कुछ खा लें आप, जब तक यहाँ एनर्जी यहाँ एनर्जी नहीं जाएगी तब तक चीजें रिवाइज होने वाली नहीं है। क्विक फिफ्टीन मिनट्स है आपके पास में, जो भी करना है इस फिफ्टीन मिनट्स में करें। एनसीईआरटी प्लांट फिजियो को अरेंज कर लें, सारे नोट्स एक साथ रख लें, क्या क्या आने वाला है देखें आप।
तो I think इंतज़ार की घड़ियाँ आप लोगों की ख़त्म हुई। अब स्टार्ट करते हैं अपने, अपना नेक्स्ट जो आपको अच्छे से देखना है, प्लांट फिजियोलॉजी। प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर जो अपने प्रोसीड करने वाले हैं, वेट अ मिनट, एनालाइज करें one by one plant physiology के ये फाइव चैप्टर्स आपके सामने आने वाले हैं। <clears throat> इन फाइव चैप्टर्स को आप वन बाय वन अच्छे से एनालाइज करेंगे। और एक छोटा सा पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, प्लांट फिजियोलॉजी से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो लॉजिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, साइंटिस्ट बेस्ड जो यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। वन बाय वन वो सारे पॉइंट्स अपने डिस्कस करने वाले हैं। Chapter number 11 transport in plant से, मिनरल न्यूट्रिशन से, या फिर फर्दर आपके मिनरल न्यूट्रिशन की बात करें, या फिर further photosynthesis in higher plants की बात करें, या फिर फर्दर अगर अपने बात करते हैं रेस्पिरेशन इन प्लांट्स, और लास्ट वन आपका plant growth and development, plant growth regulators जिसके अंदर आते हैं। वन बाय वन सारे अपने डिस्कस करने वाले हैं, अच्छे से देखें। First one transport in plants. Transport in plant से मोस्ट एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन इस साल आपसे पूछे जा सकते हैं वो वन बाय वन मैं आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूं। फर्स्ट लाइन मैंने आपको बताया कि unidirectional transport and multi directional transport जो आपको देखने को मिलता है कहां कहां होता है। देखें आप, यूनिडायरेक्शनल ट्रांसपोर्ट सीधा आपसे पूछा जा सकता है, वाटर का जो ट्रांसपोर्ट होता है और वाया जो वाटर एंड मिनरल का जो ट्रांसपोर्ट होता है वाया जाइलम आपको कैसा देखने को मिलेगा, ये रूट से स्टेम, स्टेम से फर्दर लीफ, यूनिडायरेक्शनल होता है। और मल्टी डायरेक्शनल की अगर बात की जाए तो फ्लोएम ट्रांसपोर्ट जिसमें फोटोसिंथेट्स, ऑर्गेनिक कंपाउंड और transport of mineral nutrient, mineral और मिनरल न्यूट्रिएंट, ये ध्यान रखना पेपर के अंदर ध्यान रख लेना, mineral and mineral nutrient multi directional होते हैं। समझ में आती है बात? इस छोटे से पॉइंट को अच्छे से याद रख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के अंदर आपको पोरिन प्रोटीन के बारे में डिफाइन किया हुआ है। पोरिन जो होते हैं वो ह्यूज पोर प्रेजेंट होते हैं आउटर मेम्ब्रेन के अंदर, जैसे लाइक कुछ माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर या फिर बैक्टीरिया के अंदर। यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो पोरिन प्रोटीन के बारे में डिफाइन किया हुआ है, पोरिन प्रोटीन के बारे में जो डिफाइन किया हुआ है <clears throat> वो पॉइंट आपको यहाँ पे अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। देखें एक बार, क्या है? Mitochondria and second number some bacteria. Water channel की अगर बात करें तो made up with 8 different type of aquaporins आपको इनके अंदर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट वन, फैसिलिटी डिफ्यूजन के बाद में जब अपने बात करते हैं प्लांट वाटर रिलेशन की, तो प्लांट वाटर रिलेशन के अंदर जो फर्स्ट पैराग्राफ दिया हुआ है उसके अंदर कौन प्लांट जो होता है वो 3 लीटर वाटर पर डे जो है फर्दर <clears throat> absorb करता है। मस्टर्ड की अगर बात करें water equal to its own weight about 5 hours, ये मैच द कॉलम बनता है एक अच्छा खासा। और वाटरमेलन की अगर बात करें तो 92% आपको उनके अंदर, अ, जो है वाटर उसकी जो एब्जॉर्प्शन जो पावर है वो देखने को मिलती है, ठीक है। जनरल अगर अपने बात करते हैं हर्बेशियस प्लांट जो होता है वो अपने ओनली 10 टू 15% उसके ड्राई वेट के अकॉर्डिंग जो है <clears throat> वाटर, अ, एब्जॉर्प्शन उनके अंदर देखने को मिलता है। Next one osmosis and imbibition, आप कहेंगे एगशेल मेम्ब्रेन एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझाया गया था, और absorption of water by seed and dry wood imbibition, दोनों फिनोमिना मैं आपको अच्छे से बता देता हूं। वैसे चार फिनोमिना है, वाटर पोटेंशियल सेकंड वन इसके अंदर आपको देखने को मिलता है, first one water potential, osmosis, imbibition and plasmolysis, ये चार पॉइंट है। जो वाटर पोटेंशियल है प्योर वाटर के जीरो होता है। डीप वाटर पोटेंशियल की अपने बात करते हैं तो एक छोटा सा पॉइंट आप, आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है, अगर आप लोगों को याद हो, आप लोगों को अगर अच्छे से पता हो कि वाटर पोटेंशियल जो होता है वो इस टर्म में डिफाइन किया जाता है, water potential and DPD. Zero से प्लस की तरफ हमेशा डीपीडी की तरफ मूव करते हैं और जीरो से माइनस की तरफ, क्योंकि प्योर वाटर का वाटर पोटेंशियल क्या होता है जीरो, फिर minus one, minus two, minus three, जैसे जैसे सॉल्यूट बढ़ाओगे ये बढ़ता जाएगा और जैसे जैसे सॉल्यूट बढ़ाओगे तो डीपीडी क्या होगी कंटिन्यूशन के अंदर बढ़ती जाएगी। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व होंगे। आपको पता है psi W is equal to psi S minus plus का साई पी, ये आप अच्छे से पढ़ते हो, या फिर DPD is equal to OP minus TP, OP minus TP turgor pressure, ये इसके बिहाफ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आप सॉल्व करते हो। क्लियर? ये दोनों फॉर्मूला आपको अच्छे से पता होना चाहिए। डीपीडी हमेशा पॉजिटिव की तरफ जाती है, वाटर पोटेंशियल हमेशा नेगेटिव की तरफ जाती है, ये सॉल्यूट पोटेंशियल बताता है या प्रेशर पोटेंशियल को डिफाइन करता है। क्लियर? छोटे छोटे पॉइंट्स क्रिस्टल क्लियर होते हुए अच्छे से देखें। नेक्स्ट वन अगर अपने को इसके अंदर प्रोसीड करना है कि लॉन्ग डिस्टेंस पे वाटर का जो ट्रांसपोर्ट होता है, अब लॉन्ग डिस्टेंस पे जो वाटर ट्रांसपोर्ट, देखो स्मॉलर डिस्टेंस पे तो डिफ्यूजन फिनोमिना चल जाता है, लॉन्गर डिस्टेंस पे क्या होगा? आपको सर ऑस्मोसिस ने बताया, osmosis pi is equal to C R T, number of particle पे डिपेंड करता है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में इन सॉल्यूशन केमिस्ट्री में आप अच्छे से पढ़ते हैं। ऑस्मोसिस के लिए सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन चाहिए और ऑस्मोसिस ऑस्मोटिक पोटेंशियल एक दूसरे के जस्ट ऑस्मोटिक ऑस्मोसिस के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो ऑस्मोटिक पोटेंशियल एक दूसरे के जस्ट अपोजिट चलता है, ये पता होना चाहिए। जैसे सोल्यूट एंड सोल्यूट पोटेंशियल की अपने बात करते हैं तो जनरल वर्ड आपको पता होना चाहिए और उसके लिए जो इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट्स है, लाइक अगर मैं बात करता हूँ ये तो ऑस्मोसिस के रिगार्डिंग होगा। प्लाज्मोलाइसिस के अंदर आइसोटोनिक हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक, ये तीन कंडीशन आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। फिर फर्दर अगर बात करते हैं इम्बाइबेशन की, तो ये दरवाजे खिड़कियां जो फूल जाती हैं सर्दियों के अंदर, वो एग्जांपल। सीड जर्मिनेशन में सबसे पहले इम्बाइबेशन आपको देखने को मिलता है। रॉक्स वगैरह इनको ब्रेक करना होता है तो उनके बीच में लकड़ी लगा करके और उस पर पानी डालते हैं तो इम्बाइबेशन के थ्रू फर्दर वो टूटती है। इम्बाइबेशन वॉल्यूम ऑक्यूपाई करना, मतलब वाटर को रिटेन रखना, वो पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। ओरली मैंने ये सारे आपको बता दिए। अब आ जाइए लॉन्ग डिस्टेंस पे अगर मूवमेंट को देखते हैं तो ट्रांसपीरेशन पुल और दो पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए, एक ट्रांसपिरेशन पुल होता है और एक दूसरा जो रूट प्रेशर होता है। Movement of molecule across a typical plant cell about 50 micrometer takes about the 2.5 second, 2.5 second ये लेती है। Positively hydrostatic pressure gradient garden hose और negatively hydrostatic pressure gradient sunken through the straw, ये किसको डिफाइन करता है? ये डिफाइन रूट प्रेशर को डिफाइन करता है, ये ट्रांसपिरेशन पुल को डिफाइन करता है। दोनों एग्जाम्पल क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। Absorption of water by plant, symplastic path, symplastic pathway, hydrilla का जो एग्जांपल दिया हुआ है एनसीईआरटी के अंदर, वो क्लियर कट आपको पता होना चाहिए। और आपको पता है माइकोराइजा पाइनस, पाइनस जो होते हैं, पाइनस के अंदर आपको क्या मिलता है? देखो दो होते हैं, एक तो होता है कोरेलॉइड रूट जिसमें साइनोबैक्टीरिया आपको साइकस में देखने को मिलेगा, पाइनस के अंदर आपको देखने को मिलता है माइकोराइजा। हायर प्लांट्स के अंदर जो अगर मैं बात करता हूँ कि फंगस, फंगस का अगर दोनों के अंदर आपस में हायर प्लांट्स के अंदर दोनों सिम्बायोटिक अगर सिम्बायोसिस, सिम्बायोसिस देखने को मिलता है किसके अंदर, फंगस और हायर प्लांट्स के बीच में, तो फिर फर्दर वो माइकोराइजा आपको देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पाइनस पे बेस्ड ऑलरेडी माइकोराइजा का क्वेश्चन इस चैप्टर से, इस पॉइंट से आ चुका है, दोबारा ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें, what is it. ये जो टेबल आपको एनसीईआरटी ने दी हुई है, ये टेबल बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए फ्लोएम ट्रांसपोर्ट के अंदर कौन क्या क्या डिफाइन किया हुआ है कि जो भी फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन होता है या फिर एक्टिव की अगर बात करते हैं तो ये कैसे होते हैं, required special protein, yes special protein चाहिए। क्या सिलेक्टिव होते हैं? दोनों के दोनों सिलेक्टिव होते हैं। ट्रांसपोर्ट सैचुरेशन होता है, यस, जितनी भी प्रोटीन है सारी की सारी सैचुरेट होती है, बिल्कुल सही है। मैच the column आपका इंतजार कर रहा है, यहां से अच्छे से ध्यान रख लेना इस चीज को। नेक्स्ट वन अपहिल ट्रांसपोर्ट, यहां नहीं होता, यहां नहीं होता, यहां होता है। Uphill transport against to concentration gradient, against to concentration gradient देखने को मिलता है। ये पॉइंट आप अच्छे से ध्यान रखना, छोटा सा पॉइंट है। नेक्स्ट वन रिक्वायर्ड एटीपी, यहां पे नहीं चाहिए, यहां पे नहीं चाहिए, यहां पर चाहिए। तो डिफ्यूजन, अगर सिंपल डिफ्यूजन की बात करते हैं तो वो ना तो सिलेक्टिव होता है ना सैचुरेट होते हैं। डिफ्यूजन के लिए कोई बैरियर नहीं है, सीधा आपको जो है डिफ्यूजन देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहाँ से डिस्कस कर लिया है। इस चैप्टर के अंदर ट्रांसपीरेशन का पॉइंट मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं आप लोगों से। लास्ट में जो फ्लोएम ट्रांसपोर्ट दिया हुआ है जिसके अंदर आपको अच्छे से याद रखना है सारे पॉइंट, और उससे पहले एक छोटा सा पॉइंट दिया हुआ है फ्लोएम जो सैप होता है उसके अंदर आपको सुक्रोज देखने को मिलता है। मेनली सुक्रोज की ही बात करूंगा, वैसे आपको अदर कंपोनेंट्स उसके अंदर मेंशन किए हुए हैं, मैं उस सैप के अंदर सुक्रोज की बात करूंगा। NCERT chapter number 11 back side से थर्ड नंबर पेज नीचे से जो लास्ट लास्ट टू लाइंस लिखी हुई है ना, उन लाइंस को आप अच्छे से जाकर के रिमार्क कर लें, अच्छे से आपके नीट एग्जाम के अंदर आएंगी ही आएंगी। समझ में आ रही बात? और उससे ऊपर मिनरल आयंस के जो ट्रांसपोर्ट और वाटर के ट्रांसपोर्ट से प्लांट्स को क्या फायदा होता है, उसका लीफ बेस फैल जाता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो है वो डेवलप होते हैं, वो सारे पॉइंट्स वहाँ पे जो डिफाइन किए हुए हैं कि किन सेल्स के अंदर मिनरल्स की और जो आपके वाटर की रिक्वायरमेंट मैक्सिमम होती है, वो सारे पॉइंट्स आपको डिफाइन किए हुए हैं। तीन पैराग्राफ लिखे हुए हैं लास्ट एनसीईआरटी के अंदर, लास्ट थर्ड लास्ट पेज पे ऊपर से तीन पैराग्राफ की मैं जो बात कर रहा हूँ वहाँ पे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, तो वो सही आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड याद होने चाहिए। ठीक है, next one chapter number 12, mineral nutrient की अगर अपने बात करते हैं तो मिनरल न्यूट्रिशन के अंदर सबसे पहले हाइड्रोपोनिक्स टेक्निक्स आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, वोन सैच ने बताई थी। फिर फर्दर उसके बाद फिर फर्दर दो मैं पॉइंट बता रहा हूँ, हाइड्रोपोनिक्स टेक्निक्स आपको पता होना चाहिए, वोन सैच ने डिफाइन किया। तीन पॉइंट कि एसेंशियल एलिमेंट की क्राइटेरिया क्या है, वो किससे रिप्लेस नहीं होना चाहिए, मेन फंक्शन के अंदर इन्वॉल्व होना चाहिए, मतलब प्लांट के अंदर उसके बिना काम नहीं चले ऐसा हो, दूसरा किसी से वो रिप्लेसेबल नहीं हो, समझ में, और स्पेसिफिक होना चाहिए, एक वर्क के लिए स्पेसिफिक, वो आते हैं एसेंशियल एलिमेंट्स की क्राइटेरिया में। ठीक है, और फिर उसके बाद डिफाइन किया macro and micro. Macro and micro के दो कैटेगरी, कौन कौन से मैक्रो में आते हैं, कौन कौन से माइक्रो में आते हैं, ये आपको अच्छे से पता हो। माइक्रोन्यूट्रिएंट एंड मैक्रोन्यूट्रिएंट कौन कौन से हैं। माइक्रो मैक्रोन्यूट्रिएंट की अगर बात की जाए तो इनमें carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium and magnesium. Trick से याद रख लें, जन मन मोब कल निकू, ये ट्रिक किसके लिए है? माइक्रोन्यूट्रिएंट के लिए। जन मन मोब कल नी कू, और एक होता है आयरन। ये सारे क्या हैं? माइक्रोन्यूट्रिएंट की कैटेगरी के अंदर आते हैं। उसके अलावा रिमेनिंग किसमें आएंगे? मैक्रो में। ठीक है, उसके बाद बेनिफिशियल एलिमेंट, बेनिफिशियल एलिमेंट में हायर प्लांट्स में जो आपको देखने को मिलते हैं silicon, selenium, cobalt and sodium. सीसे को कोने में रख दो, सीसे को कोने में रख दो, सीसा कोना, सीसा कोना, ऐसे याद रख सकते हो इसको अच्छे से। क्लियर? सीसे को कोने में रख दो, सीसा कोना, 101% इस टाइप के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, इसी वजह से मैं आपसे स्ट्रेट फॉरवर्ड ये डिस्कस कर रहा हूं। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब देखें फिर फर्दर इसके बाद जहां से इस साल क्वेश्चन आ सकता है, NCERT chapter number 12 page number 1 2 3, macro micro nutrient के नीचे चार पॉइंट डिफाइन किए हुए हैं कि एज एन बायोमोलिक्यूल ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट की तरह वर्क कर सकते हैं, वो कौन कौन से हैं वो पता होना चाहिए। Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, chlorophyll and photo phosphorus in ATP, magnesium आपको देखने को मिलता है। Activator of rubisco and phosphoenol pyruvate, magnesium plus two. Activator of alcoholic dehydrogenase, Zn plus two. Nitrogenase during the nitrogen metabolism, MO, और स्टोमेटा की ओपनिंग एंड क्लोजिंग के लिए पोटेशियम। ये सारे आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं, ये चार पॉइंट। और आपको बता देता हूं, मैं किसी किसी ही क्वेश्चन पे स्टार लगा रहा हूं, और यहां पे जो स्टार लगाया है इसका मीनिंग आपके आने वाले नीट एग्जाम के अंदर 200% चांसेस हैं इस टॉपिक से क्वेश्चन आने के। अच्छे से देख लें इसको, समझ में आ रही है बात मैं क्या बोल रहा हूं, अच्छे से देख लें बेटा इसको, एक एक पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। नेक्स्ट वन <clears throat> देखें इधर, role of, role of macro and micronutrient क्या है। अब मैक्रो एंड माइक्रोन्यूट्रिएंट के रोल के अंदर मैं आपसे सीधा सल्फर की बात कर रहा हूं यहाँ पे, क्योंकि पोटेशियम पे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। टर्गर प्रेशर मेंटेन करता है। अगर मैं बात करता हूँ पोटेशियम की, अगर बात की जाए तो स्टोमेटा ओपनिंग क्लोजिंग में वर्क करता है। सारे पॉइंट पोटेशियम के ए टू जेड ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। सल्फर के अंदर अमीनो एसिड के अंदर सल्फर मिलता है, कौन कौन से अमीनो एसिड है, cysteine and methionine, most important question आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। Sulphur as a constituent of thiamine, biotin, coenzyme A like vitamin and ferredoxin, इनका पार्ट रहता है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, क्योंकि देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि सिस्टीन एंड मिथ्योनिन पे बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो आपसे पूछेगा अमीनो एसिड दे करके, या फिर पूछे सल्फर कंटेनिंग आपको कौन कौन से कंपाउंड देखने को मिलते हैं, तो सारे ही आ जाएंगे। इनमें से कितने ऐसे कंपाउंड हैं जिनके अंदर सल्फर देखने को मिलता है, क्लियर। और उसके बाद आपको और एक बात बता देता हूँ, कैल्शियम, कैल्शियम आयन से मिडल लैमिला वाला क्वेश्चन, समझ में आ रही है बात। नाइट्रोजन के अंदर कुछ प्रोटीन का कॉन्स्टिट्यूएंट जो प्रोटीन के अंदर आपको ये देखने को मिलते हैं, वो पॉइंट जो डिफाइन किया वो पता होना चाहिए। फास्फोरस के अंदर सम प्रोटीन्स दिया हुआ है, nucleic acid and some proteins. देखो इसमें जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट है, calcium, manganese and chloride ion, these are responsible for the photolysis of water. Boron pollen tube के जर्मिनेशन में हेल्प करता है। जिंक जो आपका अल्कोहलिक डिहाइड्रोजनेज, कार्बोक्सीपेप्टाइडेज, जितने भी ये एंजाइम्स हैं इन सभी की एक्टिवेशन के अंदर हेल्प करता है। कार्बोनिक एनहाइड्रेज के एक्टिवेशन में वर्क करता है। सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए। नाइट्रोज, नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म में कौन वर्क करता है, मोलिब्डेनम अगर आपको याद हो तो अच्छे से, तो छोटे छोटे पॉइंट्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए। ऑक्सीजन सिंथेसिस के अंदर कौन सा वर्क करता है, जिंक वर्क करता है। ये सारे पॉइंट्स ठीक है जो मैं, मैंने बोले हैं ओरली आपके टिप्स पे होने चाहिए तोते की तरह। नेक्स्ट वन अच्छे से देखें, डेफिशिएंसी, एसेंशियल एलिमेंट की डेफिशिएंसी से क्या-क्या होने वाला है। डेफिशिएंसी से सिम्टम से नाइट्रोजन, पोटेशियम और आपकी मैग्नीशियम, नाइट्रोजन, पोटेशियम और मैग्नीशियम, इन तीनों की डेफिशिएंसी कब दिखती है, जो जीन, जो ओल्डर लीफ है उनके अंदर इन तीनों की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। और जो न्यू यंगेस्ट लीफ है, सल्फर और calcium are the part of the structural component of the cell and hence they are not easily release. समझ में आती है। Younger leaf and senescent leaf, senescent leaf के अंदर आपको क्या क्या, पोटेशियम, नाइट्रोजन एंड मैग्नीशियम, इनकी डेफिशिएंसी पहले देखने को मिलेगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, नेक्स्ट, अब जो आपके सामने आने वाला है ये ट्रिक के थ्रू आपको याद होने चाहिए चार पॉइंट, और यहां से आपका जो क्वेश्चन आता है वो मैच the column पूछा जाता है। समझ में आ रही है बात? कौन कौन से हैं इधर देखें, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वही डिस्कस करूंगा मैं, पहले ही बोल रहा हूं आपको। अगर आपको पूरा कंप्लीट चैप्टर ही पढ़ना है, पूरे चैप्टर का ही रिवीजन करना है, काफी सारे स्टूडेंट है, किसी का कोई चैप्टर वीक है, किसी का कुछ चैप्टर वीक है, Gun shot वीडियो जो biology का गया हुआ है उसके अंदर पूरा complete chapter line to line अच्छे से डिस्क्राइब किया हुआ, अच्छे से समझाया हुआ है। आप देखें एनसीईआरटी के फर्स्ट चैप्टर से लेकर के अड़तीस चैप्टर पूरे कंप्लीट Gun shot वीडियो के अंदर NEET KAKA JEE चैनल पे, या फिर आप डायरेक्ट गूगल भी सर्च करेंगे, लिखेंगे gun shot video for NEET, आपके सामने आपको मिल जाएगा। सारे चैप्टर्स उसके अंदर डिफाइन किए हुए हैं। उसके अलावा gun shot video for organic chemistry, gun shot video for inorganic chemistry, सारे वीडियोस आपको मिलेंगे ताकि आप इजीली अपनी तैयारी जो है कर पाएं। अच्छे से देखें जो पॉइंट मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ, फ्लावरिंग डिलेइंग, फ्लावर डिलेइंग। अब फ्लावर, फ्लावरिंग के अंदर जो डिले करता है वो कौन होता है? एनेस्मो। कैसे याद रखोगे इसको? एनेस्मो, या फिर आप इसको मोन्स से भी याद रख सकते हो। किससे? मोन्स। मोन्स प्यूबिस स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर, तो मोन्स से भी याद रख सकते हो, एनेस्मो से भी याद रख सकते हो। Second one important point, loss of chlorophyll, chlorosis. N K से फिर मांगे मांगे मोलिब्डेनम मंजन, और देखो एन के से फॉर सल्फर, एफ ई मांगे एम जी, मोलिब्डेनम मंजन। एन के से फिर मांगे मोलिब्डेनम मंजन। Death of, sorry, loss of chlorophyll, chlorosis Jin sales के अंदर देखने को मिलता है। डेथ ऑफ टिश्यू, नेक्रोसिस जिनके अंदर होगा, नेक्रोसिस, नेक्रोसिस के लिए काकू का कू मजे करेगा, काकू मजे करेगा। अब काकू में का फॉर कैल्शियम, कू फॉर कॉपर, मजे फॉर एमजी, करेगा फॉर पोटेशियम। काकू मजे करेगा, काकू मजे करेगा। ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट वन, फिर देखें आप <clears throat> inhibition of cell division, nitrogen, potassium, sulphur और मोलिब्डेनम, एनेस्मो। एन, ये क्या है? एनेस्मो। ये क्या है? एनकैस्मो, एनकैस्मो। इसमें पोटेशियम आपको एक्स्ट्रा में देखने को मिलता है। और सुनो, मैग्नीज ज्यादा, मैग्नीज ज्यादा मतलब मनी ज्यादा, मैग्नीज ज्यादा, देखो टॉक्सिसिटी ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के अंदर मैग्नीज एक्सेस के अंदर अगर मैग्नीज है, मनी ज्यादा फिर भी मैगी कम। अब इंड्यूसेस डेफिशिएंसी ऑफ, फिर भी मैगी कम, iron, magnesium and calcium. Important point जो आपसे डिस्कस कर दिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए <clears throat> मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म ऑफ नाइट्रोजन के अंदर सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड जितना मैंने यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं वो नो डाउट इंपॉर्टेंट है, रिडक्टिव एमिनेशन, ट्रांस एमिनेशन मैंने क्वेश्चन वाइज डिस्कस किया था, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इक्वेशन अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड से ग्लूटामिक एसिड सबसे लास्ट पेज पे दी हुई है, वो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। सोयाबीन में यूरिड्स की फॉर्म में प्रोसीड होता है नाइट्रोजन का ट्रांसपोर्ट, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। एस्पेराजिन एंड ग्लूटामिन अभी डिस्कस कर चुका हूं। अब देखिए इसके अलावा नाइट्रोजन साइकिल के अंदर नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया जो है Nitrosomonas and Nitrococcus and Nitrobacter. Denitrifying bacteria के अंदर स्यूडोमोनास एंड थायोबैसिलस। नाइट्रोसोमोनास जो फर्स्ट आपको न-, अमो-, जो स्टार्टिंग के अंदर नाइट्राइट की फॉर्मेशन देखने को मिलती है, फिर नाइट्रेट की फॉर्मेशन नाइट्रोबैक्टर जो करवाता है, ये पता होने चाहिए आपको। Next one biological nitrogen fixation के अंदर फ्री लिविंग कौन कौन से हैं, Azotobacter, Beijerinckia, Rhodospirillum and Bacillus are anaerobic. और साइनो बैक्टीरिया की अगर बात करता हूं तो एनाबिना और नोस्टक आपको देखने को मिलते हैं। बट सिम्बायोटिक कंडीशन के अंदर क्या देखने को मिलेगा, राइजोबियम एरोबिक होता है। और symbiotic biological nitrogen fixation bacteria जिसके अंदर राइजोबियम और फ्रैंकिया, ये आपको कहां देखने को मिलते हैं, ये एलनस फ्रैंकिया के, फ्रैंकिया में, एलनस में फ्रैंकिया और राइजोबियम आपको देखने को मिलता है लेग्यूमिनस प्लांट में, ये फ्रैंकिया नॉन लेग्यूमिनस प्लांट में आपको देखने को मिलेगा। एंड एरोबिक फ्री लिविंग कौन से होते हैं, राइजोबिया जो नोड्यूल फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। ये पूरा का पूरा स्लाइड एक क्वेश्चन आपको देकर के जाएगा ही जाएगा, कोई किंतु परंतु नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट वन, जो स्टूडेंट सो रहे हैं और अपने एम को भूल चुके हैं वो आ जाइए फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट्स के अंदर। आपको बता देता हूं फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट से मैक्सिमम जो क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं वो यहाँ पे अब C three cycle, C four cycle, C two cycle, ये इंपॉर्टेंट है। समझ में आती है बात। C three, C one, C two तो इंपॉर्टेंट है ही, उसके अलावा आपकी एनसीईआरटी ने एक टेबल दी है वो भी इंपॉर्टेंट है। उससे पहले ये सारे साइंटिस्ट आपको पता होने चाहिए किस किस साइंटिस्ट का क्या क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है। आपको बता देता हूं जो biology का चार्ट है, जो biology चार्ट एग्जाम्पल का जो पूरा कंप्लीट चार्ट है उसके अंदर प्रॉपरली पूरे कंप्लीट आपको साइंटिस्ट दिए हुए हैं। तीन चार चैप्टर जो इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नंबर थर्टीन यहां से और वहां से molecular base of inheritance, principle of inheritance and variation and evolution, उन सभी के। Clear. Next, Joseph Priestley oxygen की डिस्कवरी की थी इन 1774। जॉन इंजनहाउस ने बताया था कि sunlight is essential for photosynthesis. John जो जूलियस वॉन सैच ने बताया था evidences for the production of glucose when plants grow. तो ये मेजर लाइंस जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूं जिसके बिहाफ पे सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा। And after that T W Engelmann ने सबसे पहले जो स्पेक्ट्रा है आपको बताता हूं, observe the bacteria can accumulate region of the blue and red region and split spectrum. जो इसने क्लोरोफिल ए का स्पेक्ट्रा सबसे पहले डिफाइन किया था, जो स्पेक्ट्रा यहाँ पे डेवलप हुआ था वो क्लोरोफिल ए के स्पेक्ट्रा से रिजेंबल करता था, that's why. अच्छे से देखें, T W Engelmann most important है इस साल के लिए। मैं स्टार लगा रहा हूं इनके ऊपर सीधा straight forward. Why? Because of जो फर्स्ट स्पेक्ट्रा डिफाइन किया था, एक्शन स्पेक्ट्रा जो डिफाइन किया गया था वो इनके थ्रू डिफाइन किया था, जिसमें ऑक्सीजन इवोल्यूशन देखने को मिला था, क्लैडोफोरा एल्गी लेकर के पूरा कंप्लीट डिफाइन किया गया था। ठीक, नेक्स्ट वन, वॉन नील ने जो डिफाइन किया था वही कि जो ऑक्सीजन फर्दर जो रिलीज होती है वो कहाँ से रिलीज होती है वो वो पता होना चाहिए। और इसके अंदर एक मेन पॉइंट जो वैसे ऑक्सीजन का रूबे हासिद एंड कामेन ने दिया था, इन्होंने जो डिफाइन किया था वो बताया था कि वाटर जो होता है वो हाइड्रोजन डोनर की तरह बिहेव करता है और जो बाहर की तरफ रिलीज होगी ऑक्सीजन। बट जिन ऑर्गेनिज्म के अंदर जो एनारोबिक बैक्टीरियाज है उनके अंदर क्या सल्फर H2S present होती है और सल्फर रिलीज होती है, H2S वहां पे हाइड्रोजन डोनर की तरह बिहेव करता है। और F Blackman law of limiting factor दिया था, H N Slack CO2 fixation C4 cycle इन्होंने डिफाइन किया था। क्लियर? फिर उसके बाद आपको पता होना चाहिए कैल्विन साइकिल, मेन पॉइंट आपका फोकस कैल्विन साइकिल। बट उससे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन बता देता हूं मैं आपको। माइंड जो क्लोरोप्लास्ट है उसकी अरेंजमेंट, इंसिडेंट लाइट अगर तेज है, लाइट की इंटेंसिटी ज्यादा है तो वो पैरेलल अरेंज कर लेते हैं वॉल के, ठीक है। और अगर इंस्टेंट लाइट के जो पैरेलल उसको खुद को अरेंज कर लेते हैं, लो लाइट इंटेंसिटी है तो वो फर्दर ऐसे परपेंडिकुलर खुद को अरेंज करते हैं क्लोरोप्लास्ट सेल के अंदर, प्लांट सेल में। ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से पता होने चाहिए, इस पे बेस्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। फिर आ जाइए, मैंने यहाँ पे जो कैल्विन साइकिल है उसका पूरा कंप्लीट यहाँ पे आपको डिफाइन, कैल्विन साइकिल के अंदर कार्बोक्सिलेशन स्टेप होता है, एक, एक रिडक्शन स्टेप होता है, एक रीजनरेशन स्टेप होता है। आपको सर स्टेप नहीं समझाओगे क्या? नहीं। रुबिस्को जो है वो एज एन एंजाइम की तरह बिहेव करता है। R U B P first first C O two acceptor in C three cycle, ठीक है। रिडक्शन जो स्टेप होता है उसमें two A T P and two N A D P H two एक, एक रिडक्शन स्टेप के अंदर सिंगल फॉस्फोग्लिसरिक एसिड को कन्वर्ट करने में यूज में आते हैं। सुनते रहें बस, ठीक है। आफ्टर that जो ट्रायोज फॉस्फेट बनता है वो ट्रायोज फॉस्फेट रीजनरेट होता, ट्रायोज फॉस्फेट फर्दर स्टार्च में कन्वर्ट हो जाएगा, सुक्रोज एंड स्टार्च, एंड वहां से रीजनरेट होता है उसका आपका आर यू एम पी. वो आर यू एम पी जो होता है वो फर्दर एक एटीपी यूज करके वापस से आर यू बी पी की फॉर्मेशन करता है। तो ये पता होना चाहिए आपको C three cycle. C three cycle first C O two acceptor R U B P पांच कार्बन का कीटोज शुगर है ये। फिर फर्दर रिडक्शन स्टेप दो ATP two NADPH2 for per phosphoglyceric acid which converts in triose phosphate. तो ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। तो इस तरीके से अगर सिक्स स्टेप की बात करते हैं तो सिक्स स्टेप के अंदर 12 ATP and 12 NADPH2 यहाँ पर और 12 ATP, सॉरी 6 ATP यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो टोटल ओवरऑल अगर अपने बात करें तो overall 18 ATP and 12 NADPH2 is required is required NADPH2 is required for the formation of one glucose molecule। ये डाटा आपको अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट वन, यहाँ पे <clears throat> इतना जो है सी थ्री साइकिल के बाद सी सी फोर साइकिल की अगर बात की जाए तो सी फोर साइकिल के अंदर दोनों सेल, एक आपकी मीजोफिल सेल और एक आपकी बंडल शीथ सेल, एक आपकी मीजोफिल सेल और second number bundle sheath cell. Paper के अंदर आए तो इस तरीके से पहले दोनों सेल के नाम लिख लें और फिर फर्दर इस पे बैठ करके आपको सोचना है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, phosphoenol pyruvate first elect first CO2 acceptor, यहाँ पे are you B P होता है। ये तीन कार्बन का होता है, ये पांच कार्बन का होता है, समझ में आती है बात। और यहाँ पर फर्स्ट कार्बोक्सिलेशन स्टेप होगा, यहाँ पे सेकंड कार्बोक्सिलेशन स्टेप होगा। ये दोनों सेल की जो दीवारें होती हैं वो ऑक्सीजन के लिए, अगर मैं बात करता हूं बंडल शीथ सेल जो होती है उसमें ऑक्सीजन नहीं आ सकती। अगर ऑक्सीजन आई तो रुबिस्को किसके सेंसिटिव हो जाएगा, रुबिस्को की ऑक्सीजनेज एक्टिविटी आ जाएगी। सी फोर प्लांट के अंदर जनरल मैंने आपको डिफाइन कर दिया, सी फोर प्लांट के जो क्वेश्चन आते हैं उसके अंदर एक्स्ट्रा के अंदर जब पायरुविक एसिड से यहां से फॉस्फोइनोल पायरुवेट बनता है तो 12 एटीपी इक्विवेलेंट एनर्जी यूटिलाइज होती है फॉर 6 CO2 molecule. तो ओवरऑल जो यहाँ पे एनर्जी यूटिलाइज होती है वो 30 एटीपी, क्योंकि 18 तो पहले ही थे, और 12 NADH2 यहाँ पे यूज में आते हैं, NADPH2। Clear? तो जनरल शॉर्ट एंड स्वीट आपको बता दिया। यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे। सी फोर प्लांट के अंदर हाई इंटेंसिटी की लाइट को टॉलरेट करने की पावर होती है, इसकी सेल्स के अराउंड नंबर ऑफ सेल्स आपको देखने को मिलती है ताकि ज़्यादा ज़्यादा डिफ्यूजन आपको देखने को ना मिले। तो छोटे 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 काफ़ी सारे जो चेंजेस हैं जो आपके सी फोर प्लांट के अंदर स्टार्टिंग के फर्स्ट टू पैराग्राफ में दिए हुए हैं, वहाँ से स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आता है। इस वजह से इसको मैं इन डिटेल लेकर के नहीं जा रहा, इतना ही आपको अच्छे से देखना, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया है। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए एनसीईआरटी के अंदर जो आपको टेबल दी हुई है, ये टेबल आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर ये टेबल आपने कर ली तो सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। इधर देखें, cell type in which Calvin cycle takes place, C three के अंदर मीजोफिल होता है, सी फोर में बंडल शीथ होता है। Cell type in which the initial carboxylation step, C three में मीजोफिल, सी फोर में भी मीजोफिल होता है, ठीक है। How many cell type does leaf have the fix CO2, यहां पर एक सिंगल सेल में होता है मीजोफिल में, यहां पे मीजोफिल एंड बंडल शीथ दोनों में होता है। Next one, which one of the primary CO2 acceptor in case of C three RUBP, in case of C four PEP। कितने कार्बन होते हैं? फाइव कार्बन। इसमें कितने कार्बन होते हैं? तीन कार्बन। अच्छे से पता होना चाहिए। नेक्स्ट वन, एनसीईआरटी की टेबल है ये। फिर further PGA phosphoglyceric acid first stable product, first stable product oxaloacetic acid, NEET 21 में पूछा गया क्वेश्चन, यहां से नीट 21 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था कि फर्स्ट जो स्टेबल कंपाउंड क्या बनता है, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। इंपॉर्टेंट है ये टेबल, इसी टेबल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अच्छे से देखें। Number of carbon in primary CO2 fixation product तीन, इसमें कितने होते हैं? चार। यहां पर does plant have rubisco? Yes, यहां पर भी होता है, यस। क्या पेपकेज होता है? होता है। यहां पर रुबिस्को मेसोफिल सेल में होता है, यहां बंडल शीथ सेल के अंदर आपको देखने को मिलता है। In case of CO2 under rich light condition medium होता है, और यहाँ पर C4 में तो लाइट ज्यादा होगी तब ही यहाँ पे आपको CO2 fixation देखने को मिलेगा ही मिलेगा, कोई किंतु परंतु उसमें है ही नहीं। नेक्स्ट वन, <clears throat> Whether photo respiration is the present in low light intensity, negligible होता है, यहां पर भी नेग्लिजिबल होता है। लो लाइट इंटेंसिटी पे आपको फोटोसिंथेसिस देखने को नहीं मिलेगा। अब आ जाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है, इधर देखें, यहां पर अगर मैं बात करूं photo respiration C three plant के अंदर हाई होता है, सी फोर प्लांट के अंदर नेग्लिजिबल आपको देखने को मिलता है at at light high light intensity. Whether photo respiration would be present in low CO2 concentration, यहाँ पे ज्यादा होता है और यहाँ पर नहीं होता। क्यों? क्योंकि बंडल शीथ के अंदर मैकेनिज्म है। अगर जो मैं बोल रहा हूं आपको अच्छे से स्टेट वो सीधा समझ में आ रहा होगा। बंडल शीथ के अंदर मैकेनिज्म है जिसके थ्रू यहां पर इजीली फोटोसिंथेसिस होता है। Next one, whether photo respiration would be present at high CO2 concentration, यहाँ पे नेग्लिजिबल होता है और यहाँ पर भी नेग्लिजिबल, हाई CO2 concentration आ गई ना। Temperature optimum 20 to 25 degree, 30 to 40 degree. Example C3, wheat and rice and maize, sugarcane and sorghum. Wheat and rice जो है वो एक्सेप्शन है, मैं फिर से बता देता हूँ, C3 plant के अंदर most of most of dicots are C3 and most of monocots are C4, but wheat and rice monocot होने के बावजूद भी C3 इनके अंदर आपको साइकिल देखने को मिलेगा। क्लियर? अब एक दो तीन लाइनें बोल रहा हूँ, वो लाइन अच्छे से सुन लें। फैक्टर अफेक्टिंग से है, CO2 के अंदर एक लाइन लिखी हुई है कि the current availability of the carbon dioxide, last first paragraph की last line in CO2, NCERT होगी आप सभी के पास में, देखें last page CO2, first paragraph last line, the current availability of the carbon dioxide is limiting for C3 plants, not for C4 plants. C3 plants के लिए लिमिटिंग है और C3 plants की जो रेंज है वो कितनी होती है? C3 plant की रेंज 450 माइक्रोलीटर पर लीटर आपको देखने को मिलती है। C3 plants के लिए जो रेंज है वो कितनी है? 450 माइक्रोलीटर पर लीटर या 450 ppm की बात करते हैं। और C4 plant की अगर बात करते हैं तो 360 माइक्रोलीटर पर लीटर आपको देखने को मिलेगी। 3 4 5 0 4 3 6 0 पूरा कंप्लीटली डिवाइड होता है। ये डाटा याद रखना आपको, इस डाटा पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, 101% चांसेस है इस डाटा पे बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाने के, ठीक है। और बेल पेपर एंड टोमेटो वहां पे एग्जांपल दिए वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और नो डाउट फोटोसिंथेसिस में एक एज एन सबस्ट्रेट की तरह वर्क करता है H O H two O, but वो भी फैक्टर्स जो है फैक्टर्स जो है वो अफेक्ट करता है। विल्टिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, स्टोमेटा को क्लोज कर देता है अगर वाटर कम है, वाटर स्ट्रेस है तो प्लांट को। ये पॉइंट्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए। Clear? Next chapter respiration. Respiration in plants के अंदर स्टार्टिंग के अंदर मैं आपको डिफाइन करूंगा, जो जनरल फर्स्ट टू पेजेस आपको बताए हुए हैं उन दोनों पेजेस को अच्छे से देखें क्या है। Respiratory substrate.
रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट की अगर बात की जाए तो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट कार्बोहाइड्रेट है mainly, most common protein, fat and organic acid. सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट, आफ्टर दैट फैट और आफ्टर दैट प्रोटीन, सबसे पहला point. Second one, fermentation anaerobic respiration होता है, जो मैं बोल रहा हूं वो सुने। प्रोकैरियोट्स एंड यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स के अंदर देखने को मिलेगा। अल्कोहलिक फर्मेंटेशन ईस्ट के अंदर होता है जिसमें एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है और दो एटीपी इक्विवेलेंट बनते हैं। एक लाइन लिखी हुई है एनसीईआरटी में, चैप्टर नंबर 14 पेज नंबर 1 2 3 4 5। ग्लाइकोलाइसिस के बाद में जब फर्मेंटेशन आता है उसके अंदर फर्स्ट पैराग्राफ से सेकंड पैराग्राफ के ट्रांजिशन में एक लाइन लिखी हुई है कि less than 7% energy is produce in fermentation process. Less than 7%। अब लेस देन 7% जो एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, एक पॉइंट बता रहा हूं आपको, एरोबिक और नो एनएरोबिक के अंदर, एरोबिक के अंदर 38 एटीपी मान के चलते हो, नो जो एनएरोबिक कंडीशन है फर्मेंटेशन में लिखे less than 7% because of two ATP, two ATPs are only produce by fermentation process. 38 का 2 एटीपी लेस देन 7% होता है, आप अच्छे से जाकर के देख सकते हो। एनसीईआरटी के डाटा बिल्कुल फिक्स दिए हुए हैं, इंपॉर्टेंट है। NCERT chapter number 14 page number 2 first paragraph की लास्ट लाइन लिखी हुई है कि the intermediate which is formed in their all glycolysis और all oxidation steps are can be utilized as an substrate for any other metabolic reaction. That's why glycolysis, Krebs cycle, ETS, complete respiration जो होता है वो एक एम्फीबोलिक पाथवे होता है। It is not a anabolic, not a catabolic, it is a anabolic and catabolic both. Traditionally इसको अपने कैटाबॉलिक पाथवे मान के चलते थे, बट कैटाबॉलिक नहीं है, ये as well as anabolic pathway भी है। एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक दोनों कंडीशन आप लेकर के चलेंगे, ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। नेक्स्ट वन, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन बैक्टीरिया के अंदर देखने को मिलता है, लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करता है, क्लियर। सेम ह्यूमन बीइंग के अंदर मसल्स के अंदर ये कंडीशन आपको देखने को मिल सकती है। अगर मैं नेट गेन की बात करूं, नेट गेन आप कहोगे सर आप सीधे ही इसी टेबल पे आ गए। देखो ग्लाइकोलाइसिस के अंदर सारे एंजाइम्स पता होने चाहिए, जो बोल रहा हूं सुनते रहें। ग्लाइकोलाइसिस एक पार्शियल ऑक्सीडेशन है, इस नेचर के अंदर जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन सभी के अंदर चाहे एरोबिक हो एनएरोबिक हो ग्लाइकोलाइसिस मिलेगा ही मिलेगा। ग्लाइकोलाइसिस पेज नंबर अराउंड 219 के अराउंड आपको पेज पे देखने को मिलेगा, जाकर एक बार अच्छे से एनालाइज कर लेना एनसीईआरटी के अंदर, page number around 219 I think तो वही है। देख ग्लाइकोलाइसिस के अंदर जाकर के देखोगे तो उस पर पूरा जो सीक्वेंस दिया है, glucose, glucose 6 phosphate, fructose 6 phosphate, fructose 1 6 bis phosphate, after that triose phosphate and dihydroxy acetone phosphate, one three bis phosphoglyceraldehyde, one three bis phosphoglyceric acid, three phosphoglyceric acid, two phosphoglyceric acid, phosphoenol pyruvate and pyruvic acid. पूरा सीक्वेंस आपको अच्छे से पता होना चाहिए। 219, 229 पे आपको ये देखने को मिलेगा, 231 पे आपका क्रेब्स साइकिल, 231 और 32 पे आपको क्रेब्स साइकिल देखने को मिलेगा। तो ऐसा <clears throat> अच्छे से जाकर के देखें एनसीईआरटी के अंदर अराउंड 219, 229 के अराउंड आपको, 229 के अराउंड जो आपको ये देखने को मिल जाएगा। एक छोटा सा पॉइंट और बताता हूं मैं आपको, ग्लाइकोलाइसिस की अगर अपने बात करते हैं तो इसमें पार्शियल ऑक्सीडेशन की एक लाइन लिखी हुई है, एक लिखी हुई है लाइन सब, सभी ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलेगा। पायरुविक एसिड का जो फेट है वो फेट क्या है पायरुविक एसिड का? तीन चीजें हो सकती है, या तो एरोबिक रेस्पिरेशन में चला जाए या फर्मेंटेशन है लैक्टिक एसिड के अंदर, ये तीन पॉइंट। अगर क्रेब साइकिल में चला गया तो क्रेब साइकिल में जाने के बाद में जो साइकिल होगा वो अभी अपने देखेंगे, बट एनर्जी देखें। ग्लाइकोलाइसिस में टू एटीपी डायरेक्टली बनते हैं यहाँ पर, जो सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन जिसको बोलते हैं, और two molecule of NADH produce होते हैं जिसे सिक्स एटीपी मिलेंगे, ठीक है। ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन लिंक रिएक्शन होती है according to your NCERT mitochondrial matrix में होती है। कहां होती है? माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में। ये cytoplasm, mitochondrial matrix, mitochondrial matrix. तो टीसीए साइकिल जिसको क्रेब साइकिल भी बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में होता है। Six N A D S two, two F A D S two, two J T P यहाँ से प्रोड्यूस होती है। ओवरऑल अगर आप एनर्जी देखें तो आपको कितनी एनर्जी, 38 एटीपी आपको देखने को मिलते हैं एनसीईआरटी के अंदर। आफ्टर ईटीएस, आफ्टर ईटीएस आपको इसका बैलेंस शीट दिया, उस बैलेंस शीट में एजम्पशंस दी हुई है, उस बैलेंस शीट की लास्ट लास्ट लाइन से ऑलरेडी नीट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो गड़बड़ मत करना, छोटे छोटे सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए respiration plants, respiration in plants में, ठीक है। और एक पॉइंट, अब आ जाइए इसके क्रेब साइकिल पे। क्रेब साइकिल के अंदर क्या क्या पॉइंट आपको डिफाइन किया हुआ है। रेस्पिरेटरी क्वेश्चन पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पॉइंट सेवन जो फैट मॉलिक्यूल्स की होती है, पॉइंट नाइन प्रोटीन्स की आपको देखने को मिलेगी। कार्बोहाइड्रेट के लिए हमेशा वन आती है रेस्पिरेटरी क्वेश्चन की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है। बट उससे पहले एक पॉइंट देखें आप, pyruvate Krebs cycle, pyruvic acid, pyruvic acid से further acetyl coenzyme two carbon compound बनता है along with four carbon compound oxaloacetic acid किसकी फॉर्मेशन करता है, citric acid, citric acid alpha ketoglutaric acid, six carbon five carbon, एक CO2 release हो गया। अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड फर्दर किसमें कन्वर्ट होता है, सक्सिनिक एसिड, पहले सक्सिनाइल कोएंजाइम फिर सक्सिनिक एसिड में कन्वर्ट होगा। सक्सिनिक एसिड से फर्दर फ्यूमेरिक, फ्यूमेरिक से फर्दर मैलिक और मैलिक से फर्दर ऑक्सैलोएसिटिक एसिड। ये जो डैश डैश दिए हुए हैं ना, ये बता रहे हैं कि इनके बीच में in between number of reaction है। समझ में आ रही है बात? ये पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ओवरऑल क्रेब साइकिल मैंने सिर्फ इतना ही डिफाइन किया यहाँ पे, आपको इन डिटेल जानना है तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, जिस स्टूडेंट को सिर्फ क्रेब साइकिल में ही प्रॉब्लम है, Gun shot वीडियो पे अभी जाकर के क्लिक करना, मतलब आफ्टर this session वो पूरा आप वहां से अच्छे से ग्रैब कर सकते हो। साइड में लिखते रहें, इस सेशन में से आपको क्या क्या नहीं आ रहा है वो साइड में आप लिखते रहें, सभी नोट करते रहें, ताकि आप बहुत अच्छा प्रोसीड कर पाएं। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इसके बाद में जब अपने डिस्कस करते हैं एम्फीबोलिक पाथवे। इस साल 101% आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा, कोई किंतु परंतु नहीं है इसके अंदर, ये ध्यान रख लेना। क्या बोल रहा हूं, कोई किसी भी तरीके का कोई किंतु परंतु नहीं है। इस साल इस टॉपिक से 101% क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। देखें amphibolic pathway, glycerol would be enter the pathway after being converted to PGAL. PGL आप कहोगे सर इससे हमें समझ में नहीं आएगा, तो ये तो समझ में आएगा। इधर देखें, ग्लिसरॉल फैट जो होती है, फैट दो में टूटता है, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल तो जाता है डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट से, फैटी एसिड जो होते हैं वो जाते हैं एसिटाइल कोएंजाइम से। बिकॉज ऑफ फैटी एसिड की जो फॉर्मेशन होती है वो एसिटाइल कोएंजाइम ही करता है। और फैटी एसिड आपको किस फॉर्म में देखने को मिलते हैं? हमेशा इवन नंबर के अंदर देखने को मिलते हैं, ओड नंबर में देखने को नहीं मिलते। इस वजह से आप अच्छे से ध्यान रखें। आई थिंक बंगाली में कुछ लिखा हुआ आ रहा है, I don't know what is it. So देखिए आप अच्छे से, फैटी एसिड देखो एम्फीबोलिक पाथवे क्या होता है कि कार्बोहाइड्रेट कंजम्पशन तो होता ही होता है, उसके अलावा प्रोटीन्स और फैट कैसे एंट्री लेते हैं। प्रोटीन जब एंट्री लेंगे अमीनो एसिड में पहले वो कन्वर्ट होंगे, और अमीनो एसिड प्योर प्रोटीन कभी भी यूज में नहीं आता, पहले वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट होगा। एक लाइन लिखी हुई है रेस्पिरेटरी क्वेश्चन के अंदर, प्रोटो, प्योर प्रोटीन और फैट कभी भी यूटिलाइज, यूटिलाइजेशन के अंदर नहीं आते, पहले कन्वर्ट होते हैं अमीनो एसिड में या फिर फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में, फिर फर्दर कंजम्पशन में आते हैं। अब प्रोटीन जो होता है अगर टू कार्बन कंपाउंड होगा, अगर ग्लाइसिन हुआ तो यहां से एंट्री ले लेगा, अगर एलेनिन हुआ तो पायरुविक एसिड से एंट्री ले लेगा, ग्लूटामिक एसिड हुआ तो अल्फा कीटोग्लूटारिक से एंट्री ले लेगा। तो डिपेंड करता है किस टाइप का अमीनो एसिड है, कितने कार्बन है, ठीक है। तो ये यहां से एंट्री ले सकता है। फैट में फैटी एसिड एसिटाइल कोएंजाइम से और ग्लिसरॉल यहां से, और ये पूरा कंप्लीट कार्बोहाइड्रेट का आपको देखने को मिल रहा है। अगर मुझे एलेनिन बनाना है तो पायरुविक एसिड निकाल लो बाहर, अगर मुझे ग्लाइसिन बनाना है तो यहां से बाहर निकाल लो आप एसिटाइल कोएंजाइम को। So these pathways are interconnected with each other, so it is define as a amphibolic pathway. किस फॉर्म में, किस किस फॉर्म में आपको देखने को मिलता है ये? एम्फीबोलिक पाथवे की फॉर्म में आपको देखने को मिलेंगे। एम्फीबोलिक पाथवे की तरह ये डिफाइन किए जाते हैं। ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं regarding to your chapter number 14 respiration in plants. Next one, अब इसी के अंदर <clears throat> आप कहोगे सर और क्या रह गया, इसी के अंदर मैं जो पॉइंट ऐड ऑन कर रहा हूं आप अच्छे से देखें कि अगर मैं प्रोटीन की बात करता हूं वो कब आफ्टर डीएमिनेशन एंट्री लेगा, आफ्टर डीएमिनेशन एंट्री लेगा। और अगर बात की जाए किसकी, फैटी एसिड की, तो फैटी एसिड पहले एसिटाइल कोएंजाइम में एंट्री, एसिटाइल कोएंजाइम के थ्रू ले सकता है fatty acid before entering in the respiratory pathway. और अगर वही ग्लिसरॉल को एंट्री लेनी हो तो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट से फर्दर वो एंट्री लेगा। सो, आपको अच्छे से पता होना चाहिए छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं।
वो क्रिस्टल क्लियर हो जानी चाहिए। मैं आपको बता देता हूँ जल्दी देखो, स्पीड मैं इसके अंदर लेकर के चल रहा हूं आपको, जो क्वेश्चन आने लायक है वो मैं डिफाइन कर रहा हूं। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके से ये कंटिन्यूशन के अंदर रहे तो आप शांति से सारी चीज़ें जो है एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन अपने जो है कवर अप करेंगे, उसको आप अच्छे से देखते रहें जो आपको इस एग्जाम में देखने को मिलेगी। अदरवाइज आप मुझे बता दें जैसा भी आप चाहते हैं। ओके, नेक्स्ट इसके अंदर अपने प्रोसीड करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर प्लांट फिजियो का, plant growth and development. Plant growth and development के अंदर आप अच्छे से देखें, इस चैप्टर से जो क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड इस साल आएगा, NCERT chapter number 15 plant growth and development page number third. Page number third पे कंडीशन जो ऑफ मेजरमेंट की जो कंडीशंस दी हुई हैं उन कंडीशंस को अपने देख सकते हैं, उन कंडीशन को वन बाय वन अच्छे से एनालाइज करें। समझ में आ रही है बात? देखें क्या है वो कंडीशन और उस पर बेस्ड मैंने सबसे पहले आपको बताया है, growth is measurable in term of cell number, match the column 101% NEET exam के अंदर आपको देखने को मिलेगा। स्टार लगा रहा हूं मैं, मैं आपको पहले ही बोल रहा हूं कुछ ही ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पे मैं स्टार लगा रहा हूं और बहुत अच्छा क्वेश्चन यहां से बनता है। देखें अब क्या पढ़ेंगे आप सभी। आफ्टर सेशन पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल NEET kaka JEE official जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उस टेलीग्राम चैनल को जाकर के आप अभी सब्सक्राइब कर लें, मतलब आफ्टर this session subscribe कर लीजिएगा। उस सेशन के अंदर इस सेशन की जो पीडीएफ और इवन जितने भी आपके सेशन हुए हैं Gun Shot, उन सभी की पीडीएफ ऑलरेडी अवेलेबल है। आप जाकर के आप वहां से अच्छे से जो है पढ़ सकते हैं, एक एक चीज अपनी जो है एनालाइज कर सकते हैं। देखें आप क्या है, <clears throat> मैं फिर से बोल रहा हूं, increase in number of cell number maize के अंदर, root apical meristem 715 new cells per hour इसके अंदर आपको देखने को मिलती है मेज के अंदर। And increase in size watermelon के अंदर three lakh fifty time size cell का इंक्रीज हो जाता है। आपको बताता हूं ये जो पॉइंट मैं डिफाइन कर रहा हूं ना, इंपॉर्टेंट पॉइंट, देखो स्टार मैं इस वजह से इन पे लगा रहा हूं क्योंकि मैच the column आएगा ही आएगा, कोई किंतु परंतु नहीं है, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अगर मैं पेपर बनाता हूं तो 200% ये क्वेश्चन दूंगा ही दूंगा, जो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ये ध्यान रखना। लास्ट 15 इयर्स के पेपर्स में कोई इस पे बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछा गया है अभी तक। तो तीसरा पेज है, तीसरा NCERT chapter number 15 page number third second paragraph ये मेंशन। उसके बाद देखें ग्रोथ इन टर्म, अगर मैं लेंथ मेजर करता हूं पोलन ट्यूब में, growth in term surface area की बात अगर मैं करता हूं तो लीव्स के अंदर, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। क्लियर? नेक्स्ट वन जो सेकंड यहां से क्वेश्चन आने लायक है, आप कहोगे सर आपने तो इसमें से ग्राफ नहीं बताए, हम क्या करें। जियोमेट्रिकल और अर्थमेटिक ग्रोथ को डिफाइन किया हुआ है और चैप्टर नंबर 5 के अंदर जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, इलोंगेशन जोन और मैच्योरेशन जोन वो डिफाइन किया हुआ है। कैसे आप रिमार्क करेंगे वो जनरल आपको वहां पे डिफाइन किया हुआ है कि जो मेरिस्टेमेटिक जोन होती है वहां पे डिवाइडिंग सेल्स होती हैं, फ्रीक्वेंट डिवाइडिंग सेल्स होती है, प्लाज्मोडेस्मेटल कनेक्शन होते हैं, न्यूक्लियस उनके अंदर अच्छा खासा होता है, वो सारे पॉइंट आपको पता होने चाहिए। जनरल जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है डेवलपमेंटल हेटेरोफिली, के एग्जाम्पल क्या क्या हैं? डेवलपमेंटल में cotton, coriander and larkspur. Leaf of the juvenile plant and mature plant is different in shape. Developmental, development के अकॉर्डिंग चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। Second one, environmental differences in the shape of leaves produce air के अंदर वो सेम प्लांट और वाटर के अंदर जो आपको देखने को मिलते हैं, अगर जो लीफ वाटर के अंदर प्रेजेंट होती है, बटर कप के अंदर वो डिफरेंट होती है, कटी फटी होती है, पतली होती है, ताकि वाटर, अ, जो है के अंदर वो खुद को सर्वाइव कर सके, और जो सरफेस पे होती है उनकी शेप डिफरेंट होती है। तो एनवायरमेंटल इफेक्ट भी होता है और डेवलपमेंटल भी होता है, दोनों अच्छे से आपको समझने हैं। समझ में आ रही है बात? उसके अलावा कंडीशंस ऑफ ग्रोथ एक पैराग्राफ दिया हुआ है, सीधा बता रहा हूँ। उसके अंदर gravity, water, light, water, temperature, ये जो सारे पॉइंट जो कंडी-, ग्रोथ की कंडीशन को फर्दर क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, वो सारे आपको पता होने चाहिए। Differentiation, de differentiation and re differentiation के पैराग्राफ के अंदर ट्रैकिड के बारे में जो लिखी हुई लाइन है वो, वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर कट समझ में आनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब देखिए आप plant growth regulators. Plant growth regulators की अपने बात करते हैं तो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स के अंदर दो तरीके के आपको प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स देखने, देखने को मिलेंगे। एक होते हैं ऑक्सिन, जिब्रेलिन एंड साइटोकाइनिन जो एक्टिवेटर की तरह वर्क करते हैं, एब्सिसिक एसिड एंड इथाइलिन जो इनिबिटर की तरह वर्क करते हैं। एनसीईआरटी के अंदर प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स का जो पैराग्राफ स्टार्ट होता है उसके फर्स्ट पैराग्राफ में ये कहाँ से डिराइव्ड हो रहे हैं, ऑक्सिन कहाँ से डिराइव्ड होता है, अमीनो एसिड्स वैसे ट्रिप्टोफेन से आपको देखने को मिलता है, और आपके जैसे साइटोकाइनिन एडिनिन डेरिवेटिव है, इस तरीके से सारे पता होने चाहिए क्लियर कट। इथाइलिन कहाँ से डिराइव्ड होता है, इथाइलिन मिथ्योनिन से, एक्चुअल उसका जो है मिथ्योनिन से फर्दर वो डिराइव्ड होता है, कैरोटीनॉइड से आपका एब्सिसिक एसिड, ये सारे पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। मैच द कॉलम बनता है अच्छा सा वहां से, इस वजह से डिफाइन कर दिया है। अब आ जाइए ऑक्सिन। ऑक्सिन के कुछ वर्क, नेचुरल ऑक्सिन क्या है, सिंथेटिक ऑक्सिन क्या है। नेचुरल ऑक्सिन के अंदर इंडोल एसिटिक एसिड आ जाएगा, आई ए ए आ जाएगा, आई बी ए आ जाएगा। सिंथेटिक के अंदर नेफ्थेलिन एसिटिक एसिड और two four dichlorophenoxy acetic acid. Functions के अंदर promote flowering in pineapple, induces parthenocarpy in tomato और हर्बिसाइड टू फोर डी जो होता है वो डाइकोटिलेडोन्स जितनी भी आपकी वीड होती है उनको मारता है, मोनोकोटिलेडोन्स को कुछ नहीं करता है। मैं फिर से बता रहा हूँ, जो स्टूडेंट सो रहे हैं वो एग्जाम में भी सोएंगे, अच्छे से देख लें, फिर से बोल रहा हूं मैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, बट उससे पहले जो बच्चा यहाँ ही नहीं पढ़ रहा तो पीडीएफ से क्या पढ़ेगा। अगर आपको अच्छे से पढ़ना है, एनसीईआरटी की लाइंस जो मैं एनालाइज करवा रहा हूँ, क्विक क्विक उसको एनालाइज करते हैं। जिब्रेलिक एसिड के अंदर जिब्रेला फ्यूजिकोरा एक फंगस है, स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जाता है, जिससे जिब्रेलिन एक्सट्रैक्ट किया गया था। बकेने फुलिश सीडलिंग देखने को मिली थी राइस प्लांट के अंदर, कुछ छोटे थे कुछ बहुत लंबे हो गए थे पौधे, तो उसमें जब एक्सट्रैक्ट किया गया तो अपने को पता चला कि जिब्रेलिन एक ऐसा, मतलब जिब्रेलिक एसिड इसके अंदर प्रेजेंट होता है, जिब्रेला फ्यूजिकोराई से इसको एक्सट्रैक्ट किया गया था, जो फर्दर प्लांट के अंदर नोड इंटरनोड इलोंगेशन के अंदर बहुत अच्छा वर्क करता है। समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट वन, फंक्शन, फंक्शन के अंदर beet, cabbage and many plants with rosette habit, उनके अंदर बॉल्टिंग, उनके नोड इंटरनोड को इलोंगेट करता है। Increase in length of axis, grape stalk के अंदर लेंथ को, एक्सिस को इंक्रीज करता है। After that increase in stem length, stem length sugar cane, sugar cane के अंदर स्टेम लेंथ को इंक्रीज करता है, इवन मोटाई को इंक्रीज करता है ताकि काफी सारी जो यील्ड है वो इंक्रीज हो जाए। एप्पल के अंदर एप्पल को इलोंगेट करता है। एसिडिक नेचर के होते हैं जितने भी जिब्रेलिक एसिड वाले होते हैं, मोल्टिंग एंड बॉल्टिंग प्रोसेस के अंदर काम में आते हैं। सीड जर्मिनेशन के लिए जिब्रेलिक एसिड इंपॉर्टेंट है, जिब्रेलिक एसिड के बिना सीड जर्मिनेट नहीं होगा। अल्फा एमाइलेज को डिसोल्व करवा करके मूव करवाता है ताकि वहां पे प्रेजेंट फूड को यूटिलाइज किया जा सके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। <clears throat> नेक्स्ट वन साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन के बारे में दो ही पॉइंट लिखे हैं मैंने, क्यों? क्योंकि साइटोकाइनिन देखो साइटोकाइनेसिस को करवाता है, नो डाउट, शूट डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, एंटागनिस्टिक होता है ये ऑक्सिन का। होता क्या है, zeatin natural substance with cytokinin like activity form corn kernel and coconut milk, और हेरिंग स्पर्म में भी मिलता है, फिश जो है उसके वहां पर भी आपको देखने को मिलता है, क्योंकि एडेनिन डिराइव्ड है। ये क्या है, एडेनिन डिराइव्ड आपको देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको इसके अंदर साइटोकाइनिन एंटागनिस्टिक होते हैं, auxin and cytokinin both are required for the culture, in culture media for the micro propagation point of view. Callus संवर्धन जो आपको देखने को मिलता है, सूक्ष्म प्रवर्धन की जो प्रक्रिया अपने को देखने को मिलती है, उसके अंदर ऑक्सिन और साइटोकाइनिन होता है। समझ में आ रही है बात? Next one important point, ethylene. Ethylene के अंदर आप अच्छे से देखें, एक जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, इथाइलिन जो पॉइंट है उसको आप इथाइलिन के अंदर आप अच्छे से देखें क्या है। इथाइलिन फंक्शन क्या है, break seed and bud dormancy, initiate germination. आपको इथाइलिन के सारे वर्क, आप कहोगे सर अभी तक तो आपने सारे वर्क इतने लिखे नहीं, इथाइलिन के क्यों लिखे हैं? क्योंकि इथाइलिन पे क्वेश्चन इस साल आ सकता है, इस वजह से इसके वर्क इतने डिटेल में लिखे गए हैं। देखो, break seed and bud dormancy, initiate germination, peanut seed, sprouting in potato tuber, potato tuber, promotes rapid internode and petiole elongation in rice plant. Petiole elongate हो जाएगा ना तो लीफ बाहर रहेगी पानी से, वरना तो क्या होगी, पानी में जाकर के गल जाएगी। इसी वजह से पीटियोल इलोंगेशन में हेल्प करता है। Initiate flowering pineapple and mango के अंदर, fruit ripening tomatoes and apple के अंदर, promote female flower in cucumber, और accelerate abscission in flower and fruit, thinning of cotton, cherry and walnut. अच्छे से पता होने चाहिए। और एबीए जो होता है वो वर्क करता है as an antagonistic of gibberellic acid and cytokinin work as an antagonistic of auxin. Ethylene जो होता है ट्रिपल जो है इसके अंदर आपको रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। ये एपिकल हुक फॉर्मेशन करवा देता है, ये विड्थ को इंक्रीज करवाता है और हॉरिजॉन्टल ग्रोथ को करवाता है। इसको बोलते हैं ट्रिपल जो है इस जो जो पॉइंट आपको देखने को मिलता है इसको बोला जाता है triple response. Triple response climacteric respiration के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। फ्रूट राइपनिंग के अंदर बेसिकली इथोफोन जो है वो रिलीज होता है। ये सारे पॉइंट जो मैं बोल रहा हूँ वो आपको अच्छे से पता होने चाहिए, एक एक पॉइंट, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट वन, लास्ट एंड फाइनल आपको सर फिर इसमें से दो पॉइंट देखो, दो पॉइंट मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किए हैं क्योंकि फोटो पीरियडिज्म के अंदर ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, या तो वर्नलाइजेशन से आएगा या सीड डोरमेंसी। इसके बाद सीड डोरमेंसी टॉपिक मैंने इसमें नहीं लिया है, ओरली बता रहा हूँ। उसमें फिनोलिक कंपाउंड, उसमें रप्चरिंग, स्क्लेरिफिकेशन, स्कैरिफिकेशन, स्क्लेरिफिकेशन, किस तरीके से एक सीड को जर्मिनेट करवाया जा सकता है, उसको फिजिकल जो है रप्चर के थ्रू, जो रेग मार जो होता है जनरल अपने यूज़ करते हैं सैंड पेपर, उससे फर्दर उसको रप्चर कर करके आप यूज़ कर सकते हो, नाइफ से पीलिंग के थ्रू आप उसको यूज़ कर सकते हो, टेम्परेचर चेंज कर करके आप उसको यूज़ कर सकते हो ताकि सीड के अंदर जल्दी से जल्दी वो जर्मिनेट हो जाए। फिनोलिक कंपाउंड, नाइट्रेट्स वहाँ पे दिए हुए हैं, सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए सीड डोरमेंसी के। हंड्रेड वन परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। सर आपने यहाँ पे क्यों नहीं लिया टॉपिक? क्योंकि जितने टॉपिक यहाँ पे लिए गए हैं उनके चांसेस सीड जर्मिन सीड डोरमेंसी से ज़्यादा हैं, बट सीड डोरमेंसी से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। मैच द कॉलम आपको आपको देखने को मिलेगा, बहुत अच्छा खासा सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। वर्नलाइजेशन के अंदर आपको यहाँ पे जो दिया हुआ है स्प्रिंग एंड विंटर वेराइटीज के अंदर वीट, बार्ले एंड राई, और बाइनियल प्लांट्स के अंदर जो मोनोकार्पिक एक बार ही फ्रूट देकर जाते हैं, sugar beet, cabbage and carrot. और सीड डोरमेंसी में केमिकल इनहिबिटर्स, मैंने डिटेल नहीं ली इनकी, एब्सिसिक एसिड है, फिनोलिक एसिड है, para ascorbic acid, gibberellic acid, nitrate and remove effect of inhibitor substances. मैंने वो पिलिंग वाला, नाइफ वाला, वो सारे पॉइंट यहाँ पे नहीं लिए हैं। समझ में आ रही है बात? तो सारे पॉइंट छोटे छोटे आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब इसके बाद <clears throat> मैं एक छोटा सा जो ब्रेक है वो ले रहा हूँ, फाइव मिनट्स का ब्रेक। उसके बाद अपने स्टार्ट करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके नीट के लिए ह्यूमन फिजियोलॉजी। ह्यूमन फिजियोलॉजी का point to point, word to word, थोड़ा स्पीड लेकर के चलेंगे। ह्यूमन फिजियोलॉजी 14 टू 15 क्वेश्चन आपके ह्यूमन फिजियोलॉजी के आते हैं। 23.26 अभी यहाँ पर मुझे देखने को मिल रहे हैं। फिर से मिलते हैं अपने ग्यारह बजकर थर्टी टू मिनट पे, after six minute. Okay, so let's wait for six minutes.
सो I think अब स्टार्ट करना चाहिए आज का सेशन का मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट अवेटेड आपकी unit, unit number five. Unit number five जो ह्यूमन फिजियोलॉजी है, ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर अगर मैं बात करता हूं कि मिनिमम ह्यूमन फिजियोलॉजी से बात की जाए तो सिक्स क्वेश्चन, सिक्स क्वेश्चन आपकी ह्यूमन फिजियोलॉजी से फिक्स है। सिक्स क्वेश्चन जो स्टार्टिंग के थ्री चैप्टर्स की मैं बात कर रहा हूं उन सभी की। आप कहोगे सर सिक्स क्वेश्चन ही ओनली, सिक्स क्वेश्चन वो चैप्टर जो सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे याद रखने वाले हैं, बाकी सभी क्वेश्चन के अंदर आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। आप कहोगे कि बाकी सभी क्वेश्चंस के अंदर दिमाग लगाना पड़ेगा, वो सेंस क्या, क्योंकि ट्रिकी क्वेश्चन जो आते हैं वो आपके बाद वाले चैप्टर से, first digestion absorption, breathing and exchange of gases and body fluid and circulation से स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे क्वेश्चंस आते हैं और वो सीधे क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं। तो वन बाय वन इसके सारे चैप्टर्स अपने लेने वाले हैं, अच्छे से देखें क्या है सारे पॉइंट्स। अगर ह्यूमन फिजियोलॉजी की बात की जाए, ह्यूमन फिजियोलॉजी की बात की जाए तो इसके अंदर सबसे पहले digestion and absorption, digestion and absorption के अंदर अपने प्रोसीड करेंगे। देखिए होता क्या है कि ह्यूमन फिजियोलॉजी के स्ट्रेट फॉरवर्ड फर्स्ट जो थ्री चैप्टर्स हैं उनसे स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डाइजेशन एब्जॉर्प्शन हो, चाहे वो आपका breathing and exchange of gases हो या फिर बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन। उसके बाद जो क्वेश्चन आते हैं वो ट्रिकी, वो इंटरनल क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं और उसके अंदर आप लोग फंसते हैं। तो सबसे पहले डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन के अपने क्वेश्चन फिक्स करते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन इस साल आपके नीट एग्जाम के अंदर आपसे पूछे जा सकते हैं। वन बाय वन उन सबको अपने अच्छे से एनालाइज करते हैं, ठीक है। देखो डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन की अगर बात की जाए तो देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए डेंटिशन। अब भाई लगातार नीट एग्जाम के अंदर फ्रिक्वेंट जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो डेंटिशन से पूछे जा रहे हैं। फ्रिक्वेंट जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो किससे पूछे जा रहे हैं? डेंटिशन से पूछे जा रहे हैं। अब डेंटिशन में क्या क्या है? डेंटिशन की अगर बात की जाए तो हेटेरोडोंट, थीकोडोंट और डाईफायोडोंट, ये अभी लेटेस्ट नीट एग्जाम के अंदर इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था कि ह्यूमन बीइंग के अंदर डेंटिशन कैसा मिलता है। Heterodont, incisor, canine, premolar and molars इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। Thecodont, each tooth is embedded in the socket of a jaw, और diphyodont two set of teeth during life, life span में टू टाइम्स उसके अंदर टीथ अपीयर्स होते हैं। मैं आपको फिर से बता देता हूं, जो स्टूडेंट पूरी शिद्दत से इस सेशन को देख रहा है hundred one percent three sixty out of three sixty लेकर के जाएगा, जिसने पूरे साल पढ़ा है और लास्ट टाइम में इस तरीके से वो जो रिवीजन कर रहा है। देखें आप, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन का फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपके ब्रेन के अंदर फिक्स किया है। सेकंड वन डेंटल फॉर्मूला सीधा पूछा जा सकता है, और थर्ड वन सेलेवरी जो ग्लैंड से उनसे सिक्रेट होने वाला सलाइवा का जो कॉम्पोजिशन है वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इसके अंदर आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, electrolyte, sodium, potassium, chloride and bicarbonate ion, enzymes, salivary amylase and lysozymes आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो ये सारे आपको अच्छे से पता होने चाहिए। फिर फर्दर नेक्स्ट अगर अपने इसके अंदर बात करते हैं, प्रोसीड करते हैं, सेकंड नंबर लेयर्स जो होती हैं, सेकंड नंबर लेयर्स जो होती हैं उन लेयर्स को आप अच्छे से देखें, कौन कौन सी लेयर्स, लेयर्स की अगर अपने बात करें तो उसके अंदर सिरोसा, लेयर्स की अगर अपने बात करते हैं उसके अंदर आपको कौन कौन सी, serosa, second number muscularis, third one submucosa and fourth one mucosa. आप कहेंगे सर इन लेयर्स को क्यों डिस्कस कर रहे हो? सुनो, यहां से इन सभी के अंदर किस टाइप की सेल्स मिलती है उसका एक बहुत अच्छा मैच the column बनता है। सिंपल है, एनसीईआरटी बेस्ड है। देखें आप सिरोसा की अगर बात करते हैं तो ये सबसे आउटर मोस्ट लेयर आपको देखने को मिलेगी, made up with thin mesothelial epithelial of visceral organ. Second number with some connective tissue, with some connective tissue आपको देखने को मिलेगा। एंड आफ्टर that muscularis के अंदर इनर और आउटर दो तरीके, इनर साइड के अंदर आपको सर्कुलर और आउटर साइड के अंदर लॉन्गिट्यूडनल जो है मसल्स देखने को मिलती है। आप कहेंगे सर कैसे याद रखेंगे, सर्कुलर में आई आता है तो इनर साइड में, लॉन्गिट्यूडनल में ओ आता है तो आउटर साइड के अंदर। Third one sub mucosa, loose connective tissue, important line जो है मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, लूज कनेक्टिव टिश्यू आपको मैच मैचिंग में मिलेगा। और म्यूकोसा के अंदर सबसे इनर मोस्ट लाइनिंग होती है, इसके मॉडिफिकेशन होते हैं जो सिक्रेशन कंसर्निंग हो सकती है, म्यूकस कंसर्निंग, म्यूकस को सिक्रेट कर सकती है, एब्जॉर्प्शन कंसर्निंग मॉडिफिकेशन, माइक्रोविलाई इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। कॉलमनर एपिथेलिया होता है, ये पॉइंट आपको हमेशा याद रखना है अच्छे से। नेक्स्ट वन, इसके बाद आ जाइए डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन के अंदर जो जूसेस हैं, चाहे वो गैस्ट्रिक जूस हो, चाहे वो <clears throat> जितने भी टाइप के जो जूस आपको देखने को मिलते हैं, चाहे वो गैस्ट्रिक जूस हो, चाहे वो बाइल जूस हो, चाहे वो आपका पैंक्रियाटिक जूस हो, चाहे वो आपका पैंक्रियाटिक जूस हो या फिर इंटेस्टाइनल जूस हो, ये चारों के चारों आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। फर्स्ट वन अगर मैं बात करता हूँ, इसके अंदर गैस्ट्रिक जूस के अंदर म्यूकस आपको देखने को मिलेगा, जो गैस्ट्रिक पिट से म्यूकस सिक्रेट होता है। एचसीएल एंड इंट्रिंसिक फैक्टर आपको देखने को मिलेगा। प्रो एंजाइम, प्रो एंजाइम के अंदर pepsinogen, prorenin, gastric lipase and gastric amylase. इससे पूछा जाता है कि how many enzymes and how many components are present in gastric juice. Second one, bile juice के अंदर कोई एंजाइम नहीं होता है, important point. And bile juice जो होता है उसके अंदर bile pigment and bile salt, bilirubin, biliverdin, inorganic salts के अंदर sodium, sodium carbonate, sodium bicarbonate, cholesterol, phospholipids and organic compounds के अंदर टोरोकोलेट एंड ग्लाइकोकोलेट आपको देखने को मिलते हैं। तो ये सारे आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं जो बाइल जूस का कंपोजिशन है। And bile juice is responsible for the emulsification of the fat and pancreatic enzymes are only works on the emulsified fat, जो बाइल जूस से फर्दर इमल्सिफाइड होगी। ये पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए। आफ्टर that इसके अंदर देखें आप, ये किसको डिफाइन करते हैं, जो पैंक्रियाटिक जूस है और आपका इंटेस्टाइनल जूस है। पैंक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस की बात करते हैं। पैंक्रियाटिक जूस के अंदर आपको देखने को मिलता है alpha amylase, trypsinogen, chymotrypsinogen and procarboxypeptidase. और एमिनोपेप्टाइडेज आपकी एनसीईआरटी डिफाइन नहीं करती है, टेन परसेंट वर्किंग में होता है यहाँ पर ये। फिर pancreatic lipase, nuclease and bicarbonate. ये क्यों याद करवा रहा हूँ, क्योंकि हंड्रेड वन परसेंट नीट एग्जाम के अंदर इस पे बेस्ड चांसेस है कि आपको क्वेश्चन देखने को मिले। ठीक है, नेक्स्ट वन, इंटेस्टाइनल जूस के अंदर एंटेरोकाइनेज और लास्ट डाइसैकेराइडेज, डाईपेप्टाइडेज, न्यूक्लियोसाइडेज, इस तरीके इंटेस्टाइनल लाइपेज, ये सारे आपको एंजाइम देखने को मिलते हैं। और एक बात और बता देता हूँ, इसके रेगुलेशन के जो हार्मोन है चैप्टर नंबर 22, gastrin, secretin, cholecystokinin, pancreozymin, gastric inhibitory peptide, सब याद होने चाहिए। चैप्टर नंबर 22 के अंदर सबसे लास्ट में हार्मोनल एक्टिविटी के ऊपर जस्ट जो पैराग्राफ दिया हुआ है। इरिथ्रोपोइटिन का क्वेश्चन लास्ट ईयर वहां से ऑलरेडी लास्ट लास्ट ईयर आपको जक्स्टा मेडुलरी जो एपरेटस होता है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस, वहां से ऑलरेडी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट पैराग्राफ से गैस्ट्रिन सिक्रेटिन का मैच द कॉलम बनता है, बहुत अच्छा, जहां से क्वेश्चन इस साल आने लायक है। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब देखें, एनालाइज करें अच्छे से, फिर फर्दर इस चैप्टर के अंदर जो अपने को पढ़ना है, देखो मैं आपको बता देता हूं, ये जो क्लास नोट यहाँ पे इंपोर्ट किए गए हैं ना, ये आप लोगों की हेल्प के लिए, इस अगर आपने बहुत अच्छे से सारे पॉइंट्स पढ़े हैं, सारे पॉइंट्स आपने बहुत अच्छे से फॉलो किए हैं, तो आप सारे क्वेश्चन कर जाओगे। इसके अंदर आपको जितनी भी स्पिंटर्स हैं वो सारी देखने को मिल रही हैं, चाहे वो कार्डियक स्पिंटर हो, चाहे वो पाइलोरिक स्पिंटर हो, चाहे वो स्पिंटर ऑफ बॉयडन हो, चाहे वो स्पिंटर ऑफ ऑडी हो, या फिर लास्ट वन इलियोसिकल वॉल्व। ये फाइव आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। आफ्टर that sales किस किस टाइप की प्रेजेंट होती है, पूरी complete throughout of intestine आपको कॉलमनर एपिथेलिया देखने को मिलता है। स्टमक के अंदर आपको कॉलमनर सेल्स देखने को मिलती हैं। ये सेल्स जो होती हैं सिक्रेटरी और एब्जॉर्प्शन कंसर्निंग होती है। ये इस डायग्राम के अंदर सारे पॉइंट्स इसी वजह से जो जो आपको स्पिंटर्स आपको डिफाइन की हुई है, फर्स्ट वन कार्डियक हो, चाहे वो पाइलोरिक हो, चाहे बॉयडन हो, चाहे स्पिंटर ऑफ ऑडी हो, या फिर इलियोसिकल वॉल्व हो। समझ में आ रही है बात? और यहाँ पे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन जो पूरा कंप्लीट आपको देखने को मिलता है वो यहाँ पे बता दिया गया है। Clear? Next one, next one, और ये पूरी कंप्लीट हिस्टोलॉजी इंटेस्टाइन की, जिसमें मैंने आपसे चारों लेयर्स के टाइप और वहां पे मिलने वाली सेल्स को जो है डिफाइन किया था। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब अच्छे से एनालाइज करें, जो एक सिंगल आपको विलाई की स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, इस विलाई के ऊपर प्रेजेंट कॉलमनर एपिथेलिया में माइक्रोविलाई होते हैं। ये माइक्रोविलाई एब्जॉर्प्शन कंसर्निंग होते हैं। कुछ माइक्रोविलाई खुद चेंज हो मतलब कुछ सेल्स चेंज होकर के गॉबलेट सेल की तरह बिहेव करती है। इनके बीच में प्रेजेंट होती है लैक्टियल डक्ट, जहां पे फैट एब्जॉर्प्शन होता है, लिपिड एब्जॉर्प्शन होता है। दिख रहा है? मिशेल फॉर्म होकर के सीधा काइलोमाइक्रोन की फॉर्म में लैक्टियल डक्ट के अंदर जाता है, जो फर्दर लार्जर वेन के अंदर छोड़ दिए जाते हैं। समझ में आ रहा है? छोटे छोटे पॉइंट सारे क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इसके बाद गैस्ट्रिक पिट। गैस्ट्रिक पिट की स्ट्रक्चर, इसमें तीन सेल्स आपको अच्छे से, three major cells, parietal cell, second one इसके अंदर मिलने वाली peptic cell, zymo peptic cell, chief cell या जाइमोजन सेल्स, या थर्ड वन इसमें इसके अंदर मिलने वाली म्यूकस नेक सेल। ये तीन सेल, थ्री मेजर सेल्स आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है। नंबर ऑफ सेल्स होती है, मेजर सेल्स एनसीईआरटी ने जो लिखा है ये तीनों लिखी हुई हैं और पूछी जा सकती हैं। आपको जी सेल दे करके, गैस्ट्रिन, ईसीएल दे करके, एजेंटिफाइन दे करके कंफ्यूज किया जा सकता है, बट एनसीईआरटी के अंदर तीन सेल दी हुई हैं जो मेजर सेल की तरह कंसीडर होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इसके बाद अगर अपने बात करते हैं तो लीवर, लीवर एंड पेंक्रियाज दोनों एज एन यहाँ पे आपको एक्सोक्राइनल ग्लैंड पार्ट देखने को मिलता है, जो डायरेक्टली सिक्रीशन एक पर्टिकुलर टारगेट पे आपको देखने को मिलेगा। तो इन दोनों का आपस में जो अटैचमेंट है वो किसके थ्रू होता है, हिपेटिक डक्ट आती है, कॉमन बाइल डक्ट आकर के पेंक्रियाज के साथ अटैच होकर के हिपेटोपेंक्रियाटिक डक्ट की फॉर्मेशन करती है और इसकी अटैचमेंट पे आपको एक स्पिंटर, स्पिंटर ऑफ ओडी देखने को मिलती है जो एनसीईआरटी में मेंशन की हुई है। यहाँ पर जो ड्यूडेनम की जो शेप होती है वो सी शेप होती है, यू शेप नहीं होती है, एनसीईआरटी में अपडेट होकर के आ चुका है ये। और इंटेस्टाइन के अंदर जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है इस पे सिक्रेटिन वर्क करता है। किस कौन वर्क करता है, सिक्रेटिन एंड कोलेसिस्टोकाइनिन और पैंक्रियोजाइमिन, ये सारे रिलीज होकर के यहाँ पे वर्क करते हैं। सिक्रेटिन एंड पैंक्रियोजाइमिन वर्क करता है उन पैंक्रियाज, कोलेसिस्टोकाइनिन वर्क करता है आपके इस गॉल ब्लैडर पे जो यहाँ से, अ, बाइल जूस को रिलीज करवाता है। और यहाँ पर, यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक की जो म्यूकोसल सेल्स हैं, यहाँ से further number of enzymes release होते हैं जो इंटेस्टाइनल एंजाइम्स की तरह कंसीडर होते हैं। क्लियर, ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए। आफ्टर that liver, liver के जनरल फंक्शन, लीवर डिटॉक्सिफिकेशन का वर्क करता है, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है, ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, जो काफ़ी सारी प्रोसेसेस हैं जनरल मैं आपको बता रहा हूँ, इन सभी के अंदर हेल्प करता है। लीवर जो है बाइल जूस की फॉर्मेशन करता है। लीवर के अंदर जितने भी आपके विटामिन हैं, फैट सॉल्युबल विटामिन हैं, उनकी फॉर्मेशन होती है। लाइपोप्रोटीन की फॉर्मेशन होती है, मतलब फैट डिस्ट्रीब्यूशन बॉडी के अंदर टैग लगा करके लीवर का वर्क है जो पूरी बॉडी के अंदर फर्दर पहुंचाता है। और डायरेक्टली इंटेस्टाइन से लीवर के बीच में कनेक्शन होता है हेपेटिक पोर्टल वेन के थ्रू। और लीवर से बाहर निकलने वाला जो ब्लड होता है उसमें मैक्सिमम आपको यूरिया देखने को मिलती है because of ornithine cycle आपके लीवर के अंदर चलता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी वेन है जिसके अंदर मैक्सिमम यूरिया मिलेगी, hepatic portal vein, hepatic vein, renal, uh, vein, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आंसर है हेपेटिक वेन। हेपेटिक वेन आपको लीवर से निकलती हुई हार्ट की तरफ जाती हुई दिखाई देती है। क्लियर। इसके बाद अपने बात करते हैं, देखिए आप एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन में मैं सीधे ही फैट एब्जॉर्प्शन पे आऊंगा, बाकी एब्जॉर्प्शन बताऊंगा, बट फैट एब्जॉर्प्शन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का जो एब्जॉर्प्शन होता है वो सीधा होता है मोनोसैकेराइड की फॉर्म में और अमीनो एसिड की फॉर्म में। एक बात देख लें आप, मोस्ट ऑफ स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं। प्रीवियस ईयर के अंदर पहले एनसीईआरटी में फ्रक्टोज दिया हुआ था, तो फ्रक्टोज का फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के थ्रू एब्जॉर्प्शन होता है, ये फिक्स्ड है, ठीक है। बट अब एनसीईआरटी से फ्रक्टोज को हटा दिया गया है। तीन पॉइंट है, सिंपल डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड और passive. Glucose amino acid, glucose amino acid, glucose amino acid. Glucose amino acid along with chloride ion simple होता है, along with sodium ion active होता है। तो ये आपको याद रखना है, समझ में आ रही बात। और अगर कल को फ्रक्टोज पूछ भी ले तो प्रीवियस जो एडिशन था एनसीईआरटी का उसके अंदर प्रॉपरली मेंशन था कि it is absorbed by the facilitated diffusion, तो आपको उसी के साथ जाना है क्योंकि नीट एग्जाम में ऑलरेडी उस पर बेस्ड एक क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा हुआ था और उसका आंसर वही फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। वैसे मैं आपको बताता हूँ अलग अलग तरह के ट्रांसपोर्टर्स होते हैं, बट अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी आपको वहां पे आंसर देना है। क्लियर। नेक्स्ट वन, अब देखें <clears throat> अच्छे से एनालाइज करें। इसके बाद फैट जो है, फैट जो एब्जॉर्प्शन होता है वो मिशेल की फॉर्म में होगा और यहाँ से एंट्री जो होगी, एंट्री होने के बाद में काइलोमाइक्रोन की फॉर्मेशन होगी और काइलोमाइक्रोन सीधा कहाँ जाएगा, आपके लैक्टियल डक्ट के अंदर। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन, ये पूरा फैट एब्जॉर्प्शन को अच्छे से एक बार फिर से डिफाइन किया हुआ है कि फैट किस किस तरीके से एब्जॉर्ब हो सकती है। सारे पॉइंट्स इसके अंदर डिफाइन किए हुए हैं कि यहाँ आएगा पहले मिशेलिस सेल में जाएगा, यहाँ पे चेंजेस होंगे काइलोमाइक्रोन की फॉर्म में और फिर फर्दर जाएगा आपका लैक्टियल डक्ट में। H D L, L D L, V L D L, high density lipid, low density lipid या फिर very low density lipid, intermediate, uh, uh, low intermediate density lipid, जो ये सारे के सारे जो आपको दिए जाते हैं ये सारे लाइपोप्रोटीन्स है, lipid which is coated with protein, ठीक है। काइलोमाइक्रोन्स आपको जो देखने को मिलता है ये भी एक लाइपोप्रोटीन का पार्ट है, जो बॉडी के अंदर ब्लड में सर्कुलेटिंग फॉर्म होती है लिपिड की, वो लाइपोप्रोटीन की फॉर्म में होता है, ठीक है। Next one, last and final, अब यहाँ से जो डिजीज बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको मैं डिस्कस कर लेता हूँ। सिंपल एक सिंगल स्लाइड के अंदर पहले डिजीज आप अच्छे से देख लें, कौन कौन सी डिजीज आपको अच्छे से पढ़नी है, जिसमें दो पॉइंट तो मैं डिफाइन करूंगा जो प्रोटीन डेफिशिएंसी वाले हैं। कौन से वाले? एक तो आपके क्वाशियरक्योर एंड मेरेस्मस। मेरेस्मस की अगर बात करते हैं तो इसके अंदर देखो आप पीसीएम अच्छे से जानते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, ये याद नहीं रखना आपको। प्रोटीन कैलोरी इन दोनों की डेफिशिएंसी से होता है मेरेस्मस, तो बचा हुआ सेकंड सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन की डेफिशिएंसी से क्वाशियरक्योर। और यहाँ पे मोर देन वन ईयर के जो, अ, चिल्ड्रंस होते हैं, उन चाइल्ड जो होते हैं उन सभी के अंदर क्वाशियरक्योर एंड इन्फेंट्स के अंदर लेस देन वन ईयर के जो, अ, चाइल्ड होते हैं उनके अंदर मेरेस्मस देखा जाता है। क्यों? क्योंकि जो मदर मिल्क होता है वो रिप्लेस कर दिया जा, जाता है वाया डब्बा वाला दूध। <laughs> जनरल आप अच्छे से देखें जो मिल्क आता है, अ, मार्केट के अंदर आता है, उससे रिप्लेस कर दिया जाता है अगर मदर मिल्क, तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है। तो ये जनरल, अ, डिफाइन किया हुआ है। और, म, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, वो एक्सटेंसिव ऑडिमा आपको देखने को मिलता है, swelling on body parts, wasting of muscles, thinning of limbs. यहाँ पर एक्सटेंसिव इमेसिएशन ऑफ बॉडी, बिल्कुल थिन पतला, आप हड्डियां गिन सकते हो इसके अंदर, wrinkled and thinning of limbs आपको देखने को मिलते हैं इन केस ऑफ मैरेसमस, ठीक है। Next one, last and final, वो टॉपिक जिससे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। फर्स्ट वन, इन्फ्लामेशन किस तरीके से कॉज होता है इन, इन इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के अंदर। जितने भी आपके पैरासिटिक इंटेस्टाइन के जो पैरासाइट हैं, चाहे वो टैपवर्म हो, चाहे वो हुकवर्म हो, चाहे वो पिनवर्म हो, ये सारे के सारे, ये सारे के सारे क्या करते हैं, इंटेस्टाइन के अंदर इन्फ्लामेशन कॉज करते हैं। After that jaundice, liver affected होता है, स्किन और आईज कैसी होती है, येलोइश हो जाती है, स्किन एंड आईज कैसी हो जाती है, येलोइश, और बाइल पिगमेंट का डिपोजिशन देखने को मिलेगा। वोमिटिंग के अंदर जो सेंटर है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, मेडुला। वोमिटिंग सेंटर कहाँ प्रेजेंट होता है, मेडुला के अंदर प्रेजेंट होता है, ये आपको पता होना चाहिए। डायरिया के अंदर एबनॉर्मल फ्रीक्वेंसी हो जाती है, abnormal frequency of bowel movement, increase liquidity of the faecal discharge और एब्जॉर्प्शन रिड्यूस हो जाता है। आफ्टर that constipation के अंदर faeces retain within the colon, पहले यहाँ पे रेक्टम लिखा हुआ था, एनसीईआरटी में अपडेट होकर के आ चुका है, कॉलन याद होना चाहिए आपको। आफ्टर that इंडाइजेशन की अगर बात करें तो इसके कॉजेज क्या क्या हैं? Inadequate enzyme secretion, anxiety, food poisoning, over eating and spicy food, ये कॉजेज हैं। सिम्टम्स क्या हैं? फीलिंग ऑफ फुलनेस, ये सिम्टम है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, यहां से अगर क्वेश्चन पूछेगा तो कॉजेज और सिम्टम, सिम्टम्स के अंदर आपको क्लियर कट डिफरेंस पता होना चाहिए कि इनमें से कॉजेज कौन से हैं और सिम्टम्स कौन से हैं। क्लियर? नेक्स्ट चैप्टर सेकंड, इसके अंदर जो आपको पढ़ना है breathing and exchange of gases. अच्छे से देखें, breathing on exchange of gases से जो क्वेश्चन आता है हर साल फिक्स्ड है। आप लास्ट कोई भी पेपर उठा के देख लें अपने नीट एग्जाम का, आपको पता है कि वॉल्यूम एंड कैपेसिटी का जो टॉपिक है लास्ट सेवन टू एट ईयर्स के पेपर कंटिन्यूशन के अंदर एक ही क्वेश्चन इस चैप्टर से फिक्स देखने को मिलता है। आते तो काफी सारे हैं, एक क्वेश्चन फिक्स देखने को मिलता है, volume and capacity, volume and capacities. तो वो आप अच्छे से देखें क्या है। स्टार्टिंग के अंदर आपको डिफाइन किया कि जनरल, ये मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं एनिमल किंगडम के अंदर कि रेस्पिरेशन किस किस के अंदर किस किस टाइप से आपको देखने को मिलेगा, स्किन के थ्रू किस में होगा, ट्रैकियल ट्यूब के थ्रू किस में होगा, गिल्स के थ्रू किस में होगा और लंग्स के थ्रू किस में होगा। ये सारे आपको अच्छे से पता होना चाहिए जो स्टार्टिंग के अंदर डिफाइन किए हुए हैं। आफ्टर that जो पॉइंट डिफाइन किया हुआ वो देखें क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि वॉल्यूम एंड कैपेसिटी की जब बात करते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब भी आपके पास इसका क्वेश्चन आए तो आपको एक ही काम करना है, पेपर के अंदर सबसे पहले एक इस तरीके से लाइन बनाना, उस पर इसका पार्टीशन, पार्टीशन के बाद ये रेजिडुअल वॉल्यूम को डिफाइन करेगा, ये एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को डिफाइन करेगा, टाइडल वॉल्यूम और इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। ये जो होता है इंस्पायरेटरी कैपेसिटी को डिफाइन करता है, ये किसको डिफाइन करता है, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी को डिफाइन करता है, ये फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी को डिफाइन करता है। तीन अपर साइड के अंदर जो है ये वाइटल कैपेसिटी को डिफाइन करती हैं और ओवरऑल टोटल लंग कैपेसिटी को डिफाइन करता है। समझ में आ रही है बात? टेबल लेडर एंड चेयर नहीं, टीएलसी, टोटल लंग कैपेसिटी। समझ में आती है बात? तो पता होना चाहिए आप लोगों को अच्छे से। इस पे बेस क्वेश्चन आएगा ही आएगा, टाइडल वॉल्यूम 500, और क्वेश्चन क्या आएगा वो सुन लो। NCERT chapter number seven, sorry chapter number seventeen, chapter number 17 page number 1 2 3 4, 4 number page जहां पे वॉल्यूम एंड कैपेसिटी स्टार्ट हो रहा है, उसके फर्स्ट पैराग्राफ में लास्ट डाटा दिया हुआ है आपको, आप देखें उसमें दिया हुआ है 6000 टू 8000 ml पर मिनट। वो आपका जो टाइडल वॉल्यूम है उसका पर मिनट आपको बताया हुआ है 6000 टू 8000 ml। Paper के अंदर कंफ्यूज मत होना, वो मिनट के अंदर डाटा दिया हुआ है। In a single minute normal जो ब्रीदिंग रहती है 12 टू 16 टाइम ब्रीदिंग जो है रेट आपको देखने को मिलता है एक हेल्दी पर्सन के अंदर। तो उसके अकॉर्डिंग 500 से उसको इंटू कर करके 6000 टू 8000 आपको पूरा कंप्लीट डिफाइन किया हुआ है। गड़बड़ मत करना, मैं फिर से बोल रहा हूं, इस पॉइंट को अच्छे से देख लेना। <clears throat> नेक्स्ट वन, फिर फर्दर अगर यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है जनरल, अगर इस चैप्टर की मैं बात करता हूँ तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा सिंपल कि किस तरीके से ये वर, जो है एयर इनहेल होता है, एक्सहेल होता है। इनिशिएशन किसके थ्रू होगा? डायफ्राम के थ्रू। डोम शेप होता है, कैसा हो जाता है? फ्लैट हो जाता है। Second number external intercostal muscles क्या होती है? कॉन्ट्रैक्ट होती है, जिससे dorsoventral axis and horizontal axis के अंदर इंक्रीज होता है। अगर मैं वॉल्यूम इंक्रीज होगा, pressure decrease, air inhale. Relax होने पर सारे के सारे एयर बाहर की तरफ क्या कर दिए जाएंगे? रिलीज आउट कर दिया जाएगा। क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट अच्छे से देख लें। फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? Initiation of the initiation of the inspiration is remarked by the contraction of the diaphragm, अच्छे से ध्यान रखना। फिर further external intercostal muscles work करती है। फोर्सफुली अगर कुछ करना है तो आपकी एब्डोमिनल मसल्स जो जाकर के प्रेशर लगाती है और एयर को फोर्सफुली बाहर की तरफ रिलीज आउट करती है, एंड फोर्सफुली इंटेक करना है तो भी आपको internal intercostal muscles and abdominal muscles की हेल्प लेनी पड़ती है। क्लियर? नेक्स्ट वन, और इसके अंदर क्या आपसे पूछा जा सकता है? सेकंड पॉइंट कि मेम्ब्रेन की जो परमिएबिलिटी है वो, सोलिबिलिटी ऑफ गैसेस, और third one thickness of the membrane, ये और gradient, pressure gradient and concentration gradient responsible होता है गैसेस के डिफ्यूजन के लिए। ठीक है, सोलिबिलिटी ऑफ गैसेस के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड सबसे ज्यादा सोलेबल होती है, कार्बन डाइऑक्साइड उससे कम और ऑक्सीजन उससे कम। ये आपको डाटा पता होना चाहिए। 20 टू 25 टाइम्स CO2 ज्यादा सोलेबल होता है और कार्बन मोनोऑक्साइड 200 टाइम्स जो है इनकम्पैटिबली ज़्यादा सोलेबल होता है। और ये डायग्राम आपके एनसीईआरटी ने दिया हुआ है, अच्छे से देख लें। इसकी जो थिकनेस है लेस देन 1 मिलीमीटर होनी चाहिए, तब जाकर के गैसेस इजीली डिफ्यूज होंगी। समझ में आ रही बात? यहाँ से जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन इस चैप्टर से बनता है वो है कि यहाँ पर आपको दो चेंजेस देखने को मिलते हैं। एक्सचेंज ऑफ गैसेस दो जगह देखने को मिलता है। एक होता है एल्वियोलर सरफेस पे, कहाँ पे होता है? एक होता है एल्वियोलर सरफेस पे। सेकंड जो आपको देखने को मिलेगा वो देखने को मिलता है टिश्यू लेवल पे। यहाँ पे ऑक्सीजन एसोसिएशन कर्व बनेगा, यहाँ से ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व बनेगा। और इन दोनों की जो कंडीशंस हैं वो कंडीशंस मैं आपको बता रहा हूँ, उन कंडीशन को आप अच्छे से देख लें कि एसोसिएशन और डिसोसिएशन के अंदर कंडीशंस क्या क्या रहेंगी। एसोसिएशन के लिए पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन ज्यादा, कार्बन डाइऑक्साइड कम, H plus ion की कंसंट्रेशन कम, पीएच ज्यादा और टेम्परेचर कम होना चाहिए। ये पूरी कंडीशन फेवरेबल है for oxygen association with haemoglobin और ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्मेशन होती है। सेकंड वन की अगर मैं बात करता हूं, कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन, कार्बन डाइऑक्साइड जो टिश्यू में अटैच होती है, पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन कम होना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड का ज्यादा होना चाहिए, H plus ion concentration ज्यादा होनी चाहिए एंड पीएच कम एंड टेम्परेचर ज्यादा। ये फेवरेबल है कार्बन डाइऑक्साइड के हीमोग्लोबिन से बाइंडिंग के लिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, अब देखें इसके बाद आ जाइए क्या है, अच्छे से एनालाइज करें।
कि जो चेंजेस आपको दिए हुए हैं, पीएच कम करने पर क्या होगा, curve right hand side, right hand side further move करता है। अगर मैं बात करता हूं पीएच आप इंक्रीज करोगे, curve left hand side slope सीधी हो जाएगी। पीएच कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ाते हो तो कर्व राइट हैंड साइड, क्योंकि सैचुरेशन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और अगर, अगर टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो राइट हैंड साइड मूव करेगा, सैचुरेशन कम हो जाएगा। और लास्ट एंड फाइनल जो यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है, ये डिफाइन किया हुआ है कि फीटल हीमोग्लोबिन की जो ऑक्सीजन से बाइंडिंग होती, बाइंडिंग कैपेसिटी होती है वो ज़्यादा होती है, मायोग्लोबिन की उससे कम होती है। सॉरी, मायोग्लोबिन की आपको इसके अंदर सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी और फीटल हीमोग्लोबिन की उससे कम, और सबसे लास्ट के अंदर नॉर्मल एडल्ट पर्सन के अंदर प्रेजेंट हीमोग्लोबिन। ठीक है, ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए regarding to the breathing and exchange of gases. Last and final इसके अंदर रेगुलेशन, रेगुलेशन से पहले ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस, ये दोनों आपको पता हो। परसेंटेज क्या क्या है, परसेंटेज सुनो। अगर ऑक्सी हीमोग्लोबिन की बात करें तो 97% आपकी आरबीसीज जो होती हैं वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में ऑक्सीजन को कैरी करती है, 3% डिसॉल्व फॉर्म में देखने को मिलती है। But in case of carbon dioxide 7% जो होता है प्लाज्मा के अंदर मिक्स रहता है, 20 टू 25 कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में वाया आरबीसी एंड 70% बाइकार्बोनेट की फॉर्म में आपको देखने को मिलता है HCO3। और क्लोराइड शिफ्ट फिनोमिना तो आपको अच्छे से पता ही होगा। ये जो आपको देखने को मिल रहा है ये एल्वियोलर सरफेस पे वर्किंग है। आरबीसी के अंदर 97% ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में और 7% प्लाज्मा में डिसॉल्व फॉर्म में आपको देखने को मिलता है। 7% कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से रिलीज होगा, 70% बाइकार्बोनेट वाला रिलीज होगा, 20 टू 25% कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन वाला रिलीज होगा और 97% oxy haemoglobin in the form of oxygen in the form of oxy haemoglobin and 3% in plasma. और यही आरबीसी फिर फर्दर आती है आपकी टिश्यू लेवल पे, यहां से 97% यहां रिलीज हो जाएगा, 3% यहां रिलीज हो जाएगा और रिमेनिंग वापस यहां से 70% बाइकार्बोनेट, 7% प्लाज्मा और 20 टू 25% कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन ये देखने को मिलता है। जो पॉइंट बोले अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। लास्ट एंड फाइनल टॉपिक इसके अंदर आपका है regulation of respiration. Regulation of respiration के अंदर आपको न्यूमोटैक्सिक सेंटर के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। न्यूमोटैक्सिक सेंटर क्या, क्या होता है, जो आपके पोन्स के अंदर देखने को मिलता है, ये रेगुलेट करता है, इसके न्यूमोटैक्सिक सेंटर रेगुलेट करता है इसके डोर्सल साइड के अंदर प्रेजेंट रेस्पिरेटरी ग्रुप को, जहां से इंस्पायरेशन की ड्यूरेशन को कम कर करके ब्रीदिंग को मैनेज किया जा सकता है। उसके अलावा इसके पास कीमोसेंसिटिव एरिया होता है जो carbon dioxide and H plus ion की कंसंट्रेशन को मेजर करता है और ब्रीदिंग के अंदर नेसेसरी चेंजेस करता है। ठीक है, थर्ड वन मैकेनिज्म मेडुला से निकलने वाली आपकी vagus and glossopharyngeal aortic arch और जो ग्रीवा धमनी चाप और जो आपका एओर्टा होता है, ये बोल सकते हो कि अग्र महाधमनी जो चाप होता है वहां पर अटैच होती है, कार्बन डाइऑक्साइड और एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन को सेंस करती है और ब्रीदिंग के अंदर नेसेसरी चेंजेस करती है। ठीक है, last and final line, most important line regulation of respiration की क्या है, The role of the oxygen, the role of the oxygen in the regulation of breathing is insignificant. कोई रोल नहीं होता। जब अपने, जब भी अपनी बॉडी के अंदर ब्रीदिंग रेट बढ़ता है, कुछ भी होता है, it means अपने ब्लड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ चुकी है या फिर एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो चुकी है। इसी वजह से ब्रीदिंग के जो साइन है कि ब्रीदिंग इंक्रीज होगी या कम होगी, वो पूरे कंप्लीट कार्बन डाइऑक्साइड और एच प्लस आयन पे डिपेंडेंट होते हैं, ऑक्सीजन पे डिपेंडेंसी नहीं होती, ये ध्यान रखना। फिर उसके बाद लास्ट एंड फाइनल अब आ जाइए इस चैप्टर के अंदर जो डिजीज दी हुई हैं, डिजीज के अंदर आपको पता होना चाहिए इसमें अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, एम्फिसीमा और ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। आप कहोगे ब्रोंकाइटिस कहाँ है sir? Bronchitis Hindi medium NCERT के अंदर दिया हुआ है, इंग्लिश मीडियम एनसीईआरटी के अंदर ब्रोंकाइटिस डिफाइन नहीं किया हुआ है। अस्थमा के अंदर ब्रोंकाई एंड ब्रोंक्यूल्स के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है और वीजिंग की गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है, ठीक है। एम्फीसीमा के अंदर क्या होता है, एल्वियोलर वॉल जो होती है डैमेज हो जाती है, क्रोनिक सिगरेट स्मोकिंग से ये होता है और रेस्पिरेटरी सरफेस क्या होती है, डिक्रीज हो जाती है। इंपॉर्टेंट है एम्फीसीमा आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें पूछा जाएगा कि रेस्पिरेटरी सरफेस जो होती है वो डैमेज हो जाती है तो वो किसके अंदर देखने को मिलता है। ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। लंग्स पे इसका इफेक्ट आता है, लंग्स के अंदर लंग्स फाइब्रोसिस होना स्टार्ट हो जाता है। ऐसे डस्ट पार्टिकल जिसको अपना इम्यून सिस्टम कोप अप नहीं कर पाता तो वहां पर फाइब्रोसिस देखने को मिलता है, धीरे धीरे प्रोलिफरेशन होना स्टार्ट हो जाता है फाइबर्स का एल्वियोलर एल्वियोलर सरफेस पे, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए आपका next chapter body fluids and circulation, most important chapter है, जहां से स्ट्रेट फॉरवर्ड इन चैप्टर से सीधे क्वेश्चन आते हैं, कोई घुमा फिरा के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। थर्ड चैप्टर ह्यूमन फिजियोलॉजी का बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन, कुछ पॉइंट्स मैं इसके आप लोगों से डिस्कस करूंगा, अच्छे से देखें <clears throat> कौन कौन से पॉइंट है। बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन के अंदर स्टार्टिंग के अंदर मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं किस चीज के बारे में। ब्लड के अंदर आपको जो प्रोटीन्स देखने को मिलती है, प्लाज्मा में प्रोटीन फाइब्रिनोजन, ग्लोबुलिन और थर्ड नंबर इसके अंदर एल्बुमिन, इन तीनों के वर्क आपको पता होना चाहिए। फाइब्रिनोजन ब्लड क्लॉटिंग के अंदर, ग्लोबुलिन डिफेंस मैकेनिज्म के अंदर और एल्बुमिन जो होता है वो ऑस्मो रेगुलेटरी प्रोटीन है, ठीक। फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूँ, इसके बाद अगर बात की जाए कि अगर मैं ब्लड ग्रुपिंग इसके अंदर जो डिफाइन किया, आपको सर ब्लड तो डिफाइन किया ही नहीं, ब्लड के अंदर सब पता होना चाहिए आपको, कंपोनेंट्स पता होना चाहिए। 55% प्लाज्मा है, 45% फॉर्म्ड एलिमेंट है। प्लाज्मा के अंदर प्रोटीन्स होती हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट्स में डब्ल्यूबीसी, आरबीसी एंड प्लेटलेट्स होती हैं। डब्ल्यूबीसी में agranulocyte and granulocyte, granulocyte and agranulocyte होती हैं। आरबीसी 120 डेज का लाइफ स्पैन है। जनरल आरबीसी की अमाउंट 5 टू 5.5 लाख जो आप सॉरी मिलियन आपको देखने को मिलती है। 6000 टू 8000 आपकी डब्ल्यूबीसीज होती हैं। और जो फर्दर प्लेटलेट्स की देखें 1.5 लाख टू अराउंड 3.5 लाख के अराउंड आपको उसका डाटा दिया हुआ है। सारे पॉइंट आपको क्लियर क्रिस्टल क्लियर पता होने चाहिए। न्यूट्रोफिल्स फैगोसिटिक एक्शन शो करेगी, बेसोफिल इन्फ्लामेशन में काम में आती है, इओसिनोफिल एलर्जिक रिएक्शन और इन्फेक्शन को रेजिस्ट करती है, मोनोसाइट फैगोसिटिक एक्शन शो करती है, लिम्फोसाइट बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट के अंदर प्रेजेंट होती है। ये जनरल आपको मैंने बता दिया क्विक और <clears throat> description. अब देखें आप ब्लड ग्रुप के अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है जीनोटाइप और फिनोटाइप का, कि how many genotypes, कितने जीनोटाइप होते हैं। ब्लड ग्रुप तो चार हैं, बट जीनोटाइप टोटल आपके कितने हैं, सिक्स। ये सिक्स जीनोटाइप मल्टीपल एलील के अंदर आते हैं, मल्टीपल एलीलिज्म और को डोमिनेंस शो करता है। ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो। एंटीजन आरबीसी सरफेस पे होते हैं, एंटीबॉडी प्लाज्मा में होती है। क्लियर। फिर फर्दर नेक्स्ट जो इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा, अगर मैं बात करता हूँ <clears throat> सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड ब्लड क्लोटिंग की अगर बात की जाए और हार्ट की, ब्लड क्लोटिंग मैं डिफाइन कर देता हूँ। ब्लड क्लोटिंग जो आपको देखने को मिलती है उसके अंदर पूरा कैस्केड पता होना चाहिए, जो बोल रहा हूँ सुने। थ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज होता है, जाकर के एक्टिवेट करता है थ्रोम्बोकाइनेज को, थ्रोम्बोकाइनेज एक्टिवेट करता है प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन जाकर के एक्टिवेट करता है फाइब्रिनोजन को, फाइब्रिनोजन से फाइब्रिन, और फाइब्रिन मोनोमर से फाइब्रिन पॉलीमर बनता है, जिससे जो डेड आरबीसी है वो ट्रैप हो जाती हैं। ये सारे पॉइंट आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाए। ब्राउन स्कम बनता है इसके अंदर, क्या बनता है, एक ब्राउन स्कम आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और उसके बाद आता है आपका ब्लड। इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस एक कंडीशन है, आर एच इनकम्पेटिबिलिटी स्पेशल केस, जिसके अंदर एनीमिया और जॉन्डिस हो जाता है। सेकंड प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव नहीं हो पाती है अगर मदर क्या है आर एच नेगेटिव और फीटस क्या है आर एच पॉजिटिव, तो फीटस से जो ब्लड मदर के ब्लड के अगर कॉन्टैक्ट में आता है तो मदर के ब्लड में उसके एंटीबॉडीज बन जाते हैं, तो सेकंड प्रेगनेंसी के अंदर प्रॉब्लम आती है अगर एंटीडोट नहीं लगाया गया तो, ठीक है। अब आ जाइए हार्ट। हार्ट के अंदर एक्सटर्नल स्ट्रक्चर यहाँ पे जो आपको डिफाइन की हुई है, एक बंद बुट्टी नुमा आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। इसके अंदर मेन पॉइंट जो इस पूरे कंप्लीट को दिखाने का पीछे रीजन बस यही है कि इसके अंदर कोरोनरी जो यहाँ पे आपको आर्टरीज एंड वेन देखने को मिल रही है, ये vein arteries and vein define करती है कोरोनरी सर्कुलेशन को, ठीक है, जो एक थर्ड टाइप का सर्कुलेशन मेन सर्कुलेशन देखने को मिलता है हार्ट के केस के अंदर, ठीक है। इसके बाद अगर अपने देखें, इसके बाद इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पे सारे वॉल्व्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए कि जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व यहाँ पे प्रेजेंट होता है, बाइकस्पिड वॉल्व इधर की साइड में सेमिल्यूनर वॉल्व, ये भी सेमिल्यूनर वॉल्व, दोनों आपको अच्छे से पता होना चाहिए। उसके अलावा अगर मैं हार्ट साउंड की बात करता हूं तो स्टार्टिंग के अंदर जो साउंड आती है वो कैसी होती है, सिस्टोलिक, और दूसरी कैसी होती है, डायस्टोलिक। स्टार्टिंग के अंदर ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व की जो होते हैं उनके क्लोजर से आती है, सेकंड नंबर सेमिल्यूनर वॉल्व के क्लोजर से आती है। फर्स्ट वन के अंदर साउंड थोड़ी कम होगी बट उसकी ड्यूरेशन ज़्यादा होती है, सेकंड वन के अंदर ड्यूरेशन कम और इंटेंसिटी क्या होती है, ज़्यादा। लब और डब दोनों को मैंने आपको डिफाइन कर दिया है, ठीक है। और अगर मैं सर्कुलेशन की बात करता हूं तो स्टार्टिंग के अंदर देखो कार्डियक साइकिल के अंदर ये जो पूरा पॉइंट पॉइंट वन के अंदर अपर दो फिंगर्स को डिफाइन करती है, atrial depolarisation, ventricular depolarisation, complete repolarisation joint diastole को डिफाइन करता है, ठीक है। तो यहां से ब्लड जब आता है तो ये साइनो जो एट्रियल यहाँ पे नोड, एसए नोड आपको देखने को मिलता है जिसको पेस मेकर बोलते हैं, वहां से जो है ये बोल सकते हो रिदम जो जनरेट किए जाते हैं उसके थ्रू फर्दर एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है। एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन से फर्दर, अ, ब्लड जो है 30% ब्लड इनफ्लो वेंट्रिकल्स के अंदर इंक्रीज हो जाता है, और ये ब्लड इतना स्पीड अप आता है कि बैक फ्लो ना हो, इस वजह से कॉर्डे टेंडिनी प्रेजेंट होते हैं। ये फ्लैप ऊपर की तरफ ओपन ना हो जाए तो कॉर्डे टेंडिनी इनको खींच के रखते हैं, जो यहाँ पे आपको डिफाइन किए हुए हैं। समझ में आ रही है बात? तो ये सारे पॉइंट्स क्रिस्टल क्लियर हों छोटे छोटे। नेक्स्ट वन, अब इसका रेगुलेशन, हार्ट के रेगुलेशन के अंदर SA node, AV node, AV node से फिर फर्दर एवी बंडल से होता हुआ bundle of His and bundle of His के बाद पुरकिंजिया फाइबर। और हार्ट जो होता है वो मायोजेनिक होता है, जो आपको मस्कुलेचर इसका पूरा कंप्लीट देखने को मिलता है। नोडल टिश्यू सिस्टम मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया है, और नो डाउट ऑटो रेगुलेटेड है, बट अगर, अ, कंडीशंस लगाई जाएं तो फिर फर्दर, अ, इसको जो है नर्व के थ्रू रेगुलेट किया जा सकता है। वेगस यहाँ पे आती ही आती है, जितने भी विसरल ऑर्गन्स आपको बॉडी के अंदर देखने को मिल रहे हैं वेगस तो मिलेगा ही मिलेगा। क्लियर? उसके अलावा पेसमेकर कोई पूछे, एसए नोड, पेस सेटर कोई पूछे, एवी नोड, ये पता होना चाहिए, इनकी पोजीशन पता होनी चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए कार्डियक साइकिल, ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूं मैं आपको, point one, point three and point four. Point one यहां से दोनों एट्रिया सिस्टोल, फिर फर्दर पॉइंट थ्री वेंट्रिकुलर सिस्टोल, फिर फर्दर पूरा कंप्लीट जॉइंट डायास्टोल होता है पॉइंट फोर सेकंड का। ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए सारे पॉइंट जो मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए यहां से जो पूछा जा सकता है इस साल, मैं फिर से बोल रहा हूं हर एक चैप्टर पे मैं एक क्वेश्चन पे स्टार लगा रहा हूं, और इस साल यहां से जो क्वेश्चन आ सकता है आपके बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन से, जो 100% आने के चांसेस हैं ही हैं, क्या है देख लें, स्टार लगा रहा हूं मैं इस पे, ट्यूनिका एक्सटर्ना, ट्यूनिका मीडिया और ट्यूनिका इंटीमा, इन तीनों के अंदर आउटर मोस्ट, मिडल और इनर मोस्ट, आउटर मोस्ट, मिडल और इनर मोस्ट, इनके अंदर किस टाइप के टिश्यूज आपको देखने को मिलते हैं। सबसे outer most fibres connective tissue and collagen fibre, smooth muscle and elastic fibres and squamous endothelia आपको देखने को मिलता है इन सबसे इनर साइड के अंदर, क्योंकि डिफ्यूजन होगा तो पता होना चाहिए आपको, जनरल सारे पॉइंट्स जो है क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए रिगार्डिंग टू these wall. ठीक है, चाहे वो, अ, लेयर्स ऑफ वॉल जो आउटर साइड में है, मिडल में है और इनर साइड के अंदर। अब देखें आप इसके अंदर जो आपको, अ, रेगुलेशन देखने को मिलेगा, रेगुलेशन के अंदर, रेगुलेशन के अंदर एक पॉइंट कि हार्ट बीट, कार्डियक आउटपुट को इंक्रीज किया जा सकता है अगर एड्रेनलिन, इमरजेंसी हार्मोन जो होते हैं उनके थ्रू कार्डियक आउटपुट इंक्रीज होता है। और सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक जो नर्वस सिस्टम है, जो मोटर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, अ, से बिलोंग करता है, इसके अंदर heart beat, sympathetic nerve system heart beat को इंक्रीज करता है, स्ट्रेंथ ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन को इंक्रीज करता है, इसकी वजह से कार्डियक आउटपुट क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, सेकंड पॉइंट के अंदर पैरासिम्पैथेटिक इन सभी को धीरे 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 क्या करता है, अ, स्लो डाउन करता है। ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से पता हो। Last and final disease, disease के अंदर कौन-कौन सी डिजीज हैं, जो इंपॉर्टेंट है उसी को रिमार्क करके कर मैं रीड आउट करवा रहा हूं। एंजाइना पेक्टोरिस और एथीरोस्क्लेरोसिस, इसमें सी स्क्वायर और एफ स्क्वायर आपको अच्छे से याद रखना है। सी स्क्वायर कैल्शियम डिपोजिशन हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल डिपोजिशन हो जाएगा, फाइब्रस टिश्यू बन जाएंगे और फैटी टिश्यू का डिपोजिशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात की जाए angina pectoris, angina pectoris acute chest pain इसके अंदर देखने को मिलता है, जिसमें ऑक्सीजन जो होती है वो हार्ट मसल्स को प्रॉपरली सप्लाई नहीं हो पाती है। एक एक्यूट चेस्ट पेन आपको देखने को मिलेगा, ये किसी भी एज में जनरली हो सकता है, तो ये आप अच्छे से ध्यान से देख लें। एंजाइना पेक्टोरिस जो एक्यूट चेस्ट पेन, और लंबे टाइम तक अगर एंजाइना पेक्टोरिस की कंडीशन बनी रहे और इग्नोर करते रहे तो myocardial infarction, myocardial muscles of cardiac मतलब हार्ट मसल्स के अंदर इनफार्क्शन लंबे टाइम तक धीरे धीरे फिर फर्दर डैमेज होना स्टार्ट हो जाता है। स्ट्रेप्टोकाइनेज इसी में दिया जाता है, माइक्रोब इन ह्यूमन वेलफेयर के अंदर पढ़ेंगे। तो ये सारे पॉइंट थे बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन के। नेक्स्ट चैप्टर आपका है excretory product and their elimination. Excretory product and their elimination chapter number 19। <clears throat> देखें इस चैप्टर के अंदर जनरल जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्या हैं, अच्छे से देखें। Excretory product and their elimination से सबसे पहले आपको ये एग्जांपल पता होना चाहिए कि अमोनिया, अमोनोटेलिक, यूरियोटेलिक एंड यूरिकोटेलिक, ये तीनों कौन कौन से हैं, कौन कौन से एनिमल्स जो हैं अमोनिया उत्सर्जी होते हैं, यूरिया उत्सर्जी होते हैं और यूरिक एसिड उत्सर्जित उत्सर्जी होते हैं, ठीक है। अब इनके अंदर एग्जाम्पल्स, इन एग्जाम्पल से स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। यूरिकोटेलिक में मैं एक बार आपको रीड आउट करवाता हूँ, इंपॉर्टेंट है। Insect, crustaceans, land snail, terrestrial reptiles and birds. यहां से क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। लीस्ट जो है वाटर की रिक्वायरमेंट होती है इसके फर्दर रिमूवल के लिए, और सबसे ज़्यादा मैक्सिमम रिक्वायर्ड होती है किसके लिए, अमोनिया। इसी वजह से जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उनके अंदर ammonia as an excretory product आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट वन, अगर मैं बात करता हूं यहां से, लास्ट ईयर ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, वैसे तो आपको बताता हूँ लास्ट के अंदर जो antennal gland and green gland crustacean prawn के अंदर आपको देखने को मिलती है। बट प्रोटोनेफ्रीडिया किन में देखने को मिलेंगे, फ्लेम सेल्स किस में मिलेंगी, ज्वाला कोशिकाएं आपको देखने को मिलेगी फ्लैटवर्म के अंदर, नेफ्रीडिया एनिलिड्स के अंदर, मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स इंसेक्ट के अंदर और किडनीज हायर एनिमल्स के अंदर देखने को मिलती है। तो ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए किन किन एनिमल्स में क्या क्या मिलेगा, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, नेफ्रॉन के अंदर कॉर्टिकल और जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन, इन दोनों को कंपेयर किया हुआ है कि juxta medullary nephron human being के अंदर कम होते हैं, लगभग ये बोल सकते हो कि 10 टू 15% के अराउंड आपको देखने को मिलेंगे। कितने? अराउंड 10 टू 15%, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो 80 टू 85% आपको juxta medullary nephron, cortical nephrons देखने को मिलते हैं। इनमें हैनलेज लूप जो होता है वो छोटा होता है, वासा रेक्टा एब्सेंट होती है या फिर प्रेजेंट ही नहीं होगी और मतलब रिड्यूस्ड होगी, और यहाँ पे वासा रेक्टा प्रेजेंट होती है जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन के अंदर। जिनके अंदर जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन होते हैं उनमें कंसंट्रेटेड यूरिन प्रोड्यूस होता है, ये पॉइंट पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। फिर फर्दर नेक्स्ट पॉइंट जो आपके नीट एग्जाम के अंदर आपसे पूछा जा सकता है, जो कंडीशंस हैं उन कंडीशन एंड फेलियर्स को अपने पढ़ेंगे, बट उससे पहले नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर में दो पार्ट, एक तो आपको पता होना चाहिए ग्लोमेरुलाई और सेकंड नंबर रीनल ट्यूब्यूल, ठीक है। यहाँ पे पोडोसाइट सेल प्रेजेंट होती है, मैं फिर से बोल रहा हूँ पोडोसाइट सेल, और यहाँ पर प्रेजेंट जो हेनले लूप की जो सेल्स है ये स्क्वैमस एपिथेलिया है। यहाँ पर जो सेल्स आपको देखने को मिलेगी वो सेल्स होती हैं कौन सी, पीसीटी के अंदर क्यूबॉइडल, क्यूबॉइडल एंड क्यूबॉइडल, तो तीनों जगह यहाँ पे क्यूबॉइडल एपिथेलिया आपको देखने को मिलता है। एब्जॉर्प्शन एंड सिक्रीशन कंसर्निंग होता है, याद रख लेना। और फिर फर्दर अगर बात की जाए तो इसके अंदर जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस जो रेनिन को रिलीज करेगा, यहां पर आपको जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस देखने को मिलता है। रेनिन रिलीज करता है कब, जब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कम हो जाती है। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं regarding to the regarding to the juxta glomerular apparatus. Next one, next one इसके अंदर जो आपको पता होना चाहिए वो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की प्रोसेस के अंदर यहाँ पर कि स्टार्टिंग के अंदर जो यहाँ पे आपको फिल्ट्रेशन देखने को मिलता है वो थ्री लेयर से फर्दर पूरा कंप्लीट फिल्ट्रेशन होता है। लगभग 1100 से 1200 एम एल हार्ट का पर पंपिंग मतलब पर मिनट जो है ब्लड आता है आपकी किडनीज के पास में, और उसका 55% जो प्लाज्मा होता है 625 एम एल, उसका वन फिफ्थ जो होता है वो फर्दर फिल्ट्रेट में मिलता है 125 एम एल पर मिनट, जो आपकी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट रहती है। तो ये पॉइंट पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट वन, अब देखें जो मेंटेनेंस है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट कैसे मेंटेन किया जाता है। Vasa recta important point, vasa recta और आपका हेनले लूप एक दूसरे के काउंटर करंट पैटर्न के अंदर होते हैं। Vasa recta Henle loop plus NaCl और यहां पर यूरिया, NaCl और ये यूरिया, ये मेडुलरी इंटरस्टिशियम की कंसंट्रेशन को मेंटेन करते हैं। That's why यहां से जब फिल्ट्रेट वहां पर नीचे की तरफ कलेक्टिंग डक्ट में जाता है तो वाटर अपने आप बाहर की तरफ रिलीज होता है, और मेडुलरी इंटरस्टिशियम के अंदर वाटर रिलीज होता है तो वहां की कंसंट्रेशन चेंज होगी। उस ऑस्मोलैरिटी को मेंटेन करने के लिए small amount of urea, NCERT chapter number 19, NCERT chapter number 19 page number first, नीचे से फोर फाइव नंबर लाइन के अंदर जाकर के आप देखेंगे तो आप देखना वहां पे लिखा हुआ है कि small amount of urea is retain in your medullary interstitium for the maintenance of the osmolarity of the medullary interstitium. इसी वजह से यहां से ये यूरिया बाहर की तरफ रिलीज हुई और हेनले लूप से वापस इस तरीके से इस साइकिल के अंदर मूव करती रहती है। क्लियर? तो ये था कंसंट्रेशन मैकेनिज्म। फिर फर्दर रेगुलेशन की अगर बात की जाए तो रेगुलेशन के अंदर फर्स्ट जो होता है वो हाइपोथैलेमस के थ्रू रेगुलेशन, जिसमें जो एंटी डायूरेटिक हार्मोन रिलीज होकर के वाटर जो है वापस कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन करवाया जाए डीसीटी से। या सेकंड वन जो इसके अंदर देखने को आपको मिलता है वो renin angiotensinogen mechanism. Renin angiotensinogen mechanism की अगर बात करेंगे या फिर रेनिन एंजियोटेंसिनोजन एल्डोस्टेरोन मैकेनिज्म, जिसमें आपका एड्रिनल कॉर्टेक्स एक्टिवेट होता है और एल्डोस्टेरोन रिलीज होकर के वो भी क्या करवाएगा, वाटर रिटेंशन। और एंजियोटेंसिनोजन सेकंड जो होता है वो खुद कैसी की तरह वर्क करता है, एज एन वैसोकंस्ट्रिक्टर की तरह ब्लड वेसल्स को नैरो करेगा, जिससे ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा। क्लियर?
तो ये पॉइंट्स आपके अच्छे से मतलब क्लियर हो जाएं जो जनरल आप लोगों से डिस्कस किए गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है एक और देखें। अब मैं यहाँ पे इसमें लास्ट में एक्स्ट्रा जो इसके जो एक्स्ट्रा एक्सक्रीटरी मैटर को रिलीज करने वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं, लाइक अगर लंग्स की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है, स्वेट ग्लैंड जो होती है वो सॉल्ट एंड वाटर को रिलीज करती है, और उसके अलावा सीबेशियस ग्लैंड जो होती है वो वैक्स को रिलीज करती है। ये सारे पॉइंट। लीवर जो होता है वो काफ़ी सारे बाइल जो है उसको रिलीज करता है, बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन जो आपको देखने को मिलते हैं, या फिर स्टीरोल कंपोनेंट्स जो होते हैं, काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जो आपकी एनसीईआरटी ने डिफाइन किए हुए हैं। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, इधर देखें आप। रीएब्जॉर्प्शन जो आपको देखने को मिलता है, एक्टिव होगा glucose, amino acid and sodium का, पैसिव होगा नाइट्रोजनस वेस्ट का, and reabsorption in DCT conditional होगा। Substance glucose and ketone body अगर यूरिन के अंदर देखने को मिलते हैं, which is the indicative of diabetes mellitus, ketonuria and glycosuria, ये दोनों कंडीशन अगर है तो ये इंडिकेटिव है किसका, कि इन फ्यूचर डायबिटीज हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट वन, <clears throat> अब आ जाइए डिसऑर्डर्स। डिसऑर्डर्स के अंदर disorders of excretory system, excretory system के डिसऑर्डर्स में दो पॉइंट आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए। अगर मैं बात करूं uraemia condition, accumulation of urea in blood, जिससे डायलिसिस के थ्रू फर्दर क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है, और renal calculi, stone in kidney, glomerulonephritis, inflammation in glomeruli of kidney and haemodialysis अभी आपको बताया। लास्ट एंड वन क्या होता है, एंड स्टेज रीनल डिजीज जो होती है, जो जिसमें C K D five chronic kidney disease के अंदर फाइव नंबर स्टेज पे किडनी ट्रांसप्लांटेशन ही एक उपाय रहता है। तो वो सारे पॉइंट जो है यहाँ पे डिस्कस कर दिए गए हैं। तो ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से पता होने चाहिए। मिक्चुरेशन प्रोसेस डिफाइन नहीं कर रहा हूँ। मिक्चुरेशन प्रोसेस के अंदर इवेंट, स्ट्रेच रिसेप्टर क्या होंगे, सिग्नल देंगे सीएनएस को, सीएनएस से सिग्नल आएगा मोटर इंफॉर्मेशन किसके पास, यूरेथ्रल स्फिंक्टर के पास रिलैक्स होने का, और स्मूथ मसल यूरिनरी ब्लैडर के अंदर कॉन्ट्रैक्ट होने का। ये सीधा पूरा पूरा कंप्लीट मिक्चुरेशन प्रोसेस है। इवेंट्स इसके पूछे जा सकते हैं। अब आ जाइए इसके बाद चैप्टर नंबर ट्वेंटी पे, लोकोमोशन एंड मूवमेंट। सबसे पहले वही क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, स्टार लगा रहा हूं मैं एक क्वेश्चन पे, अच्छे से देखना। लास्ट टू ईयर से कंटिन्यूशन के अंदर ये क्वेश्चन आने के चांसेस है, बट नहीं आया। इस साल आपको नीट एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। लोकोमोशन एंड मूवमेंट में स्टार्टिंग के अंदर आपको डिफाइन की हुई है, काफी सारी मूवमेंट्स डिफाइन की हुई है, जिसमें अमीबोइडल भी है, फ्लैजिलर भी है, मस्कुलर भी है और सीलिएटेड भी है, ठीक है। जिसमें जो फ्लैजिलर मूवमेंट है वो एनसीईआरटी के न्यू एडिशन में ऐड ऑन होकर के आया था, जिसमें स्पर्मेटोजोआ ह्यूमन स्पर्म के अंदर जो आपको मूवमेंट देखने को मिलती है वो फ्लैजिलर होती है। कोएनोसाइट्स जो आपको स्पॉन्जेस के अंदर देखने को मिलती है उसके अंदर भी फ्लैजिलर मूवमेंट देखने को मिलती है। तो ये क्वेश्चन जो है सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जा सकता है। बाकी सारे क्वेश्चन जो ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। इधर देखें, यहाँ पे मैंने आपको सीधा एग्जाम्पल्स ही डिफाइन किए हैं, कौन कौन से एग्जाम्पल हैं। फर्स्ट वन अमीबोइडल मूवमेंट की अगर बात की जाए तो amoeba, leucocyte and macrophages. Cytoskeleton element जो होते हैं वो मैक्रोफेजेस एंड ल्यूकोसाइट के अंदर साइक्लिक जो सूडोपोडिया फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सीलियरी मूवमेंट होती है वो trachea, fallopian tube and bronchioles के अंदर। Muscular movement, movement of limbs, jaws and tongue, and flagellar movement, most important point, swimmer, swimming of the spermatozoa, water canal system in sponge and locomotion in euglena. Important point है, फिर से बोल रहा हूं, स्टार लगा रहा हूं मैं इस पे। अगर मूवमेंट से कोई क्वेश्चन पूछा गया तो सबसे पहले प्रायोरिटी यहां से ये फ्लैजिलर मूवमेंट से 101% क्वेश्चन आने के आपके चांसेस है, या फिर ओवरऑल पूरा कंप्लीट मैच द कॉलम पूछा जा सकता है। नेक्स्ट वन, अच्छे से देखें एक एक पॉइंट जो आपको यहाँ पे डिफाइन किया जा रहा है। सीधा मैं इसके अंदर आ रहा हूँ आपके सबसे पहले स्केलेटन सिस्टम जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इधर देखें स्केलेटन सिस्टम के अंदर सारे रिब्स आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। फर्स्ट जो रिब्स होती हैं फर्स्ट सेवन टू रिब्स की कैटेगरी के अंदर आती हैं ये। Second number false rib eight nine ten जो सेवन नंबर से अटैच होगी, और फ्लोटिंग रिब्स होती हैं eleven and twelve. Vertebro bronchial, vertebro chondral और लास्ट वन फ्लोटिंग रिब्स आपको देखने को मिलती है। मिड के अंदर ये स्टर्नम होती है, फ्लैट बोन जिसका अपर पार्ट मैनुब्रियम, बीच में बॉडी और लास्ट में जीफॉइड प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा। वर्टिब्रल कॉलम की अगर रिब केज की बात करें तो रिब केज के अंदर आपको sternum, ribs and vertebral column, ये तीनों फ्लैट बोन के अंदर स्कैपुला, स्टर्नम एंड रिब्स ये देखने को मिलती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लें। <clears throat> नेक्स्ट वन, इसी के अंदर सेकंड वर्टिब्रल कॉलम के अंदर यह फॉर्मूला पूछा जाता है कि cervical, thoracic, lumbar, sacrum and coccyx, ये आपको देखने को मिल रही है सात सौ बारह पांच सौ ग्यारह, seven one two five double one. Last वाली जो होती है वो फाइव के कॉम्बिनेशन से एंड फोर के कॉम्बिनेशन से आपको देखने को मिलेगी। इंपॉर्टेंट था, इसी वजह से आपको बता दिया गया। समझ में आ रही है बात? इंपॉर्टेंट पॉइंट अच्छे से देखें। इसके बाद <clears throat> लिम्स, लिम्स की अगर बात करें तो fore limbs and hind limbs की अगर बात करें, यहाँ पे humerus, radius, ulna, carpals, metacarpals and phalanges, total कितनी होती है? थर्टी, थर्टी यहाँ पे, थर्टी यहाँ पे, सिक्सटी। तो सेम यहाँ पे अगर मैं हाइंड लिम्स की बात करता हूँ तो femur, patella, tibia fibula, tarsals, metatarsals and phalanges. ठीक है, एक पॉइंट आप अच्छे से देखना जो आपको मैं बता रहा हूँ, जो क्वेश्चन आने लायक है। यहाँ पर जो एसिटाबुलम है उसके अंदर फीमर का हेड आकर के फिट होता है और यहाँ पर ग्लिनोइड कैविटी प्रेजेंट होती है जिसके अंदर आकर के जो ह्यूमरस है उसका हेड फिट होता है। And ball and socket joint, पूरा कंप्लीट हैंड जो है वो आप ऐसे रोटेट कर सकते हो, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट वन, अगर बात की जाए जॉइंट्स की, जिससे क्वेश्चन आपको देखने को मिलता ही मिलता है, आता ही आता है, क्या है ये तीनों टाइप के जॉइंट आपको दिखाए दिखाए हुए हैं। कार्टिलेजिनस के अंदर लिमिटेड मूवमेंट होती है, प्यूबिक सिम्फाइसिस और इंटरवर्टेब्रल डिस्क, ये दो एग्जाम्पल हैं। और इधर जिनके अंदर किसी तरीके की कोई मूवमेंट नहीं देखने को मिलती, सूचर्स ऑफ क्रेनियम, स्कल के अंदर जो आपको डेंस फाइबर टिश्यू का यहाँ पर जो जोड़ देखने को मिलता है, जिसमें किसी तरीके की कोई मूवमेंट नहीं होती है। Next one, ball and socket joint, hip and shoulder joint, hinge joint, elbow, knee joint and flanges के अंदर। पाइवॉइड जो होता है वो एटलस एंड एक्सिस के अंदर, gliding joint carpals and carpals of forelimbs and saddle joint in the in between the carpals and metacarpals, carpals and metacarpals आएगा, carpals and carpals and metacarpals of thumb, ठीक है। तो ये पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो। अब देखिए इसके बाद आपसे पूछा जाता है डिजीज, बट उससे पहले मैं मस्कुलर सिस्टम भी आपको डिफाइन कर देता हूँ। Three type, three different different type of muscles ही आपको पत, पता होनी चाहिए अच्छे से कौन कौन सी है। तीनों की इंटरकलेटेड डिस्क पे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि intercalated disc is a specific feature of cardiac muscles. Involuntary होती है, स्ट्राइटेड होती है। ये इनवॉलेंट, ये वॉलेंट्री होती है, स्ट्राइटेड होती है। ये कैसी होती है? Involuntary but in non striated and involuntary. समझ में आती है बात? तो तीनों मसल्स के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए आप लोगों को। क्लियर? नेक्स्ट वन, अगर बात की जाए स्केलेटल मसल जो होती है वो अपने सेंट्रल नर्वस सिस्टम के थ्रू रेगुलेटेड होती है, but ANS autonomic nervous system के थ्रू आपकी smooth and cardiac muscles regulated होती है। इसके बाद मसल्स के अंदर जो सिस्टम आपको देखने को मिलता है, मायोफाइब्रिल्स इसकी स्मॉलेस्ट इकाई, स्मॉलेस्ट यूनिट। उसके बाद मसल फाइबर, एक मसल सेल जो होती है वो मसल फाइबर के थ्रू डिनोट होती है। फिर फर्दर फेसिकल, और लास्ट वन आपको देखने को मिलता है फेसिया। क्लियर? <clears throat> फिर फर्दर आ जाइए, इसके बाद मस्कुलर एक्टिविटी के अंदर जो मेन आपको आपको पढ़ना है, एक्टिन फिलामेंट और मायोसिन फिलामेंट क्या है। एक्टिन के अंदर actin, actin protein, tropomyosin and troponin होता है, इन तीनों की वर्किंग पता होनी चाहिए। और मायोसिन दो हैवी मीरोमायोसिन और लाइट मीरोमायोसिन से मिलकर के बना होता है। इसके हेड से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, अपर साइड के अंदर एक्टिन बाइंडिंग साइड और ये होती है एटीपी बाइंडिंग साइड। क्लियर? तो I think ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वन, अब देखें red muscle fibre, red muscle fibre and white muscle fibre, इन दोनों में डिफरेंसेस आपको अच्छे से पता हो कि रेड मसल फाइबर जो होते हैं इनके अंदर आपको रिस्पॉन्स तो देख, इसके अंदर जो स्लो एंड सस्टेन जो है कॉन्ट्रेक्शन आपको देखने को मिलता है। एरोबिक मसल्स होती है, माइटोकॉन्ड्रिया ज़्यादा होते हैं, मायोग्लोबिन ज़्यादा होते हैं, इनके अंदर रिस्पॉन्स कैसे होते हैं, स्लो होता है। व्हाइट मसल में रिस्पॉन्स क्विक होता है बट कुछ टाइम के लिए होता है। आप बैठे हो, आपकी कमर की जो एक्सटेंसर मसल्स हैं वो किस किस उसमें क्या होते हैं, रेड मसल फाइबर होते हैं। एक चिड़िया जो उड़ रही है, उड़ उड़ करके ट्री पे ऐसे रैंडमली बैठती है, उसके अंदर वाइट मसल फाइबर आपको जो है बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अगर मैं बात करता हूँ वल्चर या फिर नियोफ्रेंड वगैरह, इनकी अगर मैं बात करता हूँ, बाज की अगर बात करें तो वो हवा में स्टैक कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर रेड मसल फाइबर होते हैं, लंबे टाइम तक वो कॉन्ट्रैक्टेड स्टेज के अंदर रह सकते हैं, ठीक है। इधर व्हाइट मसल फाइबर जिनके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर इनकम्पैटिबली कम होता है, मायोग्लोबिन कम होता है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम इनकम्पैटिबली इनके अंदर क्या देखने को मिलेगी, ज्यादा देखने को मिलेगी। तो ये जनरल पॉइंट डिफाइन किए हैं regarding to red muscle fibre and white muscle fibre. Clear? Clear cut pure NCERT की लाइन जो है आप लोगों से डिस्कस की जा रही है। आपके नीट एग्जाम के अंदर सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चंस जो है आपको इनके अंदर देखने को मिलेंगे। अब अपने डिस्कस करते हैं लास्ट एंड फाइनल इनमें से कि यहाँ पर मिलने वाली जो डिजीज हैं, अगर मैं डिसऑर्डर्स की बात करता हूँ तो लोकोमोशन एंड मूवमेंट के डिसऑर्डर सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। First myasthenia gravis, auto immune disorder जिसके अंदर न्यूरोमस्कुलर जंक्शन अफेक्टेड होता है, समझ में आ रही है बात, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। Second one genetic disorder muscular dystrophy, जिनके अंदर डिस्ट्रोफिन प्रोटीन जो होता है वो नहीं बनता है और मस्कुलर डिस्ट्रोफी हो जाती है। इसमें आ, ये बोल सकते हो कि कंटिन्यूशन के अंदर पैरालिसिस ही बोल सकते हो या फिर कंटिन्यूटी के अंदर डीजनरेशन ऑफ स्केलेटन मसल्स आपको देखने को मिलता है। टिटेनी के अंदर कैल्शियम आयन की कमी से रैपिड स्पाज्म आपको देखने को मिलेंगे। आर्थराइटिस के अंदर जॉइंट के अंदर इन्फ्लामेशन, ऑस्टियोपोरोसिस फीमेल के अंदर ज़्यादा ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, एस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज होने से बोन डेंसिटी जो होती है वो डिक्रीज हो जाती है। और गाउट जो होता है accumulation of the uric acid crystals की वजह से आपको देखने को मिलता है। डाइटरी डिसऑर्डर है ये, ये क्या है, एक डाइटरी डिसऑर्डर। नेक्स्ट जो आपका चैप्टर है, chapter number 21, neural control and coordination की अगर अपने बात करते हैं तो यहां से जो फ्रिक्वेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन की अगर अपने बात करें, यहाँ से जो यहाँ से जो फ्रिक्वेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी मैं बात कर लेता हूँ वन बाय वन। इन सभी को आप अच्छे से देखें क्या है कि स्टार्टिंग के अंदर आपको पता होना चाहिए मल्टीपोलर, बाईपोलर और यूनिपोलर कहाँ कहाँ प्रेजेंट होंगे। ये तीनों पॉइंट आपको अच्छे से पता हो कि मल्टीपोलर जो होंगे वो कहाँ पे, सेरिब्रल सेरिब्रल कोर्टेक्स के अंदर, रेटिना ऑफ आई के अंदर आपको देखने को मिलते हैं बाइपोलर, और यूनिपोलर आपको एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक होते हैं स्यूडो यूनिपोलर जो डोर्सल रूट गैंग्लिया के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, जो रिफ्लेक्स आर्क के अंदर आपकी एनसीईआरटी बताती है, ठीक है। सेकंड पॉइंट जो इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट है, स्ट्रेट फॉरवर्ड उन्हीं पॉइंट्स की बात करूंगा जो इंपॉर्टेंट है। सेकंड पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है यहां पर कि इलेक्ट्रिकल साइनेप्सिस क्या होते हैं और जो आपके केमिकल साइनेप्सिस क्या होते हैं। इलेक्ट्रिकल और केमिकल साइनेप्सिस के अंदर जो इलेक्ट्रिकल साइनेप्सिस होते हैं उसके अंदर गैप जंक्शन, सिनेप्टिक क्लेफ्ट आपको बहुत कम, उनमें गैप बहुत कम देखने को मिलता है, लेस देन टू नैनोमीटर का गैप आपको देखने को मिलेगा and greater, greater than twenty nanometre का गैप इन केमिकल सिनेप्सिस के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। फिर फर्दर अगर बात की जाए कि यहाँ पर इंपल्स का फ्लो जो होता है वो डायरेक्ट होता है, यहाँ पर न्यूरोट्रांसमीटर्स के थ्रू होता है, यहाँ पर ट्रांसमिशन फास्टर होगा, यहाँ ट्रांसमिशन क्या होगा केमिकल सिनेप्सिस में स्लो डाउन होगा। नेचर कैसी होती है इसकी, excitatory and inhibitory in case of chemical synapses which is depend upon the neuro, nature of the neurotransmitter. अगर वो इनिबिटरी टाइप का तो इनिबिटरी होगा, और अगर मान लीजिए वो एक्साइटेटरी वाला है तो एक्साइटेटरी होगा। नेक्स्ट वन एक्सटेंसिंग, इसका एग्जिस्टेंस अगर बात करें तो बहुत कम होती है, ये कॉमन आपको देखने को मिलेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आप अच्छे से देखें, <clears throat> जो आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है उसको मैंने यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट एक न्यूरॉन का स्ट्रक्चर आपको डिफाइन कर दिया है। ह्यूमन नर्वस सिस्टम के अंदर कैसे एंट्री और एग्जिट होती है ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इसके बाद जो यहाँ पे डिस्कस किया गया आप लोगों से, ये पूरा कंप्लीट इन दोनों के बीच में गैप और एसिटाइल कोलिन यहाँ पे रिलीज होगा। कैल्शियम आयन बाहर से आते हैं और यहाँ पे एसिटाइल कोलिन जो होता है इसमें एसिटाइल ग्रुप तो माइटोकॉन्ड्रिया देता है, कोलिन बाहर से आता है, दोनों मिलकर के एसिटाइल कोलिन की फॉर्मेशन करते हैं। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है जो आपको यहाँ बता दिया है। अब आ जाइए नर्व इंपल्स जनरेशन, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। <clears throat> नर्व इंपल्स जनरेशन के अंदर स्टार्टिंग के अंदर जो आपको बताया हुआ है कि कौन कौन से चैनल ओपन रहते हैं, कौन कौन से चैनल क्लोज होंगे, सिंपल पता होना चाहिए। बट इसके बाद जो आपकी एनसीईआरटी ने एक टेबल दी हुई है, एनसी टेबल तो क्या दी है, टेबल बताई हुई है। ये जनरल इंपल्स जनरेट होगा मैकेनिकल टच की वजह से, number of sodium ion inner side में आएंगे, membrane depolarize repolarize, depolarize repolarize, depolarize repolarize, और इंपल्स जो है वो आगे की तरफ मूव करता है। क्लियर। एक छोटा सा पॉइंट और, ये टेबल आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए कि at the time of polarization, depolarization, repolarization और हाइपरपोलराइजेशन कौन से चैनल ओपन होते हैं और कौन से चैनल क्लोज होते हैं। यहां से एक पार्ट कंप्लीट होता है। सेकंड पार्ट है ब्रेन। ब्रेन से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अगर पूछा जाएगा क्वेश्चन तो dura mater, sorry grey matter और व्हाइट मैटर, ये आपको पता होना चाहिए कि ग्रे मैटर व्हाइट मैटर, अगर व्हाइट मैटर बाहर है और ग्रे मैटर इनर साइड के अंदर है, pons, medulla oblongata and spinal cord. But grey matter outer side के अंदर और व्हाइट मैटर इनर साइड के अंदर देखने को मिलता है सेरिब्रम और सेरिबेलम के अंदर। ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो regarding to the grey matter and white matter, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए जो इसके अंदर आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए क्या है <clears throat> कि ये फोर ब्रेन की अगर बात की जाए तो ये बॉक्स जो आपको देखने को मिल रहा है इसमें ऑप्टिक कियाज्मा स्टार्टिंग के अंदर ये क्रॉस बन रहा है, दिख रहा है आपको। फिर फर्दर इसके बॉटम के अंदर आपको देखने को मिलती है ये पिट्यूटरी ग्लैंड, हाइपोथैलेमस ये अपर साइड के अंदर, ये बॉटम इसका हाइपोथैलेमस, इसकी वॉल जो होती है वो किसको कोऑर्डिनेट करती है, थैलेमस को, कोऑर्डिनेटिंग सेंटर है वो, ये रहा कोऑर्डिनेटिंग सेंटर। अपर साइड के अंदर क्या है, एपिथैलेमस, आउटर कोर्टेक्स और इनर कार्पस कैलोसम आपको देखने को मिलता है इनर साइड के अंदर, जो दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर को आपस में अटैच करता है फोर ब्रेन को, फोर ब्रेन में। एक बात बता देता हूँ मैं आपको, हर एक स्टूडेंट के साथ में इसी तरीके से प्रोसीड किया जाता है। अगर देखो मैं आपको बताता हूँ, जो एमएसपी बैच है हमारा, उस बैच के अंदर इसी तरीके से एक एक स्टूडेंट पे ध्यान देते हुए, जैसे आपको यहाँ पे ये देखने को मिल रहे हैं, ये सभी पॉइंट्स जो हैं line to line, word to word NCERT को क्लियर कट डिफाइन करते हुए पढ़ाए जाते हैं। आपको बता देता हूँ, जो स्टूडेंट अभी भी, क्योंकि मुझे नंबर ऑफ स्टूडेंट के मैसेज जब आते हैं तो पता चलता है कि लास्ट टेन डेज़ के अंदर वो जो है बायो पढ़ना स्टार्ट किए हैं। जिन स्टूडेंट ने पूरे साल कंप्लीटली अच्छे से बायो को पढ़ा है और इस सेशन के थ्रू रिवाइज कर रहा है, वो स्टूडेंट 360 आउट ऑफ 360 इजीली फोड़ के आएगा नीट एग्जाम के अंदर। बट वो स्टूडेंट जो स्टिल अभी भी बॉर्डर लाइन पे हैं या फिर 250 टू 400 जो स्कोर कर रहे हैं थ्रू आउट ऑफ जहाँ पर भी वो फर्दर पढ़ रहे हैं, एफएससी दे रहे हैं, फुल सिलेबस दे रहे हैं, उन सभी स्टूडेंट्स का मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। पूरी NEET KAKA JEE टीम इंतज़ार कर रही है, क्योंकि हर एक स्टूडेंट के अंदर पावर है टू बिकम्स अ डॉक्टर। वो पावर सिर्फ तभी आपको, आप अच्छे से उसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं जब आप अपने गोल को लेकर के बिल्कुल मतलब फोकस रहेंगे तब। तो उस बैच के अंदर हर एक स्टूडेंट अपने गोल को लेकर के बिल्कुल फोकस रहेगा। सो, उस बैच के अंदर एंट्री का जो एक तरीका है वो आपको बताया जाएगा बहुत जल्द ही, पूरे कंप्लीट क्या-क्या उसके फीचर्स रहेंगे, किस तरीके से आपको उस बैच के अंदर रजिस्ट्रेशन करवाना है, वो सारे जो आपकी क्यूरीज हैं जो मैं देख रहा हूँ, जो बीच-बीच में पूछी जा रही हैं, वो सारी आपकी अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। बस इंतज़ार है कुछ ही दिनों का। अच्छे से देखें। एक छोटा सा पॉइंट और, नेक्स्ट वन मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन, इन दोनों को मैंने एक साथ यहाँ पे डिफाइन कर दिया है। और एक बात बताऊं मैं आपको, क्योंकि बार बार आप मेडुला ऑब्लांगेटा मेडुला ऑब्लांगेटा बोलते हैं तो आपको पता है कि चैप्टर नंबर 16, 17, 18, 19, 20 तक जो पढ़ते हुए आ रहे हैं और जो रेगुलेशन आपको वहां पे देखने को मिल रहा है, वो पूरे कंप्लीट पॉइंट इस चैप्टर की समरी में लिखे हुए हैं। इस चैप्टर की समरी पूरी एनसीईआरटी के 38 चैप्टर्स जो आपको दिए हुए हैं उनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है चैप्टर नंबर 21 11th NCERT की समरी, क्योंकि उसके अंदर number of extra point define किए हुए हैं जो पूरे चैप्टर में नहीं है और वहां से क्वेश्चन आते हैं, तो ध्यान रख लेना। और इन सभी के वर्क जो हैं बहुत अच्छे से डिफाइन किए हुए हैं इस चैप्टर की समरी के अंदर, ठीक। नेक्स्ट वन, अब बात करते हैं सेंसरी ऑर्गन के अंदर आई की जो स्ट्रक्चर है। आई की स्ट्रक्चर आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा जाता है, येलो स्पॉट क्या है, ब्लाइंड स्पॉट क्या है। येलो स्पॉट यहाँ पर फोविया जो यहाँ पे देखने को मिलता है, मैक्सिमम रिजोल्यूशन की जो इमेजेस है वो यहीं बनती है। ब्लाइंड स्पॉट यहाँ पे किसी तरीके से कोई इमेज आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। फिर फर्दर एक होता है अकोमोडेशन, एक होता है एडेप्टेशन। एडेप्टेशन जो होता है वो आपके आइरिस मैनेज करती है कि अगर लाइट ज़्यादा आ रही है, लाइट कम आ रही है, उसके अकॉर्डिंग जो है आइरिस इस प्यूपिल की साइज को मैनेज करती है, ठीक है। और अगर अकोमोडेशन की बात करें तो आपका लेंस की जो इमेज बन रही है वो लाइट को किस तरीके से फोकस करना आपके रेटिना पे, तो अकोमोडेशन की जब बात की जाती है तो लाइट अकोमोडेशन वाया लेंस, इसमें सीलियरी मसल्स इसकी हेल्प करती हैं, वो फ्लैट हो जाएगा या फिर वो कॉन्वेक्स आपको देखने को मिलेगा, वो डिपेंड करता है किस टाइप की लाइट आ रही है, ठीक है। उसके अलावा रोड एंड कॉन्स जो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं वो पता होने चाहिए। रोड जो होते हैं वो नाइट विजन के लिए या फिर ये बोल सकते हो कि डार्क विजन के लिए होते हैं, और जो कलर विजन के लिए होते हैं वो कॉन्स होते हैं, जिसके अंदर थ्री कलर आपको रेड, ब्लू और ग्रीन, आरबीजी जनरल जो मैं डिफाइन करता हूँ। यहाँ पे आरबीजी जो लिखा हुआ है वो receptor cell, bipolar cell and ganglionic cell के लिए लिखा हुआ है। सीधी लाइट आती है रिसेप्टर सेल के पास, बाइपोलर फिर गैंग्लियोनिक, और वहां से आपके ऑप्टिकल जो कोर्टेक्स है वहां पर जाती है, फिर फर्दर आपकी विजुअल कोर्टेक्स में जाती है वाया ऑप्टिक नर्व, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको आई के रिगार्डिंग अच्छे से पता होने चाहिए। आई से जो क्वेश्चन डिटेल के अंदर पूछा जाता है वो विटामिन ए एल्डिहाइड रेटिनल के बारे में पूछा जाता है, जो इन ब्रैकेट इसके मैकेनिज्म ऑफ विजन के अंदर लिखा हुआ है। क्लियर? तो छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं वो सारे आपको अच्छे से पता होने चाहिए, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इसके बाद जो अपने को डिस्कस करना है वो है ईयर। ईयर से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा ये पूरा कंप्लीट आउटर, मिडल और इंटरनल। मिडल के अंदर मैलियस इंकस स्टेपिज, शेप एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है। Perilymph, endolymph, perilymph, TMV, scala tympani, scala media, scala vestibuli, phosphoenol pyruvate से ट्रिक से याद कर सकते हो, टोबैको मोज़ेक वायरस ट्रिक से इसको याद कर सकते हो। ओवल विंडो यहाँ पे आपको मिलेगी, ओवल विंडो, और यहाँ पे आपको मिलेगी round window. Oval window, vestibuli V, oval में क्या आता है वी, इससे आप याद रख सकते हैं इस चीज को। क्लियर? कोक्लिया की जो स्ट्रक्चर है और वेस्टिबुलर एपरेटस की जो स्ट्रक्चर है उसको आप अच्छे से देखें। अगर मैं कोक्लिया की स्ट्रक्चर बात करता हूं तो यहाँ पर आपको नंबर ऑफ हेयर सेल्स देखने को मिल रही है जो टेक्टोरल मेम्ब्रेन से टच होगी, और यहाँ पर एक वाइब्रेशन ये बोल सकते हो वेव जनरेट होगी, उसकी वजह से जो सेंसेशन है वो जाते हैं आपकी ऑडिटरी नर्व, एट नंबर जो नर्व है उससे आपके ऑडिटरी कोर्टेक्स के अंदर। और अगर बात की जाए सेकंड पार्ट की, तो सेकंड पार्ट के अंदर आपको जो ये पूरा कंप्लीट वेस्टिबुलर एपरेटस देखने को मिलता है, ये सेक्यूल एंड यूट्रिकल को डिफाइन करता है और ये इसकी सेमी सर्कुलर कैनाल्स को डिफाइन करती है। Semi circular canals three D motion के लिए रिस्पॉन्सिबल, थ्री डी बैलेंसिंग के लिए, और ये टू डी बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और, और स्टेटोएकोस्टिक ऑर्गन बोलते हैं, हियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है आपका ऑर्गन ऑफ कोटाई। क्लियर? तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए रिगार्डिंग टू ह्यूमन ईयर। ये चैप्टर के अंदर जो पूरा कंप्लीट डिफाइन किया है, एक छोटा सा लास्ट एंड फाइनल पॉइंट मैं आपको बता देता हूं इस चैप्टर के अंदर <clears throat> जो आपको पढ़ना है।
वर्क, अगर ब्रेन की बात की जाए तो ब्रेन के अंदर जो इसके पूरे कंप्लीट वर्क आपको डिफाइन किए जाते हैं, हर एक पार्ट का एक पर्टिकुलर वर्क, ये मैं सिर्फ शो कर रहा हूँ आप लोगों को ताकि आप लोग अच्छे से इस चीज़ को ग्रैब कर पाएँ। एनसीईआरटी के अंदर जो जो वर्क आपको डिफाइन किए हैं वो सारे इसमें लिखे हुए हैं और इवन मैं बता चुका हूँ आपको, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड वर्क पे जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इस वजह से जो है आप लोगों से ये जो है मैंने शेयर किया है, <clears throat> ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ मैं आप लोगों से ये। अब आ जाइए इसके बाद next and last and final eleventh NCERT का आपका last chapter neural chemical coordination and integration. Chemical coordination and integration के अंदर इन डिटेल जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि स्ट्रेट फॉरवर्ड फंक्शन बेस्ड और हार्मोन रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं उन सभी को बहुत कंसाइज वे में आपके सामने जो है, क्योंकि डिजीज बेस्ड यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ह्यूमन एंडोक्राइन ग्लैंड कौन कौन सी है? पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर स्ट्रेट फॉरवर्ड इसके हाइपरसिक्रीशन, हाइपरसिक्रीशन से होने वाले जो डिजीज हैं वो डिस्कस कर रहा हूँ। Pituitary gland gigantism, hypersecretion of growth hormone causes abdomen abnormal growth. Gigantism जो आपको देखने को मिलेगा वो आपको इन्फेंट स्टेज के अंदर या चिल्ड्रंस के अंदर देखने को मिलता है। ड्वार्फिज्म जो होता है वो हाइपोसिक्रीशन से होता है और एक्रोमेगली जो होता है एडल्ट स्टेज के अंदर अगर हाइपरसिक्रीशन है तो एक्रोमेगली आपको देखने को मिलता है। फिर फर्दर डायूरेसिस कंडीशन, अगर आ, लगातार कंटिन्यूशन के अंदर यूरिन के डाइल्यूटेड यूरिन प्रोड्यूस होता है उसको डायूरेसिस बोलते हैं। इसको कम करने के लिए एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो है फर्दर रिलीज होता है। अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाए तो डायबिटीज इंसिपिड्स फर्दर कॉज होता है। क्लियर? नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें। थायराइड ग्लैंड, इसकी हाइपरसिक्रीशन और हाइपोसिक्रीशन से क्या होगा? हाइपोथायरॉयडिज्म से फर्दर गोइटर, जो जनरल हर किसी के अंदर आयोडीन की कमी से होने वाली डिजीज देखने को मिलती है, गलगंड रोग जिसको बोलते हैं। क्रिटिनिज्म, ये प्रेग्नेंट लेडी के अंदर प्रेजेंट जो फीटस होता है उसके अंदर आपको देखने को मिलता है, क्रिटिनिज्म बोलते हैं। आयोडीन की कमी से जो फीटल ग्रोथ है वो कम हो जाती है, मतलब मेंटल रिटार्डेशन आपको देखने को मिलता है, डेफ म्यूटिज्म देखने को मिलता है, स्किन एबनॉर्मेलिटीज देखने को मिलती है। इसके कुछ पॉइंट्स आपकी एनसीईआरटी मेंशन करती है। चैप्टर नंबर 22 के अंदर page number 1 2 3 4, 4 number page last जो पैराग्राफ है, मतलब लास्ट पैराग्राफ 3-4 लाइनें आपको देखने को मिलेगी, जिसके अंदर thyroid gland maximum physiological function को रेगुलेट करता है। उसमें से प्रेग्नेंट लेडी के अंदर क्रिटिनिज्म की जो है कंडीशन देखने को मिलती है फीटस के अंदर। तो वो सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। After that menstruation cycle abnormality adult female के अंदर देखने को मिलती है। हाइपरथायरॉयडिज्म की अगर बात करते हैं तो, तो एक्सोफ्थैल्मिक गोइटर और हाइपो सॉरी एक्सोफ्थैल्मिक गोइटर की अगर मैं हाइपोथायरॉयडिज्म से एक्सोफ्थैल्मिक गोइटर कोज होता है और एक्सोफ्थैल्मिक गोइटर जो होता है उसको गोइटर डिजीज भी बोलते हैं, जिसमें प्रोट्रूडेड आई आपको देखने को मिलती है। <clears throat> क्या देखने को मिलती है? प्रोट्रूडेड आई जो है वो आपको देखने को मिलती है। क्लियर? ये सारे पॉइंट्स I think clear हो गए होंगे। इसके बाद अपने डिस्कस करते हैं एड्रिनल ग्लैंड। एड्रिनल ग्लैंड के जो डिसऑर्डर्स है, हाइपोसिक्रीशन से क्या होगा? एडिसन डिजीज आपको देखने को मिलेगी और एड्रिनल ग्लैंड के हाइपोसिक्रीशन से एडिसन्स डिजीज आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद डिफाइन किया हुआ pancreas, hyperglycaemia, increase blood glucose level, prolonged hyperglycaemia, diabetes mellitus and hypoglycaemia, decrease blood glucose level, ये तीनों डिफाइन किए हुए आपकी एनसीईआरटी ने, ठीक है। लास्ट एंड फाइनल इस चैप्टर से जहां से क्वेश्चन इस साल आएगा, स्टार लगा रहा हूं मैं फिर से, मैंने आपको बोला कि कुछ ही एक ऐसे पॉइंट है इसमें चैप्टर में मैं वो स्टार मेंशन कर रहा हूं। इधर देखें, ये स्टार इस वजह से मेंशन किया जा रहा है कि straight forward nature, chemical nature पूछी जाती है कि पेप्टाइडल नेचर के कौन कौन से हैं, peptidal nature, polypeptide and proteinaceous जो हार्मोन होते हैं वो कौन कौन से हैं, ठीक है। सेकंड वन स्टीरोइडल हार्मोन कौन कौन से हैं, थर्ड वन आयोडोथायरोनिन आपको किस टाइप के देखने को मिलते हैं, अमीनो एसिड डिराइव्ड आपको डेरिवेटिव कौन से देखने को मिल रहे हैं, और सेकेंडरी मैसेंजर क्या क्या है, cyclic AMP, IP3, calcium DAG ये सेकेंडरी मैसेंजर है। और इसके अलावा स्टीरॉइड में कॉर्टिसोल, टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्राडायोल, प्रोजेस्टेरोन ये सब आपको देखने को मिल रहे हैं। Clear. And last and final amino acid derived के अंदर एपिनेफ्रिन, नोर एपिनेफ्रिन एंड थायराइड जो होते हैं वो सेमी स्टीरोइडल नेचर का होता है, थायरोक्सिन, जिसके अंदर आयोडोथायरोनिन आपको ये देखने को मिलता है। आप कहेंगे सर बाकी रिमेनिंग आपने नहीं पढ़े, जितने भी बाकी रिमेनिंग है वो सारे प्रोटीनिशियस हार्मोन की कैटेगरी के अंदर आते हैं। ये पॉइंट मैंने आपको बोला था कि इसको आप अच्छे से देख लेना कि यहाँ पर ANF, erythropoietin, gastrin, gastric inhibitory peptide, cholecystokinin, secretin and growth factors already define कर चुका हूं डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन के अंदर, किडनी वाले पॉइंट के अंदर, और एएनएफ भी यहाँ पे किडनी वाले पॉइंट के अंदर डिफाइन कर चुका हूं मैं। <clears throat> क्लियर। एंड आफ्टर दैट एक छोटा सा डायग्राम जिसके थ्रू आपको पता हो कि जब भी अपने बात करते हैं जो पोस्टीरियर पार्ट है उसका एक्सोनल सरफेस से डायरेक्टली अटैचमेंट होती है, डायरेक्ट रेगुलेशन इसके पोस्टीरियर पार्ट पे है। एंटीरियर पार्ट पे हाइपोफाइजियल पोर्टल सिस्टम के थ्रू रेगुलेट करता है हाइपोथैलेमस। क्लियर। यहां पर आपको ऑक्सीटोसिन एंड वैसोप्रेसिन सिंथेसाइज तो कहां होते हैं, हाइपोथैलेमस में। स्टोर एंड रिलीज कहां से होते हैं, आपके पोस्टीरियर पिट्यूटरी से। ये छोटे छोटे पॉइंट सारे आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। इसके साथ ही आपकी कंप्लीट होती है ये ह्यूमन फिजियोलॉजी, जिससे मिनिमम 14 टू 15 क्वेश्चन ओवरऑल पूरी कंप्लीट ह्यूमन फिजियोलॉजी से आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसके बाद जो अपने स्टार्ट करने वाले हैं twelfth NCERT first unit reproduction unit. और रिप्रोडक्शन यूनिट से आपके मैं अगर बात करता हूं तो रिप्रोडक्शन यूनिट, रिप्रोडक्शन यूनिट के अंदर आपको स्टार्टिंग के अंदर ये साइंटिस्ट, फाइव साइंटिस्ट ऊपर दिए हुए, फाइव साइंटिस्ट नीचे दिए हुए हैं। पंचानन महेश्वरी, जिन्होंने लैब के अंदर किस तरीके से एम्ब्रियो डेवलप किया जा सकता है उस टेक्निक को डिफाइन किया था बहुत अच्छे से। समझ में आते हैं बात। एम्ब्रियोलॉजी फादर जो है कंसीडर होते हैं। सारे पॉइंट्स क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। मिलते हैं आफ्टर 15 मिनट्स, फिर 15 मिनट्स का छोटा सा गैप, फिर फर्दर उसके बाद अपने कंटिन्यू करेंगे। <clears throat> ट्वेल्थ, ट्वेल्थ एनसीईआरटी के अंदर फर्स्ट यूनिट आपकी रिप्रोडक्शन यूनिट के साथ में।
तो फाइनली स्टार्ट करते हैं ट्वेल्थ एनसीईआरटी फर्स्ट यूनिट जो आपकी है रिप्रोडक्शन यूनिट। आपको बता देता हूँ, नीट एग्जाम की जब बात की जाती है तो नीट एग्जाम के अंदर अराउंड ऐसा बोला जाता है कि 60% जो आपका सिलेबस है, नीट एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं उसके अंदर जो 60% सिलेबस है वो पूरा कंप्लीट आपका इलेवेंथ एनसीईआरटी से, और 40% जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो ट्वेल्थ एनसीईआरटी से पूछे जाते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आपने देखे 60 एंड 40 का कोई हार्ड एंड फास्ट इस तरीके से कोई रेशियो बनाया हो, ऐसा नहीं है। इस पूरी कंप्लीट अगर ट्वेल्थ एनसीईआरटी की मैं बात करता हूँ तो हर एक यूनिट अपने में स्पेसिफिक है। इसकी जो सेकंड यूनिट है जिसके अंदर जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन की मैं बात करूंगा, मिनिमम 16 से 17 क्वेश्चंस लेकर के जाती है। ये सिंगल यूनिट 3 चैप्टर्स है ओनली, 3 चैप्टर्स 16 टू 17 क्वेश्चन। और आपको पता है लास्ट ईयर जो नीट एग्जाम हुआ था, नीट एग्जाम के अंदर जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन के single chapter molecular basis of inheritance single chapter से 11 क्वेश्चन आपके पेपर के अंदर थे। अगर आपने जो लास्ट ईयर का पेपर अच्छे से एनालाइज किया हो ना, अच्छे से जाकर के देखो, molecular basis of inheritance chapter से सिंगल चैप्टर से 11 क्वेश्चन मायने रखते हैं। तो अभी जो अपने स्टार्ट करने वाले हैं twelfth NCERT, straight forward simple easy है इन कंपैरेटिव टू इलेवेंथ, और वन बाय वन सारे चैप्टर्स अपने डिस्कस करेंगे। रिप्रोडक्शन यूनिट जो अपने डिस्कस करने वाले हैं, इस यूनिट से आपके रिप्रोडक्टिव हेल्थ के 3 क्वेश्चन फिक्स हैं,
वन टू टू क्वेश्चन आपके रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म से फिक्स है, and sexual reproduction in flowering plants and human reproduction, इन दोनों को मिलाकर अगर आप देखें सिक्स टू सेवन क्वेश्चन यहाँ से क्लियर कट जो है वो पूछे जाते हैं। ठीक है, तो वन बाय वन अपने स्टार्ट करते हैं रिप्रोडक्शन यूनिट से। बट उससे पहले मैं आप लोगों को मिलवाना चाहता हूं, मैं अकेला ही नहीं जाग रहा हूं आपके सपनों के लिए। एक छोटी सी बात मैं आपको बता देता हूं, जो कमिटमेंट, जो कमिटमेंट NEET KAKA JEE की टीम ने आप लोगों से किया हुआ है, वो कमिटमेंट पूरा करने के लिए डॉक्टर ए बी के सर भी मेरे साथ कंटिन्यूशन के अंदर यहाँ पर है। मैं मिलवाना चाहता हूँ आप सभी को सर से कि सर इतनी रात जो है आप लोगों के लिए मतलब जाग रहे हैं कि कौन पढ़ रहा है, कौन क्या कर रहा है, ये सारे आपको एक एक चीज़ जो है एनालाइज की जा रही है। देखिए आप।
एक्चुअली में, अ, जो भी लोग होते हैं जिनको अपने सपनों से प्यार होता है, उनको अक्सर रात को नींद नहीं आती है, ये आप देखिएगा। तो जो शायद ऐसे लोग हैं जिनको ये लगता है कि चलो ठीक है, जो चल रहा है वो ठीक है, और आ गए तो पढ़ लिए वरना सो गए, whatever it is, but those who love their dreams they hardly sleep at night. तो अभी आपका टाइम है कि आप रात को मत सोइए and you just keep doing the hard work, that's what is needed right now, so keep doing it, all the best. अभी सर प्रोसीड कर रहे हैं और पूरी शिद्दत के साथ में से पूरा करिएगा, है ना। All right, good night to everyone. Okay sir, please carry on now.
Okay, thank you sir. देखिए आप, आप लोगों को मैंने पहले ही बोला था कि NEET KAKA JEE की पूरी टीम आप लोगों के सपनों को साकार करने के लिए आप लोगों के साथ हर टाइम अवेलेबल है। इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ पूरी शिद्दत के साथ में एक एक चीज़, एक एक पॉइंट आप अच्छे से समझें। जो सेशन के अंदर अभी रिमेनिंग पॉइंट्स रहे हैं, पूरा ट्वेल्थ एनसीईआरटी अपने बिल्कुल आराम से करने वाले हैं, कुछ भी जल्दबाजी नहीं, क्योंकि नीट एग्जाम के अंदर आपको सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और उन क्वेश्चंस के बिहाफ पे आप काफ़ी कुछ कर जाओगे। समझ में आ रही है बात? एक एक पॉइंट जो आप अच्छे से एनालाइज कर लेना जो अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो वन बाय वन आगे प्रोसीड करते हैं। Everything is fine, I am audible to all of you? Yes please, I am audible to all of you? Okay, very good. Twelfth NCERT के अंदर फर्स्ट चैप्टर अच्छे से एनालाइज करें। Reproduction in organism, reproduction in organism से जो जनरल क्वेश्चन पूछा जाता है, बेसिक क्वेश्चन आता है यहाँ से, और इसको इस चैप्टर के अंदर नंबर ऑफ एग्जांपल्स हैं जो आपको याद रखने। इवन डायग्राम्स पे गारा का इसके अंदर जो एक डायग्राम दिया हुआ है जिसमें ग्लोब्यूल एंड न्यूक्यूल जो दिया हुआ है, अपर साइड के अंदर आपको न्यूक्यूल दिया हुआ है, लोअर साइड के अंदर ग्लोब्यूल, अपर साइड के अंदर आर्चिगोनिया को रिप्रेजेंट करता है, लोअर साइड के अंदर वो ग्लोब्यूल को रिप्रेजेंट करता है, मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता है। आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो जनरली पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वन बाय वन आगे देखें क्या इस चैप्टर के अंदर अपने को पढ़ना है। स्टार्टिंग के अंदर लाइफ स्पेन को डिफाइन किया गया है। किसको डिफाइन किया है? लाइफ स्पेन को। और इवन क्या होता है लाइफ स्पैन? बर्थ, बर्थ से फर्दर ग्रोथ, और ग्रोथ के बाद में फिर फर्दर नेचुरल डेथ देखने को मिलती है। ये पूरा कंप्लीट लाइफ स्पैन को डिफाइन करता है, ठीक है। फिर फर्दर उसके बाद अगर बात करें कि मैकेनिज्म की, अब जब अपने बात करते हैं पूरे कंप्लीट ऑर्गेनिज्म के अंदर कि मैकेनिज्म डिपेंड्स अपॉन, अब पूरा कंप्लीट बायोलॉजिकल प्रोसेस जो आपको देखने को मिलता है जिसके अंदर रिप्रोडक्शन की अपने बात करते हैं, तो रिप्रोडक्शन डिपेंड किस पे करता है? कंटिन्यूटी ऑफ स्पीशीज ये बनाए रखता है, जनरेशन आफ्टर जनरेशन अगर नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस हो रहे हैं तो उस जनरेशन के अंदर प्रेजेंट जो जेनेटिक मटेरियल है उसकी कंटिन्यूटी नेक्स्ट स्पीशीज के अंदर बनाए रखता है। तो वो किस पे डिपेंड करती है? ऑर्गेनिज्म के हैबिटेट पे डिपेंड करती है, डाइवर्सिटी ऑफ स्ट्रक्चर पे डिपेंड करती है, इंटरनल फिजियोलॉजी और एनवायरमेंटल फैक्टर्स पे। एनसीईआरटी ट्वेल्थ एनसीईआरटी के अंदर स्टार्टिंग के अंदर जब आप इसके अंदर प्रोसीड करेंगे तो page number one two three four, four number sorry page number one two three third number page पे सेकंड पैराग्राफ के अंदर ये फैक्टर्स मेंशन किए हुए हैं। अच्छे से ये सारे फैक्टर्स आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन, उसके बाद अप्रोक्सीमेट जो एज दी हुई है वो आपको पता होनी चाहिए। अप्रोक्सीमेट एज, अप्रोक्सीमेट डाटा है, ऐसा कोई फिक्स डाटा नहीं है, कोई किसी की एज आप फिक्स जो बता नहीं सकते कि ये चार घंटे, चार दिन, दो घंटे, तीन मिनट के बाद में डाई होने वाला है, ऐसा कुछ नहीं है। तो अप्रोक्सीमेट जो एज दी हुई है इस पे बेस्ड क्वेश्चन बहुत रेयर चांसेस हैं कि पूछे जाएं आपके नीट एग्जाम के अंदर। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब अच्छे से देखें जो पॉइंट डिफाइन किया जाता है, देखिए टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन, दो इसके अंदर आपको टाइप देखने को मिलते हैं, एक एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, एक सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन। यहां से जो स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछा जाएगा क्या है वो, कि एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन क्या होता है, सिंपल होता है। कैसा होता है ये? सिंपल होता है, रैपिड और फास्ट होता है, इसके अंदर माइटोटिक डिवीजन होते हैं। But sexual mode of reproduction के अंदर ये कैसा होता है? कॉम्प्लेक्स होता है, even in comparative to slow होता है, और मियोटिक और माइटोटिक डिवीजन इनके अंदर आपको देखने को मिलते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन आपको देखने को मिले। होगा क्या? क्या नंबर ऑफ पेरेंट इसमें वन होता है, इसमें क्या होता है वन और टू, इसमें गैमेट फॉर्मेशन होता है, गैमेट फॉर्मेशन होता है, इसमें गैमेट फ्यूजन नहीं होता, गैमेट फ्यूजन होता है। Type of cell division mitotic, mitotic and meiotic. Condition for occurrence mostly favourable, identical to parent hydra and planaria के अंदर, और यहाँ पे नॉन आइडेंटिकल ऑफस्प्रिंग्स फैरेटिमा आपको देखने को मिलता है। ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए regarding to the sexual mode of reproduction and asexual mode of reproduction. After that एग्जाम्पल्स, एडवांटेज की अगर मैं बात करता हूँ, डिसएडवांटेज की अगर बात की जाए, सिंपल प्रोसेस है, ये कैसा है, अगर, अ, सिंपल प्रोसेस है और रैपिड प्रोसेस है, जबकि यहाँ पे अगर बात करें contribute to evolution significantly through the genetic recombination, variation cause होती हैं, वेरिएशन आप पे आपको देखने को नहीं मिलती। सिंपल डिफरेंसेस हैं, डिफरेंसेस आपको पता होने चाहिए। बस कुछ ही टाइम और, ये फर्स्ट टू यूनिट्स बहुत अच्छे से अपने को करनी है, नेक्स्ट के अंदर काफ़ी चीज़ें याद करने वाली है तो थोड़ा स्पीड चलेगा। इससे पहले देखो आपको मैं बता देता हूं कि एक पॉइंट को डिफाइन करने में अगर मैं एक मिनट लेता हूं तो 380 पॉइंट्स को डिफाइन करने में 380 मिनट्स मिनिमम आप मान के चलें, ये तो आपको लगेंगे ही लगेंगे। और फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं <clears throat> session, अ, जो है वर्थफुल नहीं है आप लोगों के लिए, तो आप इजी रह सकते हैं, बट उससे आपका जो गोल आपने जो सोचा हुआ है ना वो ईजिली अचीव नहीं होने वाला है। आपको बता देता हूँ, थोड़ी सी शिद्दत के साथ में, मेहनत के साथ में आपको डटे रहना है। समझ में आ रही है बात? Last but not least, twelfth NCERT अपने स्टार्ट कर चुके हैं, अच्छे से देखें क्या है इसके बाद। नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है, इसके अंदर जो अपने को पढ़ना है वो क्या होता है कि एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के टाइप। टाइप के अंदर आपको फीजन, फीजन के एग्जांपल पता होने चाहिए। फीजन के अंदर बाइनरी फीजन और multiple fission, binary fission in amoeba, multi fission in amoeba. जो मल्टीपल फीजन है वो आपको प्लाज्मोडियम के अंदर भी देखने को मिलता है। इसके अंदर एंसिस्टेशन, स्पोरुलेशन जो प्रोसेस होता है वो आपको देखने को मिलेगा, एंसिस्टेशन, स्पोरुलेशन, ठीक है। वो सारे पॉइंट आपको अच्छे से कंसीडर करके चलने हैं in case of fission. Fragmentation जो होगा उसका एग्जांपल हाइड्रा, हाइड्रा के अंदर बड बनेगी और आफ्टर that वो फ्रेगमेंटेड होकर के अलग होगी, पूरे कंप्लीट हाइड्रा की फॉर्मेशन करती है। और बडिंग की अगर बात करें तो एक्सटर्नल और इंटरनल ये बडिंग आपको देखने को मिलती है। एक बात और बताता हूं मैं आपको कि जब यहां पे बात की जाती है कि, अ, फेवरेबल और अनफेवरेबल, फेवरेबल कंडीशन में तो बाइनरी फिशन होता है, बट अनफेवरेबल कंडीशन में मल्टीपल फिशन आपको देखने को मिलता है। और इस कंडीशन के अंदर एक पॉइंट आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है कि सबसे पहले, अ, एंसिस्टेशन होगा, थ्री लेयर्स के कोट बनेगा, फिर फर्दर, अ, स्यूडोपोडियोस्पोर की फॉर्मेशन होगी, फिर फर्दर वो स्पोरुलेशन ब्रस्ट आउट होकर के फेवरेबल कंडीशन आने पर बाहर की तरफ जो स्यूडोपोडियोस्पोर रिलीज कर करके each and every pseudopodiospore further develops in amoebae. Next one, external budding आपको देखने को मिलती है हाइड्रा के अंदर। अगर हाइड्रा की स्ट्रक्चर की मैं बात करता हूं तो हाइड्रा के अंदर इस तरीके से एक्सटर्नल बडिंग, ठीक है, और ये अपर साइड के अंदर आपको क्या देखने को मिलेंगे, टेंटिकल्स। बट इंटरनल बडिंग की अगर बात की जाए तो एग्जांपल क्या है उसका, स्पॉन्जेस के अंदर आपको इंटरनल बडिंग देखने को मिलती है, जेम्यूल्स जो होते हैं उसका एग्जांपल है। नेक्स्ट वन, अब अच्छे से एनालाइज करें क्या है <clears throat> breeding. इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, कॉन्टिन्यूस ब्रीडर और सीजनल ब्रीडर, कॉन्टिन्यूस ब्रीडर और सीजनल ब्रीडर्स, ऐसे ऐसे, अ, एनिमल्स कॉन्टिन्यूस ब्रीडर जो थ्रू आउट ऑफ लाइफ जिनके अंदर ब्रीडिंग सीजन रहता है, प्राइमेट्स जो होते हैं like hen, poultry birds in captivity, और specific breeding season elephant, birds, horse, cow and goat. Simple सी बात है, प्राइमेट एंड नॉन प्राइमेट। जो प्राइमेट होते हैं उनके अंदर कंटिन्यूस ब्रीडिंग देखने को मिलती है, नॉन प्राइमेट के अंदर सीजनल ब्रीडिंग होती है। जिनके अंदर थंब होता है वो प्राइमेट होते हैं, जिनके अंदर थंब नहीं होता वो प्राइमेट नहीं होते। एग्जाम्पल रटने की जरूरत नहीं है।
प्राइमेटा, क्या एलिफेंट कोक की बोतल को पकड़ सकता है? नहीं पकड़ सकता। क्या काउ कोक की बोतल को पकड़ सकती है? नहीं पकड़ सकती। क्या हॉर्स कोक की बोतल को पकड़ सकता है? नहीं पकड़ सकता। That's why they is all are non primates. समझ में आती है बात? इस तरीके से आप अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं। After that oestrus cycle and oestrus cycle, जो जो कंटिन्यूस ब्रीडर होते हैं उनके अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल देखने को मिलता है, और जो डिसकंटिन्यूस ब्रीडर होते हैं उनके अंदर ओएस्ट्रस साइकिल आपको देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये पॉइंट्स आपको I think clear हो गए होंगे। और छोटे-छोटे पॉइंट्स जो हैं और अच्छे से आप देखें। गैमेट ट्रांसफर, गैमेट ट्रांसफर की अगर बात की जाए तो गैमेट ट्रांसफर के अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन और external fertilization. Gamete transfer enable bringing together male and female gamete physically leading to the fertilization. अब एक्सटर्नल भी हो सकता है, इंटरनल भी, internal within female body, external outer environment के अंदर। अब आउटर एनवायरनमेंट के अंदर अगर कंटिन्यूशन के अंदर फर्टिलाइजेशन आपको देखने को मिलेगा तो मोस्ट एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर आपको देखने को मिलता है। और इनके अंदर पता है क्या रहता है कि एडवांटेज और डिसएडवांटेज है इसके। डिसएडवांटेज ये कि आपको नंबर ऑफ फीमेल या मेल गैमेट जो है वो प्रोड्यूस करने पड़ते हैं, बट फीमेल गैमेट इनकम्पैरेटिवली कम होते हैं, मेल गैमेट बहुत सारे होते हैं, प्रीडेटर्स कहा जाते हैं ना एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में, इस वजह से। तो वही है कि offsprings are the external vulnerable to the predators threatening their survival to adulthood. But in case of internal fertilization, fertilization occurs in the body and mostly reptiles and mammals के अंदर ये आपको देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट क्लियर हो जाएं। आफ्टर that इस चैप्टर के अंदर आपको पढ़ना है कि हर्माफ्रोडाइट कंडीशन किस किस में मिलती है, यूनिसेक्सुअल क्या कौन कौन से हैं। यूनिसेक्सुअल आपका कॉकरोच, और बाइसेक्सुअल जो कंडीशन देखने को मिलती है वो लीच, अर्थवॉर्म एंड स्पॉन्जेस के अंदर आपको बाइसेक्सुअल कंडीशन देखने को मिलेगी। क्लियर कट पता होना चाहिए, जो जो पॉइंट मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सारे पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आने चाहिए। नेक्स्ट वन, और क्या पूछा हुआ है इस चैप्टर से लास्ट एंड फाइनल जो आपसे पूछा जा सकता है ओवीपेरस एंड विविपेरस, कि ओवीपेरस जो ओ, क्या करते हैं डायरेक्टली ओवा प्रोड्यूस करते हैं, और विविपेरस जो डायरेक्टली यंग वंस को बर्थ करते हैं। एक लाइन बता देता हूं, इसी चैप्टर के सेकंड लास्ट पेज पे जाइगोट में लिखा हुआ है कि zygote is a vital link between two generation. तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर पता होना चाहिए। एक पॉइंट आपको क्रिस्टल क्लियर पता होना चाहिए कि जाइगोट जो होता है टू जो सक्सेसिव जनरेशन के बीच में एक वाइटल लिंक की तरह वर्क करता है। और उससे पहले सारे पॉइंट जो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं। चैप्टर नंबर टू के अंदर प्रोसीड करते हैं। Chapter number two, sexual reproduction in flowering plants. Sexual reproduction in flowering plants के अंदर चार जो आपको लेयर्स देखने को मिलती है। सबसे पहले मैं एंथर की फोर लेयर्स की मैं बात करूंगा। इन फोर लेयर्स के अंदर फोर लेयर्स का वर्क इस डायग्राम से आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा। इन चारों लेयर का वर्क आपको पता होना चाहिए। सबसे आउटर साइड के अंदर आपको एपिडर्मिस, आफ्टर that आपको क्या देखने को मिलती है, Endothecium, epidermis, endothecium, middle layer और सबसे इनर साइड के अंदर, अगर मैं सबसे इनर साइड के अंदर बात करता हूं तो क्या मिलेगी? टेपिटम, जो आपको यहाँ पर स्पोरेंजिया, नंबर ऑफ स्पोरेंजिया आपको यहाँ पे जो देखने को मिलते हैं, ये बोल सकते हो कि जहाँ पे जो माइक्रोस्पोर की फॉर्मेशन होगी, जो सेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं, उन सेल्स को कवर करती है tapetum, middle layer, endothecium and epidermis. ठीक है, ये चारों लेयर के वर्क आपको अच्छे से पता होना चाहिए। न्यूट्रिटिव लेयर कौन सी है, प्रोटेक्टिव लेयर कौन सी है, जिनके अंदर सिनोसिटिक कंडीशन देखी जा सकती है टेपिटल लेयर्स के अंदर, तो वो सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए जो आपकी एनसीईआरटी के अंदर डिफाइन क्यों है। <clears throat> क्लियर। नेक्स्ट वन, इसके बाद सेकंड नंबर की पोलन ग्रेन की जब अपने बात की जाती है और लास्ट के अंदर मैच्योरिंग जो मैच्योर पोलन ग्रेन जब बनता है तो उसके अंदर एक वेजिटेटिव सेल होती है, एक जनरेटिव सेल होती है। वेजिटेटिव सेल के अंदर आपको माइटोटिक डिवीजन देखने को मिलते हैं, जो बाद में सॉरी इन सेल के अंदर आपको जो डिवीजन देखने को मिलते हैं, जनरेटिव सेल के अंदर डिवीजन के बाद में फिर फर्दर किसकी फॉर्मेशन होती है, गैमेट्स की फॉर्मेशन होती है। अब पोलन ग्रेन से अगर बात करें तो एक से दो गैमेट बनते हैं। कितने गैमेट बनते हैं? एक से दो बनते हैं। और वेजिटेटिव सेल डिजनरेट होकर के वो एज एन न्यूट्रिटिव मटेरियल के फॉर्म में यूज में आ जाती है। एक्साइन एंड इंटाइन, एक्साइन जो होती है वो स्पोरोपोलेन की बनी होती है। अगर मैं मोनोकोट की बात करता हूँ तो मोनोकोट के अंदर एक ही साइट ऐसी होती है जहां से पोलन ट्यूब बाहर निकल सकती है, जबकि डाइकोट के अंदर तीन ऐसी साइट होती है जहां से पोलन ट्यूब जो है वो बाहर निकल सकती है, तो उसको बोला जाता है एक्साइन और इंटाइन की अगर बात की जाए तो डाइकोट के अंदर तीन साइट ऐसी है जहां से पोलन ट्यूब जो है वो बाहर की तरफ निकल सकती है। समझ में आ रही है बात? ये पॉइंट, ये ट्राइकोपोनलेट और फर्स्ट वाला मोनोकोपोलेनेट पोजीशन को डिफाइन करता है। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। नेक्स्ट वन वाइबिलिटी, वही पॉइंट डिस्कस कर रहा हूं जो आपके स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। Viability, viability of the pollen grain, rice, wheat, इनके अंदर थर्टी मिनट्स रहती है। लेग्यूमिनेसी एंड रोजेसी फैमिली और सोलेनेसी फैमिली के अंदर नंबर ऑफ मंथ्स तक जो आपको देखने को मिल सकती है। Pollen tablet and syrup athletes and race horses घोड़ों के लिए जो उनको यूज किया जाता है। Allergic pollen parthenium and carrot grass. ये चार पॉइंट आपको अच्छे से डिफाइन किए हुए हैं। इन चारों पॉइंट पे बेस्ड आपके नीट एग्जाम के अंदर सीधा क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड। क्लियर? <clears throat> और अच्छे से याद होना चाहिए, आपको समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट वन अगर मैं बात करता हूं, ये देखें गाइनोशियम की अगर बात की जाए तो गाइनोशियम के अंदर जो सारे पॉइंट्स हैं वो मैंने यहाँ पे डिफाइन करने की कोशिश की है। देखें सबसे पहली बात, ये as an as an represent होता है गाइनोशियम, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को आपको डिफाइन करता है, और मोनोकार्पलरी और मल्टीकार्पलरी आपको कंडीशन इसके अंदर देखने को मिल सकती है। मोनोकार्पलरी कंडीशन और मल्टीकार्पलरी कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। फर्स्ट वन जो आपको हिबिस्कस की पिस्टल देखने को मिल रही है। सेकंड नंबर मल्टीकार्पलरी सिनकार्पस, ये कौन सी कंडीशन है? सिनकार्पस कंडीशन है पेपावर के अंदर, और माइचीलिया के अंदर एपोकार्पस कंडीशन। ये एग्जाम्पल लोटस और उधर मस्टर्ड उनके साथ में आपको याद रखने हैं, गड़बड़ मत करना। इलेवंथ एनसीईआरटी के अंदर चैप्टर नंबर फाइव में मैंने डिफाइन किया था। फर्स्ट वन किसको डिफाइन कर रहा है? गुड़हल, चाइना रोज के अंदर जो आपको देखने को मिलता है। Second number Papaver somniferum, third number Michelia plant के अंदर आपको देखने को मिलता है। समझ में आ रही है बात?
होता क्या है कि अगर सारी की सारी जितनी भी पिस्टिल वो आपस में फ्यूज हो जाती है सिनकार्पस, और फ्री है तो वो एपोकार्पस कंडीशन को डिनोट करता है। नेक्स्ट वन, सिंगल ओवरी किन किन के अंदर देखने को मिलती है? वीट प्लांट के अंदर, पैडी के अंदर, मैंगो के अंदर। Many papaya, watermelon and orchids. Seed से देख लो ना, सीड से पता चल जाएगा। जिन स्टूडेंट्स को याद नहीं रहता कि सर कैसे याद करें, सीड से पता चल जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट, अब देखें इसके बाद पोलिनेशन। पोलिनेशन की जब बात की जाती है, पोलिनेशन की जब बात की जाती है, pollen plant like viola, common pansy, oxalis and commelina produce two type of flower, chasmogamous and cleistogamous. Cleistogamous कभी नहीं खिलते, चैस्मोगैमस एंड क्लिस्टोगैमस दोनों आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि वायोला, कोमेलाइना, ऑक्सैलिस किसके एग्जाम्पल हैं। समझ में आ रही है बात? और इनके अंदर आपको सेल्फ फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है, और इवन जो फ्लावर ओपन अपर साइड में प्रेजेंट होते हैं, सोइल अंडर सोइल जो कभी नहीं खिलते हैं वो, और जो अपर साइड के अंदर प्रेजेंट होते हैं वो, ये सभी आपको ऑक्सैलिस के अंदर, कोमेलाइना और वायोला के अंदर देखने को मिलता है। Anemophily commonly corn cob and grasses के अंदर आपको इस टाइप का पॉलिनेशन देखने को मिलेगा वाया विंड। हाइड्रोफिली की अगर बात करते हैं तो Vallisneria and Hydrilla fresh water and Zostera marine sea grasses के अंदर आपको हाइड्रोफिली के थ्रू फर्दर पॉलिनेशन देखने को मिलता है। Last and final, water hyacinth and water lily, pollination by wind और इंसेक्ट। नीट एग्जाम के अंदर टू टू थ्री टाइम ये question statement wise simple direct पूछा जा चुका है। ये सारे एग्जाम्पल पॉलिनेशन के रिगार्डिंग आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट वन, अच्छे से एनालाइज करें। बायोटिक एजेंट के अंदर क्या क्या आता है? बायोटिक एजेंट के अंदर आपको देखने को मिलेगा बीज देखने को मिलेंगी, butterfly, fly, beetle, wasp and moth, bird, sunbird, humming bird, bat, primates, lemur and arboreal, जो आपको देखने को मिलता है ट्री ड्वेलिंग, रोडेंट्स, रेप्टाइल्स, ये सारे के सारे एज एन एजेंट की फॉर्म में वर्क करते हैं, पोलिनेटिंग एजेंट की फॉर्म में। Pollination by insect and Amorphophallus six feet flower tallest जो फ्लावर आपको देखने को मिलता है, and moth species and yucca. ये सारे एग्जाम्पल्स क्लियर कट, जो जो जैसे जैसे मैं एग्जाम्पल लिख रहा हूँ आपके दिमाग में कैलकुलेशन चलनी चाहिए कि कहाँ कहाँ ये एनसीईआरटी के अंदर दिए हुए हैं। After that unisexual flower and bisexual flower मैं इसके अंदर डिफाइन कर रहा हूँ। आप कहेंगे सर मोनोइशियस एंड डायोशियस, ये सारी कंडीशन, जितने भी एग्जांपल्स हैं वो सारे एग्जांपल्स मैंने यहाँ पे ले लिए हैं। इस चैप्टर से जो जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं या तो एग्जांपल बेस्ड लास्ट के अंदर जो आपको दिया मोनोइशियस कौन कौन से हैं, castor, maize, cucurbits and coconut, और dioecious papaya and date palm, जिसके अंदर आपको सिंगल पपाया और डेट पाम, ये डायोशियस जो है जिसके अंदर <clears throat> मेल एंड फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं। सीड फॉर्मेशन, फॉर्म सीड किसकी ओव्यूल से फर्दर फॉर्म होता है, सीड फ्रॉम ओव्यूल। और नॉन एल्बुमिनस सीड के अंदर किस में मिलते हैं, डाइकोट्स के अंदर pea, groundnut and wheat, and albuminous seed wheat, maize, barley, castor and coconut. Castor dicot है बट कैसा मिलता है, कैसा मिलता है, एल्बुमिनस सीड है। मैंने अभी आपको बताया था कैस्टर के अंदर एल्बुमिनस सीड आपको देखने को मिलते हैं, एंडोस्पर्मिक सीड होते हैं। No doubt castor is a dicot plant, but इसके अंदर आपको एक्सेप्शनली, एक्सेप्शनली क्या मिलता है, क्या मिलता है? Endospermic seed. फ्लैशी फ्रूट की कैटेगरी के अंदर guava, orange and mango. Dry fruit में groundnut and mustard. False fruit के अंदर apple, strawberry and cashew nut. Parthenocarpic fruit के अंदर banana and pineapple and drupe fruit में मैंगो एंड कोकोनट। ये टाइप्स ऑफ फ्रूट जो जितने यहाँ पे डिफाइन किए हुए हैं, एनसीईआरटी के अंदर जो दिए हुए हैं वो सारे मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिए हैं ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन किसी भी वे में गलत ना हो। इनको नोट कर लें अलग अलग, इन सभी को अच्छे से नोट कर लें, एक साथ सॉर्टेड कर करके ये सारे के सारे आपको दे दिए। 101% आपको यहाँ पे मैंने क्या बोला, स्टार मैं किसी किसी पे लगाता हूँ, समझ में आ रही है बात? It means most important point यहां से आपके नीट एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, वो पॉइंट मैंने यहाँ पे आपको डिफाइन कर दिया है। क्लियर? नेक्स्ट वन अच्छे से देखें क्या है। Next point apomixis, last and final point इस चैप्टर से जो पूछा जाता है वो एपोमिक्सिस के बारे में जनरली पूछ लिया जाता है। क्या पूछा जाता है देखिए इधर, apomixis, some species of Asteraceae grasses, Asteraceae grasses के अंदर आपको देखने को मिलता है, पोएसी एस्ट्रेसी ग्रासेस के अंदर ये देखने को मिलेगा। Polyembryony many citrus and mango varieties के अंदर ये आपको देखने को मिलेगा। Parasitic species Orobanche striga, straight forward फिर से star Orobanche striga, lupine Lupinus arcticus excavated from the Arctic tundra, 10,000 year की इसके अंदर डोरमेंसी थी और recent record of 2000 year old viable seed of a date palm Phoenix and Phoenix dactylifera discovered from the King Herod place near to the Dead Sea. Important point जो है वो सारे मैंने आपको यहाँ पे डिफाइन कर दिए हैं। जो जो पॉइंट सॉर्ट कर करके लिख सकता था, जितने पॉइंट इस चैप्टर से स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे जाते हैं वो सारे पॉइंट आपके सामने हैं। और एक बात और बता देता हूं, यही नहीं रुकना है अपने को, इसके बाद भी मैं आप लोगों के लिए मैटर लेकर के आऊंगा जिसके थ्रू आपकी जो तैयारी है उसमें किसी भी तरीके से सिंगल क्वेश्चन जो आपका गलत नहीं होना चाहिए। पूरी एनसीईआरटी Gun Shot के थ्रू आपको टीच कर दिया, आपको अच्छे से पढ़ा दी है। ये उसका सॉर्टेड फॉर्म आपको देखने को मिल रहा है जो इस साल के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा भी छोटे छोटे सेशंस जिसके अंदर जितने भी एनसीईआरटी के अंदर सारे ग्राफ्स दिए हुए हैं, वो सारे ग्राफ एक साथ में कैसे आप एनालाइज करें, जितने भी ग्राफ्स दिए हुए हैं टोटल, जितनी भी टेबल्स दी हुई हैं, वो सारा मैटर जो आपको मिलने वाला है एक साथ। छोटे छोटे सेशन होंगे 1 our, one and half an hour के, जिसके अंदर ये सारी चीज़ें फटाफट आपकी सॉर्ट होती जाएगी, फिक्स क्वेश्चन होते जाएंगे कि कैसे कैसे सारी चीज़ें फिक्स होगी। और उसके बाद अपने प्रोसीड करेंगे नेक्स्ट, जो आपका एक छोटी सी चीज़ बताऊंगा कि स्टूडेंट क्यों रह जाते हैं पीछे, क्यों जो है क्वेश्चन गलत करते हैं, स्टेटमेंट वाइज वाइज क्वेश्चन जो क्यों गलत किए जाते हैं, वो सारे छोटे छोटे पॉइंट जो मैं डिस्कस करूंगा। क्लियर?
ओके, तो अपने आगे प्रोसीड करते हैं। देखें नेक्स्ट, इसके बाद जो अपना नेक्स्ट चैप्टर है वो है ह्यूमन रिप्रोडक्शन। अब ह्यूमन रिप्रोडक्शन के अंदर जब मैं प्रोसीड करूंगा तो छोटे-छोटे पॉइंट्स, अगर ह्यूमन रिप्रोडक्शन की बात की जाती है तो यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा जाता है, बेसिकली यहाँ से जो क्वेश्चन पुट किया जाता है वो क्वेश्चन किस बिहाफ पे पुट किया जाता है। स्टार्टिंग के अंदर male and female reproductive structure पे बहुत रेयर क्वेश्चन आते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर बोल रहा हूँ, सुने, प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन टेस्टिस। अगर मैं बात करता हूँ मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की, तो मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर के अंदर प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या होता है? Primary reproductive organ testis. Testis की इंटरनल स्ट्रक्चर पूरी कंप्लीट आपके सामने है, अच्छे से देखें इसको कि टेस्टिस के स्ट्रक्चर के अंदर ये seminiferous tubule 1 2 3 testicular lobule आपको देखने को मिल रहा है। सेकंड वन किसको डिफाइन कर रहा है? ये टेस्टिकुलर लोब्यूल को। ये पॉइंट आप अच्छे से एनालाइज कर लें। ये जो सेकंड पॉइंट यहाँ पे डिफाइन कर रहा है ये किसको डिफाइन कर रहा है? Testicular lobule. ये टेस्टिकुलर लोब्यूल को डिफाइन कर रहा है और ये इसके बीच में प्रेजेंट सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ये क्या है? Seminiferous tubules. Testicular lobule 200 to 250 आपको इन ईच टेस्टिस देखने को मिलता है। एंड आफ्टर that यहाँ पे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल इन साइड के अंदर होती है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से further, uh, tubuli recti, rete testis, vasa efferentia, epididymis and vasa deferentia जो अपर साइड में जाकर के लूप बनाएगी। क्लियर? ये पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। फिर उसके बाद अगर अपने डिस्कस करते हैं छोटे-छोटे पॉइंट्स, देखें क्या है कि 1 2 3 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होंगी, टेस्टिकुलर लोब्यूल 250 के अराउंड होंगे। पूरा कंप्लीट अगर मैं बात करता हूं तो आपको यहां पर कवरिंग देखने को मिलती है। जो स्क्रोटल, स्क्रोटम होता है, स्क्रोटम के अंदर स्क्रोटल सैक होगा जिसमें 3 लेयर्स होंगी, tunica vaginalis, tunica albuginea, tunica vasculosa. Clear? फिर फर्दर अगर मैं इसको कट कर करके देखता हूं तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल मुझे कुछ ऐसी देखने को मिलती है जिसके अंदर ट्यूब्यूल है, ट्यूब्यूल के अंदर कॉलमनर सेल है और क्यूबॉइडल है। क्यूबॉइडल तो फर्दर स्पर्मेटोगोनिया होगा और जो सर्टोली सेल्स हैं वो फर्दर न्यूट्रिटिव मटेरियल की फॉर्मेशन करेगी। स्पर्मेटोगोनिया जो होंगे वो फर्दर टेस्टोस्टेरोन के इन्फ्लुएंस के अंदर स्पर्म की फॉर्मेशन करते हैं। ये सारे पॉइंट आप अच्छे से देख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है। और एक बात देखें आप अच्छे से, एक जो पॉइंट मैं आपको डिस्कस से, आपसे लोगों से डिस्कस करना चाह रहा हूं, इसकी ल्यूमन जो होती है, इस ल्यूमन के अंदर androgen binding protein Sertoli cell release करती है, जिससे टेस्टोस्टेरोन यहाँ पे एक्यूमुलेट होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस होती है। और स्पर्म का जो मैच्योरेशन होता है वो एफएसएच के हाथ में होता है। एफएसएच क्या करता है, स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ की फॉर्मेशन करवाता है। ये सारे पॉइंट क्लियर हो जाएं एनसीईआरटी के अंदर जो आपको गिवन है। रेगुलेशन अगर देखें तो रेगुलेशन के अंदर एलएच जो होता है वो जाकर के वो करता है लीडिंग सेल पे, लीडिंग सेल से टेस्टोस्टेरोन सिक्रेट होता है और ये टेस्टोस्टेरोन फर्दर जाकर के एक्यूमुलेट होता है in the in the lumen of seminiferous tubule. Sertoli cells जो होती हैं, Sertoli cell further androgen binding protein को रिलीज करती है, इनिबिन को रिलीज करती है और एंटी मुलेरियन हार्मोन को रिलीज करती है। ये तीनों के तीनों हेल्प करते हैं फर्दर स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस में। एक्सेस स्पर्मेटोजेनेसिस होता है तो ये जाकर के ब्लॉक करता है और एक्सेस स्पर्मेटोजेनेसिस होता है तो जाकर के ये पूरी पाथवे को ब्लॉक करता है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर रहे, क्रिस्टल क्लियर, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट वन अच्छे से देखें, क्या पॉइंट है? फिर फर्दर उसके बाद अगर अपने डिस्कस करते हैं तो स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस ये आपको पता होना चाहिए, डिफाइन कर चुका हूं मैं मियोसिस के अंदर कि spermatogonia, primary spermatocyte, homologous chromosome separate out, secondary spermatocyte, sister chromatid separate out होकर के स्पर्मेटिड बनाते हैं और इनसे स्पर्मेटोजोआ की फॉर्मेशन होगी। ये पॉइंट क्लियर हो जाए। और यहाँ पर पूरा डिफरेंशिएशन पैटर्न आपको डिफाइन किया हुआ है जिसके अंदर spermatocyte, secondary spermatid and spermatozoa, two N होती है ये, ये एन होती है, ये एन टाइप होते हैं। क्लियर? ओके, तो अपने आगे प्रोसीड करते हैं। अब <clears throat> फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर यूट्रस की स्ट्रक्चर आपको बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाए। यूट्रस के अंदर पूरा कंप्लीट जो फेलोपियन ट्यूब, उसके अंदर मिलने वाली जो फिम्ब्री, फिम्ब्री से ओस्टियम कैसे एंट्री लेगा, इन्फंडिबुलम की एंट्री, इन्फंडिबुलम से फर्दर किस तरीके से डेवलपिंग ओवम जो है इसके अंदर एंट्री लेंगे, ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। एंड आफ्टर that, after that अपने बात करते हैं कि जो ओवा होता है वो कोलमनर, यहाँ पे सिलिएटेड कोलमनर एपिथेलिया की वजह से एम्पुलरी रीजन में आता है, जहाँ पे फर्दर आपको क्या देखने को मिलता है, फर्टिलाइजेशन। क्लियर? अब आ जाइए next and most important point, जहां से इस साल इस चैप्टर से क्वेश्चन आने लायक है और क्वेश्चन 101% आपको देखने को मिलेगा। स्ट्रेट फॉरवर्ड मैं आपको डिस्कस कर रहा हूं, ये रहा कि यहां पर fertilization 2 cell, 4 cell, 8 to 16 cell stage और जाकर के फिर फर्दर ब्लास्टुला एंड ब्लास्टोसिस्ट, ये ब्लास्टोसिस्ट जाकर के यहाँ पे इंप्लांट होता है। ये आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। ये पूरा कंप्लीट ब्लास्टोसिस्ट की स्ट्रक्चर डिफाइन की हुई है और 8 to 16 cell stage in human being morula को डिफाइन करता है। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं रिगार्डिंग टू द इम्प्लांटेशन। ठीक, नेक्स्ट वन, फिर फर्दर इस चैप्टर से अगर अपने बात करते हैं pregnancy and embryonic development. Pregnancy and embryonic development में, डेवलपमेंट में आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि जो न्यूरोएंडोक्राइनल मैकेनिज्म के थ्रू इनके अंदर पार्चुरेशन प्रोसेस होगा और फुल्ली डेवलप जो फीटस होता है प्लासेंटा के through and fully develop foetus के थ्रू इसके अंदर फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स आपको देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। आपको बता देता हूँ इस यूनिट के बाद में जो यूनिट आने वाली है ना, 15 क्वेश्चन आते हैं उससे। अभी मैंने आप लोगों को बताया 15 क्वेश्चन सिंगल यूनिट से, तो पेशेंस रखें आप अच्छे से, वो जल्द ही अपने डिस्कस करने वाले हैं। Next unit genetics and evolution, छोटी छोटी ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे सोल्व होना स्टार्ट हो जाएंगे। क्लियर? अच्छे से देखें। ऊजेनेसिस अगर आपको अच्छे से देखना है तो ऊजेनेसिस के अंदर एक छोटा सा पॉइंट आप अच्छे से देख लें <clears throat> जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि स्टार्टिंग के अंदर ऊजेनेसिस प्रोसेस के अंदर ऊगोनिया जो होती है वो प्राइमरी ऊसाइट अरेस्टेड होती है डिप्लोटीन स्टेज के अंदर, प्रोफेज फर्स्ट की डिप्लोटीन स्टेज में जाकर के अरेस्टेड हो जाती है फीटस के अंदर। ठीक है, after that in adult stage, puberty stage के अंदर वही मेटाफेज सेकंड स्टेज में आकर के अरेस्टेड होती है जब, जब वहां से सेकेंडरी ऊसाइट से ओवम रिलीज होता है। ये पॉइंट आपको अच्छे से ध्यान रखना है किसके रिगार्डिंग, ये पूरा कंप्लीट यहाँ पे जो ऊजेनेसिस प्रोसेस, उसके रिगार्डिंग ऊजेनेसिस प्रोसेस के अंदर primary oocyte, secondary oocyte, primary oocyte in primary follicle, primary oocyte in secondary follicle, primary oocyte in tertiary follicle and after that secondary oocyte in tertiary follicle. ये सारे पॉइंट्स आपकी एनसीईआरटी ने क्लियर कट डिफाइन किए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद आप अच्छे से एनालाइज करें इस चैप्टर के अंदर जो आपको फाइनली पढ़ना है। हॉर्मोन्स ड्यूरिंग प्रेगनेंसी किस किस टाइप के हार्मोन्स आपको देखने को मिलते हैं, वो सारे हार्मोन्स यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं, अच्छे से देख लें क्या है। एम्ब्रियो एंड फीटस, अगर प्लासेंटा की फॉर्मेशन होती है उसके बाद आप अच्छे से देखें कि act as an endocrinal tissue, HCG release होता है, एचपीएल रिलीज होता है, रिलैक्सिन रिलीज होता है, ठीक है। उसके बाद oestrogen, progesterone, cortisol, prolactin and thyroxine, ये सारे के सारे हार्मोन जो है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी एलिवेटेड फॉर्म के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर। फिर फर्दर अपने आगे अगर प्रोसीड करते हैं, देखें अच्छे से एनालाइज करें क्या है। आफ्टर गैस्ट्रुलेशन लेयर क्या क्या किस किस जो है आपकी एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म से बनेगा, वो सारे पॉइंट मैंने यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, आप देख लें। एक्टोडर्म से आपके स्किन, हेयर, नेल्स। एक बात बताऊं मैं याद रखने का तरीका, chapter number 16 digestion and absorption, chapter number 17 और चैप्टर नंबर 18, चाहे आपका गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक हो, रेस्पिरेटरी ट्रैक हो, ये सारे के सारे किससे बनते हैं? एक्टोडर्म से। सॉरी, इसके अंदर क्या होती है? एंडोडर्म से। रेस्पिरेटरी ट्रैक और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक। आपका body fluid and circulation and excretory organs वाला जो पॉइंट है, लोकोमोशन एंड मूवमेंट वाला चैप्टर जो है, इसमें मसल्स पढ़ते हो, स्केलेटन सिस्टम पढ़ते हो, ब्लड पढ़ते हो, हार्ट को पढ़ते हो, एक्सक्रीटरी सिस्टम को के अंदर आप नेफ्रॉन्स को पढ़ते हो, ये सारे किससे मिलकर बने होते हैं? ये मीजोडर्मल डिराइव्ड होते हैं जितने भी हैं, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 16 17 एंडोडर्म, 18 19 20, 18 19 20 मीजोडर्म, याद रखने का तरीका बता रहा हूं मैं आपको। उसके बाद चैप्टर नंबर 21 एक्टोडर्मल, आई एक्टोडर्मल, ईयर एक्टोडर्मल, इसके बाद आप देखें ब्रेन एक्टोडर्मल, न्यूरॉन्स एक्टोडर्मल। ये तरीका आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए जो मैंने बोला है। चैप्टर नंबर 16, 17, 18, 19, 20, 21 बहुत तरीके से आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखो इस तरीके से याद रखोगे तो आपको बहुत कुछ याद रहने वाला है। ये कहां तक रटते फिरोगे आप? अब कोई आपसे पूछे एक्सक्रीटरी सिस्टम पता है मीजोडर्म, सर्कुलेटरी सिस्टम पता है मीजोडर्म, रिप्रोडक्टिव सिस्टम पता है ovary and testis mesodermal derived होते हैं, समझ में आ रही है बात? अगर मैं मेसोडर्म की बात करता हूं, all body cavities, all connective tissue, blood vessels, lymphatic vessels, सारे के सारे नोटोकॉर्ड मेसोडर्मल डिराइव्ड होती है, इसमें आएगा। देखो मैं आपको बता रहा हूं, लंबे समय तक चीजों को याद रखना है, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ऐसे याद रखो आप तो याद रख पाओगे, अदरवाइज तो बहुत जो है प्रॉब्लम होती है इन चीजों को एक एक वर्ड को याद रखना। एक्टोडर्म में अब बॉडी के अंदर जो भी पार्ट, पूरी बॉडी में जो भी पार्ट एयर के टच में है ना, एयर के टच में एक्टोडर्मल डिराइव्ड होता है। नेल्स एयर के टच में, हेयर एयर के टच में, स्किन हेयर के टच में, एयर के टच में। सिंपल सा याद रखने का तरीका, बॉडी का जो पार्ट डायरेक्टली एयर के टच में है, this all are ectodermally derived, कुछ सोचना ही नहीं है। समझ में आ रही है बात? तो ये पॉइंट आप अच्छे से ध्यान रखना <clears throat> जो आपको हमेशा काम आएगा जीवन में। एमबीबीएस में जब सिलेक्ट हो जाओगे ना, सिलेक्ट होने के बाद फर्स्ट ईयर में एनाटॉमी ही पढ़ना है आपको पूरा, उसमें फिर से पढ़ना पड़ेगा ये सारे पॉइंट, तो क्लियर हो जाएगा आपको। नेक्स्ट वन, अब देखें नेक्स्ट लास्ट एंड फाइनल इस चैप्टर के अंदर जो अपने को देखना है वो है मेमोरी ग्लैंड। किसके बारे में? Mammary gland. अब मेमोरी ग्लैंड के अंदर जो क्वेश्चन आएगा, मैं फिर से बोलता हूं, कुछ ही एक ऐसे पॉइंट होते हैं जिन पे जाकर के मैं स्टार लगाता हूं। यहां पर पेक्टोरिस मेजर मसल्स जो होती हैं, जहां पर मेमोरी ग्लैंड प्रेजेंट होती है, और एक एलरी मसल्स प्रेजेंट होती है कॉकरोच के अंदर। हार्ट को, जो हार्ट होते हैं उनको मैनेज करने के लिए एलरी मसल्स और यहाँ पे पेक्टोरेलिस मसल्स, ये दोनों मसल्स आप अच्छे से ध्यान रख लेना। छोटा छोटा सारे पॉइंट जो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। क्लियर? इस चैप्टर के अंदर सारे छोटे छोटे पॉइंट्स जो है क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। <clears throat> नेक्स्ट वन, अब देखें इसमें सीक्वेंस क्या होता है। ट्यूब्यू पहले सबसे पहले एल्वियोलाई, सबसे पहले आपको इसका सीक्वेंस देखना है ना। सीक्वेंस के लिए मैं यहाँ पर आपके लिए एक छोटा सा पॉइंट है, ये एनसीईआरटी का डायग्राम आपका आपके सामने आ गया। इसमें सीक्वेंस देख लें। सबसे पहले क्या मिलेगी, ग्लैंडुलर टिश्यू इसके अंदर होता है, मेमोरी लोब देखने को मिलती है। मेमोरी लोब के अंदर क्या होगी, एल्वियोलस, एल्वियोलस के अंदर मेमोरी ट्यूब्यूल्स निकलती हैं, मेमोरी ट्यूब्यूल से मेमोरी डक्ट और मेमोरी डक्ट से फर्दर मेमोरी एम्पुला और लैक्टिफेरस डक्ट्स के थ्रू बाहर की तरफ मिल्क रिलीज होता है। तो ये सीक्वेंस आपको क्रिस्टल क्लियर अच्छे से पता होना चाहिए क्या है। समझ में आती है बात? <clears throat> एलरी जो मसल्स होती हैं, एलरी मसल्स की अगर मैं बात करता हूं, एलरी जो मसल्स होती हैं वो एलरी मसल्स आपको कॉकरोच के अंदर देखने को मिलती है। दो पॉइंट, पेक्ट्रो पेक्टोरिस मेजर और एलरी, ये दोनों आपको अच्छे से पता होने चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इस चैप्टर के बाद में नेक्स्ट चैप्टर जो आपका है वो क्या है, reproductive health. Reproductive health chapter को बहुत इजी एंड स्मूथ लेकर के मैं चलूंगा। यहां से नो डाउट क्वेश्चन तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ के अगर पूछे जाएंगे तो मेन जो क्वेश्चन पूछा जाता है रिप्रोडक्टिव हेल्थ से, इस साल जो आने लायक है एमटीपी और इनफर्टिलिटी टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड से पिछले साल आईयूडी से एक टॉपिक से दो क्वेश्चन थे, तो बहुत रेयर चांसेस हैं। कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड से बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। रिवाइज करवा रहा हूं अच्छे से, विद इन टेन मिनट आपका ये चैप्टर जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। टेन मिनट, सिर्फ टेन मिनट्स, अच्छे से देखें। फर्स्ट वन, पॉपुलेशन इंक्रीज कैसे हुई? उन्नीस सौ नाइनटीन सेंचुरी के अंदर, ट्वेंटियथ के अंदर, ट्वेंटी वन सेंचुरी के अंदर ये ये पॉपुलेशन आपको देखने को मिल रही थी। स्टार्टिंग के अंदर इंडियन पॉपुलेशन ये थी, वर्ल्ड की पॉपुलेशन टू बिलियन थी। वर्ल्ड की पॉपुलेशन सिक्स बिलियन हुई तो इंडिया की पॉपुलेशन वन बिलियन हुई। वर्ल्ड की पॉपुलेशन के अंदर ट्वेंटी परसेंट इंक्रीमेंट लगा तो इंडिया की पॉपुलेशन के अंदर भी ट्वेंटी परसेंट इंक्रीमेंट लगा, तो वन पॉइंट टू बिलियन इंडिया की पॉपुलेशन इन टू थाउजेंड इलेवन के अंदर देखने को मिल रही थी। अभी चल रहा है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू और आप भी अच्छे से जानते हैं सारे के सारे कोरोना से निकले हैं और पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा डिक्रीज भी हुआ तो साथ के साथ इंक्रीज भी उसी रेशो के अंदर हुआ है। और आजकल जो भाषण आता है ना मोदी जी का, आप अच्छे से जानते हैं, मेरे एक सौ पचास करोड़ देशवासियों, ये आपने अच्छे से सुना होगा ना। तो एक सौ पचास करोड़ का मीनिंग क्या है? एक सौ पचास करोड़ का मीनिंग कि वन पॉइंट फाइव बिलियन तो स्टिल अभी है। ये आइडिया तो आपको लग गया कि मेरे एक सौ पचास करोड़ देशवासियों, भाइयों और बहनों, सुनते हो आप, तो वो सारा जो है तो मतलब वन पॉइंट फाइव बिलियन तो पॉपुलेशन है, इतना तो फिक्स है। तो ये जनरल आप लोगों को याद करने के लिए बता दिया है। तो आपको इतनी रात को मोदी जी कहाँ से याद आ रहे हैं? कभी कभी याद आते हैं, ये जब डाटा जब मैं देखता हूँ तो मेरे को सीधा याद आना स्टार्ट हो जाता है, एक सौ पचास करोड़ देशवादी देशवासियों। तो फिर पता है कि वन पॉइंट टू बिलियन से वन पॉइंट फाइव बिलियन तो क्रॉस कर चुका है और कोरोना अभी निकला ही, आप सभी जानते हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। <clears throat> बाहर जाने नहीं दे रहे थे, वरना कितने भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स जो हैं वो पॉपुलेशन डिक्रीज करने के लिए यूज किए जा सकते थे, बाहर निकलने नहीं दे रहे तो घर पे बैठे बैठे क्या करेंगे। नेक्स्ट वन, अच्छे से देखें रीजन क्या है पॉपुलेशन इंक्रीज होने के। नो डाउट ये तो सब मजाक की बातें हैं, अच्छे से समझें इस चीज को क्या है। थोड़ा सा आप रिफ्रेश हो गए होंगे I think. तो हाँ सर, ऐसे ही आप हमसे बातें करते रहें तो हम रिफ्रेश हो जाएंगे। इधर देख लें, दस दिन बाद जो एग्जाम है ना वो आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा अगर ढंग से नहीं पढ़ा तो। सुने, decline in the death rate, rapid decline in the maternal mortality rate and decrease in the infant mortality rate. और जो हेल्थ फैसिलिटीज है वो इंक्रीज हो गई है, इस वजह से ओवरऑल जो पॉपुलेशन है वो डिक्रीज नहीं हो रही है, कंटिन्यूशन के अंदर इंक्रीज हो रही है और धीरे धीरे स्टेबल होती जा रही है। तो ये पॉइंट जो है मैं वो आपको बता रहा हूँ, छोटे छोटे पॉइंट जो आप अच्छे से देखें <clears throat> क्या है। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन अगर अपने बात करते हैं नेचुरल जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है, जिसके अंदर तीन मेथड है। एक है पीरियोडिक एब्स्टिनेंस, खुद पे संयम रखें, विड्रॉल मेथड या कोइटस इंटरप्टस, और थर्ड वन लैक्टेशनल एमनियोरिया। ये तीनों नेचुरल मेथड है। नेचुरल मेथड के अंदर फर्स्ट वन आपको देखने को मिलता है पीरियोडिक एब्स्टिनेंस। फर्टाइल पीरियड जो होता है, तो फर्टाइल पीरियड के अंदर डे टेन टू सेवनटीन के अंदर जिस पीरियड के अंदर ओवम रिलीज होगा उस पीरियड के अंदर अगर कोइटस नहीं हो, कॉन्सेप्शन नहीं हो, मतलब इंटरकोर्स अगर नहीं होता है, तो मेल गैमेट कभी भी फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर नहीं जाएंगे और फर्दर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा।
Second one, withdrawal syndrome, just before to the ejaculation, male gamete just release होने ही वाले होते हैं, उससे पहले ही अगर फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट से अगर मेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया विड्रॉ कर लिया जाए तो कभी भी फर्दर फर्टिलाइजेशन के चांसेस नहीं होंगे। And third one, lactational amenorrhoea, जब तक after baby birth, after baby birth next जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल जब तक नहीं आते हैं, तो क्यों नहीं आते हैं? क्योंकि मिल्क फीडिंग के समय बॉडी के अंदर हार्मोन्स जो होते हैं वो एलिवेटेड रहते हैं, इसी वजह से next menstruation cycle just after birth start नहीं होते हैं। तो ये आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। नेक्स्ट वन, सेकंड जो इसके अंदर मेथड बताया हुआ है <clears throat> जिसके अंदर, अ, बैरियर मेथड है, जो आर्टिफिशियल मेथड की कैटेगरी के अंदर आता है। आर्टिफिशियल मेथड की कैटेगरी के अंदर बाकी सभी हैं, बैरियर हैं, स्पर्मेसाइडल जेलीज हैं, आईयूडीज हैं, ओरल पिल्स हैं, इंजेक्शंस एंड इम्प्लांट्स हैं, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं एंड सर्जिकल मेथड्स हैं। ये सारे आर्टिफिशियल मेथड है, वो नेचुरल थे, ये आर्टिफिशियल है, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट वन कि barrier method. Barrier method prevent ovum and sperm को फिजिकली मीट, मतलब फिजिकली उनको आपस में अटैच होने से रोकता है, जिसके अंदर कॉन्डम्स यूज किए जाते हैं। Male condoms and female condoms market के अंदर अवेलेबल हैं। ये यूजर फ्रेंडली होते हैं, इससे प्राइवेसी रहती है और सेल्फ जो है इनको यूज किया जा सकता है। तो जनरली आपको पता होना चाहिए, रीजन, रीजन कवर्ड होता है, provide protection from STI, sexually transmitted infection से फर्दर, अ, जो है, अ, इन्फेक्शन से फर्दर बचाते हैं। Male condoms and female condoms, clear, ये आपको पता होना चाहिए। Self inserted and privacy to user ये प्रोवाइड करते हैं। After that diaphragm, diaphragm, cervical cap and vaults, rubber barriers होते हैं, ये भी सर्विक्स को कवर अप करते हैं, रीयूजेबल है, do not, uh, protect from STI, sexually transmitted infection से नहीं बचाते हैं। Use by female only and spermicidal जो क्रीम एंड जेलीज यूज की जाती है। कई बार क्या होता है कि ये अगर प्रॉपरली इंसर्ट नहीं हुए हैं तो कॉन्सेप्शन के चांसेस रहते हैं, that's why उसके साथ में spermicidal creams and jellies use कर ली जाती है ताकि जो फैगोसिटिक एक्शन है वो क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए और मेल गैमेट की जो वायबिलिटी है वो डिक्रीज हो जाए, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट वन, अब देखें, उसके बाद आपको अच्छे से पता होना चाहिए इंट्रायूटेराइन डिवाइसेस। इंट्रायूटेराइन डिवाइसेस के अंदर अगर मैं बात करता हूं, non medicated and medicated. Non medicated के अंदर लिपेस लूप और मेडिकेटेड के अंदर L N G twenty and प्रोजेस्टार्ट होता है। कॉपर सेवन मल्टीलोड थ्री सेवेंटी टू आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। कॉपर सेवन, कॉपर टी ये देखने को मिलेगी। Overall work phagocytic, copper T का वर्क अगर कोई आपसे पूछे तो स्पर्म की मोटिलिटी को सप्रेस करता है। अगर, अ, एल एन जी ट्वेंटी प्रोजेस्टार्ट का वर्क पू-, पूछे तो इंप्लांटेशन और सर्विक्स को होस्टाइल एनवायरनमेंट प्रोवाइड नहीं करता, वो एनवायरनमेंट चेंज कर देता है। अपर साइड के अंदर लिपेस लूप की अगर बात की जाए तो नॉन मेडिकेटेड जो आईयूडीज होती है वो लिपेस लूप आपको देखने को मिलती, मिलती है। जो स्टूडेंट सो रहे हैं, जिनकी झील जो है सो चुकी है, उन स्टूडेंट्स को मैं आपको बता देता हूं नेक्स्ट जो अपने प्रोसीड करने वाले हैं उस नेक्स्ट के अंदर chapter number five, six and seven, fifteen question. कितने क्वेश्चंस? फिफ्टीन क्वेश्चंस। मैं फिर से बोल रहा हूं, पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं उन तीन चैप्टर से।
इधर नॉन स्टीरोइडल एंड स्टीरोइडल, सहेली और प्रोजेस्टेरोन इसके अंदर देखने को मिलता है। इंटरफेयर विद इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन में कोई इंटरफेयर नहीं होता है, ओव्यूलेशन को इनिबिट करती है स्टीरोइडल वाली। Once within a, uh, within a week pills have to be taken daily or after a period of 21 days starting from the preferably within the, uh, first 5 days or menstruation cycle. Effectiveness, highly contraceptive value with very low side effects, और पिल्स के अंदर साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। क्लियर? एंड आफ्टर that अब आ जाइए <clears throat> इम्प्लांट्स। ये इनकम्पैटिबल सेम ही है, प्रोजेस्टेरोन एस्ट्रोजन कॉम्बिनेशन रिलीज होता है, बट इसकी नंबरिंग जो वाइबिलिटी रहती है वो इनकम्पैटिबली ज़्यादा रहती है। समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट वन अपने बात करते हैं इम्प्लांट्स के बाद में जो इसके अंदर मेन आपका टॉपिक है। <clears throat> देखें सर्जिकल मेथड के अंदर tubectomy and vasectomy. Tubectomy in female fallopian tube को काट के बांध दिया जाता है, वेसेक्टोमी इन मेल वास जो डिफरेंस है उसको कट कर करके टाई अप कर दिया जाता है। After that sexually transmitted infection की अगर अपने बात करते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड की अगर मैं बात करता हूं तो इनके अंदर कौन-कौन से आपको देखने को मिलते हैं? बैक्टीरियल हो सकते हैं, प्रोटोजोनल हो सकते हैं और वायरल हो सकते हैं। Gonorrhoea, syphilis and chlamydiasis, trichomoniasis and genital herpes, hepatitis B, warts, genital warts and AIDS, ये सारे कैसे हैं? ये सारे के सारे आपको वायरल देखने को मिलते हैं इन्फेक्शन। समझ में आती है बात? अब होता क्या कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन के अंदर ऐसे कौन से हैं जो फर्दर कंप्लीटली क्योरेबल नहीं है? फर्स्ट वन इसके अंदर आपको देखने को मिलता है bacterial and protozoal disease are completely curable if detected in early stage, but hepatitis B virus and HIV ये कैसे हैं? ये फर्दर क्योरेबल नहीं है according to your NCERT. Next one, infertility की अगर अपने बात करते हैं, सिम्टम्स में अर्ली डिटेक्शन, लेट डिटेक्शन आपको अच्छे से पढ़ना है। इनफर्टिलिटी इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक, इस यूनिट का लास्ट टॉपिक क्या है? इनफर्टिलिटी के अंदर असिस्टेड एआरटी रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी की अगर अपने बात करें तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन और इन विवो फर्टिलाइजेशन 101% क्वेश्चन होगा। देखें सबसे पहला इन विट्रो के अंदर GIFT, zygote intrafallopian transfer, intrauterine transfer और इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, ये सारे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन को शो करते हैं। अप टू 8 ब्लास्टोमियर अगर ट्रांसफर किया जाए तो जिफ्ट होगा, ग्रेटर देन 8 ब्लास्टोमियर आईयूटीज होगा। इधर गैमीट को ट्रांसफर किया जाए फैलोपियन ट्यूब में तो gamete intrafallopian transfer, artificial insemination और इंट्रायूटेराइन इंसेमिनेशन, ये सारे जो आपको देखने को मिलते हैं ये सारे इन वीवो आपको देखने को मिलेंगे। इन विट्रो और इन वीवो फर्टिलाइजेशन बाहर होगा, fertilisation with in female body आपको देखने को मिलता है। तो ये चीज आप अच्छे से ध्यान रखना। छोटे-छोटे पॉइंट्स जो हैं जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है। Next one, <clears throat> most important unit आपके नीट एग्जाम के लिए एक एक पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए। Principle of inheritance and variation. एक छोटा सा क्वेश्चन सबसे पहले मैं आपसे पूछ रहा हूं और आपको बता देता हूं क्वेश्चन करने का तरीका। जो स्टूडेंट फंसते हैं, अब एक क्वेश्चन मैं पहले सबसे पहले एक क्वेश्चन लिख रहा हूं। मान लीजिए एक कॉम्बिनेशन है ये वाला, आप देखो within within two to three minutes, within two to three minutes आप क्या करेंगे, बहुत इजीली सॉल्व कर जाएंगे इस क्वेश्चन को। एक सिंपल क्वेश्चन मैंने आपको दिया है और यहां पे आपको देखने को मिल रहा है capital A capital A, small B small B, capital C capital C, capital D capital D. इसकी प्रोबेबिलिटी जो स्टूडेंट बताएगा, मैं बोल सकता हूं अभी कि हंड्रेड वन परसेंट वो सिलेक्ट होगा ही होगा। सबसे पहला क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, सिंपल क्वेश्चन, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। ये ऑफस्प्रिंग्स बनने की प्रोबेबिलिटी इस क्रॉस के अंदर क्या होगी। दो मिनट का जो मैं ब्रेक ले रहा हूं उसमें मैं थोड़ा सा जल पान करके आ रहा हूं, तो मुझे इस क्वेश्चन का आंसर चाहिए क्विक। आते ही मैं सबसे पहले ये क्वेश्चन देखूंगा आप लोगों ने कैसे सॉल्व किया, फिर फर्दर इस, इस चैप्टर इसके अंदर मैं प्रोसीड करूंगा और आपको बताऊंगा कि एक सिंगल क्रॉस को याद रख करके चाहे कितने भी क्वेश्चंस आप करवा लें, आपको आना चाहिए। सबसे पहले और सबसे फास्ट जो आंसर दिया है, एक स्टूडेंट ने आंसर दिया है और वो आंसर बिल्कुल सही है। <clears throat> हाँ जी, यस प्लीज, आंसर जो है मुझे बताएं क्विक, जल्दी से मुझे आंसर जो है आप बताएं, क्या होगा इसका आंसर। अगर आप अच्छे से जानते हैं, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है ये आपको पता होना चाहिए कि कॉम्बिनेशन जो यहाँ लिखा हुआ है वो आपको कैसा देखने को मिल रहा है। यस प्लीज, एक ही स्टूडेंट ने आंसर ड्रॉप किया और बिल्कुल सही आंसर ड्रॉप किया था, बाकी सभी स्टूडेंट जो हैं वो गलत आंसर ड्रॉप कर रहे हैं जैसा मेरे को देखने को मिल रहा है। क्विक जल्दी से आंसर ड्रॉप करें। Very good, number of student ने जो है इसका आंसर बिल्कुल सही ड्रॉप किया है। अब देखिए फोर आपके पास अगर क्रॉस के अंदर आ रहे हैं तो चेकर बोर्ड कितने का बनेगा? <clears throat> इधर देखें, फर्स्ट वन, अगर each and every cross is a monohybrid cross, monohybrid cross के अंदर ये कॉम्बिनेशन, एक क्वेश्चन करवाऊंगा उससे सारे जितने भी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। जो भी मैंने यहाँ पे लिखा है वो इस तरीके से लिखा गया है कि आपको यही कॉम्बिनेशन मिलेगा। अब चारों में एक one by four probability, second number same cross आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, तो स्मॉल बी स्मॉल बी की प्रोबेबिलिटी कितनी आ जाएगी, one by four. Third number capital C capital C, यहाँ पे प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी, सेम एक ही होगा, सिमिलर काइंड ऑफ कॉम्बिनेशन है, so one by four. And last one आपको capital D and capital D चाहिए, तो वो भी एक ही होगा चारों में, कितना होगा one by four, four into four sixteen, sixteen into four sixty four, sixty four into four two fifty six में से सिर्फ एक ही पर्सन ऐसा होगा जिसके अंदर ये जीनोटाइप आपको देखने को मिलेगा। समझ में आ रही है बात? अच्छे से देख लें। देखो आपको पता है कि मेंडल ने क्या बोला था कि ब्लेंडिंग नहीं होती है, ब्लेंडिंग नहीं होती है तो चाहे टेट्रा क्रॉस करवाएं, ट्राई करवाएं, डाई करवाएं, कुछ भी करवाएं, कि डाई हाइब्रिड क्रॉस हो, मोनो हाइब्रिड क्रॉस हो, इंडिविजुअल जो क्रॉस होते हैं उनके अंदर ब्लेंडिंग आपको देखने को नहीं मिलती। समझ में आ रही बात? तो अच्छे से ध्यान रखना, ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए। अब बात करते हैं अपने आपके principle of inheritance and variation की। एक बात मैं आपको बता देता हूं, उससे पहले एक टॉपिक जो मैं फिर से रिमार्क करना चाह रहा हूं, ये ये ग्राफ आप कभी मत भूलना, इससे आपके नीट एग्जाम के अंदर आपको कि सर पिछले चैप्टर में चले गए, ये मैं इस वजह से शो कर रहा हूं क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट सोच रहे होंगे सर ने मेंस्ट्रुएशन साइकिल को डिफाइन किया ही नहीं, और आपके नीट एग्जाम के अंदर हर साल नीट एग्जाम के अंदर अगर मैं बात करता हूं तो हर साल यहां से क्वेश्चन आता ही आता है। मैंने इस वजह से डिफाइन नहीं किया क्योंकि लुटिनाइजिंग हार्मोन, एफएसएच हार्मोन, इन सभी के जो ट्रांजिशन है, इन सभी के जो ट्रांजिशन आपको देखने को मिल रहे हैं, ये सारे के सारे जो ट्रांजिशन चेंजेस जो हैं, प्रोलिफरेटिव फेज और उसकी सिक्रेटरी फेज और फिर फर्दर मेंस्ट्रुएशन साइकिल मिड की ओव्यूलेटरी फेज, सारी फेजेस जो हैं वो हार्मोनल डिपेंडेंसी पे चलती है। तो मैंने इन डिटेल नहीं लेके गया, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए इन बिटवीन, क्योंकि मुझे ये अखर रहा था कि सर या ये मैंने डिस्कस नहीं किया और बच्चों को इससे क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट देखने को मिलेगा, तो ध्यान रख लेना। अब आ जाइए वापस अपने उसी टॉपिक पे कि principle of inheritance and variation के अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाएगा, इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। फिर फर्दर अब आपको जो प्रोसीड करना है, सबसे पहले साइंटिस्ट, इस चैप्टर के अंदर साइंटिस्ट सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए क्योंकि इन तीन चैप्टर से, चाहे वो इवोल्यूशन हो आपका, चाहे वो आपका principle of inheritance and variation हो, चाहे मॉलिक्यूलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस हो, इन तीनों से साइंटिस्ट आता ही आता है। ठीक है, इन तीनों से साइंटिस्ट आता ही आता है।
जिन स्टूडेंट्स को नींद आ रही है वो उस नीट एग्जाम के बारे में सोचें, अपने पेरेंट्स के सपनों के बारे में सोचें, अपने सपनों के बारे में सोचें कि आपको वन एंड टू आवर एक्स्ट्रा जागने से जो सफलता हासिल होने वाली है वो सोने से नहीं मिलेगी। समझ में आ रही है बात? तो ध्यान रखें अच्छे से। <clears throat> सबसे पहले ग्रेगर, ग्रेगर जोहन मेंडल ने क्या किया था? Propose principle and law of inheritance, mono hybrid cross, di hybrid cross और इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के बारे में पूरा कंप्लीट डिफाइन किया था। सेकंड वन पन्नेट जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन था उनको डिफाइन किया था। डीव्रीज, कार्ल कैरेंस एंड शैनमार्क, इन्होंने मेंडल के ही जो लॉ से उनको अच्छे से डिफाइन किया था उन इन नाइनटीन सेंचुरी। समझ में आ रही बात? Independently rediscover the Mendel's result on the inheritance of characters lead to discovery of chromosome. उससे पहले मेंडल ने फैक्टर वर्ड यूज किया था, तो यहां से एक क्वेश्चन साइंटिस्ट बेस्ड आता ही आता है, पता होना चाहिए। और साइंटिस्ट कौन कौन से हैं? ये फिक्स नीट एग्जाम के अंदर ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर पे जो लिंकेज के एक्सपेरिमेंट किए गए थे, chromosomal theory of inheritance Thomas जो हंट मॉर्गन ने डिफाइन की थी, लिंकेज को डिफाइन किया था। किसको डिफाइन किया था? लिंकेज को डिफाइन किया था। अल्फ्रेड स्टीटवेंट ने जेनेटिक मैप के बारे में बताया था, इन्हीं के स्टूडेंट थे। वॉल्टर शटन एंड बोवेरी ने किसको डिफाइन किया था? क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस को डिफाइन किया था, इसका एक्सपेरिमेंटल प्रूवल दिया था मॉर्गन ने। फिर further Henking Barr bodies trace the specific nuclear structure all through the spermatogenesis in few insect and Down ने डाउन सिंड्रोम के बारे में डिफाइन किया था। इस चैप्टर के सारे साइंटिस्ट यहाँ पे कवर कर दिए हैं जो इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। जो कैरेक्टर्स लिए थे, कैरेक्टर्स और कॉन्ट्रास्टिंग जो ट्रेट थे वो कितने थे टोटल? 14, 7 एंड 7 कैरेक्टर्स थे। Stem height, colour, flower colour, flower position, pod shape, pod colour, seed shape and seed colour, ये पता होने चाहिए आपको 7 के 7। समझ में आती है बात? और कैरेक्टर्स कितने? डोमिनेंट, डोमिनेंट एंड रेसेसिव, ठीक है। आफ्टर that अच्छे से देखें क्या है इनकम्प्लीट डोमिनेंस की जब बात की जाती है, <clears throat> इधर इनकम्प्लीट डोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस के अंदर वन टू वन कोई भी जो आपका इंडिविजुअल जो ट्रेट है वो पूरा कंप्लीटली अपने जो है ये बोल सकते हो कि फिनोटाइप या फंक्शन अपने कैरेक्टर्स को डिफाइन नहीं कर रहे हैं। इसके अंदर इनकम्प्लीट डोमिनेंस के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा? रेड और व्हाइट, इसके अंदर न्यू कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा जिसके अंदर दोनों कंप्लीटली एक दूसरे को कंप्लीटली एक दूसरे को सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं और डोमिनेंसी शो नहीं कर पा रहे हैं। तो ये जो कंडीशन होती है इसको इनकम्प्लीट डोमिनेंस इसके अंदर बोलते हैं। One to one, one to one law of independent assortment के बाद में इनकम्प्लीट डोमिनेंस और को डोमिनेंस, ये दो पॉइंट डिफाइन किए गए थे। और ये दोनों पॉइंट के अंदर आपको अच्छे से पता होना चाहिए। को डोमिनेंसी के अंदर दोनों के दोनों जीन ही अपना अपना जो कैरेक्टर है, जो फर्दर दोनों ट्रेट हैं उनको अब एक्सपोज करते हैं, उनको डिफाइन करते हैं। इनके अंदर कोडोमिनेंसी के अंदर अगर मैं बात करता हूं तो एग्जांपल आपको मल्टीपल, एग्जांपल आपको, एबीओ ब्लड ग्रुप का जो एलील्स हैं वो इसके एग्जांपल आपको देखने को मिलते हैं। एबीओ ब्लड ग्रुप के एलील, समझ में आ रही है बात? मैं आपको फिर से बता देता हूँ। <clears throat> देखें अब पढ़ें आप अच्छे से। अगर आपसे कोई पूछे मल्टीपल एलील का एग्जाम्पल, अब मल्टीपल एलील की अपने बात करते हैं, मल्टीपल एलील की अगर बात करें तो क्या आएगा आपका मल्टीपल एलील के अंदर आई ए, आई बी और आई ओ, इन तीनों से फर्दर जाकर के ये रेगुलेट होता है। आई ओ मैंने कैपिटल में ही लिख दिया है। और कोडोमिनेंसी, ये दोनों दोनों एक दूसरे के साथ शो होकर के ए बी को फर्दर रिप्रेजेंट करते हैं, ये कोडोमिनेंसी को बताता है। तो ये पॉइंट अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए regarding to codominance. After that multiple allele example blood groupism पता होना चाहिए। फिर फर्दर बात की जाती है किसकी, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस। ह्यूमन के अंदर जो स्किन कलर है, ह्यूमन हाइट जो है वो पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस, एक से ज़्यादा जीन धीरे धीरे जिसमें सारे जीन ट्रांसक्राइब ट्रांसलेट होंगे उनके अंदर कलर जो है वो आपको कॉम्बिनेशन उसी तरीके से अगर धीरे धीरे एक एक जीन जो है वो, अ, सप्रेस होना स्टार्ट होता है तो जितने ज़्यादा जीन फर्दर ट्रांसक्राइब ट्रांसलेट होंगे उतना इफेक्टिव कलर आपको देखने को मिलता है। और धीरे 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 जीन पॉलीजेनिक होता है कि एक ही कैरेक्टर को एक से ज़्यादा जीन के जो पैटर्न है वो रेगुलेट करते हैं। समझ में आती है बात? तो जितना ज़्यादा जीन एक सिंगल कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, मतलब ट्रांसक्राइब ट्रांसलेट होंगे, उतना ज़्यादा इफेक्टिव आपको कलर देखने को मिलता है। स्किन कलर की मैं बात करूं, स्किन कलर और ह्यूमन हाइट इसके दोनों एग्जाम्पल हैं पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस के। प्लियोट्रोपी की अगर बात करें तो प्लियोट्रोपी के अंदर आपको स्टार्च ग्रेन वाला एग्जाम्पल अच्छे से पता होना चाहिए, सिकल सेल एनीमिया का आपको एग्जाम्पल अच्छे से पता होना चाहिए, और, और उसके अलावा फिनाइल कीटोन यूरिया, ये तीनों एग्जाम्पल आपको बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर पता होने चाहिए। A single gene which is responsible for the regulation of the multiple type of function, multiple type of phenotype, तो उसके लिए वर्ड यूज किया जाता है प्लियोट्रोपी। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड पता होने चाहिए आप लोगों को। क्लियर है? Next one, next one chromosomal theory of inheritance किसने दिया था? शटन एंड बोवेरी ने। और इसका जो एक्सपेरिमेंटल प्रूवल डिफाइन किया था वो किसने दिया था? शटन एंड बोवेरी ने ये थ्योरी दी थी। Experimental approval Thomas Hunt Morgan ने chromosomal theory of inheritance in Drosophila melanogaster further define किया था। ठीक है। और जो स्टूडेंट अभी सो रहे हैं ना, जो स्टूडेंट अभी सो रहे हैं उनको मैं बता देता हूं कि अब जो अपने पढ़ने वाले molecular basis of inheritance last year 11 question थे उनसे। समझ में आ रही है बात? तो देखें आप सभी, मुझे भी आप लोगों के जागने से मोटिवेशन मिलेगा। अगर आप सो गए तो फिर मैं भी सो जाऊंगा। और जो मेरा एम है कि आपको जो मैं मेडिकल कॉलेज के अंदर देखना चाहता हूँ ना, वो पूरा नहीं हो पाएगा फिर।
खुश रहो, खुश रहो। ओके, <clears throat> देखें अब नेक्स्ट वन। अब इसके अंदर अपने को जो प्रोसीड करना है लिंकेज, यहाँ पे सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है। इस डायग्राम को देख करके आधे से ज्यादा जनता जो है वो सो जाती है कि सर ये तो नहीं समझ में आया, इसमें क्या होगा हमें नहीं समझ में आ रहा, प्लीज सर हमें बता दीजिए। होगा क्या, इस डायग्राम को जब भी अपने डिस्क्राइब करते हैं आप इस डायग्राम के अंदर यहाँ पे इसको ऐसे लिखें एक्स एन एक्स, एक्स की पावर वाई डब्ल्यू और सेकंड नंबर जो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एक्स की पावर वाई डब्ल्यू। इसको अगर आप ऐसे लिखते हैं एक्स की power Y plus N W plus और वाई की पावर मतलब वाई, अब इस कॉम्बिनेशन से आप एफ वन जनरेशन बनाएं तो आपके पास ये जनरेशन आ जाएगी। सेम आपको उधर प्रोसीड करना है, सेम आपको उधर प्रोसीड करना है इस कॉम्बिनेशन से। सेकंड नंबर अगर मैं बात करता हूं, यहाँ पे देखो सिंगल, एक सिंगल टाइप ऑफ गैमेट बनेंगे एक्स डब्ल्यू वाला और इसके साथ कॉम्बिनेशन में ये होगा और एक कॉम्बिनेशन में वाई होगा, एक में प्लस प्लस कॉम्बिनेशन और एक में वाई कॉम्बिनेशन की एफ वन जनरेशन। अब इनके जो गैमेट बनेंगे उनको आप एक्स और एक्स एक्स और एक्स वाई से बनाएं और फिर फर्दर पेरेंटल कॉम्बिनेशन यहां पर आपको 98.7% देखने को मिलता है। वाई? Because of इन दोनों के जीन जो एक दूसरे के पास पास हैं। यहां पर जो जीन देखने को मिल रहे हैं ये कैसे हैं, व्हाइट एंड मिनिएचर के जो जीन है वो एक दूसरे से डिस्टेंस पे है, that's why यहाँ पे आपको लिंकेज कम देखने को मिलती है, डिस्टेंस है, इस वजह से रिकॉम्बिनेशन ज्यादा होता है। सो पेरेंटल कॉम्बिनेशन कम हो जाते हैं, रिकॉम्बिनेंट यहाँ पे 37.2% आपको रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। समझ में आ रही है बात? तो ये पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए, छोटे छोटे पॉइंट्स समझ में आए नहीं? आ, आ, इधर देखें, I think अब आपको ये दिख रहा होगा, tightly linked gene shows low recombination and loosely linked gene high recombination। और अल्फ्रेड सीटवेंट ने इन रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी के बीच में और जीन पेयर्स के बीच में डिस्टेंस को मेजर किया था और जेनेटिक मैप को दिया था। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड वही पॉइंट डिफाइन कर रहा हूं जो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के रिगार्डिंग। समझ में आ रही है बात? एक छोटा सा पॉइंट और देखें आप अच्छे से जो अपने को इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है, क्या है <clears throat> देखिए डिसऑर्डर्स। डिसऑर्डर्स में मैं मेंडेलियन डिसऑर्डर्स यहाँ पे डिस, डिस्कस कर रहा हूँ। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर मैं यहाँ पे डिस्कस आप लोगों से नहीं कर रहा हूँ। आप कहेंगे क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स क्यों नहीं डिस्कस कर रहे हो? ओरली बताऊंगा ना कि डाउन सिंड्रोम होता है, टर्नर सिंड्रोम होता है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होता है, सारे आपको अच्छे से पढ़ने हैं। जो मेंडेलियन डिसऑर्डर्स हैं उनको आप अच्छे से देखें। फर्स्ट वन स्ट्रेट फॉरवर्ड याद होने चाहिए आप लोगों को, haemophilia sex linked X linked recessive disorder है, colour blindness X linked recessive disorders है, sickle cell anaemia autosomal recessive disease जिसके अंदर further G A G, G A G, G U G is replaced by G A, G A G की जगह जी यू जी आपको देखने को मिलता है।
ग्लूटामिक एसिड जो होता है वो फर्दर वैलिन से रिप्लेस हो जाता है, एक charge amino acid non polar amino acid से चेंज होता है, तो सिकल सेल शेप की आपकी आरबीसीज हो जाती हैं। समझ में आ रही है बात? Phenylketonuria autosomal recessive disease है, होमोजेंटिसेट आपको अच्छे से याद रखना है। Thalassaemia autosomal recessive disease, cystic fibrosis autosomal recessive disease, autosomal dominant trait myotonic dystrophy जिसका पूरा का पूरा पेडिग्री एनालिसिस आपकी एनसीईआरटी ने दिया है, और autosomal recessive trait sickle cell anaemia and cystic fibrosis नीचे की तरफ डिफाइन कर दिया है। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से पता हो जाने चाहिए regarding to the chapter number 5। Important थे, इसी वजह से वही डिस्कस किए। मोलिकुलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस के अंदर आ जाइए। अब मोलिकुलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस के अंदर जो आपको पता होना चाहिए, इधर देखें, <clears throat> सबसे पहले साइंटिस्ट अच्छे से पढ़ लें, देख लें, और पढ़ने के बाद में मुझे लिखें कि सर हमने ये अच्छे से पढ़ लिया है। फ्रेडरिक मिशर, न्यूक्लिन पे क्वेश्चन आपके नीट एग्जाम के अंदर ऑलरेडी पूछा गया है। इन्होंने क्या बोला था? न्यूक्लिन बोला था। X-ray diffraction data Wilkinson and Franklin, Chargaff rule A T G C ratio fix रहता है। Francis Crick double helix model, central dogma, Francis Crick ने सेंट्रल डॉगमा ऑफ लाइफ दिया था। ग्रिफ्थ ने जो एक्सपेरिमेंट के थ्रू डिफाइन किया था कि कोई ट्रांसफॉर्मिंग फैक्टर है। अवेरी मैकलाइड एंड मकार्टी ने बायोकेमिकल एनालिसिस को डिफाइन किया था। हर्शे और चेस ने इसका बैक्टीरियोफेज पे इन्फेक्शन करवा करके फर्दर बताया था कि डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल की तरह वर्क करता है, ये पॉइंट डिफाइन किया था। तो ये सारे के सारे पॉइंट अच्छे से पता होने चाहिए। इन पे बेस्ड एक क्वेश्चन, साइंटिस्ट बेस्ड एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपके नीट एग्जाम के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट वन, इसी के बाद नेक्स्ट कुछ साइंटिस्ट जो इस चैप्टर से हैं, जेम्स वॉटसन, इस चैप्टर के जो साइंटिस्ट हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर से बोल रहा हूं, फिर फर्दर अपने प्रोसेस के अंदर प्रोसीड करेंगे। James Watson and Crick double helix model, Taylor and Kalig ने थाइमिडीन यूज कर करके, मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं फिर से बोल रहा हूं, स्टार मैं कुछ ही चीजों पे लगाता हूं, समझ में आ रही है बात। विसिया फाबा के अंदर, फाबा बीन्स के अंदर रेडियो एक्टिव थाइमिडीन को लेकर के सेमी कंजर्वेटिव नेचर को प्रूव किया था, सेमी कंजर्वेटिव नेचर को डिफाइन किया था, समझ में आ रहा है। फिर further Meselson and Stahl experiment, replication conservatively 1958 के अंदर सीजियम क्लोराइड डेंसिटी ग्रेडियंट को लेकर के डिफाइन किया था, रेडियो जो हैवी नाइट्रोजन का आइसोटोप लेकर के। After that Francis Jacob and Monod, Jacob biochemist and Monod geneticist, इन्होंने लैक ऑपेरॉन को डिफाइन किया था। और लैक ऑपेरॉन के अंदर लैक ऑपेरॉन जो आपको आप पढ़ते हो वो इंड्यूसिबल वाला पढ़ते हो, कौन सा पढ़ते हो? इंड्यूसिबल, जिसके अंदर स्ट्रक्चरल जीन होता है, एक प्रोमोटर होता है, ऑपरेटर होता है और रेगुलेटरी जीन होता है। रेगुलेटरी प्रोटीन जीन से रिप्रेसर प्रोटीन बनती है जो जाकर के ऑपरेटर पे बाइंड हो जाती है। लैक ऑपेरॉन में लैक्टोज अगर आता है तो वो इंड्यूसर की तरह वर्क करता है और रिप्रेसर प्रोटीन को बाइंड अप नहीं होने देता। तो ये जनरल पता होना चाहिए आपको। After that Francis Sanger, sequence DNA based on overlapping region. Last one Alex Jeffrey, Technical of the DNA fingerprinting, अगर मैं बात करता हूँ डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के अगर जनक की बात की जाए तो एलेक्स जेफरी का नाम सामने आता है, ठीक है। अब बात करते हैं जेनेटिक कोड के अंदर जो इन्होंने आपकी हेल्प की थी, जॉर्ज गैमो, ये फोर के फोर साइंटिस्ट आपको अच्छे से पता होने चाहिए। यहां से मैच द कॉलम बहुत अच्छा बनता है आपकी एनसीईआरटी से सीधा जेनेटिक कोड के अंदर। जॉर्ज गैमो, हरविंद हरगोविंद खोराना, सेवेरो ऑक्यो एंड मार्शल निरेनबर्ग। और इस एंजाइम को याद रखना, पॉलीमराइजेज आरएनए और टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मैनर के अंदर वर्क करता है, इसके लिए टेम्पलेट की रिक्वायरमेंट नहीं होती, टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मैनर के अंदर ये वर्क करता है, ये ध्यान रखना। समझ में आई बात? छोटे छोटे पॉइंट सारे आपके क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए रिगार्डिंग टू दिस चैप्टर। मैं आपको बता देता हूं, अगर शिद्दत से आपने ये सेशन पूरा कंप्लीट फॉलो कर लिया, आपके नीट एग्जाम के अंदर, आपके नीट एग्जाम के अंदर कोई भी क्वेश्चन आपका रुकने वाला नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वन, <clears throat> आप अच्छे से देखें, Marshall Nirenberg develop cell free system, cell free system for protein synthesis. इनका मैच जो कॉलम बहुत अच्छा सा बनता है, इस वजह से आपको ये डिफाइन किए गए हैं। क्लियर? नेक्स्ट, अब आ जाइए इसके कोर वर्क पे। कोर वर्क के अंदर आपको समझना है ये सबसे पहली बात, H two A, H two B, H three, H four, two two units इन सभी की आपको देखने को मिलती है, और एच वन इनका लिंकर होता है। हिस्टोन ऑक्टामर, ये किसको डिफाइन करता है? हिस्टोन ऑक्टामर न्यूक्लियोसोम बोला जाता है, न्यूक्लियोसोम जो है फर्दर बोला जाता है, न्यूक्लियोसोम वर्ड यूज किया जाता है। क्लियर? तो ये वर्ड आप अच्छे से देख लें। पैकेजिंग के अंदर, पैकेजिंग के अंदर जो है ये आपको आप देखने को मिलेगा, हेल्प करता है। छोटे छोटे पॉइंट सारे क्लियर हों। न्यूक्लियोसोम के अंदर एक एग्जांपल आपको यहाँ पे दिया हुआ है, euchromatin and heterochromatin. Heterochromatin and euchromatin. Heterochromat euchromatin जो होता है ये एक्टिव होता है, हेटेरोक्रोमेटिन जो होता है वो इनएक्टिव होता है। यूक्रोमेटिन एक्टिव क्यों है? यूक्रोमेटिन के अंदर लूज पैकिंग आपको देखने को मिलेगी, हेटेरोक्रोमेटिन के अंदर डेंस पैकिंग आपको देखने को मिलेगी। यूक्रोमेटिन जो होती है इसकी एसिटाइलेटेड फॉर्म होती है, इसी वजह से चार्ज होता है लाइसिन और आर्जिनिन जो अबंडेंटली आपको हिस्टोन प्रोटीन के अंदर पॉजिटिवली चार्ज अमीनो एसिड देखने को मिलते हैं, उनको न्यूट्रलाइज किया जाता है वाया एसिटाइलेशन इन यूक्रोमेटिन, और डीएसिटाइलेटेड फॉर्म जो होती है वो हेटेरोक्रोमेटिन होती है, ठीक है। इसी वजह से डीएनए अनरैप्ड हो जाता है, डीएनए अनरैप्ड होगा एसिटाइलेशन के बाद में, तो आप इजीली उसमें ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन एंड अदर जो प्रोसेस है वो सारी की सारी करवा सकते हो। समझ में आती है बात? तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो। फिर फर्दर अच्छे से एनालाइज करें, नेक्स्ट जो इसके अंदर अपने को इस चैप्टर में पढ़ना है रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन प्रोसेस के अंदर जो जो पॉइंट होते हैं वो मैं आपको डिफाइन कर रहा हूं इस सिंपल एक फॉक को लेकर के, रेप्लिकेशन फॉक को लेकर के एक सिंपल, आपको सर ये रेप्लिकेशन फॉक यही आप हमें डिफाइन करेंगे क्या? देखो ये सारे साइंटिस्ट लिखे हुए, टोटल जितने भी साइंटिस्ट और उनका वर्क है वो पूरा कंप्लीट डिफाइन किया हुआ। ये आपका डीएनए डबल स्टैंडर्ड, यहां पर जो क्लासेस चलती है ना उन सभी क्लासेस के अंदर इसी तरीके से प्रोसीड किया जाता है। ये डीएनए डबल स्टैंडर्ड पूरा कंप्लीट डिफाइन किया हुआ है, किस तरीके से बनता है, कैसे सारी प्रोसेस होती है, ठीक है। नेक्स्ट वन, उसके बाद ये पूरा पैकेजिंग को डिफाइन किया हुआ है कि कैसे कैसे पूरे जीनोम के अंदर आपको पैकेजिंग देखने को मिलती है, <clears throat> ठीक है। फिर फर्दर इसके बाद अपने लास्ट एंड फाइनल में सीधा आ रहा हूं किस पर, आपके डीएनए रेप्लिकेशन पर। डीएनए रेप्लिकेशन को आप अच्छे से समझें, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर ये समझ में आ गया एक क्वेश्चन आपका पक्का। रेप्लिकेशन के अंदर ये रेप्लिकेशन फोक आपको देखने को मिलता है, ये लीडिंग स्ट्रैंड है, ये लैगिंग स्ट्रैंड है। लीडिंग स्ट्रैंड पे 5 प्राइम से 3 प्राइम जो भी बनेगा वो 5 प्राइम से 3 प्राइम आपको देखने को मिलेगा। डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड होता है जिसके अंदर आपको ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स देखने को मिलते हैं। बार बार आरएनए प्राइमर की रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि जैसे जैसे ये ओपन होगा, जैसे जैसे यहाँ से ओपन होगा, ओपन होगा तो ये तो कंटिन्यूशन के अंदर स्टैंड होगा, बट इसका जो टेम्पलेट है उसको रीड आउट आप ऐसे करते हो तो बार बार आपको यहाँ पर एक प्राइमर फिर फर्दर सिंथेसिस, एक प्राइमर फिर फर्दर सिंथेसिस जरूरत पड़ती है। डीएनए लाइगेज इनके गैप को, बीच में जो गैप है उनको फिल करता है। अच्छे से ध्यान रखना, समझ में आ रही है बात। और ये सारे पॉइंट। अब हेलिकेज, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि हेलिकेज एंजाइम, एक छोटा सा क्वेश्चन जो आप लोगों से पूछा गया था कि ट्रांसक्रिप्शन के अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड्स को क्लीव किसके थ्रू किया जाता है। Last to last year question आया था। अरे ट्रांसक्रिप्शन पूछा है, ट्रांसक्रिप्शन में तो आरएनए पॉलीमरेज खुद क्लीवेज करता है जो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, but in case of replication helicase enzyme आता है। इधर देखें आप, ये हेलिकेज एंजाइम आपको देखने को मिल रहा है, ये फर्दर हाइड्रोजन बॉन्ड को क्लीव करता है। यहाँ पे सिंगल स्टैंडर्ड आपको बाइंडिंग प्रोटीन्स देखने को मिलती है। ये पूरा कंप्लीट जो फर्दर इसकी रीवाइंडिंग को प्रिवेंट करती है। ये आरएनए डीएनए पॉलीमरेज आता है और पूरे कंप्लीट लीडिंग स्ट्रैंड को और यहाँ पे लैगिंग स्ट्रैंड को सिंथेसाइज करता है। अब इसके जो इंटरनल बायोकेमिस्ट्री लेवल तक जो अपने इसके अंदर प्रोसीड करते हैं वो ऑलरेडी मैं आपको बता देता हूँ, बायोकेमिस्ट्री लेवल तक जब अपने जाते हैं तो काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जो बहुत अच्छे से डिफाइन किए जा सकते हैं। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, छोटे छोटे सारे पॉइंट्स जो आप अच्छे से देख लें। <clears throat> नेक्स्ट वन, इसके बाद मैं सीधा जा रहा हूं इसके ट्रांसक्रिप्शन पे। ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस के अंदर तीन पॉइंट मैं आपको डिफाइन करूंगा। सबसे पहले ये ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट पता होनी चाहिए आपको, ये कोडिंग स्ट्रैंड होता है, ये स्ट्रक्चर, ये नॉन कोडिंग स्ट्रैंड होता है। ये जो कोडिंग स्ट्रैंड होता है वो टेम्पलेट स्ट्रैंड की तरह वर्क नहीं करता है, कोडिंग जस्ट आरएनए के जैसा होता है, आइडेंटिकल होता है, बस थाइमिन एंड यूरेसिल का डिफरेंस होता है। ये टेम्पलेट स्ट्रैंड है जिससे फर्दर आपका न्यू आरएनए सिंथेसाइज होगा। राइट हैंड साइड इसके अंदर ये प्रोमोटर साइड और ये इसकी टर्मिनेटर साइड आपको देखने को मिलती है। क्लियर? तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए।
आप सभी के सपनों के लिए बेटा जागना पड़ रहा है, धन्यवाद। अच्छे से पढ़े बस। नेक्स्ट कुछ ही चैप्टर्स आपके रिमेनिंग रहते हैं और इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधी बात करूंगा, दस दस पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है और आने लायक है वही मैं डिस्कस करूंगा, उसके अलावा मैं पॉइंट डिस्कस करने वाला नहीं हूं। छोटे छोटे पॉइंट सारे आप अच्छे से समझें। देखें बेटा, होता क्या है कि ट्रांसक्रिप्शन के अंदर ये आपको इसकी प्रमोटर साइट, ये टर्मिनेटर साइट और ये स्ट्रक्चरल जीन मिड में देखने को मिलता है, और आरएनए पॉलीमरेज इस पे मूव करता है। जब आरएनए पॉलीमरेज मूव करता है तो इस, इस तरीके से ये यहाँ पे एक स्टार्टिंग के अंदर आपको सिग्मा फैक्टर, सिग्मा फैक्टर आएगा, साइट को रिकॉग्नाइज करेगा, पूरा कंप्लीट आरएनए पॉलीमरेज यहाँ पे आ जाएगा। सिग्मा फैक्टर जैसे ही क्लीव करेगा ये फैल जाएगा। अब आपको पता होना चाहिए कि prokaryotic cell and eukaryotic cell, prokaryotic cell जो होती है उसके अंदर अगर ट्रांसक्रिप्शन करवाना है तो एक ही आरएनए पॉलीमरेज होता है। यूकैरियोटिक के अंदर तीन होते हैं, one, two and three. One number rRNA, two number mRNA and three number tRNA को सिंथेसाइज करता है। ये पॉइंट आपको अच्छे से पता हो पहले। और प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर six sub unit, alpha, two alpha, beta, beta dash, omega और सिग्मा फैक्टर से मिलकर के बना होता है इन प्रोकैरियोटिक आरएनए पॉलीमरेज। अब ये फर्दर इस तरीके से एक ट्रांसक्रिप्शन बबल की फॉर्मेशन करता है। ये जैसे ही इसको स्प्लिट करता है ये आगे की तरफ खिसकेगा और एक न्यू एमआरएनए सिंथेसाइज हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? तो ये पॉइंट अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए कि जो एमआरएनए बन रहा है, अब इसमें एमआरएनए में साथ के साथ क्या लग जाते हैं, राइबोसोम, जो पॉलीराइबोसोम की फॉर्मेशन करते हैं। अब प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर स्प्लाइसिंग प्रोसेस नहीं होता है। प्रोकैरियोटिक में जो बनता है वो हंड्रेड परसेंट ट्रांसक्राइब के बाद ट्रांसलेशन में चला जाता है, जबकि यूकैरियोटिक सेल के अंदर इंट्रोन और एक्सोन आपको देखने को मिलते हैं, स्प्लिट जीन होते हैं, हेटेरोन्यूक्लियस आरएनए होता है। इस वजह से आपको यहाँ पर, अ, स्प्लाइसिंग प्रोसेस देखने को मिलती है। और स्प्लाइसिंग प्रोसेस के कारण, स्प्लाइसिंग प्रोसेस जो है के कारण फिर फर्दर डीएनए जो होता है, आप देखें ये प्रोकैरियोटिक, ये यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक में एक्सोन इंट्रॉन्स और प्रोकैरियोटिक के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको क्या देखने को मिल रहे हैं, डायरेक्टली एमआरएनए से प्रोटीन सिंथेसाइज होगा। यहां पे एक्सोन इंट्रॉन में से एक्सोन कभी भी एग्जिट नहीं करते, इंट्रॉन्स को हटाया जाता है। इंट्रॉन्स हटाएंगे तो आपको मैच्योर ट्रांसक्रिप्ट देखने को मिलेगा। क्लियर? और फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूं इस तरीके से, यहां पर क्या होगी कैपिंग, जो स्टार्टिंग के अंदर कैपिंग, यहां से किसी कोई क्लीव ना कर जाए। फिर फर्दर मिड में से स्प्लाइसिंग होती है और लास्ट में टेलिंग आपको देखने को मिलती है। कैपिंग के अंदर सेवन मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट आता है और टेलिंग के अंदर यहाँ पे आपको पॉली ए पॉलीमरेज जो एड ऑन करता है, कम से कम दो सौ से तीन सौ आपको एडिनिन न्यूक्लियोटाइड जो है, एडिनिन के न्यूक्लियोटाइड यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर? ये छोटे-छोटे पॉइंट्स जो हैं वो आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए।
ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए, आप सोते जा रहे हैं तो मेरी झील भी जो है वो गिरती जा रही है। अच्छे से देखें, जेनेटिक कोड की ये पूरी टेबल याद रखने का तरीका, आधे से ज़्यादा जनता जो है वो सो जाती है। क्यों? क्योंकि जब जेनेटिक कोडोन पूछा जाता है, इधर देखें होता क्या है कि फिनाइल एलानिन, ल्यूसिन, आइसोल्यूसिन, ऐसे याद कैसे रखना है, टेबल आप बना लेंगे, UCAG, UCAG and UCAG, first position, second position and third position. यहां पर टू सिक्स, फर्दर कोड क्या है टू सिक्स थ्री वन फोर। अब टू जो स्टार्टिंग टू है फिनाइल एलानिन, सिक्स ल्यूसिन को, आइसोल्यूसिन को थ्री, मिथियोनिन को वन एंड वैलिन को चार यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो याद रखने का तरीका है, इस तरीके से कोड बनाएं, इस तरीके से कोड बनाएं और कोड बना करके पूरा कंप्लीट आप इसको अच्छे से याद रखें। समझ में आ रही है बात? तो छोटे छोटे पॉइंट्स जो आप अच्छे से पता होने चाहिए। और <clears throat> देखें अभी नेक्स्ट ब्रेक नहीं होगा, जब तक इवोल्यूशन चैप्टर नहीं आएगा, नहीं खत्म होगा तब तक आपका नेक्स्ट ब्रेक नहीं होगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, ध्यान रखना। Next break after evolution chapter अपने लेंगे पांच से सात मिनट का, उसके बाद फिर पूरा कंटिन्यूशन के अंदर नेक्स्ट जितने भी चैप्टर्स हैं फिर कोई ब्रेक नहीं होगा। समझ में आ रही है बात? आपको बता बता रहा हूं, इस सेशन को लेकर के अगर आपने पूरी शिद्दत से इस सेशन को देखा है तो मिनिमम 250 करोड़ आप अच्छे से करेंगे। 360 में अकेले इस सेशन से आपको गारंटी नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि जिस स्टूडेंट ने पूरे साल अगर पढ़ा है और फिर ये सेशन देख रहा है तो 101% 360 आउट ऑफ 360 आएंगे, अकेले एक सेशन से 360 आने वाले नहीं है। स्ट्रेट फॉरवर्ड मैं साहब आपको बोल रहा हूं। क्यों? अगर आपने एनसीईआरटी निचोड़ पढ़ी है, क्यू बैंक सॉल्व की है, जैसे जैसे पूरे साल आप लोगों को बताया गया, टीच किया, पढ़ाया गया, अगर वैसा प्रोसीड किया तो 101% 360 आउट ऑफ 360 आएंगे, कोई रोक नहीं सकता। इधर देखें, फिर फर्दर इसके बाद जब बात करते हैं ट्रांसलेशन प्रोसेस की, तो ट्रांसलेशन प्रोसेस के अंदर सबसे पहला point activation of amino acid. यहाँ पे एटीपी और अमीनो एसिड दोनों अटैच होकर के अमीनो एसाइल एंजाइम की फॉर्मेशन करते हैं। फिर फर्दर टीआरएनए का एक्टिवेशन होता है, टीआरएनए के हेड पे जाकर के एक अमीनो एसिड अटैच हो जाता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है आपके नीट एग्जाम के अंदर। फिर फर्दर एग्जिट साइट होती है, पेप्टाइडल साइट और अमीनो एसाइल साइट आपको देखने को मिलती है। होता क्या है, सबसे पहले सबसे पहले आपको सर यहाँ तो कुछ हमें समझ में ही नहीं आ रहा है, कैसे क्या करें। ये साइट यहाँ पे आपका एमआरएनए आकर के अटैच होता है और इसकी एमआरएनए की जो अटैचमेंट होती है in case of prokaryotic cell 16S rRNA से जो यहाँ पे देखने को मिलेगा, in case of eukaryotic cell 18S rRNA आपको स्मॉलर सब यूनिट राइबोसोम में देखने को मिलता है। ट्रांसलेशन प्रोसेस बता रहा हूं। फिर फर्दर पहला अमीनो एसिड ये जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आप कहेंगे सर कैसे हम इसको अच्छे से एनालाइज करें, ये जो आपको देखने को मिल रहा है ये घूम फिर करके यहाँ आता है, इसके अंदर फिट होता है। आपको दिख रहा है यूएसी। अब स्टार्टिंग के अंदर जो आता है वो कहां पे आता है, इसकी पेप्टाइडल साइट के अंदर सीधा आता है, पेप्टाइडल साइट पे सीधा आता है। तो आप इस चीज को अच्छे से एनालाइज करें। जब मैं ट्रांसलेशन प्रोसेस को डिफाइन कर रहा हूं, इस ट्रांसलेशन प्रोसेस को डिफाइन कर रहा हूं, तो आप अच्छे से एनालाइज करें क्या है।
कि स्टार्टिंग फेज के अंदर जब भी AUG, ये AUG क्या है, स्टार्टिंग कोडोन है मिथ्योनिन, और इसका जो एंटी कोडोन होता है वो एंटी कोडोन किसके पास है, इस टीआरएनए के पास। मिथ्योनिन देखने को मिल रहा है, इस टीआरएनए से फर्दर ये यहाँ पे आया और रिक्रूट होगा। आप कहोगे सर ये आकर के यहाँ रिक्रूट हो रहा है, इसकी जो रिक्रूटमेंट है वो यहाँ पर ए साइट पे और इसकी एग्जिट साइट पे क्यों नहीं है? इसकी रिक्रूटमेंट ए साइट और एग्जिट साइट पे इस वजह से नहीं है बेटा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इनिशिएशन फैक्टर्स जो हैं उन्होंने इन साइट को ब्लॉक किया हुआ है। समझ में आ रही है बात? उन्होंने इस साइट को ब्लॉक किया हुआ है, इस वजह से आपको ये देखने को नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो पहला आकर के यहां रिक्रूट होता है, फिर फर्दर अपने बात करेंगे तो इसकी लार्जर सब यूनिट फिर आकर के अटैच होती है। जो फर्स्ट आकर के अटैच हो जाएगा और नेक्स्ट जब आएगा तो लार्जर सब यूनिट आकर के अटैच होगी, और लार्जर सब यूनिट के अंदर, लार्जर सब यूनिट के अंदर पेप्टाइडल ट्रांसफेरेज एक्टिविटी होती है। यही लार्जर सब यूनिट राइबोजाइम का बिहेव करती है, 23 S R R N A की तरह बिहेव करती है। तो फर्स्ट आ गया, अब सेकंड जैसे ही यहां पर आएगा, ये सेकंड वाला जो आपको देखने को मिल रहा है, ये सेकंड मान लीजिए सेकंड जो भी है यहां पे जब आएगा तो सेकंड जैसे ही आएगा तो ये आगे की तरफ, अब आइए आगे की तरफ खींचेगा, आगे की तरफ जैसे ही मूव करेगा तो एग्जिट साइड से एग्जिट कर जाएगा और ये फर्स्ट वाले के हेड पे आ जाएगा। क्लियर? तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए regarding to the, regarding to your translation process. फिर फर्दर यहां से पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी होती है, इसी वजह से ये यहां से निकल करके, यहां से निकल करके नेक्स्ट जो आने वाला टीआरएनए उसके अमीनो एसिड से अटैच हो जाता है। ये पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए अच्छे से। ठीक है, तो I think यहां तक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब अपने आगे प्रोसीड करते हैं इसके अंदर लास्ट एंड फाइनल। आपको सर इसके अंदर आपने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, दो टॉपिक आपको मैं बता रहा हूं, अच्छा टॉपिक जहां से आपको रिवाइज करना है। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जो इसके इस चैप्टर के अंदर दिया हुआ है और आपका उसके सेलिएंट फीचर जो डिफाइन किए हुए हैं और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वो आपको अच्छे से पढ़नी है। फिर फर्दर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग और human genome project, DNA fingerprinting के अंदर वीएनटीआर, जो जो मैं वर्ड बोल रहा हूँ सुनते जाएं, UTR, VNTR, flanking region, microsatellite, mini satellite, ये सारे के सारे क्या हैं, किसी तरीके से कोई प्रोटीन देकर के नहीं जाते, बट ये बेसिस हैं, पर ये बेसिस हैं जिसके बिहाफ पे आप काफी कुछ, काफी कुछ, हाँ ये वर्किंग जो चल रही है इस पूरी की पूरी वर्किंग साइटोप्लाज्म में चल रही है। ये सारी वर्किंग ट्रांसलेशन प्रोसेस जो है वो साइटोप्लाज्म के अंदर चल रही है, ध्यान रखना। क्या थक गए हो? हाँ जी बताएं आप मुझे।
सुने, last and final DNA fingerprinting और जो एचजीपी ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के सेलिएंट फीचर जो आपको एनसीईआरटी से पढ़ने हैं, सेलिएंट फीचर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डाटा 3124.5 मिलियन, सारे डाटा याद होने चाहिए उसके अंदर। डिस्ट्रोफिन प्रोटीन वाला डाटा याद होना चाहिए, कितने परसेंट फर्दर ट्रांसक्राइब ट्रांसलेटर होगा, छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं वो सारे आपको अच्छे से पता पता होने चाहिए जो सेलिएंट फीचर में दिए हुए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद तीन एग्जाम्पल वहाँ पे ड्रोसोफिला, एडोपिडोपिस थैलियाना का एग्जाम्पल दिया हुआ है, कोहेनोरेब्डिटिस का एग्जाम्पल दिया हुआ है, निमेटेड जो है कोहेनोरेब्डिटिस एलिगेंस, सी एलिगेंस जो वहाँ पे दिया हुआ है, जिनके जीनोम पूरे सीक्वेंस्ड हो चुके हैं, वो सारे एग्जाम्पल आपको अच्छे से पता होने चाहिए। समझ में आई बात? तो उसके बाद अब अपने आगे प्रोसीड करते हैं। देखें, वेरी गुड, अभी जागोगे तो ही कल सोओगे, ये ध्यान रखना। आपको बता देता हूँ, आप लोगों के लिए ही ये सेशन है, इवोल्यूशन लास्ट चैप्टर इस सेकंड यूनिट का। उसके बाद मैं एक फाइव मिनट्स का ब्रेक दूंगा, फाइव टू टेन मिनट्स का, फिर फर्दर पूरे कंप्लीट कंटिन्यू के अंदर स्पीड अप अपने नेक्स्ट चैप्टर्स लेकर के चलेंगे, जहां से स्ट्रेट वो बस सीधे क्वेश्चन, एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई कॉन्सेप्ट्स इतने वहां पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। समझ में आ रही बात? यस, थोड़ा बहुत प्रॉब्लम जो है होना स्टार्ट हुई है, but let's see, one hour and two hour की तो बात है। आप लोग बस अच्छे से पढ़ जाएं, कर जाएं, ओके ठीक है। लैक ऑपेरॉन थोड़ा सा कंसाइजली बता दें। ओके सुने, लैक ऑपेरॉन, लैक ऑपेरॉन के अंदर होता क्या है? देखो लैक ऑपेरॉन को पहले मैं डिफाइन कर देता हूं। मैंने रखा हुआ था इसको संभाल करके आप लोगों के लिए कि मैं डिफाइन करूंगा, बट स्टिल टाइम को देखते हुए मैं इसको डिफाइन नहीं किया। लैक ऑपेरॉन आप देखें, इसके अंदर नॉर्मल कंडीशन के अंदर रिप्रेसर प्रोटीन जो होता है वो ऑपरेटर पे जाके बाइंड कर देता है, तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज, परमिएज और ट्रांस एसिटाइलेज तीनों ही यहां से नहीं बनेंगे क्योंकि ब्लॉक हो गया। क्यों? क्योंकि यहां पर आपका आरएनए पॉलीमरेज अब आ ही नहीं सकता नॉर्मल कंडीशन के अंदर। अगर मैं नॉर्मल कंडीशन में बात करता हूं तो ऐसा होगा। फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूं, ये सेकंड पॉइंट कि अगर मान लीजिए ये रिप्रेसर प्रोटीन के साथ में इंड्यूसर आकर के अटैच हो जाता है, अगर लैक ऑपेरॉन में लैक्टोज आकर के अटैच हो जाता है, तो आपका प्रोटीन जाकर के, आपका जो प्रोटीन है ये जो है ये जाकर के ऑपरेटर साइड पे बाइंड अप नहीं होगा, और यहाँ पर प्रेजेंट आरएनए पॉलीमरेज जो है वो फर्दर अटैच होकर के ऑपरेटर साइड पे, यहाँ पे प्रोमोटर साइड से स्लाइड होगा और एक एमआरएनए बनाएगा, बीटा गैलेक्टोसाइडेज, परमिएज और ट्रांस एसिटाइलेज तीनों की फॉर्मेशन करेगा ही करेगा। समझ में आ रही है बात? तो ये पॉइंट आप अच्छे से ध्यान रखना। छोटा सा पॉइंट जो मैं यहाँ पे डिफाइन करने जा रहा हूं, समझिए आप इसको। लैक ऑपेरॉन का एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा।
जैकब एंड मोनार्ड ने दिया था। ब्लैक बीटा गैलेक्टोसाइडेज वर्क करता है किस पर? लैक्टोज पे। लैक्टोज को डिसोशिएट करके ग्लूकोज और गैलेक्टोज में कन्वर्ट करता है। परमिएज मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी को इंक्रीज करता है। आपको मैं बताता हूं, small amount of constitutive expression are always seen in E coli. एक एनसीईआरटी लैक ऑपेरॉन का जो नेक्स्ट पेज है ना, नेक्स्ट पेज पे फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर in bracket last two three lines आप देखें कि परमिएज हमेशा बनेगा ही बनेगा। ये छोटा सा एक्सप्रेशन तो हमेशा रहता ही रहता है, चाहे कितना भी रिप्रेसर प्रोटीन बन जाए, अदरवाइज तो परमिएज अंदर पोर कैसे क्रिएट करेगा, ठीक है। और उसके अलावा इसमें आई जो जीन होता है वो इनिबिटर के लिए नहीं, इंड्यूसर, इंड्यूसर के लिए नहीं होता, वो इनिबिटर के लिए होता है। आई जीन जो वर्ड यूज किया हुआ है स्टार्टिंग के अंदर ही डिफाइन किया हुआ है, ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए। इंड्यूसिबल लैक ओपेरोन है, आपके सिलेबस में जो होता है वो इंड्यूसर के आने से वर्क करता है। एलो लैक्टोज एंड आपके, अ, सेकंड नंबर इसके अंदर, अ, लैक्टोज को यूज किया जा सकता है, क्लियर। और भी काफी सारे ओपेरॉन्स हैं, जनरल थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन मैंने आपको दे दिया है इसका। ओके नेक्स्ट, अब अपने प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट चैप्टर इवोल्यूशन। इवोल्यूशन के अंदर सबसे पहले आपको मैंने सेशन के अंदर साइंटिस्ट आपको अच्छे से पता होने चाहिए। देखो इन सभी चैप्टर्स के अंदर खेल है साइंटिस्ट का। साइंटिस्ट के अंदर इसके अंदर लुइस पास्चर ने सबसे पहले स्पॉन्टेनियस जनरेशन के बारे में बताया था। ओपेरिन एंड हैल्डेन ने केमिकल इवोल्यूशन को डिफाइन किया था, ठीक है। स्टैनले मिलर ने उसका क्या किया था, एक्सपेरिमेंटल प्रूवल दिया था। स्टैनले मिलर ने उसका एक्सपेरिमेंटल प्रूवल दिया था। अच्छे से देखें। आफ्टर चार्ल्स डार्विन की अगर बात करते हैं तो branching descent, natural selection, reproductive fitness और कॉन्सेप्ट ऑफ एडेप्टेशन रेडिएशन के बारे में डिफाइन किया था चार्ल्स डार्विन ने। और अल्फ्रेड वेलेस ने जो बताया था मलय आर्किपेलागो पे जो वर्क कर रहे थे, अल्फ्रेड वेलेस मलय आर्किपेलागो पे जो वर्क कर रहे थे। बेटा नेक्स्ट ऐसे सेशन जो है वो और लिए जाएंगे पीवाईक्यूज के, आप अच्छे से देखें। अभी कुछ ही दिनों के अंदर जो remaining statement wise A R match column सभी टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस किए जाएंगे, ठीक है। तो अच्छे से देखें। <clears throat> अभी आप जो है पढ़ें क्या है कि work on Malay archipelago existing form of the show similarities and share common ancestry. इन दोनों ने क्या किया था, अल्फ्रेड वेलेस और, अ, जो डार्विन है, इन्होंने थॉमस माल्थस की पॉपुलेशन थ्योरी पढ़ी थी, सेम कंक्लूजन पे आए थे। डार्विन बोल गया, ये चुप रह गया। डार्विन बोल रहा है कि जो भी है वो नेचुरल सिलेक्शन है, इन्होंने बोला नहीं मेंडल कुछ बोल रहा है, देखो मेंडल ने कुछ बोला है कि जेनेटिक लेवल तक कुछ होता है, बट डार्विन बोला तो फंसा। बाद में जाकर के न्यू डार्विनिज्म में अल्फ्रेड वेलेस बोला था, मैंने तो पहले ही बोला था कि ऐसी चीजें थोड़ी होती है, ऐसे तो जेनेटिक लेवल होता है, अगर कुछ भी इनहेरिटेड हो रहा है, नेचर से सिलेक्ट हो रहा है, तो नेक्स्ट जनरेशन के अंदर जो इनहेरिटेड हो रहा है वो जीन की वजह से हो रहा है। तो ये पॉइंट बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। फिर फर्दर आगे प्रोसीड करते हैं। जो साइंटिस्ट आपको देखने हैं। थॉमस माल्थस जो population worked on population, population theory जिन्होंने दी थी, Hugo de Vries mutation theory, saltation process दिया था। Lamarck inheritance of acquired character and use and disuse of the organ, Lamarck की जो बुक है आपको अच्छे से पता होना चाहिए, फिलोसॉफी का जूलॉजी का 1809 के अंदर ये दिया गया था। चार्ल्स डार्विन ने 1859 पे वर्क किया था, जो ओरिजिन ऑफ स्पीशीज के बारे में डिफाइन किया था। इन्होंने जो वर्क किया था वो ऑर्गन के यूज एंड डिसयूज पे वर्क किया था। अर्नेस्ट हैकल, इन्होंने एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस के बारे में डिफाइन किया था, वो सपोर्ट करते हैं फर्दर इवोल्यूशन को। और कार्ल अर्नेस्ट वॉन बेयर, इन्होंने बताया था कि एम्ब्रियो जो होते हैं, <clears throat> he noted that embryo never passes through the adult stages of other animals. Other animals की adult stages के थ्रू ये पास नहीं होते। समझ में आई बात? अच्छे से ध्यान रखना, सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, छोटे-छोटे पॉइंट जो आप लोगों से डिस्कस हुए हैं, ठीक है। आपको भी पता है कि एक पॉइंट के अंदर अगर एक मिनट लगता है तो 380 पॉइंट्स में 380 मिनट्स, 380 मिनट्स it means होते हैं 6 आवर एंड समथिंग कुछ मिनट्स रहते हैं। अब आपका लास्ट 3 जो यूनिट्स रहती हैं इसके अंदर ज़्यादा आपके चैप्टर्स नहीं है, 9 चैप्टर्स हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल 10-10 पॉइंट्स अपने अच्छे से पढ़ेंगे जो स्टेट आपके एनसीईआरटी के बेस्ड होंगे। फर्स्ट वन, क्या ये बेनिफिशियल है? सब होंगे बेटा, सब, सब टाइप के क्वेश्चंस आपको उसके अंदर देखने को मिलेंगे। अब देखें नेक्स्ट वन, इसके अंदर जो आपको अच्छे से पढ़ना है कि theory, theories of origin of life further जो डिफाइन की थी, ये बायोजेनेसिस लुइस पास्चर, बायोजेनेसिस के अंदर Francesco Redi, Spallanzani, Louis Pasteur, cosmic theory panspermia जो थ्योरी थी, theory of special creation father Suarez ने दी थी, theory of chemical evolution Oparin and Haldane जिन्होंने methane, water, ammonia and carbon dioxide को लेकर के पूरा कंप्लीट डिफाइन किया था। High temperature, volcanic storm and reducing atmosphere starting के अंदर प्रेजेंट था। फिर फर्दर एविडेंसेस ऑफ इवोल्यूशन के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट स्टार्टिंग के अंदर अपने जो डिफाइन करते हैं पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंसेस, जिसमें आपको हॉर्स इवोल्यूशन के बारे में देखने को मिलता है। इयोम पापी की अगर मैं बात करता हूँ, आप कहेंगे इयोम क्या, इयो, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे इयो हिप्पस, मैरी हिप्पस, मियो, अगर मैं बात करता हूँ पूरे कंप्लीट इसके सी ई ओम, आपको सर ये क्या आपने लिखा है, देखो बता, आपको बता देता हूँ। मियोहिप्पस, मैरी हिप्पस, मीजोहिप्पस जो वर्ड है, और लास्ट में जो आपका इक्वस, पूरे अपने बात करते हैं इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो हॉर्स इवोल्यूशन को डिफाइन किया जाता है। तो मैं स्टिल सीधा आपको पता होना चाहिए फाइलोजेनेटी हॉर्स इवोल्यूशन के थ्रू, कनेक्टिंग लिंक आर्कियोप्टेरिक्स के थ्रू फर्दर डिफाइन किया जा सकता है, और एक्सटिंक्शन डायनासोर्स, इन तीनों के बिहाफ पे आप पैलेंटोलॉजिकल एविडेंसेस के बिहाफ पे डिफाइन कर सकते हो। Human hand, whale flippers, bat wings, cheetah's foot and चीताज फुट, इन सभी के अंदर ये सारे के सारी जो बोन्स देखने को मिलती है सेम होती है, बट इनका वर्क जो होता है वो डिफरेंट होता है। इनका वर्क क्या होता है वो डिफरेंट होता है। आप अच्छे से देखें, एक पॉइंट देखें, होमोलॉगी को डिफाइन कर रहे हैं सभी, thorn of bougainvillea, tendrils of cucurbits और brain and heart of vertebrates. इन सभी की वर्किंग अलग अलग है, पर इनका ओरिजिन थोर्न एंड टेंड्रिल ये सारे एक्सिलरी बड से निकलते हैं। अगर मैं ब्रेन एंड हार्ट की बात करता हूं, इनकी जो डेवलपमेंटल पैटर्न है, फॉर्मेशन है, वो सेम रहता है। होमोलॉगी को डिफाइन कर रहा है, होमोलॉगी को डिफाइन कर रहा है, होमोलॉगी को डिफाइन कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर मैं बात कर रहा हूं इसके अंदर देखें, ये एनालोगस ऑर्गन जिसके अंदर आपको पूरे कंप्लीट अगर एनालोगस ऑर्गन की बात की जाए तो wings, wings of insect and wings of birds, eyes of octopus and mammals, next one flippers of penguin and dolphins, sweet potato and potato, trachea of insect, ectodermal, lungs of vertebrate, endodermal. ये सारे के सारे आपको अच्छे से पता होने चाहिए। Wings of insect and wings of bird origin अलग है, वर्किंग सेम है। Eye of octopus and eye of mammal origin अलग है, वर्किंग सेम है। Flippers of penguin and dolphin origin अलग, working same. Sweet potato and potato origin अलग अलग, <clears throat> ये रूट मॉडिफिकेशन है, ये शूट मॉडिफिकेशन है। ट्रैकिया ऑफ इंसेक्ट ओरिजिन अलग अलग, वर्किंग सेम। मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर आपकी झील गिरती गई तो मेरा एंथुजियाज्म भी उसी तरीके से गिरता चला जाएगा, जैसे मेरे को देखने को मिल रहे हैं। Last and final, last chapter तक जो रुकेगा ना वही सिलेक्ट होगा। एक्चुअल में पढ़ाई तो वही कर रहा है। समझ में आ रही है बात? तो वो जो झील गिर रही है ना, वो सारे पॉइंट आपको अच्छे से समझ में नहीं आएंगे अगर लास्ट पॉइंट में। अभी जो आने वाले हैं उनमें से मिनिमम लास्ट जो आपके चैप्टर्स अभी होने वाले हैं, मिनिमम ट्वेंटी क्वेश्चंस जो हैं अभी बाकी हैं, जो मिनिमम लास्ट आपके चैप्टर्स से आपसे पूछे जाएंगे। समझ में आ रही है बात? तो सोए नहीं, अच्छे से देखें। दो तरीके हो सकते हैं। देखो, इसको समझने का मैं एक बेस्ट तरीका आपको बताता हूं। आज तक अगर आपने इस नजरिए से इसको देखा है, थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाएंगे आप, थोड़ा सा आप रिफ्रेश हो जाएंगे। होता क्या है कि और यहां पर एक पॉइंट से निकल करके देख रहे हैं आपको, convergent evolution, divergent evolution, convergent evolution, divergent evolution, ये अलग अलग ओरिजिन की है और सेम वर्किंग शो करती हैं। एनालॉगी सेम ओरिजिन की है, डाइवर्ज हो रही हैं, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन किसको डिफाइन कर रहा है? ये क्या है? होमोलॉगी। होमोलॉजी को डिफाइन कर रहे हैं इस तरीके से, जिसमें डाइवर्जेंट इवोल्यूशन, और एनालॉगी को डिफाइन कर रहे हैं इसके अंदर, जिससे जिसके अंदर कन्वर्जेंट इवोल्यूशन। जो पॉइंट मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, इस तरीके से आपको लंबे समय तक याद रहेगा।
याद तो रहेगा, लंबे समय तक ये छोटे छोटे पॉइंट्स याद रहेंगे कि डाइवर्जेंट एंड कन्वर्जेंट इवोल्यूशन किस तरीके से वर्क करता है। समझ में आ रही है बात बेटा जी? समझ में आया कुछ? <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट वन। अब आ जाइए, इसके बाद जब अपने डिस्कस करते हैं एडेप्टिव रेडिएशन क्या है, जहां से क्वेश्चन आते हैं। एडेप्टिव रेडिएशन के अंदर इंडिविजुअल अगर आपसे पूछे, इंडिविजुअल कोई आपसे पूछ ले क्या ये adaptive radiation Darwin finch adaptive radiation को बताती हैं? बताती हैं। क्या प्लेसेंटल मैमल बताते हैं? बताते हैं। ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल बताते हैं? बताते हैं। बट ये दोनों एक आइसोलेटेड एरिया के अंदर अगर आपको देखने को मिल रहे हैं तो एडेप्टिव रेडिएशन देखो, एक एडेप्टिव रेडिएशन, एडेप्टिव रेडिएशन वन, ठीक है, सेम एडेप्टिव रेडिएशन आपको कहां देखने को मिलता है? यहां पर <clears throat> adaptive radiation to, ठीक है। अब यहां से कुछ मेंबर्स एक सिमिलर हैबिटेट के अंदर अगर आपको देखने को मिले, अकेला इंडिविजुअल अगर एडेप्टिव रेडिएशन की बात करूं तो रेडिएशन है, होमोलॉजी किसको? होमोलॉजी। डाइवर्जेंट इवोल्यूशन किसको बताता है? ये डाइवर्जेंट को बताता है। ये भी होमोलॉजी और डाइवर्जेंट को बताएगा, ठीक है, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन। बट इस एरिया के अंदर ये क्या हो रहे हैं? कन्वर्ज हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? कन्वर्ज। तो कन्वर्जेंट इवोल्यूशन एक आइसोलेटेड एरिया में देखने को मिलता है। यही इस डायग्राम में डिफाइन किया हुआ है। ये दोनों कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को डिफाइन करते हैं। एनसीईआरटी के अंदर इनके नीचे लिखा भी हुआ है बायोलॉजिकल इवोल्यूशन, उसके साथ में जो एक टेबल बना हुआ है उसमें मेंशन किया हुआ है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को ये बताते हैं। ये दोनों आपस में एक आइसोलेटेड एरिया में जब होंगे, इंडिविजुअल जब पूरा होगा तो adaptive radiation, individual adaptive radiation दोनों किसके एग्जांपल हैं? कन्वर्जेंट इवोल्यूशन के। ध्यान रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो बहुत छोटे से शब्दों में आपको बता दिया है। <clears throat> समझ में आ रही है बात? तो देखें नेक्स्ट वन, एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस की अगर बात करें तो एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंसेस के अंदर मैंने अ, अभी अर्नेस्ट हैकल और वॉन बेयर वाले दोनों पॉइंट आपको बताए थे जो सभी वर्टिब्रेट्स के एम्ब्रियो के अंदर देखने को मिलते हैं। सभी वर्टिब्रेट्स के एम्ब्रियो के अंदर आपको नोटोकॉर्ड मिलेगी, similar kind of developmental pattern देखने को मिलेगा। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए industrial melanism, most important point. Industrial melanism के जस्ट ऊपर आपको आर्टिफिशियल सिलेक्शन भी दिया हुआ है कि आप अगर देखें तो डोमेस्टिकेटेड एनिमल, पेट एनिमल्स जो सारे होते हैं वो सारे किस में आते हैं, इसी में ही आपको देखने को मिलते हैं। अब इंडस्ट्रियल मेलेनिज्म के अंदर बिस्टन बेटुलेरिया, डार्क विंग और बिस्टन कार्बोनेरिया, ये दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। रेजिस्टेंट वेराइटी जो बनती है वो भी किससे, नेचुरल सिलेक्शन के through herbicide, pesticide, antibiotic, drug resistant आपको देखने को मिलते हैं। इसी के लास्ट पैराग्राफ में बात की गई है, evolution is not a directed process in the sense of determinism, it is It is a it is a based on the chance event and chance changes in a nature. General इसके अंदर डिफाइन किया हुआ है। It is it is changed by the anthropogenic action and and it can be fast by the man made involvement. ये सारे पॉइंट्स आपके इस पैराग्राफ के अंदर लिखे हुए हैं, जो लाइन मैं बोल रहा हूं अच्छे से समझ लें, ठीक है। नेक्स्ट वन, फिर फर्दर आपको पता होना चाहिए म्यूटेशनल थ्योरी। ये सारे पॉइंट मैंने आपको डिफाइन किए थे। जब पी वाई क्यू सेशन अगर आपने लगाया हो तो म्यूटेशनल थ्योरी के अंदर अगर मैं बात करता हूँ न्यू स्पीशीज जो होती है उसके अंदर म्यूटेशन एक सिंगल स्टेप लार्ज म्यूटेशन आपको देखने को मिलता है। ये लार्ज जो रैंडम आपको डायरेक्शनलेस म्यूटेशन देखने को मिल रहा है ये पॉपुलेशन का सडन होता है, जबकि डार्विन बोलता है ग्रेजुअल होता है, स्लो होता है, डायरेक्टेड होता है, ऐसा नहीं होता है। ह्यूगो डी व्रीस ने बोला था रैंडम होता है, सडन होता है, फास्टर होता है, समझ में आ रही है बात, डायरेक्शनलेस होता है। ये सारे पॉइंट डिफाइन करते हैं म्यूटेशनल थ्योरी को। और साल्टेशन पे ऑलरेडी आपके नीट एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जा चुका है, दो से तीन बार क्वेश्चन आ चुका है, अच्छे से ध्यान रखना। नेक्स्ट वन, बहुत बढ़िया बेटा, पढ़ो आप बस लोग। फिर फर्दर ये सारा पॉइंट जो एनसीईआरटी के अंदर आपको डिफाइन किया हुआ है, ब्रीफ जो है account of evolution, brief account of evolution के अंदर पता होना चाहिए कौन कब इवोल्व आउट हुआ है। मेन चीज मैं आप में अभी लोबिफिन की बात करूंगा, लोबिफिन फिश की बात करूंगा। लोबिफिन फिश सीलाकैंथ जो स्टार्टिंग के अंदर एक्वेटिक थी और बाद में एम्फीबियन के अंदर एराइज हो गई थी, एम्फीबियंस में कन्वर्ट हो गई थी, तो ये पता होना चाहिए आपको। फिर फर्दर वो रेप्टाइल्स और मैमल्स की फॉर्मेशन हुई, बट स्टार्टिंग जो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि लोब्ड फिन फिश जो सीलाकैंथ पकड़ी गई थी वो फर्दर बाद में एम्फीबियंस के अंदर एरोज आउट हुई थी। क्लियर? नेक्स्ट वन, तीनों के तीनों ग्राफ बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। ये स्टेबिलिटी को डिफाइन करता है, ये फर्दर डायरेक्शनल को डिफाइन कर रहा है, और इसके अंदर डिसरप्टिव दो अलग अलग आपको पॉपुलेशन देखने को मिल रही है। इसमें मीन वैल्यू एक हो जाती है। एक गाय 20 लीटर दूध देती है, गाय 10 लीटर दूध देती है, 15 लीटर वाली स्टेबल हो गई। एक गाय 10 लीटर दूध दे रही है, एक गाय 20 लीटर दूध दे रही है, एक डायरेक्शन के अंदर 20 लीटर दूध वाले के पास शिफ्ट हो गई। एक गाय 10 लीटर दूध दे रही है, गाय 20 लीटर दूध दे रही है, तो फिर फर्दर दोनों के अंदर अलग अलग अभी भी मीन वैल्यू क्या है दोनों की, अलग अलग। क्लियर? तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए regarding to regarding to your evolutionary point of view से, जो ह्यूगो डी व्रीस ने नेचुरल सिलेक्शन के टाइप्स आपको डिफाइन किए थे। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए <clears throat> 7.9। इस फिगर से आपको काफी कुछ चीजें सीखने को मिलती हैं। इस फिगर के अंदर एक साइड के अंदर डिफाइन किया हुआ है यहां पर time period, Palaeozoic, Mesozoic and Cenozoic, और इधर के साइड में जो डिफाइन किया हुआ है आपको पता होना चाहिए पैलियोजोइक के अंदर Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian, Triassic, Jurassic, Cretaceous, Quaternary and Tertiary. कौन कौन से प्लांट्स किस किस से एरोज हुए हैं और जिनमें विड्थ बल्ब की ज्यादा आपको देखने को मिलती है वो उस टाइम पीरियड के अंदर सबसे ज्यादा आपको देखने को मिल रहे थे। समझ में आ रही है बात? ये चैप्टर नंबर सेवन चल रहा है ट्वेल्थ एनसीईआरटी का, इलेवंथ एनसीईआरटी के बाईस चैप्टर और ट्वेल्थ एनसीईआरटी के सेवन चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। टोटल ट्वेंटी नाइन चैप्टर्स हो चुके हैं। रिमेनिंग नाइन चैप्टर्स जो आपने करने वाले हैं, क्विक अच्छे से देखें क्या है। नेक्स्ट वन 7.10 फिगर के अंदर आपको यहाँ पे जो डिफाइन किया हुआ है, ये वर्टिब्रेट्स के अंदर किस एनिमल्स के अंदर किस तरीके से पूरा कंप्लीट एनिमल्स के अंदर किस तरीके से पूरी कंप्लीट आपको इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से चेंजेस देखने को मिलते हैं। इन सीक्वेंस को याद रखना, early reptiles, sauropsid and synapsid, synapsid से प्लेकोसोरस, फिर फर्दर थेराप्सिड और यहाँ से मैमल्स इवॉल्व आउट होते हैं। सोरोप्सिड से पहले थीकोडोंट्स, थीकोडोंट से डायनासोर एक्सटिंक्शन और बर्ड्स का एरोज जो होते हैं, ये पॉइंट दोनों इस, इस इन दोनों डायग्राम्स के अंदर इंपॉर्टेंट है। और पता है क्या है, आप देखें 65 बिलियन मिलियन ईयर्स बैक जो फर्दर आपके डायनासोर एक्सटिंक्ट हुए थे, दिख रहा है आपको, लगभग 65 मिलियन ईयर्स एगो जो डाटा है वो बिल्कुल सही है। यहां पर आकर के ग्राफ ब्लॉक हो रहा है, दिख रहा है आपको, अच्छे से पता होना चाहिए, ग्राफ को रीड करना आना चाहिए, इसको बहुत इंपॉर्टेंट है और अच्छा इसके अंदर आपको डिफाइन किया हुआ है। <clears throat> ठीक है, ये पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो जाए। अपर साइड में पहले आपसे कोई पूछे टर्टल आया था, फिर लिजर्ड्स आई थी, फिर फर्दर स्नैक, फिर टुआट्रस, फिर क्रोकोडाइल, फिर बर्ड्स और फिर मैमल्स। अगर टर्टल, लिजर्ड और स्नैक और टुआट्रस इनके अंदर और क्रोकोडाइल के अंदर आपको कोई सीक्वेंस लगाने को बोले, विद इन रेप्टाइल सीक्वेंस लगाने को बोले, तो ये सीक्वेंस है इनके इवोल्यूशन का। Clear? Okay, last and final human evolution, last but not least, यहां से हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, अच्छे से देख लें। क्रेनियल कैपेसिटी मैंने इसके अंदर मेंशन नहीं की है, <clears throat> बाकी सारे पॉइंट्स इसके अंदर मेंशन है कि स्टार्टिंग के अंदर Dryopithecus and Ramapithecus, Dryopithecus more डरावना एप लाइक और रामापिथिकस मोर मैन लाइक था। ऑस्ट्रेलोपिथिकस जिसके अंदर बाईपेडल मोशन स्टार्ट हो गया, होमो हैबिलिस हैंडीमैन जिसको बोला जाता है, होमो इरेक्टस के तीन part, Homo erectus erectus, Homo erectus pekinensis and Homo erectus heidelbergensis, तीन इसके अंदर होमो इरेक्टस जो इरेक्टस है और Homo erectus pekinensis, erectus erectus Java man, lava man, जिन्होंने सबसे पहले फायर को डिस्कवर किया था। होमो इरेक्टस पेकिनेंसिस चाइना के अंदर जो देखने को मिल रहे थे, एंड होमो इरेक्टस हेडलबर्गमैन जिनके अंदर बिग मैंडिबल्स देखने को मिलते हैं, तो वो आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट। एंड निएंडरथल मैन जो अपने शवों को दफनाते थे और use hides to protect their body, पत्तों से अपने बॉडी को कवर अप करके रखते थे। एंड होमोसेपियंस की अगर बात की जाए तो होमोसेपियंस के अंदर अपने बात करते हैं seventy five to ten thousand years back जो है ये इवोल्व आउट हुए थे। आर्ट, अ, केव पेंटिंग 18,000 बैक और 10,000 back cave painting and further आपको वो देखने को मिलता है जो खेती की जाने लगी थी, वो सारे के सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। समझ में आ रही है बात? वो 5 मॉक टेस्ट आपको अच्छे से, अ, जो है सॉल्व करने हैं। अगर वो आप सॉल्व करते हैं तो एक मेंटल स्टेमिना आपका बन जाता है और उनका लेवल नीट लेवल से थोड़ा ऊपर ही है, तो जितना आप वहाँ पे स्कोर कर रहे हैं आप प्लस फोर्टी फिफ्टी मान करके चलें, ईजिली आप स्कोर कर जाएंगे। और अगर मान लीजिए आप उसमें बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं तो आपके 101% आपको कोई नहीं रोक सकता आपके 700 प्लस से। सो, ये आपका second and third unit, first and second unit आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आफ्टर 10 मिनट्स मैं last one and half an hour आप लोगों से मांगता हूं आपके फ्यूचर के लिए। Last one and half an hour मुझे चाहिए, जो नेक्स्ट आपके रिमेनिंग चैप्टर्स जो हैं थोड़ा स्पीड लेकर के उनको अपने कंप्लीट करेंगे आफ्टर 15 मिनट्स। क्या 15 मिनट का गैप ले सकता हूं? मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं। अगर आप चाहते हैं तो, तो लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। प्लीज़ यस, क्या 15 मिनट का गैप ले सकता हूं? Okay, thank you. After 15 minutes, पहले मुझे आप प्रॉमिस करें कि आप सभी यहीं पर होंगे आफ्टर 15 मिनट्स, तभी मैं 15 मिनट्स का गैप लूंगा, अदरवाइज मैं नहीं जा रहा हूं, मैं स्टार्ट कर रहा हूं। Yes please. Okay, after 15 minutes मिलते हैं।
तो I think इतना ब्रेक जो है वो सफिशिएंट है। नेक्स्ट जो अपने प्रोसीड करने वाले हैं, लास्ट आपकी थ्री यूनिट्स, और इसको एक साथ अपने लेकर के चलेंगे और थोड़ा क्विक लेकर के चलेंगे। देखो आपको बता देता हूँ, नो डाउट सेशन के अंदर टाइम जरूर लगा है, but I think hope so आपकी एक एक चीज जो है वो अच्छे से रिवाइज हो गई होगी। जैसा मुझे देखने को मिल रहा है, छोटे छोटे जो ग्रुप्स हैं स्टूडेंट्स के वो सारे के सारे गायब हो रहे हैं। 94 स्टूडेंट्स ओनली मुझे अभी देखने को मिल रहे हैं। आपको मैं बता देता हूं, जो स्टूडेंट्स जो स्टूडेंट्स सो रहे हैं, अपनी जील खो चुके हैं, मैं बता देता हूँ इन लास्ट थ्री यूनिट से मिनिमम ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके नीट एग्जाम के अंदर आते हैं, हर साल आते हैं। बायोटेक अकेला टेन टू इलेवन क्वेश्चन लेकर के जाता है। सारे क्वेश्चंस जो हैं अपने अच्छे से वन बाय वन डिस्कस करेंगे। समझ में आ रही है बात? एक एक पॉइंट जो है वो आपको अच्छे से डिफाइन करूंगा, समझें, जागें, चाय पी लें आप। तो छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं <clears throat> okay, अब अपने प्रोसीड करते हैं। देखें one by one. Chapter number जो आपका एट है, human health and disease, chapter number eight human health and disease से अपने फर्दर प्रोसीड करेंगे। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के अंदर सबसे पहले आपको क्या डिफाइन किया हुआ है वो देखें। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के अंदर सबसे पहले डिजीजेस क्या डिफाइन की हुई है, कुछ डिजीजेस डिफाइन की हुई है, वो सारी डिजीज वन बाय वन अपने अच्छे से एनालाइज करेंगे और फिर फर्दर उसके बाद अपने प्रोसीड करेंगे। ठीक है, तो देखें क्या है इधर। अब ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के अंदर bacterial disease, viral disease, protozoal disease और लास्ट वन आपको जो डिफाइन किया हुआ है इसके अंदर हेलमिन्थीज बेस्ड जो डिजीज है। एनसीईआरटी ने टाइफॉइड एंड डाइसेंट्री को डिफाइन किया है, टिटेनस, टाइफॉइड एंड डाइसेंट्री, जिसके अंदर डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से फैलने वाली कौन सी है, एयरबोर्न कौन सी है, further contaminated food and water से कौन सी फैलती है, और इंसेक्ट से फर्दर मतलब वेक्टर से फर्दर कौन सी स्प्रेड आउट होती है, और बॉडी फ्लूइड से कौन सी स्प्रेड आउट होती है। तो बैक्टीरियल में pneumonia, diphtheria, tetanus, typhoid, dysentery, plague and syphilis, ये सभी दिए हुए हैं। किस किस से फर्दर फैलती है वो पूरे कंप्लीट यहाँ डिफाइन किए हुए हैं। वायरल डिजीज के अंदर common cold and small pox are airborne होती हैं, स्मॉल पॉक्स जो है वो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से, पोलियो जो है further contaminated food and water से, chikungunya and dengue vector borne disease है, वेक्टर से फर्दर स्प्रेड होती है, और एड्स फर्दर ये अगर कॉन्टेक्ट के अंदर बॉडी फ्लूइड से फर्दर जो है ये स्प्रेड आउट होता है। ठीक है, आफ्टर that protozoa के अंदर amoebiasis, malaria and trichomoniasis, ascaris and filariasis जो होती हैं, आपको बताता हूं यहां से मोड ऑफ ट्रांसमिशन के बेस पे ये क्वेश्चन पूछा जाता है पूरा का पूरा, इसी वजह से मैंने ये टेबल यहाँ पे इंपोर्ट की है। नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें। नेक्स्ट जो अपने को अच्छे से पढ़ना है, मैं डायरेक्टली पहले एड्स एंड कैंसर के बारे में आपको बता देता हूं, फिर फर्दर अपने आगे प्रोसीड करेंगे इन्नेट और पैसिव इम्यूनिटी पे। ठीक है, फिर पहले अपने इन्नेट एंड पैसिव इम्यूनिटी बाद में देखेंगे। एड्स के अंदर जो अपने को पढ़ना है, एड्स के अंदर कि सबसे पहले इसका मेन एक मेंबर कब रिपोर्टेड, कब रिपोर्ट किया गया था, 1981 के अंदर। 25 मिलियंस ऑफ पीपल लास्ट 25 इयर्स के अंदर ये डाई हो चुके हैं। इम्यून सिस्टम जो होता है इसके अंदर डाउन हो जाता है, और सिंड्रोम का मीन्स है ग्रुप ऑफ सिम्टम्स।
नॉन कंटेजियन है, फैटल इन्फेक्शियस डिजीज होती है। एचआईवी वायरस जो होता है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस होता है, जिसके थ्रू फर्दर ये स्प्रेड आउट होता है। एनवेलप वायरस है और आरएनए जीनोम इसके अंदर देखने को मिलेगा। Mode of transmission, sexual contact, placenta, blood transfusion और इन्फेक्टेड नीडल्स। इन्फेक्टेड अगर ये पार्टिकल्स हैं तो फर्दर इनसे फर्दर ट्रांसपोर्ट, ये फर्दर इजीली स्प्रेड हो सकता है। क्लियर? थोड़ा छोटे छोटे पॉइंट आप जो अच्छे से एनालाइज करें। High risk individual, multiple sexual partners, mother to foetus, repeated blood transfusion और ड्रग एडिक्ट जो आपको इंट्रावीनस कंडीशन देखने को मिलती है, इन सभी के थ्रू फर्दर ये स्प्रेड आउट होता है। हाई रिस्क इंडिविजुअल है, ये लो रिस्क इंडिविजुअल आपको देखने को मिलते हैं। हाई रिस्क इंडिविजुअल वो हैं जो मोस्ट ससेप्टेबल कम्युनिटी होती है, जिनके अंदर पहले से ही इम्यून सिस्टम क्या होता है, डाउन होता है, और बाद में अगर इम्यून सिस्टम ये एचआईवी वायरस आ जाए तो वो ईजिली इन्फेक्ट कर जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट वन, कैंसर की अगर बात करें तो दो पॉइंट पता होने चाहिए। कैंसर के अंदर नॉर्मल सेल और कार्सिनोजेनिक जो कैंसर सेल्स होती है उनकी प्रॉपर्टीज क्या है, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन होता है, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन नहीं होता, मेन प्रॉपर्टी। प्रोटोऑन्कोजिन होता है, प्रोटोऑन्कोजिन ऑन्कोजिन में कन्वर्ट हो जाता है। यहां पर अगर बात करें टाइप ऑफ ट्यूमर की तो बिनाइन एंड मैलिग्नेंट। बिनाइन जो होता है वो एक जगह पे फिक्स रहता है, कंफाइंड रहता है, बट मैलिग्नेंट की जब बात की जाती है तो मैलिग्नेंट के अंदर ट्यूमर आपको देखने को मिलता है, इसके अंदर सेल्स निकल करके ब्लड स्ट्रीम के थ्रू अदर टिश्यूज में जाती है और वहां पर फिर फर्दर एक न्यू जो है जनरेट कर देती है, न्यू ट्यूमर जो है जनरेट कर देती है। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, मेटास्टेसिस। और मेटास्टेसिस कंडीशन के अंदर ये फैटल जो है डिजीज जो है आपको देखने को मिलती है। आपको कहोगे मेटास्टेसिस क्या प्रॉब्लमेटिक होता है? यस, जगह जगह बॉडी के अंदर ट्यूमर हो जाते हैं और प्रॉब्लम क्रिएट करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वन अगर मैं बात करता हूं कि इसी के अंदर कि इनके प्रॉब्लम क्या होती है, जो कार्सिनोजेंस होते हैं उसके अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलते हैं, ionic radiation, X-rays, gamma rays, non ionizing radiation, UV rays, physical agent के अंदर chemical agent, tobacco and smoke, biological agent, oncogenic viruses आपको देखने को मिलते हैं जो फर्दर कैंसर कोज करते हैं। Diagnostic early detection allow the disease to be treated successfully in many cases. Early detection से इजीली अपने इसको प्रोटेक्ट बचा सकते हैं। Biopsy, histopathological study, cell counts, blood and bone marrow test इनके अंदर देखने को मिलता है, जिनके अंदर cell counts, radiography, X-rays, computed tomography, X-rays, इसके अंदर magnetic resonance of imaging MRI के थ्रू, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू इसको नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन से इसको अच्छे से एनालाइज किया जाता है। मॉलिक्यूलर टेक्निक और एंटीबॉडी बेस्ड टेक्निक यहाँ पे आपको बताई हुई है। बेसिस क्या है और किस तरीके से उसको डिटेक्ट किया जाता है। यहाँ पर चेंजेस इन टिश्यू के बिहाफ पे ल्यूकीमिया, इंटरनल ऑर्गन कैंसर और सर्टेन कैंसर, यहाँ पर internal organ cancer three D imaging MRI के अंदर बनाई जाती है, कंप्यूटर टोमोग्राफी एंड एमआरआई के अंदर। Accurately detect of pathological and physiological changes in the living tissue. Most important इसके अंदर क्या रहता है, एमआरआई बेस्ट जो है, इसके थ्रू फर्दर इसको इजीली डिफाइन किया जा सकता है। इन सभी के अंदर बेस्ट जो टेक्निक है वो एमआरआई लेकर चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए ट्यूमर सेल्स है, क्या क्या एबिलिटी होती है ट्यूमर सेल्स के पास में और कैसे इसको ट्रीटमेंट किया जा सकता है। रेडियोथेरेपी, कीमोथेरेपी, इम्यूनोथेरेपी, ये सभी के थ्रू फर्दर इन सभी के आपस में कॉम्बिनेशन से फर्दर इसको जो है कैंसर को, कैंसर से फर्दर प्रिवेंशन की जाती है। अब इनेट इम्यूनिटी, इनेट इम्यूनिटी के अंदर फिजिकल, फिजियोलॉजिकल, सेलुलर और साइटोकाइनिन होता क्या क्या है और फर्दर इनके बेसिक फंक्शन क्या क्या हैं ये पता होने चाहिए। सेलुलर बैरियर, फिजिकल बैरियर, इनसे मैच जो कॉलम बहुत अच्छा खासा बनता है। ये सारे पॉइंट ओवरऑल आपको पता है, स्किन है, म्यूकस है, सलाइवा है, टीयर्स है, न्यूट्रोफिल्स हैं, इंटरफेरोन्स हैं, ये आपको पता होने चाहिए और इनसे क्या क्या फंक्शंस हैं जिसके थ्रू फर्दर ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट वन इसके अंदर जो अपने को अच्छे से एनालाइज करना है वो क्या है आपका secondary, primary lymphoid organ and secondary lymphoid organ, ये आपको अच्छे से पता होने चाहिए। प्राइमरी लिम्फोइड ऑर्गन और सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन आपको अच्छे से पता होने चाहिए। और ये टी सेल मीडिएटेड और बी सेल मीडिएटेड जो इनके अंदर ट्रांजिशन देखने को मिलता है, यहाँ पे सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स आता है और यहाँ से इम्यून रिस्पॉन्स आता है, एंटीबॉडी बेस्ड इम्यून रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलता है, वो बी सेल पे आपको देखने को मिलेगा, बी सेल से जो एंटीबॉडी प्रोड्यूस होती है। क्लियर? दोनों पॉइंट आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि origin and the maturation of lymphocyte, lymphocyte becomes antigen sensitive, कहां पर? Primary lymphoid organ, but secondary के अंदर आपको एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शंस देखने को मिलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए एलर्जीज। अगर बात की जाए एलर्जी की तो एलर्जी के अंदर सारे पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए। एलर्जन क्या क्या है, एंटीबॉडीज कौन सी प्रोड्यूस होती है, सिम्टम्स क्या क्या हैं, केमिकल बेस क्या क्या है, डायग्नोसिस किया कैसे किया जा सकता है और ट्रीटमेंट इसका कैसे किया जा सकता है। जनरल पॉइंट आपको क्लियर कट अच्छे से समझ में आने चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए उसके बाद जब अपने बात करते हैं vaccination and immunization, active and passive. देखो बॉडी को खुद को अगर आप पैथोजन देकर के एक्टिव करते हो तो एक्टिव इम्यूनाइजेशन होता है। पैसिव बॉडी को कुछ नहीं, बनी बनाई एंटीबॉडी दे दो, नेचुरली है आईजीए कोलेस्ट्रॉल में जो मिलती है तो वो पैसिव इम्यूनिटी में जाएगा। अगर आप एंटीवेनम वगैरह कुछ देते हो, एंटीवेनम वगैरह, तो वो आर्टिफिशियल जो है पैसिव इम्यूनिटी के अंदर जाता है, तो कुछ टाइम तक वर्क करती है, आफ्टर that दोबारा वो जो है पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करवानी पड़ती है। फॉर the memory cell इसके अंदर बनती है, उसमें मेमोरी सेल नहीं बनती है, इसका ड्यूरेशन लॉन्गर रहता है, इसका ड्यूरेशन शॉर्टर रहता है। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है उनको नींद आ रही है और सो गए हैं <clears throat> जो मुझे देखने को मिल रहा है। इम्यूनाइजेशन के अंदर active and passive immunization. Active immunization के अंदर preparation of antigen protein, pathogenic और इनएक्टिवेटेड वीकेंड पैथोजन इसके अंदर लगाया जाता है, और पैसिव के अंदर डायरेक्ट परफॉर्म्ड एंटीबॉडीज जो है वो दी जाती है। क्लियर? एंड आफ्टर that अब आ जाइए इसके अंदर लास्ट में जो चार पॉइंट्स आपको डिफाइन किए हैं कि कौन कौन सी कौन कौन सी जो फर्दर ओपियोइड्स हैं, कैनाबिनोइड्स हैं, ये क्या करते हैं, ये रिसेप्टर सीएनएस और जीआईटी पे रिसेप्टर है और ब्रेन के अंदर इसके रिसेप्टर होते हैं, पेपावर सोमनीफेरम, कैनाबिस सटाइवा। ये किस तरीके से इंटेक किए जाते हैं, इनके अंदर एग्जांपल्स क्या क्या हैं, मॉर्फिन, हेरोइन, चरस, हशीश, गांजा एंड मैरिजुआना। और एक्शन, इनके इफेक्टिव मोड एक्शन क्या क्या हैं वो आपको अच्छे से पता होने चाहिए। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आता है यहाँ से। और नेक्स्ट इसी के दो पॉइंट और, जो स्टिमुलेंट, हेलुसिनेशन और अदर ड्रग्स, सीएनएस पे इसके रिसेप्टर होते हैं, कोका एल्केलॉइड स्नोटिंग के थ्रू इसको लिया जाता है और क्रैक भी इसको बोला जाता है। Interfere with the transport of the neurotransmitter dopamine, important point है, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्लियर। यूफोरिया इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। जनरल एक्सेसिव डोज जो होती है वो हेलुसिनेशन कोज करती है। एक गोल्डन लाइन इसके अंदर लिखी हुई है जिसपे बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। क्लियर। फिर फर्दर एट्रोपा बेलाडोना, दतूरा, फिर फर्दर, uh, सिंथेटिक जो आपको बार्बिट्यूरेट्स, बेंजोडाइएज़ेपाइन, एम्फेटामिन्स, ये सब देखने को मिलते हैं। क्लियर। अच्छे से एक एक पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। <clears throat> लास्ट एंड फाइनल इसके अंदर जो आपको पढ़ना है अच्छे से वो देखें। जो टबैको वाला जो पॉइंट है वो मैं डिफाइन कर रहा हूँ। टबैको अगर मैं <clears throat> इसमें डिफाइन कर रहा हूँ, देखें intake, smoke, chewing and snuff के थ्रू लिया जाता है। केमिकल सब्सटेंस से निकोटीन रहता है। एक्शन ऑफ निकोटीन एड्रिनल को इंक्रीज कर देता है। इफेक्ट इसके रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या क्या आते हैं, increase carbon monoxide blood and reduces concentration of heme, heme bound oxygen and causes oxygen deficiency in the body. Clear? After that circulatory system increase heart rate को इंक्रीज कर देता है। Common disease bronchitis, emphysema, coronary heart disease, gastric ulcer, oral cavity और risk of cancer, oral cavity, throat, lungs and urinary bladder. ये सारे के सारे आपको अच्छे से पता होने चाहिए। समझ में आ रही है बात? ये चैप्टर नंबर आपका जो एट है उसके अंदर जितने भी पॉइंट है वो सारे पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए। तो <clears throat> छोटे छोटे पॉइंट्स। अब आ जाइए chapter number nine, most important chapter, strategy enhancement for food production. Strategy enhancement for food production से यहाँ से क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहली बात आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि what is the fishery, what is fishery. Fishery के अंदर अगर मैं बात करता हूँ, एक्वाकल्चर क्या होता है, सभी के लिए यूज किया जाता है, aquatic plants and animals. Pisciculture for further किसके लिए यूज किया जाता है, फिश के लिए। और फिशरी जो वर्ड आता है उसमें rearing, catching, processing and selling of fish, mollusc, crustaceans, prawn and crab and aquatic animals रहता है। अच्छे से पता होना चाहिए आप लोगों को। फिर फर्दर इनके प्रोडक्ट क्या क्या हैं, food, lobster, prawn, fish and edible oyster से फ्रेश वाटर के अंदर जो मिलने वाली फिश है कतला, रोह एंड कॉमन कार्प, और मेराइन वाटर के अंदर हिल्सा, सरडाइन, मैकरेल एंड पाम्फ्रेट से आपको किस कौन से वाटर के अंदर, मेराइन वाटर में देखने को मिलती है। समझ में आ रही है बात? तो अच्छे से एक एक पॉइंट अच्छे से देख लें। जो स्टूडेंट सो रहे हैं धीरे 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 मेरा एंथुजियाज्म और मेरी जील भी जो है वो रुकती जा रही है, क्योंकि जब तक आप नहीं जागेंगे तो मेरे जागने का फायदा ही नहीं है। आपको बता देता हूं ट्रिक इसको याद करने के लिए, ये लीजिए पामेसर हिल। आप अगर जागेंगे तो फिर मैं सब कुछ बताऊंगा। पामेसर हिल हिंदी के अंदर या फिर इंग्लिश में पामेसर हिल, पामफ्रेट, मैकेरल, सरडाइन, हिल्सा, ऐसे याद रख सकते हो आप। काफी सारी ट्रिक्स हैं, अगर आप जागेंगे तभी ये सारी चीजें बताई जाएंगी। अच्छे से ध्यान रखना इस चीज़ को। बहुत कुछ है जो आप लोगों को बताने लायक है, बट आपका एंथुजियाज्म मुझे गिरता हुआ दिख रहा है। मैंने फिर से बोल रहा हूँ, वही स्टूडेंट सेलेक्ट होगा जो लास्ट तक मुझे यहाँ पे रिवाइज करता हुआ देखने को मिलेगा। नेक्स्ट वन, इसके अंदर नेक्स्ट जो अपने को अच्छे से पढ़ना है कि बर्ड फ्लू जो होता है, bird flu H one, H five H one virus से होता है। Respiratory difficulty and fever and बेचैनी कोज होती है, एंग्जाइटी जो मैलेज वर्ड यूज किया जाता है। और people at risk, poultry farmer जो होते हैं जो इन्फेक्टेड बर्ड्स को टैकल करते हैं, और people who eats under cooked, एक अंडर कुक्ड अगर फूड ईट कर लेते हैं तो उसके अंदर ये कंडीशन देखने को मिलती है। समझ में आ रही है बात? तो छोटे छोटे पॉइंट सारे अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। यहां से स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है H five H, H five N one. After that most important topic bee keeping. Bee keeping के अंदर आप अच्छे से देखें क्या क्या इंपॉर्टेंट है कि बी से कौन कौन से प्रोडक्ट मिलेंगे। एक मिलेगा बी वैक्स और सेकंड मिलेगा हनी। ये दोनों ये कॉस्मेटिक्स बनाने में यूज में आता है, ये मेडिसिन और न्यूट्रिटिव वैल्यू इसकी काफी होती है। दूसरा, इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं कि ए, जो बी, इसके सेलिएंट फीचर क्या क्या हैं बी कीपिंग के लिए, कि एक फिक्स जगह होनी चाहिए, अच्छा खासा वहां पर जो है मैनेजमेंट की knowledge of the nature and habits of bees, second number selection of the suitable location for keeping the beehives, third one catching and having swarm, having of, hiving of the swarm. Swarms किसके लिए वर्ड यूज किया जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से पूछा जाएगा, ग्रुप ऑफ बीज के लिए स्वार्म वर्ड यूज किया जाता है। समझ में आ रही है बात? Next one, management of the beehives during the different seasons and handling and the collection of the honey and bee wax, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। बी कीपिंग के अंदर एपिस इंडिका इंडिया के अंदर कॉमन जो स्पीशीज आपको देखने को मिलती है, एपीकल्चर की कैटेगरी के अंदर ये आता है। अब आ जाइए एनिमल ब्रीडिंग। एनिमल ब्रीडिंग के अंदर फायदा क्या क्या है? सबसे पहली बात उनका फायदा ये है कि आपको क्या क्या मिलेगा, improving desirable quantity of the produce cattle, high yield variety, disease resistant, high reproductive rate, longer productivity आपको इनके अंदर देखने को मिलती है। क्लियर? आफ्टर that अगर डिस्कस किया जाए तो कंट्रोल एनवायरनमेंट के अंदर जो ब्रीडिंग एक्सपेरिमेंट है दो हैं, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन और मल्टीपल ओव्यूलेशन। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के अंदर तो मेल गैमेट सीधे ही प्रोवाइड किए जा रहे हैं, इलाइट बुल और से सीमन एक्सट्रैक्ट कर करके इधर यूज इमीडिएटली और क्रायो प्रिजर्वेशन के थ्रू उसको प्रिजर्व किया जा सकता है। बट मल्टीपल ओव्यूलेशन के अंदर एफएसएच यूज किया जाता है, एफएसएच जिससे ओव्यूलेशन 6 टू 8 ओवर साइकिल जो फर्दर जो रिलीज होते हैं, और artificial insemination and natural insemination के थ्रू फर्दर नॉन सर्जिकली एम्ब्रियो को एक्सट्रैक्ट कर करके और सरोगेट के अंदर ट्रांसफर किया जाता है। क्लियर? तो वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इसी से आपको आर्टि देखो यहां से क्वेश्चन फिक्स है, अब जो बता रहा हूं उसको सुन लो, यहां से क्वेश्चन फिक्स है कि आएगा ही आएगा। Multiple ovulation, multiple ovulation embryo transfer, ये पॉइंट आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब आ जाइए ब्रीडिंग की अपने बात करते हैं, जहां पे स्टूडेंट फंसते हैं। इन ब्रीडिंग क्या है, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है वो यहाँ पे बताए गए हैं। इन ब्रीडिंग के एडवांटेज कि इससे देखो, in breeding mating more closely related individual within the same breed for the six to four to six generation, homozygosity cause होती है, प्योर लाइन इससे बनते हैं, increase the productivity of population as superior gene accumulated और इंफीरियर को एलिमिनेट कर देते हैं। बट इन ब्रीडिंग डिप्रेशन इसका डिसएडवांटेज है, फर्टिलिटी को रिड्यूस करता है, प्रोडक्टिविटी को रिड्यूस करता है। ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाने चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट वन देखें फिर further out breeding, second number out breeding के अंदर तीन पॉइंट हैं। First one out crossing, second one cross breeding और थर्ड वन इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन। ये तो बिल्कुल ही अलग है, दो male and female two different related species के अंदर मेट करवाया जाए तो further like donkey and horse के अंदर करवाए तो म्यूल बनता है, दोनों के कैरेक्टर्स इसके अंदर देखने को मिलते हैं। बट यहां पर अगर क्रॉस ब्रीडिंग की बात की जाए तो cross mating between the superior male and one breed और superior female of another breed, this method allow combination of superior quality of two different breed. और यहाँ पर जो हिसरडेल बनाई गई थी लोकेशन पंजाब के अंदर, बीकानेरी यू और मेरिनो रैम्स को दोनों को लेकर के, वो इसका एग्जाम्पल है। Last and final out crossing के अंदर mating animal within the same breed but having no common ancestor for 4 to 6 generation, वो आउट क्रॉसिंग के अंदर आता है। और इससे होता क्या है, a single outcross help increase in the productivity of animal below average, growth rate increase हो जाती है beef cattle and milk production इसके अंदर इंक्रीज हो जाता है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें। ये टेबल, ये टेबल आपको बहुत कुछ सिखा करके जाती है, अच्छे से याद करवाया गया था। Wheat, brassica, cauliflower, cowpea and chilli, कौन कौन सी वैरायटी? Himgiri, Pusa Swarnim, Pusa Shubhra, Pusa snowball, Pusa Komal and Pusa Sadabahar. और रेजिस्टिविटी किससे प्रोवाइड, रेजिस्टेंस किससे प्रोवाइड करती है? Leaf and stripe blunt, hill blunt, White rust, black rot of the, uh, and curl blight, black rot, bacterial blight, chilli mosaic virus, tobacco mosaic virus and leaf curl. ये इन सभी से फर्दर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं। अच्छे से याद होना चाहिए, याद करवाई गई थी जो ऑफलाइन में स्टूडेंट्स थे उनको अच्छे से याद करवाई गई थी। Further hairy leaves, solid, uh, stem in wheat, smooth leaved and the nectarless cotton variety और high aspartic acid and low nitrogen and sugar content in maize. अब इन सभी के अंदर रेजिस्टिविटी जैसिड्स है in cotton and cereal leaf beetle in wheat, lead to the non preference by the stem sawfly. इधर do not attract the bollworm and leads to the resistant to the maize stem borer. ये सारे पॉइंट क्रिस्टल क्लियर। यहां से क्वेश्चन मैं फिर से बोल रहा हूं, कुछ ही क्वेश्चंस पे मैं स्टार लगाता हूं, वो स्टार आपको अच्छे से पता होने चाहिए। समझ में आ रही है बात? ये स्टार जो यहाँ पे मैं लगा रहा हूं ये आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट वन अच्छे से एनालाइज करें। Next table second, brassica, flat bean and okra, Pusa Gaurav, Pusa same two, same three, Pusa Swami and Pusa A four. Aphid, jassid aphids, fruit borer, shoot borer and fruit borer. ये आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए regarding to your, regarding to your insect pest resistant. समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट वन, जो स्टूडेंट सो रहे हैं वो अच्छे से अपनी जील को याद रखें। एग्जाम्पल ऑफ हाइब्रिड्स, हाइब्रिड के एग्जाम्पल में मेज हाइब्रिड जिसके अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, amino acid lysine and tryptophan abundant amount में देखने को मिलता है। Wheat variety Atlas 66 have high protein content. Iron fortified rice variety containing over 5 times much iron than the common variety. Vegetable crops having vitamins and minerals. और ये कौन कौन सी है? ये आई ए आर आई ने बनाया सब, vitamin A, C, iron, calcium and protein enrich. Spinach, carrot and pumpkin, bitter gourd, bathua, mustard and tomato, spinach and bathua, broad lablab, French and garden peas. अगर मैं बात करता हूं यहाँ पर काफी सारे जो एग्जाम्पल्स हैं, इन सभी एग्जाम्पल्स को अच्छे से याद कर लिया होगा, सिर्फ रिवाइज करवा रहा हूं आपको, आप लोगों ने इसको अच्छे से याद कर लिया होगा। समझें आप। यहां पर अगर कद का पाल, कद गा पाल, कद्दू, गाजर, पालक, समझ में आती है बात? काफी सारी हैं <laughs> ट्रिक्स जो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल हैं। One by one in detail कभी डिफाइन करते हैं तो ये सारी चीज़ें डिफाइन की जाती हैं। अब आ जाएं नेक्स्ट कि लास्ट इसके अंदर जो टेक्निक दी हुई है जिसके अंदर टोटीपोटेंसी आपको देखने को मिलती है जिन सेल्स के अंदर, और एक्सप्लांट वहां से पूरा कंप्लीट बनाया जा सकता है। तो कंट्रोल्ड वे के अंदर माइक्रो प्रोपेगेशन होता है, सोमोक्लोनल जो आपको देखने को मिलता है, हाइब्रिडाइजेशन जो आपको देखने को मिलता है, प्रोटोप्लास्ट जो फ्यूजन देखने को मिलता है, वो सारे point. A technique growing plant tissue organ in sterile culture medium under control aseptic condition and ability to generate whole plant in any explant is called totipotency. The explant of the any part that is grown in the test tube under the sterile nutrient media, और मीडिया में क्या क्या रहेगा, क्वेश्चन आता है, inorganic salt, vitamins, amino acids, growth regulators, auxin and cytokinins, ये सारे आपको देखने को मिलते हैं। Clear? After that somaclones, the plants will be genetically identical to original plant in somaclones. और माइक्रोप्रोपेगेशन क्या होता है, नंबर ऑफ जो प्लांट्स शॉर्ट टाइम के अंदर थ्रू टिश्यू कल्चर बनाए जाते हैं, इस टेक्निक को बोला जाता है micropropagation. And last and final tomato, banana, apples already इस मेथड से बनाए जा चुके हैं। टिश्यू कल्चर के अंदर यहाँ पर वायरस फ्री प्लांट सबसे ऊपर लिया, सबसे ऊपर जो पार्ट होता है उससे निकाला, उससे मेरिस्टेमेटिक सेल लेकर के बनाया जा सकता है, because वहाँ पे किसी भी तरीके से कोई वेस्कुलरिटी नहीं होती है। ठीक है, फिर फर्दर अगर बात की जाए, <clears throat> ये पूरा कंप्लीट आपको अच्छे से पता होना चाहिए, banana, sugar cane and potato, इन सभी के बारे में। क्लियर? I think <clears throat> यहां तक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट चैप्टर है आपका microbe in human welfare. Microbe in human welfare को आप अच्छे से देखें, इसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड मैं एग्जांपल्स की ही बात करूंगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड मैं एग्जांपल्स की बात करूंगा, ज्यादा आप लोगों को परेशान नहीं करूंगा। क्या है? First one, household products. Household product के अंदर curd, dosa, bread, toddy, Swiss cheese, Roquefort cheese, third number जो पेज पे दिए पता होने चाहिए। फिर further Swiss cheese by Propionibacterium shermanii, Baker's yeast, Saccharomyces cerevisiae. Industrial product fermented beverages के अंदर distillated, without distillation wine and beer, with distillation whisky, brandy and rum ये बनाई जाती हैं। एंटीबायोटिक के अंदर penicillin by penicillin notatum and Nobel prize इसके लिए मिला था Fleming, Ernest Chain and Howard Florey को। नेक्स्ट वन, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं यहां से कोई ऐसा आपका लास्ट फाइव ईयर का नीट एग्जाम नहीं है कि क्वेश्चन नहीं पूछा गया हो। क्लियर? क्या है देखें, Aspergillus niger fungus, Acetobacter aceti bacterium, Clostridium butylicum bacterium, Lactobacillus bacterium. मिलता क्या है इससे? Citric acid, acetic acid, Clostridium butylicum butyric acid, lactic acid. इससे alcohol, Streptococcus, streptokinase, Trichoderma polysporum, cyclosporin A, Monascus purpureus, इससे स्टेटिन आपको देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग ड्रग है, ये इम्यूनोसप्रेसिव ऑर्गन ट्रांसप्लांट पे दिया जाता है, मायोकार्डियल इन्फेक्शन की कंडीशन के अंदर दिया जाता है। तो ये पता होने चाहिए बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स कौन कौन से हैं। नेक्स्ट वन, बायोगैस की अगर बात की जाए तो बायोगैस के अंदर मेथेन आपको देखने को मिलती है, carbon dioxide, methane and H two S आपको देखने को मिलेगी। माइक्रोब जो बायो कंट्रोल एजेंट्स की तरह वर्क करते हैं, ladybug in against aphids, dragon fly against mosquitoes, Bacillus thuringiensis to control butterfly caterpillar and Trichoderma species जिसमें फ्री लिविंग फंगस आपको देखने को मिलती है for plant pathogen, baculovirus, nucleopolyhedrosis virus, attack on the insect and arthropods, narrow spectrum होते हैं, स्पीशीज स्पेसिफिक होते हैं। समझ में आ रही है बात? तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, छोटे छोटे पॉइंट्स। ओके, अब देखते हैं लास्ट एंड फाइनल इस चैप्टर से और क्या आपसे पूछा जा सकता है। जो microbe works as an fertiliser, straight forward यहां से क्वेश्चन जो आता है क्या है, बायो फर्टिलाइजर, बैक्टीरिया, फंजाई और साइनोबैक्टीरिया। बैक्टीरिया में example symbiotic rhizobium, free living Azotobacter and Azospirillum. Genus of mycorrhiza, fungi का अगर बात करें ग्लोमस, और साइनोबैक्टीरिया के अंदर एनाबीना, नोस्टोक एंड ऑसिलेटोरिया। ये सारे एग्जाम्पल आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए और पता होने चाहिए। क्लियर? इस सेशन का जो पीडीएफ है वो आपको ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। नेक्स्ट है बायोटेक। बायोटेक के अंदर मेन जो मैंने आपको अच्छे से पॉइंट डिफाइन करना है वो <clears throat> कि जो जेनेटिक इंजीनियरिंग है वो सबसे बेस्ट क्यों है। जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर ओनली डिजायरेबल जीन को आप एड ऑन करते हो। Asexual reproduction, sexual reproduction and transitional जो हाइब्रिडाइजेशन होते हैं इनके अंदर प्रॉब्लम्स, एडवांटेज और डिसएडवांटेज इनके क्या है, इसका कोई डिसएडवांटेज नहीं है जेनेटिक इंजीनियरिंग का। इस वजह से आप अपना डिजायर्ड जीन उसके अंदर इंसर्ट करके वर्किंग करवा सकते हो। ये पॉइंट फर्स्ट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। सेकंड पॉइंट, बायोटेक के अंदर फर्स्ट डिस्कवर्ड आपका रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कौन सा था, हिंट सेकंड, और isolated and characterised by five year later recognise sequence, six base pair का सीक्वेंस इसका पता चला था, ठीक है। और first recombinant DNA was prepared by Stanley Cohen और हर्बर्ट बॉयर के थ्रू फर्दर बनाया गया था in 1972। Antibiotic resistant gene, plasmid of Salmonella typhimurium, recombinant plasmid introduced in E coli, Escherichia coli. Clear? After that <clears throat> अच्छे से एनालाइज करें ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन में इंसर्शन, इनएक्टिवेशन और हाइपोथेसिस, ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। टॉपिक नहीं पढ़ा रहा हूं, बता रहा हूं आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। और इसके बाद ये पॉइंट कि ट्रांसफॉर्मेंट्स एंड नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स किस तरीके से डिफाइन किए जा सकते हैं। दो एंटीबायोटिक ली जाती है, एक एंटीबायोटिक रिकॉम्बिनेंट को डिफाइन करती है, एक एंटीबायोटिक ट्रांसफॉर्मेंट्स को डिफाइन करती है, ठीक है। तो ये अच्छे से देख लें।
क्या है points? All transformants are not recombinant but all recombinants are transformants. अगर मान लीजिए नॉन रिकॉम्बिनेंट है तो इनके अंदर जीन ऑफ इंसर्शन क्लोन होगा? नहीं होगा। रेजिस्टेंस टू एम्पिसिलिन होगी? यस, रेजिस्टिविटी होगी क्योंकि जीन इंसर्ट ही नहीं हुआ। और रेजिस्टिविटी टू टेट्रासाइक्लिन होगी? यस, दोनों के दोनों यहाँ पे रेजिस्टिविटी आपको देखने को मिलेगी क्योंकि किसी तरह का कोई रिकॉम्बिनेशन नहीं हुआ। बट नो रिकॉम्बिनेंट्स के अंदर जब इंसर्शन हो जाता है तो एम्पिसिलिन रेजिस्टिविटी तो होती है, एम्पिसिलिन रेजिस्टिविटी तो होती है, इंसर्शन हुआ है, बट टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टिविटी नहीं होगी ड्यू टू the inactivation. तो इनएक्टिवेशन, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। अब ये ट्रांसफर होगा नहीं, वो ट्रांसफॉर्मेंट्स की अगर अपने बात करें तो one antibiotic is resistant gene helps in the selection of transformants and where is the second antibiotic helps in the selection of the recombinants. And rope जो इसके अंदर आपको देखने को मिलता है code for a protein involve in the replication of plasmid. Clear? तो ये पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ जाए सारे पॉइंट्स, ठीक है। नेक्स्ट वन, ट्रांसफॉर्मेशन के मेथड के अंदर सेकंड मेथड सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा, बायोलिस्टिक गन वाला, जिसके अंदर gold and tungsten coated with DNA directly क्या की जाती है, बम्बार्डमेंट की जाती है इन पार्टिकल्स की। ये पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए जो मैंने रिमार्क कर दिया है। फिर फर्दर आइसोलेशन में अगर बैक्टीरिया है तो लाइसोजाइम, फंजाई के अंदर काइटिनेज और प्लांट सेल वॉल है तो सेलुलेज यूज किया जाता है फर्दर डीएनए को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। अब आ जाइए इसके अंदर लास्ट में आपसे डिस्कस करना चाहूंगा कि जो मास्टर मिक्स होता है पीसीआर, पीसीआर के अंदर तीन चीजें होती है। लास्ट ईयर दो क्वेश्चन थे पीसीआर से। मास्टर मिक्स जो होता है उस मास्टर मिक्स में क्या क्या मिलता है, प्राइमर मिलता है, न्यूक्लियोटाइड मिलते हैं, टैक पॉलीमरेज मिलता है और जीनोमिक डीएनए जो टेम्पलेट डीएनए होता है वो मिलता है। तो मास्टर मिक्स के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा वो सारे मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिए हैं पीसीआर के पॉलीमरेज चैन रिएक्शन के अंदर। और टैक पॉलीमरेज थर्मस एक्वेटिकस वाला है जो हाई टेम्परेचर पे एम्प्लीफिकेशन शो करेगा। क्लियर? तो ये पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो जाएं regarding to the regarding to the master mix of PCR. After that laboratory और बायोरिएक्टर के अंदर क्या क्या डिफरेंसेस रहते हैं। लेबोरेटरी के अंदर स्मॉल वॉल्यूम में कोई चीज प्रोड्यूस कर सकते हो, यहां पर मेंटेनिंग ऑप्टिमल कंडीशन पॉसिबल नहीं है, growth rate for cell never optimal, production यहाँ पे कम होता है, but in case of bioreactor large volume जो है प्रोड्यूस किया जा सकता है, ऑप्टिमल कंडीशन बनाई जा सकती है, लार्ज स्केल पे जो है आपको प्रोडक्शन देखने को मिलेगा, लार्ज वॉल्यूम जो है कल्चर किए जा सकते हैं, ग्रोथ रेट यहाँ पे क्या होती है ऑप्टिमम होती है और ऑप्टिमल टेम्परेचर मेंटेन किया जा सकता है। ठीक है, तो ये पॉइंट नॉर्मल और लैब इन दोनों के अंदर डिफरेंसेस पता होने चाहिए। अब आ जाइए स्टीरर टाइप ऑफ जो बायोरिएक्टर होता है उसमें क्या क्या होगा, ये सारे पॉइंट आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है, अच्छे से पता होना चाहिए। नेक्स्ट वन, डाउनस्ट्रीम प्रोसेस के अंदर separation and purification of the desired recombinant protein जो आपको देखने को मिलता है, जिसके अंदर recombinant protein heterologous host, non active host and production product has to be formulated with the suitable preservative. Strictly quality control testing is done on for each project and downstream processing and the quality control testing vary from the product to product. हर एक के अंदर वेरी करेगा ही करेगा, बट सेपरेशन एंड प्योरिफिकेशन आपको डाउनस्ट्रीम प्रोसेस के अंदर आपको अच्छे से देखने को मिलता है जो आपने रिकॉम्बिनेंट बनाया है। क्लियर? अब मैं आपको बता देता हूँ, अभी जितना आपने को पढ़ना है ना उसमें से 10 क्वेश्चन अभी बाकी हैं जो आपके नीट एग्जाम में आएंगे। जो उन्होंने पढ़ लिया उससे आपके 80 क्वेश्चन फिक्स हो चुके हैं, 100 आएंगे, 100 में से आपको कितने करने हैं, 90 करने हैं, उसमें से 80 क्वेश्चन आपके फिक्स हो, फिक्स हो चुके हैं अभी। समझ में आ रही है बात? अगर आपने ढंग से पूरा सेशन देखा है तो। हाँ, क्या पढ़ना चाहोगे? Yes please. अरे भाई अब तो उठने की बारी आ गई है, जाग जाइए। देखें नेक्स्ट चैप्टर जो आपका है बायोटेक का, जिसके अंदर छोटे छोटे कुछ पॉइंट्स जो हैं वो डिस्कस करूंगा मैं। First one, insect resistant plant जो होते हैं, कौन कौन से आपको इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट देखने को मिलते हैं, इसमें cry one A C, cry two, cry two A B और cry one A B, corn borer और कॉटन बॉलवर्म, ये दोनों आपको देखने को मिलती हैं। इसके अंदर बीटी टॉक्सिन, देखो बीटी कॉटन जो बनाया गया था, Bacillus thuringiensis a bacterium source of chrysin. ये क्राइजिन क्या करता है, code for BT toxin produce duration at a particular phase of their growth, अपनी ग्रोथ के एक पर्टिकुलर फेज पे इसको प्रोड्यूस करता है। इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन होता है और एंडोटॉक्सिन होता है। BT cotton, BT potato, BT corn, rice, tomato, potato, ये सब बनाए जा चुके हैं। अब BT toxin are insect group specific, Lepidoptera, Coleoptera and Diptera. Examples आपको अच्छे से याद करने हैं। क्लियर? फिर फर्दर अच्छे से देखें, नेक्स्ट वन इंसेक्ट रेजिस्टेंट जो प्लांट्स के अंदर देखने को मिलते हैं उसके सीक्वेंस किस तरीके से वर्क करता है, सीक्वेंस आपको अच्छे से एनालाइज करना है। Chrysin, Bacillus thuringiensis, BT cotton, investigated to cotton bollworm, alkaline pH. देखो होता क्या है, क्राइजिन जब BT, Bacillus thuringiensis, BT cotton cell express to inactive protoxin ingested by the cotton bollworm खा जाता है, तो फिर फर्दर उसकी एल्केलाइन पीएच मिड गट में जाकर के उसको एक्टिव क्रिस्टल के अंदर कन्वर्ट कर देती है। और ये क्या करता है, उसकी मिड गट के अंदर एपिथेलियल सेल्स के अंदर पोर क्रिएट कर देता है, जिससे स्वेलिंग मिड गट के अंदर आती है और thereby lysis. So it is the cause for insect death.
अभी तक कितनी रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन, कितनी रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन थेरेप्यूटिक्स बन चुकी हैं और मार्केट के अंदर कितनी आ चुकी है? 30 रिकॉम्बिनेंट थेरेप्यूटिक्स बन चुकी है, जिससे इंडियन मार्केट में कितनी आ चुकी है? 12। इंपॉर्टेंट डाटा है, स्टार लगा रहा हूं, फिर से ध्यान रखना। नेक्स्ट वन, मोलिकुलर डायग्नोसिस के अंदर नॉर्मल कन्वेंशनल जो होते हैं सीरम एंड यूरिन वाले, और ये मॉडर्न जो है RDT, PCR and ELISA. PCR के अंदर एम्प्लीफिकेशन होता है और एलाइजा के अंदर एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन होता है, और ऑटो रेडियोग्राफी के थ्रू प्रोब के थ्रू सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए और सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए से जो प्रोब है आपस में अटैच कर करके हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू सारी चीजें जो है फर्दर प्रोसीड की जाती है। तीनों के तीनों अच्छे से पता होने चाहिए। अर्ली डिटेक्शन किया जा सकता है, यहाँ पे पॉसिबल नहीं होता, यहाँ पे अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल है। ये सीरम एंड यूरिन एनालिसिस है, ये recombinant DNA technology, PCR and ELISA, ये आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर पता होना चाहिए सारी चीजें, ठीक है। ये प्योर आपकी एनसीईआरटी है जिसको आप अच्छे से देख रहे हैं, यहाँ पर बिल्कुल तरीके से मैनेज कर करके इसको यूज किया गया है। अब ट्रांसजेनिक एनिमल्स में सबसे ज़्यादा 95% क्या बनाए गए हैं? माइस बनाए गए हैं। Reason to produce transgenic animal, normal physiological development, normal physiology and development, study of disease such as cancer, cystic fibrosis, rheumatoid arthritis and Alzheimer. Biological product क्या क्या है? ह्यूमन प्रोटीन अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन जो एम्फिसीमा को ट्रीट करती है। First transgenic cow Rosie, human alpha lactalbumin protein enrich milk जो है 2.4 ग्राम पर लीटर इससे देखा जाता है। क्लियर? तो ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। समझ में आ रही है बात? <clears throat> तो ये सारे पॉइंट्स I think आपको क्लियर हो गए होंगे। After then gene therapy, gene therapy की अगर बात की जाए तो इसके अंदर एडीए होता क्या है कि insertion of a gene into individual cells to treat the disease and replacing a defective mutant allele with the functional one, gene targeting which involve the gene amplification. और 1990 के अंदर 4 साल की एक बच्चे के अंदर इसको प्रोसीड किया गया था, किया गया था एडिनोसिन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी जिसके अंदर देखनी गई थी। एडीए जो होता है वो क्रूशियल होता है इम्यून सिस्टम की फंक्शन के लिए। तो फर्दर इसको कैसे सेट किया गया देखें आप, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी और फर्दर बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के through. Gene therapy could be permanent cure of if bone marrow is transplantation is done in early embryonic stage. जल्दी ही स्टेज में इसको अगर ट्रांस, चेंज कर दिया जाए तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि परमानेंट क्योरनेस आपको देखने को मिलती है, ठीक है। लास्ट फोर चैप्टर्स रह गए हैं आपके, आप उसकी टेंशन न लें, फ्री रहें, अच्छे से पढ़ें। Step of genetic therapy, lymphocyte in patient, ADA cDNA, retrovirus mediated transformation के अंदर देखने को मिलता है। इन दोनों को आपस में अटैच कर करके पेशेंट को दी जाती है। Genetically engineered lymphocyte not immortal, और इन्फ्यूज करते हैं पेशेंट के अंदर। ये लैब में बनाई जाती है और जेनेटिकली मॉडिफाइड होती है, तो जेनेटिक मॉडिफाइड होती है बट इमोर्टल नहीं है। Clear? Next one, last and final ethical issue, छोटा सा पॉइंट एक और GEAC genetic engineering approval committee, और basmati rice, herbal medicine, turmeric need were tried to patent by American companies. काफ़ी सारे इसके अंदर कंट्रोवर्सी, बायोपायरेसीज आपको देखने को मिलती हैं। पेटेंटेड जो होते हैं, कोई अगर नई डिस्कवरी होती है, अगर उसका पेटेंट आपने नहीं लिया है तो अदर कंपनीज वगैरह उसका जो है पेटेंट ले लेती है, तो अच्छे से पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए इकोलॉजी के अंदर प्रोसीड करते हैं। ज़्यादा आपको तंग होने की जरूरत नहीं है, छोटे छोटे पॉइंट सारे अपने डिस्कस करते हुए चलेंगे। इकोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे पॉइंट्स मैं डिस्कस करूंगा। ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, जिसके अंदर organism, after that population, community and biome की तरफ अपने प्रोसीड करते हैं। Major biomes desert, rain forest and tundra है। हार्श हैबिटेट के अंदर Rajasthan desert, Meghalaya forest and deep ocean trenches, torrential storm, permafrost, snow laden जिसको बोलते हैं, polar region of high mountain tops, thermal springs and compost pits, ये सारे के सारे किसमें आते हैं, सभी हार्श हैबिटेट के अंदर आते हैं। After that abiotic factors important है, वाटर, लाइट एंड टेम्परेचर इसमें दिया हुआ है। Mango tree can not grow in the temperate countries like Canada and Germany. Snow leopard are not found in the Kerala for forest and tuna fish are rarely caught in the beyond tropical latitudinal ocean. ये सारे आपको अच्छे से पता होना चाहिए। एक फिक्स हैबिटेट होता है जहां पर उनको आप अच्छे से देख सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। समझ में आ रही बात? बट एक छोटा सा पॉइंट और आप अच्छे से देखें कि अगर मैं <clears throat> बात करता हूँ ए euryhaline and stenohaline, euryhaline wide range temperature के अंदर रह सकते हैं, स्टेनो के अंदर शॉर्टर रेंज, नैरो रेंज के अंदर रह सकते हैं। Salt concentration in different water less than 5 ppt in inland water, 30 to 35 in sea, greater than 100 in hypersaline lagoons. Soil composition, grain size and aggregation determine the percolation and water holding capacity of a soil. इन तीनों में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं स्टार लगा दिया है, अच्छे से देख लें। Clear? Next one, responses to abiotic factor, regulator. देखो एक ग्राफ जो आपके एनसीईआरटी ने दिया वो ग्राफ आपको अच्छे से आना चाहिए। रेगुलेटर क्या होते हैं, कन्फर्मर्स क्या होते हैं, 99% एनिमल्स और plant suspend bacteria, fungi and lower plants इसके अंदर आते हैं और migrate during winter and bird from Siberia to Keoladeo national park, Bharatpur, Rajasthan के अंदर ही आपको देखने को मिलता है। क्लियर? नेक्स्ट वन, एडेप्टेशन की अगर बात की जाए तो थिक क्यूटिकल, एडेप्टेशन की अगर बात की जाए तो थिक क्यूटिकल देखने को मिलती है। लास्ट ईयर नीट एग्जाम के अंदर नीट 21 में यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिला था, बिहेवियरल एडेप्टेशन क्या होते हैं, फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन क्या होते हैं, यहाँ पे लास्ट ईयर आपका क्वेश्चन देखने को मिला था। समझ में आ रही है बात? इधर देखें, sunken stomata, CAM pathway in desert, plant Opuntia, shorter ear, limbs in mammals of colder climates, Allen rules क्या बोलते हैं इसको, kangaroo rat in North American desert, altitude sickness in human, presence of blubber in aquatic animals and behavioral adaptation in desert lizard. ठीक है, ये सारे पॉइंट क्लियर हो जाने चाहिए अच्छे से। <clears throat> नेक्स्ट वन, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन के अंदर देखो, पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स के अंदर ये सारे पॉइंट डिफाइन किए हुए हैं कि, uh, all, uh, cormorants in the wetlands और रैट, uh, इन जो अबंडेंट ड्वेलिंग एरियाज होते हैं, teak wood trees in forest, bacteria in a cultured plate and lotus plant in the pond, tiger census national park, ये तो जनरल आपको डिफाइन किया हुआ। मेन पॉइंट आपको अच्छा से यहाँ पे पता होना चाहिए कि अलग-अलग के लिए अलग-अलग हैबिटेट जो होता है वो होता है एक गिवन एरिया के अंदर गिवन स्पीशीज के बिहाफ पे, गिवन कम्युनिटी के बिहाफ पे आप वहाँ की पॉपुलेशन को जो है डिफाइन कर सकते हैं। तो छोटे-छोटे पॉइंट्स जो आप अच्छे से देखें। अब देखिए अपने आगे प्रोसीड करते हैं, क्या है लाइफ हिस्ट्री एंड वेरिएशन आपको क्या-क्या देखने को मिलती है। पैसिफिक सॉल्मन फिश कभी भी, bamboo trees breed once in a life time, oyster pelagic fishes large number होते हैं, स्मॉल साइज इनका होता है, बर्ड मैमल स्मॉल नंबर होता है और लार्ज साइज होता है। ये आर सिलेक्शन को बताते हैं, ये के सिलेक्शन को बताते हैं, ये पता होना चाहिए आप लोगों को। आफ्टर that अपने इसके अंदर प्रोसीड करते हैं पॉपुलेशन इंटरेक्शन के अंदर। यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, स्टार लगा रहा हूं। पॉजिटिव अगर मान लीजिए एक दोनों को फायदा हो रहा है तो म्यूचुअलिज्म, एक को नुकसान और दूसरे को नुकसान तो कंपटीशन, एक को फायदा और दूसरे को नुकसान प्रीडेशन, एक को फायदा और दूसरे को नुकसान पैरासिटिज्म, एक को फायदा और दूसरे को कोई न्यूट्रल है कॉमेंसलिज्म, और एक को नुकसान और दूसरे को कुछ भी नहीं तो एमेंसलिज्म आपको देखने को मिलता है। समझ में आ रही है बात? ये सारे के सारे फैक्टर्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए, जो मतलब पॉजिटिव एंड नेगेटिव के बिहाफ पे ये जो इंटरेक्शंस आपको बताई जा रही है वो सारी इंटरेक्शंस आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जानी चाहिए। ठीक है, तो mutualism, competition, predation, parasitism, commensalism and amensalism. Next one, अच्छे से एनालाइज करें क्या है प्रीडेशन के अंदर। प्रीडेशन में ये जो एग्जांपल आपको दिए हैं वो पता होने चाहिए, प्रीडेशन के एग्जांपल पता होने चाहिए। और डिफेंसेस, डिफेंस के अंदर थोन देखने को मिलता है, अकेशिया, कैक्टस, कैलोट्रोपिस के अंदर कार्डियक ग्लाइकोसाइड प्रोड्यूस होते हैं, निकोटिन, कैफीन, किनिन, स्टिक्टिन और ऑप्टिम, ऑप्टियम, ओपियम आपको देखने को मिलता है। कॉमिफ्लेज आपको देखने को मिलता है इंसेक्ट एंड फ्रॉग के अंदर, क्रिप्टिक कलरेशन आपको देखने को मिलेगा। ये सभी डिफेंसेस, अ, मैकेनिज्म है। फिर फर्दर कंपटीशन के अंदर एग्जांपल फ्लेमिंगोज फिशरी वाला, एबिंगडन टॉर्टोइज वाला, कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटिटिव रिलीज जिसमें बार्निकल्स, बैलेनस एंड चैथेमस को डिफाइन किया जाता है, और कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन लॉ और मैकआर्थर रिसोर्स पार्टीशनिंग वाला, जो बाबल की स्पीशीज थी एक ही पेड़ पर उन्होंने अपने खाने पीने का जो सिस्टम है, मतलब किसी ने सुबह खाना स्टार्ट कर दिया, किसी ने शाम को खाना स्टार्ट कर दिया, किसी ने उसकी लीफ को खाना स्टार्ट कर दिया, किसी ने उसके सीड को खाना स्टार्ट कर दिया। तो ये सारे पॉइंट्स आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए regarding to the competition examples. ठीक है, नेक्स्ट वन पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म के अंदर ह्यूमन लीवर फ्लूक जो है depends upon the snail and the fish to hosts. Malarial parasite आपको जो देखने को मिलेंगे, ectoparasite and endoparasite, lice in human, ticks in dogs, ectoparasite, copepods and on marine fishes, Cuscuta और हैज प्लांट के अंदर आपको देखने को मिलता है। एंडोपैरासाइट की अगर बात की जाए तो present in liver, kidney, lungs and RBC. Brood parasitism between the cuckoo and crow आपको देखने को मिलेगा। क्लियर? अच्छे से देखें, ये सारे एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं। कॉमनसेलिज्म के अंदर orchid and mango, barnacles and whale, cattle egret and grazing cattle and sea anemone के अंदर sea anemone and clown fish. Commensalism के जो एग्जांपल, स्ट्रेट फॉरवर्ड एग्जांपल्स आपको बताए जा रहे हैं ताकि आप ये सारे क्वेश्चन सोल्व कर पाएं। To the point. Next, last and final, mutualism. Plant and animal के अंदर म्यूचुअलिज्म, लाइकेन, एल्गल एंड फंजाई के अंदर mycorrhiza, fig tree and wasp का एग्जांपल, ऑर्किड एंड बी के अंदर एंड बम्बल बीज के अंदर, सेक्सुअल डिसीट जो ऑर्फिस एंड मेडिटेरियन ऑर्किड के अंदर देखने को मिलता है, और प्रीडेशन, पैरासिट, ये सारे पॉइंट्स किसके म्यूचुअलिज्म को डिफाइन करते हैं। Predation, parasitism, commensalism, interacting species is live closely together. Most important point and star मैं इस पे लगा रहा हूं, समझ में आ रही है। ये था आपका चैप्टर नंबर 35। अगर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ एनसीईआरटी दोनों को ऐड ऑन कर देता हूं, ठीक है। अब देखें आप लास्ट जो आपके 3 चैप्टर्स हैं जिसके अंदर नेक्स्ट आपका इकोसिस्टम। इकोसिस्टम के अंदर जो पॉइंट्स मुझे डिफाइन करने हैं अच्छे से देखें क्या है इकोसिस्टम के अंदर। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए <clears throat> इकोसिस्टम के अंदर टेरिस्ट्रियल कौन कौन से इकोसिस्टम, टेरिस्ट्रियल कौन से हैं, एक्वेटिक कौन से हैं और मैन मेड कौन से हैं। Forest, grassland, desert, pond, lake, wetland, river and estuary and crop field and aquarium, ये आपको पता होने चाहिए। फिर फर्दर अब एक लाइन कि annual net primary productivity of whole biosphere is around 170 billion ton of dry weight of organic matter, और this despite occupying around 70% of the surface, the productivity is ocean is only 55 billion ton. होनी तो 170 चाहिए, समझ में आ रही है बात, होती कितनी है 55 बिलियन। क्लियर? नेक्स्ट वन, ये जो लाइन है इसके बाद नेक्स्ट स्ट्रेटिफिकेशन के अंदर अपने को अच्छे से पढ़ना है कि in a forest area, in a forest area occupying top strata layer, shrubs is the second and the herbs, uh, and grasses are bottom layer. सबसे पहले आपको ट्रीज देखने को मिलेंगे, फिर फर्दर श्रब्स और फिर फर्दर हर्ब्स। ऑटोट्रोफिक कंपोनेंट के अंदर phytoplankton, some alga, floating, submerged and marginal plants. Consumer के अंदर जू प्लैंक्टन्स और डिकम्पोजर के अंदर fungi, bacteria and flagellates. Clear? अच्छे से देखें। नेक्स्ट पॉइंट जो इसके अंदर अपने को अच्छे से पढ़ना है, स्टेप ऑफ डिकम्पोजिशन पता होने चाहिए। Fragmentation, leaching, catabolism, humification and mineralisation, इन सभी के बिहाफ पे आप इजीली डिफाइन कर सकते हो कि किस तरीके से अपरद की जो फॉर्मेशन होती है, डेट्राइटस की फॉर्मेशन आपको देखने को मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट वन, कुछ पॉइंट्स आपको डिफाइन करने हैं, अच्छे से देखें। ये कौन से पॉइंट्स हैं कि सनलाइट जो आती है, only the source of energy for all ecosystem except deep sea water. In incident solar radiation less than 50% is photosynthetically active power radiation आपको देखने को मिलेगी। Plants and photosynthetic bacteria autotroph fix solar radiation energy to make food, and plant जो कैप्चर करता है only 2 to 10% of power radiation ये फर्दर कैप्चर करता है। 2 टू 10%, अगर मैं 2 टू 10% की बात करता हूँ, 50 के अंदर 2 टू 10% कितना होगा वो आप अच्छे से एनालाइज कर लें। क्लियर? मैं आपको फिर से बता देता हूँ, जो सारे पॉइंट्स मैं यहाँ से उठा रहा हूँ वो स्ट्रेट फॉरवर्ड आपके नीट एग्जाम में आने लायक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से एक बार देख लें इसको। क्लियर है? नेक्स्ट वन, और कंज्यूमर्स के अंदर प्राइमरी कंज्यूमर क्या क्या है, सेकेंडरी क्या है, टर्शरी क्या है। टर्शरी में मैन एंड लायन और birds, fishes and wolf, zooplanktons, grasshoppers and cow primary consumer के अंदर आते हैं। प्रोड्यूसर के अंदर यहाँ पे मैं प्लांट्स को लेकर के चल रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट अच्छे से एनालाइज करें क्या है पिरामिड्स। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे सीधे बता दिए मैंने आपको। एक बात बताऊं मैं आपको, मोस्ट ऑफ क्वेश्चन एक ट्रिक से सॉल्व हो जाएंगे आपके। नंबर का पिरामिड मोस्टली अपराइट होता है। Pyramid of biomass inverted for aquatic ecosystem, pyramid of energy always upright for all ecosystem. एक होता है पी टी टी पी, सीधा उल्टा सीधा उल्टा ऐसे। और ये किसका, ये नंबर का, और ये बायोमास। आप कहेंगे ये कैसे बनाया सर? जनरल रफली ये ट्रिक अप्लाई की जा सकती है। पॉन्ड, लेक, जो सारे aquatic, P for pond, T for tree, तो ऐसा आप बायोमास का और पॉन्ड का इनको याद रखने का तरीका मैंने आपको बता दिया है कि इन्वर्टेड होगा या सीधा होगा, ये सारे पॉइंट क्लियर। तो अच्छे से ध्यान दें, समझ लें इस चीज को कि पिरामिड्स की अगर बात की जाती है तो P T T P, P T T P, ये आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए सारे पॉइंट्स, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट, अब अपने आगे प्रोसीड करते हैं। देखें न्यूट्रिएंट साइकिलिंग के अंदर गैसियस जो साइकिल होते हैं उसमें नाइट्रोजन साइकिल और कार्बन साइकिल कैसे हैं, गैसियस हैं, और सेडिमेंट्री के अंदर sulphur and phosphorus. In detail नहीं जा रहा हूं, इतना आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक। नेक्स्ट वन, अब आ जाइए सेकंड लास्ट चैप्टर बायोडाइवर्सिटी। कुछ एक पॉइंट जो इसके डिस्कस कर रहा हूं मैं, आठ से दस मेजर पॉइंट जो है बायोडाइवर्सिटी। सबसे पहले कौन कौन सी होती हैं, एक होती है जेनेटिक डाइवर्सिटी, स्पीशीज डाइवर्सिटी और इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी। जो स्पीशीज जेनेटिक डाइवर्सिटी होती है, different concentration of reserpine active chemicals present in Rauwolfia serpentina and Rauwolfia vomitaria. Vomitaria आपको कहाँ, वोमेटोरिया कहाँ देखने को मिलता है? वोमेटेरिया जो स्पीशीज है वो हिमालयन रीजन के अंदर देखने को मिल रही है। और अगर मैं डेजर्ट की बात करूँ तो रावल्फिया सर्पेटाइना, उन दोनों के अंदर जेनेटिक डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है, क्योंकि दोनों के एरिया आपको क्या क्या देखने को मिलेंगे, अलग अलग आपको देखने को मिलेंगे। लास्ट एंड फाइनल एक चैप्टर आपका रहता है, max to max four o'clock जो है अपने फ्री कर देंगे, सुप्रभात बोल करके आप लोगों को फ्री कर दिया जाएगा और आप आराम से सोइएगा, ठीक है। क्या पढ़ना चाह रहे हैं आप लोग? क्या पढ़ना चाह रहे हैं आप लोग? दोनों अभी डिस्कस करेंगे अपने Kyoto and Montreal protocol. Next, species diversity, Western Ghat have the greater amphibian species than the Eastern Ghat. Ecological diversity, India has greater ecosystem diversity than Norway. Next one, global species diversity India के अंदर लैंड एरिया आपको कितना देखने को मिल रहा है, 2.4% ऑफ the world, diversity 8.1% है। ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी के अंदर इनवर्टिब्रेट इंसेक्ट सबसे ज्यादा है, other animals groups mollusc and crustaceans. Vertebrates की बात करें तो फिशेस, बर्ड्स, रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस और मैमल्स सबसे कम। प्लांट्स की बात की जाए तो angiosperm, fungi, algae, mosses, fern और लास्ट वन आपको क्या देखने को मिलते हैं, लाइकेंस। क्लियर? ये जो पाई चार्ट दिए हो ना, पाई चार्ट के बिहाफ पे ये तीनों, वो सर्कल जो आपको दिए हो ना, उनके बिहाफ पे यहां पे लिखा हुआ है, अच्छे से समझ लें, याद कर लें, ठीक है। फिर फर्दर लैटिट्यूडनल ग्रेडियंट की अगर बात करें तो नंबर ऑफ बर्ड स्पीशीज अलग अलग लैटिट्यूड, कोलंबिया में कितने, इंडिया में कितने, in tropic region, New York and Greenland about 1400 species, greater than 1200, 105 species and 56 species आपको बर्ड्स की देखने को मिलती है लैटिट्यूडनल ग्रेडियंट की अगर बात की जाए। और स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप के अंदर दो डाटा जेड वैल्यू के लिए बताया मैंने आपको कि स्मॉलर एरिया के लिए 0.1 टू 0.2, इन लार्जर एरिया 0.6 टू 1.2 और for herbivorous birds and mammals 1 to 1.5। Star लगा रहा हूं मैं इस पे। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, जहां से क्वेश्चन आता है। डोडो, देखो मॉरिशस की डोडो, अफ्रीका की quagga, Steller cow Russia, thylacine Australia, 3 sub species Bali, Java and Caspian of tiger, ये सारी की सारी फर्दर क्या हो चुकी हैं, एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। After that threat of extinction, amphibian, gymnosperm 31%, mammals and birds. Habitat loss के अंदर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, जिसमें loss of the 14 to 6%, the Amazon rain forest cutting of the soybeans की वजह से, over exploitation, Steller sea cow and pigeon, जो पैसेंजर पिजन है वो फर्दर ओवर एक्सप्लॉयटेशन की वजह से एक्सटिंक्ट हुए थे। Alien species invasion, alien species के आने आने की वजह से Nile perch in lake of Victoria, Parthenium carrot grass, lantana and Eichhornia water hyacinth, African catfish Clarias gariepinus in indigenous river. तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए, चाहे वो एलियन स्पीशीज के इन्वॉल्वमेंट वाले हों, ओवर एक्सप्लॉयटेशन वाले हों, हैबिटेट लॉस वाला आपको पॉइंट देखने को मिलेगा, या threat of extinction, loss of biodiversity के सारे एग्जाम्पल्स, ठीक है। वन बाय वन अपने सारे के सारे अच्छे से प्रोसीड करें, जो है आपको अच्छे से पढ़ने आपकी एनसीईआरटी से। क्लियर? नेक्स्ट, अब नैरो यूटिलिटेरियन और जो ब्रॉड यूटिलिटेरियन है उनके अंदर कौन कौन से एग्जाम्पल आपको अच्छे से देखने हैं। देखें यहां से क्वेश्चन आता है, नैरो के अंदर economical benefit, tannin, lubricants, dye resin, perfume, जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं वो सारे आ जाते हैं।
Why should we conserve biodiversity? क्योंकि नैरो जो यूटिलिटेरियन आर्ग्यूमेंट्स जो होते हैं उसके अंदर food, firewood, fibre, construction material, industrial products and medicine आती हैं। एंड ब्रॉडली यूटिलिटेरियन की बात करें तो pollination, purification of air, water, wild life habitat and nutrient cycling, इसमें वो हैं जो एक सिंगल पर्सन या सिंगल, अ, कम्युनिटी को ध्यान में रख करके आगे प्रोसीड होते हैं इसमें। और लास्ट वन के अंदर वो हैं जो सभी को एक साथ जो है ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे आपको बेनिफिट देखने को मिलते हैं। समझ में आ रही है बात? तो ये सारे पॉइंट्स बहुत अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए। नेक्स्ट वन, इन सीटू और एक्स सीटू। इन सीटू और एक्स सीटू के अंदर एग्जाम्पल पता होने चाहिए। इन सीटू कंजर्वेशन के अंदर 90 national parks, 448 wild wild life sanctuaries, 14 biospheres reserve, sacred grove के अंदर Khasi Jaintia hills, Aravalli hills of Rajasthan, Western Ghat of Karnataka, Maharashtra, Surguja Chanda Bastar in MP, ये आपको देखने को मिलते हैं। और हॉटस्पॉट की अगर बात की जाए तो 34 हॉटस्पॉट्स हैं, 3 इंडिया के अंदर वेस्टर्न घाट, श्रीलंका, इंडो बर्मा, हिमालयाज। और एक्स सीटू कंजर्वेशन की अगर बात की जाए तो genetic resource centre, zoological park, wild life safari park, botanical garden, gene bank and cryo preservation आपको देखने को मिलते हैं। अर्थ समिट 1992 के अंदर रियो डी जेनेरियो के अंदर हुआ था और वर्ल्ड समिट 2002 के अंदर जोहान्सबर्ग के अंदर हुआ था। ये डाटा आपको अच्छे से पता होना चाहिए। Clear? Next, last and final, इसके अंदर अपने को जो चैप्टर पढ़ना है वो है आपका एनवायरमेंटल इशू। एनवायरमेंटल इशू के अंदर प्रोसीड करेंगे <clears throat> वन बाय वन, छोटे छोटे पॉइंट्स जो सारे अपने डिस्कस करने वाले हैं। अब तो लोग सो करके भी उठ गए हैं जैसा मेरे को देखने को मिल रहा है। एनवायरमेंटल इशू के अंदर छोटे छोटे पॉइंट्स जो अपने को अच्छे से पढ़ने हैं। और लास्ट चैप्टर है, 5-7 मिनट या 2 मिनट जलपान कर लिया जाए। So please, last and final, सिर्फ और सिर्फ लास्ट चैप्टर, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं। देखें, ओके, देखें अब एनवायरमेंटल इशू से जो क्वेश्चंस आते हैं, सिंपल क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, देखें सबसे पहले ये एक्ट और इनके ईयर्स आपको अच्छे से पता होने चाहिए, सब कुछ इस चीज इसमें याद करने वाला है। इन 1974 वाटर एक्ट आया था, इन 1980 जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट, और इन 1981 air act, 1986 environmental protection act, और 1987 नॉइज एक्ट एंड 1988 नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी। तो ये सारे स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे पूछे जा सकते हैं। क्या किए जा सकते हैं? सीधे पूछे जा सकते हैं। इनको आप बहुत अच्छे से एनालाइज कर लें, समझ में आ रही है बात। <clears throat> नेक्स्ट वन, इसके बाद अगर मैं बात करता हूं एनवायरमेंटल इशू से, कैटालिटिक कन्वर्टर क्या क्या कन्वर्ट करता है। देखें कैटालिटिक कन्वर्टर जो होते हैं, converts unburned hydrocarbon into the carbon dioxide and water, converts carbon monoxide into carbon monoxide into CO, converts nitric oxide into N2O। जो कार्बन मोनोऑक्साइड जो होती है फर्दर उसके कन्वर्जन को, और फर्दर आपके कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर के अंदर कन्वर्ट करते हैं अनबर्न जो हाइड्रोकार्बन होते हैं उनको, and last one nitric oxide in NO2। Clear. After that noise more than 150 जो डेसिबल आपको देखने को मिलता है, causes sleeplessness, increases heart beat and breathing stress को वो इंक्रीज करता है। क्लियर। नेक्स्ट वन, अब अच्छे से एनालाइज करें डोमेस्टिक सीवेज के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलते हैं, जो यहां से सिंपल क्वेश्चन बनते हैं। सस्पेंडेड सॉलिड के अंदर sand, silt and clay, colloidal material के अंदर faecal matter, bacteria, cloth paper and fibre देखने को मिलते हैं। डिसोल्व मटेरियल के अंदर nutrient like nitrate, ammonia, phosphate, sodium and calcium. BOD biological oxygen demand, oxygen demand in high in polluted water and heavy metals mercury, cadmium and copper and lead आपको देखने को मिलता है, जो फर्दर एक डोमेस्टिक सीवेज में देखने को मिलेंगे। And after that biomagnification, biomagnification mercury and DDT इसके दो एग्जांपल आपको दिए हुए हैं, जिसमें वाटर के अंदर डीडीटी अगर पॉइंट जीरो जीरो थ्री पीपीएम है तो फर्दर उस वो उनको वो जाकर के एक्यूमुलेट होती है। जू प्लैंकटन्स के अंदर point four ppm, after that smaller fish उसको ईट करती है तो point five ppm, larger fish smaller fish को खाती है तो टू पीपीएम, और बर्ड्स उनको ईट अप करते हैं तो ट्वेंटी फाइव पीपीएम आपको देखने को मिलते हैं। और इससे प्रॉब्लम होती है बर्ड्स को, उनके जो एग शेल होते हैं ना वो थिन हो जाते हैं, तो उनके जो फर्दर ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होते हैं वो फर्दर बहुत मतलब प्रॉपरली उनके अंदर एग जो प्रोड्यूस नहीं होता, एग शेल कैसा हो जाता है, थिन हो जाता है। तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं, छोटे छोटे पॉइंट्स आप अच्छे से ध्यान रखें। <clears throat> क्या है। Next one eutrophication. Eutrophication natural ageing of a pond और लेक को यूट्रोफिकेशन जो है बोला जाता है। Due to the nitrate and phosphate eutrophication जो है वो फास्टर आपको देखने को मिलता है। क्लियर? फिर फर्दर उसके बाद अपने डिस्कस करते हैं integrated water, integrated waste water treatment. अब इसके अंदर ये सारे पॉइंट्स मैंने एक साथ यहाँ पे कंसाइज कर करके आपके सामने रख दिए हैं, अच्छे से देखें one by one. Sedimentation, filtering and chlorine treatment इसके अंदर देखने को मिलता है। नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या होते हैं? Plastic packets, polybags and polystyrene आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है। Eco friendly packaging, carrying cloth, natural fibre and carry bag जो होते हैं वो यूज किए जाते हैं। Recyclable plastics, e waste, e waste के अंदर copper, iron, silicon, nickel and AU, China, India and Pakistan के अंदर आपको सॉरी ई वेस्ट के अंदर जब इनको मेल्ट किया जाता है तो इनके अंदर ये सारी मेटल्स आपको देखने को मिलती हैं। छोटे छोटे पॉइंट्स जो आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए जो मैं आप लोगों को डिफाइन कर रहा हूँ। And after that radioactive waste leakage accident, Three Mile Island incident of and Chernobyl जो है इंसिडेंट, ये सारे पॉइंट जो आपको अच्छे से याद होने चाहिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे आपको बताए जा रहे हैं। Clear? Next one green house effect. Green house effect की अगर मैं बात करता हूं तो इसके अंदर देखें green house effect and global warming. Without green house effect temperature can be minus eighteen degree अगर रहता है तो प्रेजेंट जो टेम्परेचर वो सिक्सटीन डिग्री के around. In last three decades temperature increase point two point zero six degree, और पॉइंट जीरो सिक्स डिग्री जो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है ना, उसे ग्लेशियर्स क्या हो रहे हैं, मेल्ट हो रहे हैं, और वाटर जो है वो फर्दर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो छोटे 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 पॉइंट जो आप अच्छे से ध्यान रखें, जो सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पे डिफाइन किए गए हैं। ठीक है, एक छोटा सा पॉइंट और देखें, यहाँ से जो क्वेश्चन आएंगे, contribution, contribution of green house gases to the total global warming कितना देखने को मिलता है? कार्बन डाइऑक्साइड का कितना होता है सिक्सटी परसेंट, मेथेन का ट्वेंटी परसेंट, सीएफसी का फोर्टीन परसेंट एंड एन टू ओ का सिक्सटी सिक्स परसेंट, एन टू ओ का सिक्स परसेंट। एक क्वेश्चन क्या है, इनमें से ऐसा कॉम्बिनेशन जो मैक्सिमम ग्रीन हाउस को इफेक्ट करने वाले गैसेस है, ऐसा क्वेश्चन ऑलरेडी आपके नीट एग्जाम में पूछा गया है। क्या पूछा गया है कि इनमें से दो, अब देखो मैं कॉम्बिनेशन जो बना रहा हूं वो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस मेथेन का बना दूं, मैं सीएफसी प्लस मेथेन का बना देता हूं, फिर फर्दर मैं यहां पर C H four plus N two O का बना देता हूं, फिर further C F C plus N two O का बना देता हूं। तो पूछा हुआ था कि मैक्सिमम इनमें से कौन सा ऐसा कॉम्बिनेशन है जो ग्लोबल वार्मिंग के अंदर हेल्प करेगा। तो इसमें परसेंटेज जो इनकी है, परसेंटेज को ऐड ऑन कर लें। फर्स्ट में आपको देखें लगभग अस्सी परसेंट आ रहा है, समझ में आ रही है बात? तो ऐसा क्वेश्चन जो है यहां से पूछा जाता है।
क्लियर? क्या होगा इसका answer? First. Next one, bad ozone and good ozone की तरह कौन कौन से कंसीडर होते हैं? बैड ओजोन की अगर बात की जाए तो बैड ओजोन के अंदर इन ट्रोपोस्फियर टॉफी गंदी है, गुड ओजोन इन स्ट्रेटोस्फियर आपको देखने को मिलती है। Snow blindness is causes by the high dose of UVB radiation causes the inflammation of cornea, cataract उसके अंदर देखने को मिलता है। इसको बोलते हैं स्नो ब्लाइंडनेस। क्या बोला जाता है? स्नो ब्लाइंडनेस, इसके लिए वर्ड यूज किया जाता है। क्लियर? नेक्स्ट वन, अब आ जाइए last and final Montreal protocol. अब देखो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो होता है, an international treaty Canada in 1987 to control the emission of ozone depletion substances. Ozone depletion जो सब्सटेंसेस हैं उनके इमिशन पे रोक लगाने के लिए एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था। फिर further impact of the global warming, climate changes, El Nino effect उसकी वजह से देखने को मिलता है। उसके बाद आपको डिफाइन किया हुआ है लास्ट के अंदर जे जे एफ एम जो प्रोग्राम है, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम्स के अंदर, कि Amrita Devi Bishnoi wild life protection award for extraordinary courage and dedication of the protecting wild life आपको जो देखने को मिलता है। And last and final Chipko movement in Garhwal Himalayan in 1974 further आपको देखने को मिला था। मैं इस वजह से बता रहा हूं, ये पॉइंट सिर्फ वही पॉइंट उठाए हैं जो आने लायक पॉइंट्स हैं। समझ में आ रही है बात? ये वही पॉइंट्स हैं जो आपके नीट एग्जाम के अंदर आपसे पूछे जा सकते हैं। जनरल ये सारे पॉइंट्स जो हैं आप लोगों से डिस्कस किए गए हैं। तो लास्ट एंड फाइनल जो स्टूडेंट्स अभी मैं देख रहा हूं, मुझे अपना सिटी एंड स्टेट जो है ड्रॉप करें। अभी तक जो इतनी झील से पूरी शिद्दत से जुड़े हुए हैं, जो 101% सेलेक्ट होंगे, आपको बता देता हूं, NEET KAKA JEE प्लेटफॉर्म पे आपको इसी तरीके का मैटर टिल आपके नीट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इन साइंटिस्ट को आप कभी मत भूलिएगा, इन साइंटिस्ट को आप कभी मत भूलिएगा। मेरी आप सभी सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अच्छे से अपने माँ बाप के सपनों को साकार करें। उन्होंने जो सपने देखे हैं वो आपसे कभी भी ये नहीं बोलेंगे कि बेटा तू सिलेक्ट हो जा, बेटा मैं ये चाहता हूं, बेटा मैं ये चाहता हूं। वो आपको लेकर के आए हैं, आपको तैयारी करवा रहे हैं, आपको सारी चीजें अवेलेबल करवा रहे हैं। वो कभी भी आपको मुंह से नहीं बोलेंगे। उनकी फीलिंग्स को आप अच्छे से समझें। समझ में आ रही है बात? ये सेशन आप लोगों के लिए ही है और इसी तरीके के नंबर ऑफ सेशन जो हम लेकर के आते रहेंगे। आपको मैं बता देता हूं फिर से, मैं एक एक स्टूडेंट का जो कमेंट है वो अच्छे से पढ़ रहा हूं, देख रहा हूं कहां कहां से आप सभी जो हैं ये वही स्टूडेंट हैं लास्ट एंड फाइनल जिनको अपने सपनों की फिक्र है। जितने भी डायग्राम्स हैं एनसीईआरटी के सारे डिफाइन कर दिए जाएंगे बेटा, चिंता मत करो। आप पढ़ने वाले बनो, आप बताएं मुझे इस सेशन के अंदर, इस सेशन के बाद में कमेंट बॉक्स में आप लिख करके बताएं कैसा ये सेशन रहा आप लोगों के लिए। आपको बता देता हूँ, ये सेशन अगर आपने लिया है तो, और पहले आपसे पूरे साल अगर आपने ढंग से अच्छे से बायो पढ़ी है तो 360 आउट ऑफ 360 आपके कोई भी नहीं रोक सकता बेटा, कोई भी नहीं रोक सकता। समझ में आ रही बात? मेरे एक दिन जागने से अगर आप मेडिकल कॉलेज में सिलेक्ट होते हैं तो मैं एक दिन नहीं 100 दिन जागूंगा आप लोगों के लिए। समझ में आ रही है बात? और NEET KAKA की टीम के, टीम के ये एफर्ट आपके साथ में हमेशा रहेंगे। यही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, अच्छे से समझ लें। एक एक पॉइंट जो ये पूरे, पूरे सेशन के अंदर दी-, बताया गया है, सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, आपको समझ में आ जाने चाहिए, ठीक है। और एक बात बताऊं मैं आपको, जो एमएसपी बैच हम लॉन्च करने वाले हैं ना, उसके अंदर वही स्टूडेंट, देखो स्टूडेंट आए बैठे नहीं पढ़े कोई मतलब नहीं उस चीज़ का, वही स्टूडेंट उस बैच के अंदर ले जाएगा जिसके अंदर जील है पढ़ने की, जो लगता है कि हाँ आप देखो वो batch average and below average जो स्टूडेंट है, जिन स्टूडेंट्स के 250 से 400 मार्क्स तक जो है आपके नीट एग्जाम के अंदर रह रहे हैं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है। और वो 250 से 400 मार्क्स वाले स्टूडेंट को कैसे 650 क्रॉस करवाने हैं वो NEET KAKA JEE की टीम भली भांति बहुत अच्छे से जानती है। समझ में आ रही है बात? तो वही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि जो एमएसपी बैच है, उस एमएसपी बैच के अंदर ऑल ओवर इंडिया से नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं वो आपसे इंटैक्ट होंगे, अच्छे से एक एक पॉइंट आपके फिजिक्स केमिस्ट्री एंड biology के डिफाइन किए जाएंगे। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको रीजनल इंस्टीट्यूट्स के अंदर आपके, आपके जो, अ, टीचर्स हैं, टीचर्स मैं ये बोलूँगा कि वो अपना 100% दे रहे हैं पर आप उससे सेटिस्फाई नहीं हो पा रहे हैं। समझ में आ रही है बात? तो वो सारे पॉइंट्स आपसे डिस्कस किए जाएंगे। और आपको बता देता हूँ, अगर उसके अलावा भी आपको किसी भी चीज़ की रिक्वायरमेंट है, कुछ भी आपको चाहिए आपके नीट एग्जाम कंसर्निंग, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताएं कि किस तरीके से आप लोगों के साथ प्रोसीड किया जाए। और सुबह के लगभग 4 बजने को I think सुप्रभात मैं आपको पहले ही बोल देता हूँ, अच्छे से आप पढ़ें, डॉक्टर बने, वो स्टेथोस्कोप जो है आपके गले में आए। क्योंकि देखो अगर जील आप में है, आप कुछ करना चाहते हैं, वही स्टूडेंट मुझे इस समय देखने को मिल रहे हैं जिन स्टूडेंट ने पूरे साल इस दिन का इंतज़ार किया है कि हम एग्ज़ाम में बैठेंगे और एग्ज़ाम में बैठने के बाद एग्ज़ाम को क्रैक करेंगे, वही स्टूडेंट मुझे अभी देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो I think this is sufficient for today. आज के लिए इतना ही है। ओके, थैंक यू। खुश रहो, आबाद रहो, अपने सपनों को साकार करो, अपने पेरेंट्स के सपनों को साकार करो। Love you all guys, thank you.